उसे कार के अंदर बैठने के लिए धमकाता रहा इस दोरान उन लोगों और कार सवार के बीच जड़प हो गई उस कार के पीछे कई गाड़ियां खड़ी नजर आई और सड़क पर जैम लग गया लेकिन जड़प चलती रही मारपीट करने वाले उस कार सवार पर वहां से चल अमेर्की अख़बार नियॉक टाइम्स के एक रिपोर्ट के मताबिक जेलिंस्की का मकसद यूक्रेन की सेना में पांच लाग सैनिकों की भरती करना है ताकि जंग के हर मोर्चे पर रूस की पौज को तगड़ा और करारा जवाब दिया जा सके क्योंकि पिछले दो साल से ज़ादा वक्त से चल रही इस जंग में यूकरेन के हजारों सैनिकों की मौत हो चुकी है अमेर्की अख़बार नियॉक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक इस वक्त यूकरेन की सेना सैनिकों की भारी कमी से जूज रही इसलिए जंग में सैनिकों की कमी को पूरा करने के लिए यूकरेन ने लंबे वक्त से ठंडे वस्ते में पड़े विवादास पत कानून को मनजूरी दे दी रिपोर्ट के मुताबिक इस कानून के तहट सैनिकों की ज्यादा भरती करने के लिए उम्र की सीमा 27 साल से घटा कर 25 साल कर दी गई इसके लावा भरती होने के बाद किसी भी सैनिक के सेना चोड़ने पर पाबंदी लगा दी गई बनाना और रूस से मुकाबले के लिए पाँच लाग सैनिकों की फौज खड़ी करना है और राहूल गांदी के मटन बनाने और तेजस्वी आदब के मचली खाने के वीडियो पर सवाल उठाया पुधान मंतरी ने उदंपूर के अपनी रैली में दोनों वीडियो की टाइमिंग पर सवाल उठाया उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनका इशारा राहूल गांधी की ही ओर था क्योंकि उन्होंने उस वीडियो का जिक्र किया जो पिछले साल सावन के महीने में आया था उस वीडियो में राहूल गांधी लालू प्रसाद यादव से मटन बनाना सीखते दिखे थे पुधान मंत्री ने इसी वीडियो का जिक्र करते हुए बोल दिया कि सावन के महिने में ऐसा वीडियो शेर करने का मतलब लोगों को चिड़ाना था पी-म यही नहीं रुके उन्होंने कॉंग्रेस की मानसिक्ता की तुलना मुगलों की मानसिक्ता से कर दी राहूल गांधी का मटन बनाने का वीडियो करीब साथ महीने पहले सावन के महीने में आथ और इसमें वो लालू यादव से बिहारी अंदाजवे मटन बनाना सीख रहे थे वहां मीसा भारती भी मौजूद थी राहूल ने ये वीडियो खुद शेयर किया था और लिखा था कि लालू जी की सीक्रेट रेसिपी और राजनीतिक मसाला लेकिन राहूल गांदी का सावन के महीने में ये वीडियो आना विवाद का मुद्दा बन गया था और प्रधान मंत्री ने लोगसभा चुनाव के दोरान भी सो उठा दिया इससे पहले नवरात्र के पहले ही दिन तेजस्वी आदब ने मचली खाने का वीडियो शेयर किया था और इस वीडियो में वो अपनी सयोगी पार्टी वी आईपी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के साथ मचली खाते नजर आये थे लेकिन उनके इस वीडियो पर विवाद हो गया था, बीजेपी ने सवाल उठाय था कि तेजस्वी आदव ने नवरातर पर ये वीडियो क्यों शेयर किया, राहूल गांधी के मटन वाले वीडियो की बात करते करते प्रधान मंतरी ने मचली वाले वीडियो का मुद्दा भी उटा दिया और आरजेटी पर तुष्टिकरण की राजनीति कारोप लगा दिया, तेजस्वी आदव ने जब ये वीडियो शेयर किया था तो उन्होंने और मुकेश सहनी ने विपक्ष पर तंजबी कसा था, वो यही नहीं रुके थे, मचली खाने के वीडियो के अगले ही दिन उन्होंने संत्रा खाने का वीडियो शेयर कर दिया था, संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए उन्होंने भगवा रंग की बात की थी और बीजेपी पर निशाना साधा था यानि पहले मचली पर सियासत गर्माई, फिर संत्रे पर राजनीती हुई और अब मटन भी मुद्दा बन गया क्योंकि पीम ने सावन में राहूल के मटन बनाने और तेजस्वी के नवरात पर मचली खाने के वीडियो पर कॉंग्रेस और आरजेडी को घेरा यानि इस चुनाव में मटन मचली भी चुनावी मुद्दा बन गया और इसी बात पर मथुरा सीट से निर्दलिय पित्याशी शिखा वर्मा भलक गए और सीधा उस अधिकारी से भिड़ गई जिसने गाड़ी रोकी थी अधिकारियों ने बताया कि इन गाडियों को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोका गया बलकि चुनाव आयोक के निर्देश के मुताबिक इनका वीडियो बनाय जा रहा था और इसी लिए उन्हें थोड़ी देर के लिए रोका गया इसी बात पर शिखा वर्मा और उनके समर्थक भढ़क गए नारेबाजी के बीच शिखा वर्मा अधिकारियों से ही उलच पढ़ी बात बढ़ती देखकर पुलिस ने बीच बचाव किया और किसी तरह मधुरा सीट से निर्दली प्त्वियाशी शिखा वर्मा और उनके समर्थकों को शांत करवाया और गाडियों का काफिला आगे बढ़ गया उधर एनाईये के सूत्रों ने दावा किया कि बंगलोरू बंब लास्ट केस के दोनों संदीक अब्दलमतीन ताहा और मुस्वर उसेन शाजब सुरक्षा एजनसियों को चक्मा देने के लिए एक ऐसे लौज में छिपे थे जहां पहचान पत्र देने की जरूरत ही नहीं थी मतलब वो दोनों हर हाल में अपनी पहचान छिपाने में जुटे थे हाला कि नाइए की टीम ने दोनों को पश्चे मंगाल के पूर मेंदनी पूर के दीगा से गिरफतार कर लिया एक मार्च को मेंगलूरू के मशूर रेस्टोरांट रामेश्वरं कैफे में दोपहर खरीब एक बज़े धमाका हुआ था और दमाके के अवाज से पूरा बेंगलूरू शेहर थरा गया था इस दमाके के ठीक बयाली इस दिन बाद एनाइए की टीम ने दो संदिक्द अब्दुलमतीन ताहा और मुसविर हुसेन शाजिप को गिरफतार करने का दावा किया नाइए ने दोनों को पश्च मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से गिरफतार करने की जानकारी दी नाइए के सूत्रों के मताबिक दोनों आरोपी वहाँ एक छोटे से लॉज में चिपे हुए थे वो ऐसा लोज था जहां उन्हें कोई पहचान पत्र देने की जरूरत नहीं थी नाइए के सूत्रों बताते हैं कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि उनकी पहचान किसी भी कीमत पर उजागर ना हो सके और वो ऐसा लोज या ऐसे गेस्टाउस को चिपने के लिए चुनते थे जहां उन्हें अपने बारे में कोई जानकारी या फिर दस्तावेश देने की जरूरत नहों आला कि उनकी तमाम चालाकियों के बाद भी नाइए ने उन्हें ढूंड निकाला नाइए ने दावा किया कि मुसविर हुसाइन शाजिब ने ही रामेश्वरम कैफे में विस्पोटक रखा था और अब्दुलमतीन ताहा ने धमाके की पूरी साजिश रची थी मतलब नाइए ने अब्दुलमतीन ताहा को बेंगलूरू बंबलास्ट का मास्टर माइंड बताया चुकि नाइए का दावा है कि रामेश्वरम कैफे में धमाके की प्लैनिंग से लेकर सुरक्षा एजेंसियों को चक्मा देने का पूरा प्लैन ताहा नहीं बनाया था जांच के दौरान ये भी पता चला था कि संदिक ताहा तमिलाड में एक पुलिस इंस्पेक्टर की हत्या के मानले में भी वॉंटेड है एनाये की जानकारी के मताबिक मुसवर उसेंच शाजिब और अब्दुलमतीन ताहा करनाटक के शिवमोगा जिले के रहने वाले हैं वो सूत्र बताते हैं कि दोनों आतंकी संगठन आईस आईस से जुड़े हैं लेकिन एक मार्च को रामेश्वरम कैफे में धमाका करने के बाद सही दोनों फरार थे पिछले महीने की 23 तारिक को एनाये ने धमाके के मुक्ख संदिक्द के तौर पर दोनों की पैचान की थी NIA के सूतरों के मताबिक दोनों की पैचान एक टोपी से की गई थी क्योंकि जांच के दौरान रामेश्वरम कैफे से थोड़ी दूरी पर जांच अधिकारियों को एक टोपी मिली थी जिसे उसने चिन्नई में खरीदा था सूत्रों का दावा है कि एक मार्च को रामेश्वरम कैफे में बम रखने के दोरान मुसफिर उसेन शाजिब ने वही टोपी पहनी थी जो NIA को रेस्टोंट के पास से मिली थी सूत्रों बताते हैं कि जांच के दोरान ये पता चला कि चन्नाई में उस तरह की टोपी के सिर्फ चार सो पीस ही बेचे गए थे और इसके बाद NIA की टीम ने चन्नाई के उस इलाके के सी सी टीवी खंगान ने शुरू किये जिस इलाके में संदिक ताहा ने टोपी खरीदी थी NIA के सुत्रों का दावाए कि उस टोपी में जांच अधिकारियों को बाल मिले थे फोरेंसिक जांच के बाद ये पता चला था कि धमाके की दिन टोपी को ताहा ने नहीं बलकि मुझफिर उसेंट शाजिब ने चेहरा चिपाने के लिए पहना था बाद में शाजिब के घरवालों को उसका CCTV वीडियो दिखाए गया था सुत्रों के मताबिक उसके घरवालों ने वीडियो देखने के बाद उसकी पैचान भी कर दी थी लेकिन रेस्ट्रों में धमाके के करीब एक महीने बाद भी ना तो शाजिब का कुछ पता चल रहा था और ना ही ताहा का क्योंकि सुत्रों का दावा है कि दोनों पुलिस को चक्मा देने के लिए लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे जांच एजिंसियों के मुताबिक धमाका करने के बाद ताहा और शाजिब कुछ दिनों तक चिन्नई के एक इक इलाके में भी छिपे हुए थे लेकिन पकड़े जाने के डर से थोड़े दिनों के बाद दोनों वहां से भी निकल गए थे इसलिए दोनों की तलाश में एनाईये ने करनाटक और तमिलनाड समेत कई राज्यों में छापे भी मारे थे इसके बाद 29 मार्श को दोनों पर 10-10 लाग रुपे का इनाम रखा गया था ताकि किसी भी तरह बेंगलूरू ब्लास के इन दोनों संदिक्टों तक पहुँचा जा सके आलनकि सबूतों को जोडते हुए एनाईये ने दोनों संदिक्टों को पश्चिम मंगाल के पूर्व मिंद्निपूर से गिरफतार कर दिया लेकिन रामे श्रम कैफे बलास से जुड़े दोनों संदिक्टों के पश्चिम मंगाल से गिरफतार किये जाने पर सियासी घमासान चड़ गया क्योंकि दोनों की गिरफतारी के बाद बीजे पी नेता अमित मालविये ने ममताब एनरजी पर निशाना सादते हुए पश्चिम मंगाल को आतंकियों के लिए सुरक्षित पनागा बता दिया और बागाईदा उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी डाल दी इसके बाद सोशल मीडिया पर अमित मालविये और पश्चिम मंगाल पुलिस में वार छिड़ गई मंगाल पुलिस ने अमित मालविये के दावे को जूटा बता दिया लेकिन इस मुद्दे में सियासी तड़का तब लगा जब पश्चिम मंगाल के मुख्यमंतरी मम्ता बेनरजी ने अमित मालविये के बहाने बीजेपी और केंदर की नरेंदर मोधी सरकार पर जोड़दार हमला बोल दिया अमित मालविये ने ममता बेनरजी पर निशाना सादते हुए अपनी एक पोस्ट में पश्चिम मंगाल को आतंकियों का घर बता दिया यही नहीं बीजेपी ने करनाटक की कॉंग्रेस सरकार पर भी अमला बोला सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरीए बीजेपी ने आरोप लगाया कि करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद आतंकियों को खुली छूट मिल गए इदर दिल्ली शराब घोटाला मामले में बी आरेस नेता के कविता को कोड़ से बड़ा जटका लगा दिल्ली के पूर्व उपुमुखे मंतरी मनीश्य सोधिया की अंतरिम जमानत अर्जी पर राउजविन्यू कोड 20 अपरेल को सुनवाई करेगी इससे पहले मनीश्य सोधिया ने लोगसभा चुनाव में प्रचार करने के लिए कोड से अंतरिम जमानत की मांग की उन्होंने दलील दी कि वो अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं ऐसे में उन्हें चुनाव प्रचार करने की इजाज़त दी जाए सुत्रों के हवाले से खबर है कि बीजेपी का संकल पत्र रविवार को जारी होगा खबरे के इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा, ग्रिह मंतरी अमिट शाह और रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी मौझूद होंगे उदर लोगसबा चुनाव से पहले टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान ने बंगाल की विबख्षी पार्टियों के कारेकरताओं से खुल कर बोल दिया कि 26 अपरेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद इस मामले पर बंगाल का सियासी पारा चड़ गया मगद बीजेपी भड़क गई और इस मामले की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला किया विवाद टीमसी विदायक हमीदुल रह्मान की बंगाल के रायगन से हुई एक चुनावी सभा से शुरू हुआ और इस चुनावी सभा में उन्होंने विरोधियों को खुले आम दमकी दे डाली बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने हमीदुल रह्मान के बयान का वीडियो भी शेयर किया और इस वीडियो में उन्हें विपक्षी पार्टी के कारकरताओं को बोलते हुए सुना गया कि 26 अपरेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद बीजेपी ने भी आओ देखाना ताओ और टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान के बयान की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला कर लिया बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोक से तुरंत इस मामले पर संग्यान लेने की मांग की क्योंकि टीमसी विधायक ने विरोधियों को धमकाया बंगाल की रायगंज लोगसभा सीट पर 26 अप्रेल को मत्तान होना है और हमीदुल रह्मान रायगंज के उत्तर दिनाशपूर विधान सभा क्षेतर से विधायक है और इसलिए उन्होंने 26 तारिक को केंद्रिय सुरक्षा बलके रायगंज से जाने का जिक्र करते हुए ऐसा बयान दिया इसके बाद बंगाल में सियासी बवाल मच गया और बंगाल में 2019 के लोगसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा का जिक्र होने लगा क्योंकि पिछली बा लगाया कि बीजेपी ने दिल्ली में राश्ट्रपती शासन लगाने के लिए साजिश रची है और उन्होंने ये दावा भी कर दिया कि बीजेपी राश्ट्रपती शासन के जरिये दिल्ली को अर्विन केजरिवाल और आमादमी पार्टी से चीनना चाती है उन्होंने आश को बेबुनियाद बताते हुए उल्टा आतिशी को ही कटगरे में खड़ा कर दिया। बीजेपी नेता मनोज तिवारी ने दावा किया कि आतिशी इस तरह की बयान बाजी करके दिल्ली में केजरिवाल सरकार की नाकामियों पर परदा डालने की कोशिश में डुटी है। दिल्ली के सारे कामकाज बादित हो रहे हैं लेकिन जो सत्ता का लोभी जेल से सरकार चलाना चाहता। गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को संजे सिंग ने टाल दिया। केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी लगातार प्रतर्शन कर रही है। लेकिन इन प्रतर्शनों में आम आदमी पार्टी के कई सांसत नजर नहीं आए आम आदमी पार्टी की प्रेस कॉन्फरेंस में संजे सिंग से इसी मुद्धे पर सवाल पूछा गया लेकिन वो इस सवाल को टाल गए एक तरफ संजे सिंग ने अरविन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी के कई सांसतों के गायव रहने के सवाल को टाला तो वहीं दूसरी और पार्टी के राज्यसबा सांसत, संजीव अरोडा, विक्रम जीत सिंग साहनी और संदीप पाठक सुनीता केजरिवाल से मिलने पहुंच गए इस मुलाकात की तस्वीरें भी आएं और पोस्ट में सुनीता केजरिवाल की तारीफ की गई उदर पंजाब के फरीद कोड में किसानों का घुस्सा इसकदर भड़का कि उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी हंसराज हंस की कार पर चढ़ाई कर दी उनकी कार पर जब किसानों का जुन्ड तूटा तो देखकर लगा मानो वो हंसराज हंस से मारपीट पर उतर आएंगे बीजेपी ने इस बार फरीद कोड लोकसबा सीट से हंसराज हंस को प्रत्याशी बनाया है लेकिन जैसे ही उनकी कार वहां पहुंची किसानों का जथा उनकी कार पर तूट पड़ा हाथों में काले जंडे लिए कुछ किसान उनकी सफेद कार के बॉनट पर चढ़ने की कोशिश करते दिखे तो कुछने कार के दर्वाजों और किड्कियों में हाथ मार कर उन्हें खुलवाने की कोशिश की पदर्शन कर रहे हैं उन लोगों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि हंसराज हंस के सुरक्षा कर्मियों के तो हाथ पैर फूल गए इसके बाद वहां मौझूद पंजाब पुलिस के जवानों ने मुर्चा समभला और उन किसानों को धक्के दे कर वहां से अलग किया इससे हुआ ये कि जिस गाड़ी में हंसराज हंस बैठे थे उससे तो वहां से निकाल दिया गया लेकिन उनके काफले की एक दूसरी गाड़ी वहीं फस गई पंजाब के फरीद कोट से प्रक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को पहले भी विरोध का सामना करना पड़ा था वहां किसानों ने केंद सरकार पर किसान अंदोलन को कुचलने का आरोप लगाते हुए बीजेपी के खलाफ बिगुल फूंक रखा है और इसी विरोध का सामना फरीद कोट से प्रक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को भी करना पड़ा बिहार के नवादा में एक रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंतरी नितीश कुमार पूर्व उप्व मुख्यमंतरी तेजस्वी यादव पर भढ़क गये केरल की तिरुवननत पुरम सीट से कॉंग्रेस उम्मीदवार शेशी थरूर ने बीजेपी पृत्याशी राजीव चंदरशेकर के मानहानी नोटिस का जवाब दिया शेशी थरूर ने राजीव चंदरशेकर के खलाब जूटे आरोप लगाने से इंकार कर दिया और उनसे बयान वापस लेने और माफी मांगने के मांग कर दी यही नहीं शेशी थरूर ने अपनी मांगों को नजरंदाज करने पर कानूनी कारवाई की चितावनी भी दी पंगलरू में पीने के पानी की कमी का मुद्दा लोगसबा चुनाव से पहले गरमा गया वहां के कई अलाकों में ये समस्या इतनी बढ़ गई कि एक हाउसिंग ससाइटी ने तो लोगसबा चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया अजरेल के बीच बहुत बड़ी जंग छिडने के आशंका जताएगी अगले 24 से 48 घंटे के अंदर इरान अपने कटर दुश्मन इसरेल पर बड़ा हमला कर सकता है अमेरिका के अखबार के इस खतरनाक दावे के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई इसरेल और अमेरिका की सेनाएं अलर्ट मोड में आ गई मतलब इरान और इसरेल के बीच खुली जंग का काउंड़ाउन शुरू हो चुका है क्योंकि सीरिया में अपने दुतावास पर हमले के बाद से ही इरान बदले की आग में चल रहा है इरान लगातार ये धंकी दे रहा है कि दुतावास पर हमले का बदला वो लेकर रहेगा इरान के मीडिया के मताबिक उसकी सेना ने इसरेल से बदले के लिए कई विकल्प तयार कर लिए खबरों के मुताबिक एरान अपने धूतावास पर हुए हमले का बदला लेने के लिए इसराल के किसी धूतावास को निशाना बना सकता है या फिर उसकी सेना और खुफिया एजंसियों के ठीकानों पर बारूद बरसा सकता है और अगर उसने ऐसा किया तो इसराइल भी पलटवार करने में देर नहीं करेगा खबरों के मताबिक इरान की धंकियों को देखते हुए इसराइल की सेना पहले से ही जंग की तैयारी में जुट गई थी ब्लूमबर्ग की रिपोर्ट के मताबिक एक एक अपरेल को सीरिया की राजधानी दमिश्च में अपने दूतावास पर हमले के तुरंद बाद ही आयार जीसी एक्शन में आगए थी आयार जीसी यानी इसलामिक रिवलूशनिरी गार्ड कोर इरान की सेना की ब्रांच है और सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले में उसके दो बड़े अफसर मारे गए थी ख़बरों के मताबक उस हमले के बाद से आयार जीसी का खून खौल रहा है इरान की सेना की ये ब्रांच इसरैल से किसी भी कीमत पर दमिश्ख हमले का बदला लेने की तैयारी में जुड़ गई क्योंकि ब्लूंबर की रिपोर्ट के मताबक आयार जीसी के अफसरों ने दो अपरेल को ही इरान के सुप्रीम लीजर आयातुला अली खामनई से मुलाकात की थी और उस मुलाकात में आयार जीसी नोंने इसरैल पर हमले के पूरी प्लैनिंग समझाई थी पस्चिमेशा से लेकर यॉरप के कई देशों में अलर्ट घुशित कर दिया गया अमेरिका ने भी अपनी सेना को अलर्ट मोट पर रखा क्योंकि एक रोज पहले ही बाइडन ने इसरैल को भरोसा दिया था कि इरान ने हमला किया तो अमेरिकी फॉज इसरैल के लिए रक्षा कवज बन जाएगी मतलब यह कि इसरैल और इरान की जंग में अमेरिका भी सीधे सीधे कूट पड़ेगा हाना कि अमेरिका ने इरान को इसरैल पर हमला ना करने की चेताव नी दे दी लेकिन दो पुराने दुश्मनों के बीच जंग शुरू होने के बढ़ते खतरे के बीच पूरी दुनिया अलर्ट आ हुए क्योंकि इसरैल और इरान इस वक्त बारूत के ऐसे धेर पर बैठे हैं जहां एक छोटी सी चिंगारी पूरी दुनिया को तबहा कर सकती है इसी वज़े से फ्रांस, अमेरिका, जर्मनी और इंग्लेंड ने अलर्ट जारी कर दिया 24 से 48 घंटों में जंग शुरू होने के आशंका के बीच बारत सरकार के विदेश मंत्राले ने नागरिकों को इरान और इसरैल ना जाने की सला दी इरान और इसरैल गए हुए भारतिय नागरिकों को विदेश मंत्राले ने वहां मौझूद भारतिय दुतावास से संपर्क करने की भी सला दी जबकि फ्रांस ने अपने नागरिकों को इसरैल, इरान और लेबनान से दूर रहने को कह दिया ब्रिटन ने अपने नागरिकों को तुरंत इसरैल छोडने के निर्देश दे दिये पश्चिमेश्या में साओधी अरब ने भी अलर्ट जारी कर दिया मतलब एक नई जंग की दस्तक से पहले दुनिया अलर्ट हो गई इसरैल के मीडिया के मताबिक एरान के हमले की धंकियों के बीच प्रधान मंतरी बनिमिन नितनियाहू ने वहां के सेना प्रमुक से मुलाकात की और तैयारियों का जाइजा लिया खबरों के मताबिक नितन्याहू ने मुसाद के टॉप एजिन्ट को भी पूरी तरह सक्रिय कर दिया यानि इरान के हमले का जवाब देने के लिए इसरेल भी पुखता तैयारी में जुट गया इसरेल के मीडिया के मुताबिक सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले के बाद इसरेल ने अपने GPS नाविगेशन सिस्टम को भी बंद कर दिया था माना जा रहा है कि इरान की गाइड़न मिसालों के हमलों को रोकने के लिए इसरेल की फौज ने ये कदम उठाया ये खास तरह का धांचा होता है जो बंओ के हमले से सुरक्षा देता है इसरेल से इरान की दूरी करीब 2300 किलो मीटर है दोनों देशों के बीच इराक, सिरिया और जॉर्डन जैसे देश मौजूद है किसी जमाने में दोनों देशों के बीच गहरी दोस्ती थी लेकिन हालाद बदले तो इरान और इसरेल एक दूसरे के कटर दुश्मन बन गए क्योंकि इरान ने हमेशा हमास और हिजबुल्ला जैसे संगठनों का सहारा लेकर इसरेल को निशाना बनाया जबकि इसरेल ने सीधे तोर पर इरान के ठिकानों पर कई बार हमले किये लेकिन इस बार अगर इरान सीधे इसरेल को निशाना बनाता है तो ये जंग पूरे पश्चमेशा में फैल सकती है और इसके नतीजे बेहत खतरनाक हो सकते हैं और गाजा में इसरेल के हमलों का जिक्र करते हुए एक बार फिर दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ हुंकार भरने की अपील की आयतुल्ला अली खामनाई ने मुस्लिम देशों को सुझाव दिया कि इसरेल को अलग तलग करने के लिए सभी देशों को उससे अपने सभी प्रकार के संबंद तोड लेने चाहिए और इस बार तो मामला खुद उनके दूतावास पर हमले से जुड़ा है इस बीच गतर और कुएत ने अमेरिका को ये बता दिया कि वो इरान के खिलाब जंग के लिए अपने अलाके और ठिकानों का इस्तमाल नहीं करने देंगे इस कदम को भी मुस्लिम देशों की एक जुटा के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि अमेरिका इरान के साथ तनाव के इस माहौल में पूरी तरह खुल कर इसरेल के साथ खड़ा दिखाई दिया लडाकों ने इसरेल में घुसकर ऐसे हमले को अंजाम दिया था जिससे पूरी दुनिया दहल गई थी हमास के लडाकों ने सैकड़ों लोगों को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया था और करीब धाई सो लोगों को बंधग बनाकर अपने साथ गाजा ले गए थी इसरेल ने या रोप लगाया था कि हमास ने उसकी जमीन पर ये हमला इरान के इशारे पर ही किया था अलकि इरान ने इससे पूरी तरह इंकार किया था लेकिन साथ अक्टूबर को इसरेल पर हमास के हमले के बाद इरान में जम कर जश्ट मनाय गया था और उसी जश्ट ने इसरेल के लोगों के कलेजे में आग लगा दी थी इरान पहले से ही इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता रहा लेकिन हमास की जंग के बाद तो ये दुश्मनी अपने चरम पर पहुंच गए और हमास और इसरेल की जंग के 6 महीने होने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इरान और इसरेल में भी जंग छिड नहीं वाली है भारती वायू सेना की मुस्तहदी की वज़े सेना के एक जवान के हाथ की सरजरी समय रहते मुम्किन हो पाई दिल्ली में सेना के अस्पताल में उस जवान के कटे हुए हाथ को समय रहते जोड दिया गया इसकी जानकारी वायू सेना ने खुद सोशल मीडिया के जरीय दी बतागया कि लब्दाक के ले में हुए एक हादसे में उस जवान का हाथ कट गया था उसके बाद महस चार गंटे में उसे वायू सेना की मदद से दिल्ली पहुचा दिया गया केंद्री मंत्री राजनाद सिंग ने अबरजनसी की एगटना का जिक्र कर कॉंग्रिस पर निشाना साधा उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें अपनी मां के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए परोल तक नहीं मिल सकी थी उदर लोगसबा चुनाव में मायवती के बतीजे आकाश आनंद बीएसपी का चेरा बन गए उन्होंने पार्टी के प्रचार की कमान अपने हाथ में ले लिए दुआधार रैलियां की आकाश आनंद बीएसपी के नैशनल कोडिनेटर है लेकिन उन्हें मायवती का उत्तरा दिकारी भी माना जाता है कि बीएसपी ने अपनी सियासी जमीन को पहले जैसा मजबूत करने के लिए आकाश आनंद को मैदान में उता रहा है और इसलिए आकाश आनंद ने मतुरा की रैली में बाबरी मस्जिद का जिकर छेड़ दिया और मुस्लिम मदददाताओं को अपने फाले में लाने की कोशिश की अपनी रैलियों में आकाश ने आकरामक तेवर दिखाते हुए सभी विरोधियों पर हमला किया समाजवादी पार्टी पर तो वो जम कर बरसे 2019 के लोगसबा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गडबंधन था लेकिन 2024 के चुनाव में दोनों पार्टीयों के रास्ते अलग हो चुके क्योंकि अखिलेश यादावर कॉंग्रेस साथ चुनाव लड़ रहे हैं और बीएसपी अकेले चुनाव लड़ रही है और इसलिए आकाश आनंद ने इन चुनावों में समाजवादी पार्टी को आड़े हाथ लिया और अपनी रैलियों में समाजवादी पार्टी के खिलाफ मुर्चा खुल दिया आकाश आनंद यही नहीं रुके बल्कि उन्होंने ये भी संकेत दिया कि समाजवादी पार्टी और बीएसपी दोबारा साथ नहीं आएंगे वैसे आकाश आनंद ने अपनी रैलियों में बार बार मायवती का नाम लिया लेकिन उनके तेज दर्रार अंदाज ने ये संकेत दे दिये कि इस बार के चुनाम में वो ही बीएसपी का चेहरा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आकाश आनंद ने तावर तोड रैलियां किया आकाश आनंद ने इस चुनाम में अपनी पहली रैली यूपी के बिजनौर में की थी बार फिर चंद शेकर आजाद पर हमला किया और उन्हें बहरूपिया बोल दिया आप के बीच में जो बहरूपिये हैं वो किस तरह आप लोग उणगरा करने का काम करतेί साथियो वो बहरूपिये नीला पठका पहर के आएंगे परंतु साथियो जब बात वो डार ने की आए जब बात आपके साथ संधर्शों में खड़े ओने की आए इसे पहले नगीना की अपनी रैली में आकाश आनंद ने चंदर शेकर का काम करने का बूरा तरीका ही बता दिया था और दावा किया था कि वो बी-ए-स-पी के युवा समर्थकों को गलत रास्ते पर ले जा रहे हैं पर दोहरी जिम्मेदारी आ गई पहला वो चुनाम में पार्टी का चेहरा बने और दूसरा उन्होंने बी-ए-स-पी का विकल बनने की कोशिश में जुटे चंदरशेखर की सियासी चाल फेल करने की कोशिश की और बी-ए-स-पी को पुराने तेवरों में लाने की कोशिश में जुट गए इससे पहले उन्होंने राहूल गांधी पर तंस कसा था और अब उनके इस बयान ने भी हिमाचल की राजनीति में संचनी मचा दी क्योंकि उनके निशाने पर था हिमाचल प्रदेश के कॉंग्रेस नेता विक्रमदित्य सिंग का परिवार कंगना रनौत ने आरोब लगाया कि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्य सिंग और उनके परिवार ने हमेशा हिमाचल प्रदेश को अपनी बपोती समझा आनकि विक्रमदित्य सिंग ने भी इसका जवाब देने में देर नहीं की उन्होंने दावा किया कि कंगना रनौत ने निजी हमले कर हिमाचल की राजनीति का माहौल बिगाडने की कोशिश की आज तक इस तरीके की भाशा शैली का प्रियोग हिमाचल जैसी पवित्र देव भूमी में नहीं हुआ होगा कंगना रनौत ने विक्रमधित्य सिंग के जरीए कॉंग्रेस की परिवार वाद वाली छवी को निशाने पर लिया उधर गैंकसर मुकतार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने भी जेल में जहर दिये जाने की आशंका जाहिर की गैंग्स्टन मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने गाजीपुर की कोट से अपनी सुरक्षा की गोहर लगाई खबरे की कुछ दिनों पहले कोट में एक मामले की सुनवाई के दोरान उनके वकील की तरफ से कोट में अपील की गई इसकी जानकारी अब सामने आई खबर है कि अबास अंसारी ने आरोब लगाया कि काजगन जेल में उनकी सुरक्षा पुखता नहीं है और उनके खाने में जहर भी मिलाय जा सकता है समाजवादी पाटी ने उत्त्र प्रदेश की कॉशामभी और कुशी नगर लोगसबा सीट के लिए अपने उम्मीदवारों की घोशना कर दी पार्टी ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर अपने दो अमीदवारों की लिस्ट शेयर की जिसके मताबिक कोशामबी से पुशबेंदर सरोज और कुशी नगर से अजयर प्रताफ सिंख और पिंटू सैंथवार को प्रत्याशी बनाए गया बिहार के सुपॉल में नौवी क्लास में बच्चों के दाखिले को लेकर लागो किये गए नए नियम के खिलाफ छात्रों ने सड़क जैम कर दिया नाई नियम के मताबिक चातरों को उन स्कूलों में दाखिला लेना जरूरी होगा जो स्कूल उनके पंचायत के तहट आएंगे लेकिन परिशानी यह है कि कई स्कूल कुछ गाओं से बहुत दूर है और शिक्षा विभाग के इसी नियम के खिलाब नौमी क्लास में पढ़ने वाले बच्चों ने हाईवे जैम कर दिया वहां से जो वीडियो सामने आया उसमें कई बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़ कर सड़क पर धरना देते दिखाए दिये गाड़ियों को रोकने के लिए हाईवे पर जाड़ियां और लकनियां रखी निजर आई बच्चों के इस विरोध प्रदर्शन की वज़े से वहां जैम जैसे हालात बन गए घटना की जानकारी मिलते ही वहां पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंच गए उन्होंने बच्चों को समझाने की कोशिश की लेकिन धरने पर बैठे बच्चे सड़क से उठने के लिए तयार नहीं हुए बताया गया कि आठवी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जब पास के स्कूल में नौवी के दाखले के लिए पहुंचे थे तो उन्हें दूसरे स्कूल में जाने के लिए कहा गया जो वहां से कई किलोमीटर दूर है करीब एगंटे तक बच्चों का सड़क पर विरोध प्रदर्शन जारी रहा अलंकि बाद में पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने बच्चों को पास के स्कूल में दाखला देने का भरोसा देकर प्रदर्शन खत्म करवा दिया इस बीच मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए उत्तर भारत के राज्यों के लिए बारिश और बर्वबारी का अलर्ट जारी कर दिया दिल्ली और उसके आसपास के अलाकों में 13-15 अपरेल के दौरान हल्की से भारी बारिश का नुमान जताए गया जबकि पहाडी राज्यों में बारिश के साथ बर्वबारी की भी चेतावनी जारी की गई मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक दिल्ली न्सियार समेथ 14 राज्यों में 13-15 अपरेल के दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है इन में उत्तरप्रदेश, मद्ध्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, चत्तीजगर, बिहार और जार्खन शामिल हूँ इनके लावा तिलंगाना, केरल, करनाटक, आंध्रप्रदेश, उडिशा और तमिलनाड में भी बारिश की संभावना जताए गई मौसम विभाग ने मद्ध्रदेश के 36 जिलों के लिए आंधी और बारिश का रेड अलर्ट जारी किया जिफकि उत्तरप्रदेश के 13 और पिहार के 9 जिलों में तेज हमाओं के साथ बारिश का अनुमान जताए गए लेकिन मौसम विभाग के अलर्ट से पहाड़ी राज्यों की मुसीबत बढ़ गई क्योंकि अनुमान जताया गया कि 13 से 15 अपरेल के बीच जम्मु कश्मीर, लटाक और इमाचल प्रदेश में भारी बर्फबारी और बारिश हो सकती है दूसरी तरफ मौसम विभाग ने करनाटक और आंदर प्रदेश के तटिये इलाकों में हीट वेव की भेविश्वानी कर दी इन सब के बीच वधान मंत्री मोदी ने गर्मी के मौसम पर एक बैठक की इसमें उन्होंने सरकार की तरफ से उठाए गई तैयारियों का जायजा लिया और राज्य की सरकारों के साथ मिलकर काम करने के निदेश दिये उतर पंजाब के फिरोशपूर में एनाईये ने एक आतंकी की संपत्ती जप्त कर ली पंजाब के फिरोसफूर में NIA ने आतंकी रमन दीप सिंग और रमन की अचल संपत्ती जब्त करने का दावा किया खबरे की ये कारवाई खालिस्तान का समर्थन करने वाले गैंक्स्टरों और आतंक्यों के खिलाफ चलाय जा रहे अभियान के तहट की गई NIA की विशेश अदालत ने पिछले साल जुलाई में रमन दीप सिंग को भगोडा गोशित कर दिया था भारत ने अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के उस फैसले का स्वागत किया जिसमें वहां रहने वाले हिंदू और सिक्समुदाय के लोगों को उनकी जमीने वापस करने की बात गई गई थी कुछ रोज पहले तालिबान ने ऐलान किया था कि वहां जल्द ही अल्ब संखिकों को उनकी जमीने लोटा दी जाएंगी तालिबान के मताबिक इन जमीनों पर पहले की सरकार के कुछ नेताओं ने खबजा कर लिया था चंडिगड के तीन आईएस अधिकारियों पर फ्रांस की राजधानी पैरिस में फिजूल खर्ची कर लाखों रुपए बरबात करने के आरोफ लगे चंडिगड के डिरेक्टर जनरल अफ ऑडिट की रिपोर्ट में ये बात सामने आई बताया गया कि ये तीनों आईएस अधिकारी 2015 में पैरिस की यात्रा पर गए थे और आरोफ लगे कि ये तीनों अधिकारी पैरिस के महंगे हुटलों में रुके और बिजनस क्लास में उन्होंने यात्रा की इधर राहूल गांधी को निकम्मा कहने वाली केंद्रिय मंत्री स्मृती इरानी पर कॉंग्रेस राशन पानी लेकर चट पड़ी स्मृती इरानी ने केरल के वाइनाड में दिये राहूल के बयान पर उन्हें घेरने की कोशिश की इस दोरान उन्होंने राहुल गांधी को निकम्मा कह दिया और इसी से कॉंग्रेस थम्तमा उठी केंद्रिय मंतुरी स्मिती रानी ने राहुल गांधी के उस बयान का जिक्र किया जिसमें उन्होंने केरल की वाइनाड लोकसबा सीट के लोगों को अपना परिवार बताया था उसी को आधार बनाते हुए श्मिती रानी ने राहूल गांधी पर तीखामला बोला इसके बाद यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजे राय ने श्मिती रानी को जवाब देने में देर नहीं की सुत्रों के मताबिक केरल की वाइनाड सीट पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस अमेठी से राहूल की दावेदारी का ऐलान कर सकती है और अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर 2019 की तरह राहूल गांधी र स्मिती रानी के बीच मकाबला होगा इस बार बीजेपी ने कमलनाथ के करीबी और चिंदवाडा के किसान नेता अमित सकसेना को अपने पाले में खींच लिया उनके अलावा मद्देपरदेश के दो विधायक भी कांग्रिस का साथ चोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए और अपने साथ कई कारेकरताओं को भी लेकर आए इसे कमलनाथ के लिए बड़ा जटका माना गया क्योंकि बीजेपी में आए अमित सकसेना का चिंदवाडा में अच्छा खासा दबदबा माना जाता है और उन्हें अपने खेमे में शामिल कर बीजेपी ने कमलनाथ को गेरने का एक और ताओं चल दिया इससे पहले चिंदवाडा में ही मद्धिप्रदेश के सीम मोहन यादव ने कमलनाथ पर सिर्फ अपने परिवार के लोगों को बढ़ावा देने का आरोब भी लगाया कमलनाथ के किले को ढाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताका जोंक रखी है यहाँ तक की मद्धिप्रदेश के मुख्यमंतरी मोहन यादव चुनाव से पहले चिंदवाडा के पांच दौरे कर चुके हैं ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 के लोगसभा चुनाव में बीजेपी ने MP की 29 में 28 सीटों पर जीत हासिल की थी और चिंदवाडा की एकलोती सीट थी जो कॉंग्रेस के हिससे आई थी और तब कमलनाथ के बेठे नकुलनाथ ने ये सीट जीती थी जो इस बार भी चिंदवाडा से उम्मीदवार बनाए गए चिंदवाडा लोगसभा सीट पर 19 अपरेल को वोट डाले जाएंगी ये घटना दिल्ली के नजदीक हर्याना के गुरुग्राम में उस वक्त थी जब वो डिलिवरी बॉय खाने का एक और पहुंचाने एक हाउसिंग सुसाइटी में गया और उसने उस फ्लैट के बाहर रखे जूते चुरा लिये और वो टक-टकी लगाये उन जूतों की तरफ देखता रहा इस दोरान वो सीडी की तरफ भी देखता दिखाई दिया तभी 22 तरफ वाले उस फ्लैट का दरवाजा खुला और एक महिला ने उसके हाथ से सामान ले लिया लेकिन सामान देने के बाद भी वो डिलिवरी बॉय वहीं खड़ा रहा कुछ देर में उसने फिर जूतों की तरफ देखा इसके बाद उसने अपना मोबाइल फोन जेब में रखा और सिर्व पर बांधा गमचा उतार कर चेहरा पोंचने लगे जेहरा पोंचते हुए वो सीडी से नीचे जाता दिखाई दिया लेकिन चार से पांच कदम आगे बढ़ने के बाद वो रुका और इधर उधर देखते हुए फिर दबे पाउं उपर चड़ गया इसके बाद तो उसने अपना गमचा फैलाया और काले रंग वाले उन जूतों को उठा लिया और उन पर गमचा ढखते हुए वहां से निकल गया अला कि वीडियो सामने आने पर खाने की डिलिवरी करने वाली कंपनी स्विगी ने अपने इस डिलिवरी बॉय की हरकत पर अफसोस जताया उदर चीन ने अमेरिका की दो कंपनियों पर पाबंदी लगा कर उसे खुली चुनौती दे दी अमेरिका से थनाव के बीच चीन ने दो अमेरिकी कंपनियों पर प्रतिमंद लगाने का ऐलान कर दिया चीन ने डिफेंस से जुड़ी इन दोनों अमेरिकी कमपनियों पर ताइवान को हधियार बेचने में मदद करने का आरोप लगाया इसके साधी उसने अपने यहां मौजूद इन कमपनियों की संपत्तियों को फ्रीज भी कर दिया चीन लंबे वक्ट से ताइवान को अपना हिस्सा बताता है खबरे के मालदीव में भारती परटिकों की संख्या में भारी कमी आने के बाद वहां परटिन से जुड़ी एक बड़ी संस्था भारत के अलग-अलग शेहरों में परचार करेगी इसका मकसद मालदीव में परटिन को बढ़ावा देना होगा खबरे के इस संस्था ने मालदीव में मौझूद भारती उच्चा युक्ट से इस सिलसले में मुलाकात भी की खबरे की इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की नमबर एक कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क की भारत यात्रा दो दिन की होगी इस दोरान वो भारत में अपनी फैक्ट्री लगाने के अलान के साथ कुछ और गोशनाएं भी कर सकते हैं और इसी दोरान भिलाई स्टील प्लांट के अंदर आग की भयंकर लप्टें उड़ती दिगी इस आग की वज़े से वहां अफरा तफरी मच गई क्योंकि प्लांट के एक हिस्से में भड़की आग बिजली की तेजी से दूसरे हिस्सों तक बढ़ती नज़र आई तस्वीरों में दिखा कि उस भीशन आग की उंची उंची लप्तें प्लांट की छट के नज़्दीक तक पहुंच गई उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे वो पूरे प्लांट को जला कर राक कर देंगी आलंकि सूचना मिलने पर पहुंचे दमकल विभाग ने कड़ी मेहनत के बाद आग को बुझा दिया लेकिन बताया गया कि आग की वज़े से प्लांट को भारी नुकसान पहुंचा आलंकि गनीमत ये रही कि इस हादसे में किसी के भी घायल होने की खबर नहीं आई लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि भिलाई स्टील प्लांट तीन दिनों में दूसरी बाराग की चपिट में आ गया इस बीश लालु यादव की बेटी और बिहार की पाटली पुत्र लोग सबा सीट से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने प्रधान मंतरी को जेल भेजने वाले बयान पर 24 घंटे के अंदर ही सफाई दे दी मीसा भारती के इस बयान पर बिहार के बीजेपी नेताओं से लेकर दिल्ली के बीजेपी नेताओं ने भी मुर्चा खोल दिया था लेकिन मीशा भारती ने तो प्रधान मंत्री को लेकर दिये गए उस बयान से ही किनारा कर लिया जिसे लेकर पिछले 24 गंटे से बिहार समेथ दिल्ली की सियासी गर्मी बढ़ गई थी मीसा भारती के मुताबिक उन्होंने कभी प्रधान मंत्री को जेल भीजने की बात कही नहीं मीसा भारती पाटली पुत्र से चुनावी अखाड़े में उतरी हैं इस दोरान वो लगातार चुनाव प्रचार में भी जुटी है और ऐसे ही एक कारिकरम के दोरान एक रोस पहले उन्होंने प्रधान मंत्री पर वो बयान दिया था अलनकि अब मीसा भारती के सुर्ख बदले हुए दिखे बहरतिये जवानों ने बेहद उचाई वाले मुश्किलों से भरे पहाड़ी इलाके में दुश्मन को ठिकाने लगाने की ताकत पर खी और इसमें मिसाइल के हमले में टैंकों और बक्तरबन गाड़ियों को तबाह करने का अब्ध्यास किया गया इस ड्रिल में भारतिय सेना के कई टुपनिया शामिल हुई तस्वीरों में दिखा कि एक गाड़ी पर मौझूद जवानों ने मिसाइल लॉंचर की मदद से टार्गेट पर निशाना साधा और पलक जपकते ही उस पर जोरदार हमला कर दिये इस ड्रिल को एक मिसाइल एक टैंक नाम दिया गया यानि ऐसी तैयारे जिसमें दुश्मन के एक टैंक को एक ही वार में बरबाद कर दिया जाए इस सेन्य अभ्यास में एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइलों का इस्तमाल किया गया ये मिसालें तेज रफतार में दोड़ते टैंकों के भी परकचे उड़ाने में माहिर मानी जाती हैं इसलिए क्योंकि ये दागी जाने के बाद टागेट के जगा बदलने पर भी उसे ढूंड कर तभा कर देती हैं भारतिय सेना ने इनी खतरनाग मिसालों से दुश्मन पर खहर बरपाने की ताकत परकी ये ड्रिल सिक्किम में करीब 17,000 फीट के उचाई वाले पहाड़ी इलाके में की गई जानकारी के मताबिक सिक्किम की उत्तरी सीमा से लगने वाले तिबबत के इलाकों में चीन की सेना की कई टुकणियां तैना थे ऐसा माना गया कि भारत की ये तैयारी जरूरत पढ़ने पर चीन से दो-दो हाथ करने में बेहत मददगार साबित होगी उदर जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में हत्यारों की बड़ी खेब बरामत कर आतंकी साधिश नाकाम कर दी गई जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में B.S.F. के जवानों ने हत्यारों का जखीरा बरामत करने का तावा किया पताया गया कि जंगलों में चलाए गए सर्च आपरेशन के दोरान बारी मातरा में हत्यार और गोला बारूद जब्ट किया गया खबर है कि उनमें खतरनाक AK-47 राइफल भी शामिल है हिंद प्रशांद क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी राष्टपती बाइडन ने जापान के प्रधान मंतरी और फिलिपीन्स के राष्टपती से मुलाकात की ये मुलाकात वाइट हाउस में हुई इस बैठक में फैसला लिया गया कि तीनों देश मिलकर इस इलाके में बढ़ते चीन के प्रभाव को कम करने के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाएंगे इसरेल और इरान विवाद के बीच अमेरिकी सेना के एक बड़े अधिकारी ने इसरेली सेना प्रमुक से मुलाकात की एक रोज पहले ही अमेरिका ने आशंका जताई थी कि इसरेल पर इरान मिसाल से हमला कर सकता है अमेरिका ने दावा किया कि इसरेल के सेन्या और सरकारी ठिकानों पर इरान कभी भी मिसाल से हमला कर सकता है इधर राजिस्तान की राजधानी जैपूर में तीन बड़माशों से एक अकेली लड़की के भिड़ने का वीडियो देखकर लोग दंग रह गए बताय गया कि रोज की तरह वो लड़की सुबब पांच बजे अकेले ही टेल ने निकल गई थी लेकिन तभी उनमें एक बड़माश ने जवट्टा मार कर उस लड़की के गले से चेन तोड़ ली सुनसान सड़क पर तीन बड़माशों से घिरे होने के बावजूद उस लड़की ने हिम्मत दिखाई और अपनी चेन वापस लेने के लिए अकेले ही उनसे भिड़ गई वो उनका पीछा करते हुए उस मोटर साइकल के पास तक पहुन लिए लेकिन तभी अपना बचाव करने के लिए उनमें एक बड़माश ने एक गुलेल निकाल ली जिससे डर कर वो उल्टे पैर वहां से भागती दिखाई दी वहां तीन बदमाशों ने उन बुज़ुर का काफी दूर तक पीछा किया और मौका मिलते ही चीना जप्ती चुरू कर दी और उन बुज़ुर को जमीन पर गिरा कर उनके पास मौजूद सारा कैश चीन लिया तस्वीरों में दिखा कि सड़क पर धीरे धीरे चल रहे हैं उन बुज़ुर को पीछे से आये बदमाशों ने घेर लिया एक बदमाश तो उनके बिल्कुल सामने आ गया और उसने उन बुज़ुर की शर्ट की उपर वाली जेब में हाथ डाल दिया ऐसा होते ही उन्होंने खुद को बचाने की कोशिश की और जोड़ जोड़ से शोर मचाना शुरू कर दिया बुज़ुर के चिलाते ही डर के मारे पीली शर्ट वाला एक बदमाश आगे निकल गया लेकिन बाकी दोनों ने धक्का मुक्की करते हुए उन्हें सड़क पर गिरा दिया और वो तब तक नहीं भागे जब तक उन्होंने उनके पास मजूद सारे पैसे चीन नहीं लिए इस मामले में पुलिस ने आक्शन लेते हुए दो बदमाशों को तो दबोच लिया और तीसरे की तलाश में जुड़ गी उदर अमेरिकी सेना के एक जनरल ने दावा किया कि यूकरेन से जारी जंग में रूस का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ अमेरिकी सेना के एक जनरल ने युक्रेन के उस दावे को खारिश कर दिया जिसमें जिलिंस्की की सेना ने रूसी वायू सेना को भारी नुकसान पहुचाने की बात कई थी उस अमेरिकी जनरल के मुताबिक पिछले दो साल से जारी इस जंग में रूसी वायू सेना के सिर्फ दस पतिशत हिस्से को ही नुकसान पहुँचा। इतना ही नहीं उन्होंने दावा किया कि इस जंग में युक्रेन के कई शहर बरबाद हो गए। रूस के राज़पदी पुतिन ने दावा किया कि उनकी सेना ने खास रणनीती के तहट युक्रेन की कई पावर ग्रिट को निशाना बनाया जिसकी वज़े से कीव समेथ युक्रेन के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। बारतिय पहलवान ओदित ने किर्गिस्तान में चल रही एशिन रेस्लिंग चैंपिंशिप में 57 किलो वर्ग में सिल्वर मेडल जीत लिया। कर घुसा और गहने देखने लगा लेकिन कुछ देर में उसके दो साथी भी वहां पहुंच गए। का हाथ पकड़ा और उसे बाहर जाने से रोग दिया। इस बीच उसका एक साथी दोड़कर वहां रखे काउंटर के दूसरी तरफ चला गया। इसके बाद तो नीली टीशेट वाले बदमाश ने अपना बैग काउंटर पर रखा और चुन चुन कर गहने बैग में डालता रहा और उसके दोनों साथी गहने लूटने में उसकी मदद करते दिखे। पुलिस के मताबिक उन्होंने 51 लाक रुपे से जादा के गहने लूटे और वहां से परार हो गया। इन लोगों की जानकारी देने पर पुलिस ने इनाम देने का आलान कर दिया। उदर चीन से बढ़ते तराव के बीच जापान ने दूसरे विश्व युद्ध के बाद पहली बार समंदर में एरक्राफ्ट कैरियर उतार दिया। इस जंगी जहाज से खतरनाक लड़ा को विमान उड़ान भर सकेंगे। यानि युद्ध में चीन की सेना को कड़ी टकड़ देने के लिए जापान ने अपनी कमर कसली। को जापान के कुरे शहर में समंदर के बीच तैनात किया गया और जापान की नौसेना ने दुनिया के सामने इसकी जानकारी दे कर चीन को अपनी ताकत का संदेश दे दिया। दावा किया गया कि समंदर में जापान के खतरनाक एरक्राफ्ट कैरियर से अमेरिका के लड़ाकु विमान F-35B का उड़ान भरना और लैंड करना आसान हो जाएगा और इस एरक्राफ्ट कैरियर को अफग्रेड करने में जापान को दो साल का वक्त लगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि जापान लंबे वक्त से अपने सबसे बड़े दुश्मन चीन को पठकनी देने की तैयारी में जुटा था इस भीज अमेरिका में एक महिला को 15 महीनों तक कीमो थरपी कराने के बाद पता चला कि उसे कैंसर ही नहीं है अमेरिका के टेकसस में एक महिला ने डॉक्तरों पर आरोप लगाया कि उन्हें कैंसर होने की गलत जानकारी दी गए इतना ही नहीं आरोप ये भी है कि डॉक्तरों ने उन्हें ये तक कह दिया था कि उनके पास जीने के लिए सिर्फ कुछी महीने बचे हैं इसके बाद उस महिला को डॉक्तरों ने पंदरा महीने तक कीमो थरे पीबी दी लेकिन बाद में एक जांच रिपोर्ट से उस महिला को पता चला कि उसे कभी कैंसर था ही नहीं चीन से सीमा विवाद सुलजाने पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बयान के बाद चीन के विदेश मंतराले ने भी टिप्पुनी की चीनी विदेश मंतराले की प्रवक्ता माउन यंग ने भी दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने की बाद कही हाली में अमेरिकी मैगजीन न्यूज वीक को पिधान मंत्री ने एक इंटव्यू दिया था और उसमें चीन के साथ सीमा विवाद तुरन सुलजाने की बात कही थी भारत के शत्रंज खिलाडी ग्रैंड मास्टर डी कुकेश को कैंडिदेट्स टॉनमेंट में पहली हार का सामना करना पड़ा इस टॉनमेंट के साथवे राउंड में उन्हें फ्रांस के खिलाडी नहरा दिया इसार के बाद वो इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में दूसरे स्थान पर आ गए उत्तर प्रदेश के प्रियाग राज में एक रेलवे फाटक का बैरियर गिरने से ऐसा हाथसा हुआ कि उसे देखने वालों की इने दाथों तले उंगलिया दबाले यहाथसा उस वक्त हुआ जब कई लोग उस फाटक के दोनों तरफ से रास्ता पार कर रहे थे और तभी उस रेलवे फाटक पर लगा बैरियर लोगों के उपर गिर गया तस्वीरों में उस फाटक के दोनों तरफ से गाड़ियां गुजरती नजर आई काफी देर तक उस फाटक के बंद रहने की वज़े से वहाँ लंबा जैम लग गया था इस दोरान सड़क के दूसरी तरफ से सामान ढोने वाली एक गाड़ी आती दिखाई दी जैसे ही वो गाड़ी उस फाटक पर लगे बैरियर के करीब पहुंची उसका पिछला हिसा उससे टकरा गया टकर लगते ही वो बैरियर एक जटके में वहाँ मौझूद लोगों पर गिर पड़ा लेकिन वहाँ अफरा तफरी तब मच गई जब उस बैरियर के गिरने से एक मोटरसाइकल वाले के सिर पर चोट लगे वो बैरियर इतनी जोड़ से उसके सिर पर गिरा कि वो जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद वहाँ मौझूद लोग दोड़ कर उसके पास आया और उसे उठाने की कोशिश करते दिखे जबकि कुछ लोग उस बैरियर को इस मोटरसाइकल के उपर से हटाते नज़र आए बता गया कि इस हादसे में उस मोटरसाइकल वाले के सिर पर गंभीर चोट आई उदर चीन के बेहत खरीब समंदर में एक बड़ी ड्रिल करके अमेरिका ने शी जिन पिंग की नींद उड़ा दी इसके अलावा वहाँ जापान और दक्षन कोरिया की घातक पन डुब्बियों और जहाजों ने भी अपना जोर दिखाया और अमेरिका ने दावा किया कि सेन्या भ्यास का मकसद चीन को ये बताना था कि वो अमेरिका के किसी भी दोस्त को कमजोर समझने की गलती ना करे अमेरिका पहले भी कई बार इस अलावे में जापान और दक्षन कोरिया और फिलिपीन के साथ सेन्या डुरिल कर चुका है ये समुद्री इलाका दक्षन चीन सागर क्यलाता है जिस पर चीन अपना अधिकार होने का दावा करता है और वो यहां किसी और देश की नौसेना के जहाजों को गुसने तक नहीं देता अमेरिका ने दावा किया कि चीन के इसी घमंड को तोड़ने के लिए उसने दक्षन चीन सागर से लगने वाले बाकी देशों के साथ हाथ मिलाया ताकि समंदर में बढ़ती चीन की दादा गिरी पर लगाम लगाई जा सके इस बीच महंगाई के मोर्शे पर राहत की खबर सामने आई रिटेल महंगाई दर मार्च में घटकर 4.85 प्रतिशत पर आ गई जो पिछले 5 महिने का सबसे निचला स्तर है वित्तमंतराले की तरफ से जारी आंकडों के मताबिक खाने पीने की चीजों की कीमतों में गिरावट की वज़े से मार्च में रिटेल महंगाई दर घटी है फरवरी में ये दर 5.09 प्रतिशत पर थी देश के इंडेस्टिल प्रोडक्शन का ग्रोथ रेट फरवरी में बढ़कर 5.07 प्रतिशत हो गया इससे पहले जनवरी में ये दर 3.08 प्रतिशत थी सभी सेक्टरों में हुई बिक्वाली की वज़े से भारतिय शेयर बाजार में कमजोरी देखने को मिली इस दोरान बैंक, हेल्थ केर, एफम सीजी, मीडिया, रियल्टी और ओलन गैस सेक्टर के शेरों में सबसे ज़्यादा गिरावट रही जिससे बॉम्बे स्टॉक एक्षेंज का सिंसिक 793 अंकों की गिरावट के साथ 74,244 फर बंद हुआ तो निफ्टी 234 संग गिरकर 22,519 के स्थर पर आ गया उदर अमेरिका के फिलडेलफिया में एक रोज पहले ईद के जश्टन के दौरान दो गुटों में हुई गोली बारी की खबर से संसनी फैल गई और उसके बाद भारी पुलिस फोर्स वहां पहुँच गई इस घटना के बाद की जो तस्वीरें सामने आई उनमें लोगों का सामान बिखरा नजर आया बताया गया कि जिस वक्त ये घटना हुई वहां एक हजार से ज़्यादा लोग मौजूद थे और इसलिए गोली बारी के आवाज सुनते ही वहां भगड़ मच गई लोग अपना सामान छोड़ कर अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग निकले पुलिस के मताबिक ईद का जश्न मनाने के लिए एक अठा हुए लोगों के बीच अचानक गोली बारी शुरू हो गई और वहां दो गुटों के बीच एक के बाद एक टीस गोलिया चलाए गई उसमें तीन लोग बुरी तरा घायल हो गई फिलहाल फाइरिंग की वज़ए साफ नहीं हो पाई लेकिन ईद के जश्न के दौरान हुई इस घटना से वहां संसनी फैल गई इस बीच केरल में एरनक रुम जिले के गाउं में हाथी के एक बच्चे का रेस्क्यू करने के लिए वहां धारा 144 लगानी पड़ गई बताय गया कि जंगली हाथीयों के जुन से भटक कर हाथी का वो बच्चा आबादी वाले इलाके के नजदीक पानी से भरे गड़े में गिर गया लेकिन उसे बचाने में वनविभाक के भी पसी ने छूट गई उसने कई बार कोशिश की लेकिन जब उस कोशिश का कोई फायदा नहीं हुआ तो हाथी का वो बच्चा ठक हार कर गड़े में ही बैट गया हाथी के बच्चे के गड़े में फसने की खबर आग की तरह फैल गई उसे देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गई सूचना मिनले पर वन विभाग की टीम भी पहुँची लेकिन उसके लिए भी रेस्क्यू ऑपरेशन आसान नहीं रहा क्योंकि हाथी का वो बच्चा गड़े में लगातार घुमता रहा ऐसे में वन विभाग की टीम ने सबसे पहले उस गड़े का पानी कम किया इसके बाद हाथी के उस बच्चे को ट्रैंकुलाइजर की मदद से बेहोश कर दिया गया लेकिन बाहर निकलने के बाद जंगली हाथी का वो बच्चा किसी को नुकसान ना पहुँचा है इसके लिए उस इलाके में धारा 144 लगा दी गई बताया गया कि खरीब 24 गंटे तक चले ऑपरेशन के बाद हाथी के उस बच्चे को बुल्डोजर की मदद से सुरक्षित निकाल लिया गया इधर उत्रपिदेश के सीतापूर में उस वक्त थड़कम बच गया जब एक मेडिकल स्टोर के मालिक ने एक डॉक्टर पर ही हमला कर दिया आरोफ है कि मरीज से शिकायत मिलने के बाद उस डॉक्टर ने उस दुकानदार को उसकी दवा लोटा दी और बस इसी बाद पर वो बुरी तरह भढ़क गया और उस डॉक्टर पर हमला कर दिया इससे पहले उस डॉक्टर और उस मेडिकल स्टोर मालिक के बीच बहस होती नजर आये उस वक्त वहां कई लोग भी खड़े दिखाए दिये तभी वो दोनों खड़े हुए और उस दुकानदार ने उस डॉक्टर को धक्का दे दिया पर अड़वार करते हुए उस डॉक्टर ने भी उसे जोड से धक्का देकर पीछे अटा दिया इसके बाद तो उसके सिर पर जैसे भूत सवार हो गया उसने उस डॉक्टर पर घूसों की बरसात कर दी ये देखकर वहाँ खड़े लोग बीच बचाव करने आया और उन दोनों को अलग किया लेकिन इसके बाद भी काफी देर तक उन दोनों के बीच जबानी जंग जारी रही आरोप है कि मेडिकल स्टोर के उस मालिक ने एक मरीज को गलत दवा दी दी थी और जब उस मरीज ने उस डॉक्टर से इसकी शिकायत की तो उसने वो दवा लोटा दी बस इसी बात पर वो गुस्से में आ गया और उसने उस डॉक्टर के साथ मारपीट शुरू कर दी उदर दक्षन कोरिया के दूसरे जासुसी सैटलाइट लांच करते ही किम जॉंग उन ने जंग की हुंकार भर दी उत्तर कोरिया की न्यूज एजंसी केजिएने के मुताबक किम जॉंग उन ने वहां की मुख़्े सैन युनिवर्स्टी का दौरा किया और सम्बोधन के दौरान अपने सैनिकों से युद्ध के लिए तैयार रहने को काव मतलब लगातार खतरनाक मिसाइलों का परीक्षन करने वाला उत्तर कोरिया अब जंग के मैदान में खुल कर खेलना चाहता है और किसी भी कीमत पर अपने दुश्मन देशों को हमेशा के लिए मिट्टी में मिला देना चाहता है क्योंकि उत्तर कोरिया की न्यूज एजन्सी केसी एने के मुताबिक किम जॉंग उनने साफ कर दिया कि अब युद्ध का समय आ चुका है उत्तर कोरिया के शासक किम जॉंग उन वहां की मुख्य सेन्य उनिवरस्टी पहुंचे और सेना के अधिकारियों से मुलकात की इस दोरान वो सेनिकों से भी मिले और दावा किया गया कि उन्होंने उने अपने दुश्मन देशों के खिलाफ एक तरह से युद्ध की रणनीती पर काम करने के निर्जेश दे दिये के सीने के मुताबिक किम जॉंग उन ने अपने संबोधन में खुल कर बयान दिया कि उत्तर कोरिया के आसपास हालात ठीक नहीं है और सेना को युद्ध के लिए पहले से ज़्यादा तयार होकर रहना होगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो किसी भी वक्त दक्षन कोरिया और उसके दोस्तों के खिलाफ जंग चेड़ सकते हैं यानि सेनी उनिवरस्टी पहुँचकर उन्होंने सेनिकों में जोश भरने का काम किया महां तालियों की गड़गडाट सुनाई दी मतलब हत्यारों का दम दिखाने वाले किम जॉंग उन अपने सेनिकों को मानसिक तोर पर भी मजबूत करने में जुट गए इधर राजिस्तान के चुरू में उस वक्त दफरा दफरी मच गई जब वहां बदमाशों के गिरोह ने एक आदमी पर हमला कर दिया लेकिन जब उन बदमाशों को रखम नहीं दी गई तो उन्होंने उस आदमी पर हमला कर दिया दस्वीरों में दिखा कि वह बदमाश दो गाड़ियों में आया और उनमें एक सामान ढोने वाली गाड़ी ने उस आदमी की गाड़ी में जोरदा टक्कर मार दी इसी बीज एक बदमाश ने डंडे जैसी किसी चीज से उस गाड़ी में तोड़ फोड़ चुरू कर दी वो सामने की शीशों और खिड़कियों पर वार करता दिखाए दिया अचानक हुई इस घटना से आसपास के लोग दहशत में आ गए लेकिन बदमाशों की गाड़िया एक उस आदमी की गाड़ी में तक कर मारती रही आरोफ लगा कि उन बदमाशों ने 10 लाग रुपेओं की मांग की थी लेकिन जब उस आदमी ने पैसे नहीं दिये तो उसकी गाड़ी में तोड़ फोड़ की गई यही नहीं इस दुरान उस आदमी के साथ मारपीट के जाने के भी आरोफ लगे अलंकि पीडित की शिकायत पर पुलिस ने आरोफियों की तलाश तेज कर दी उधर अफरीकी देश केनिया में बार के बीच फसे एक क्यावन लोगों का रेस्क्यू किया गया वहाँ बार की वज़े के से कई नदी और नाले न उफान पर आ गए इस दुरान एक नदी पार करने की कोशिश में एक बस उसके बीचों बीच फस गई और इसके बाद उस बस में बैठे सबी लोग जान बचाने के लिए उसकी चट पर चड़ गए तस्वीरों में वो बस आदे से जादा पानी में डूबी नज़र आई जबकि उस नदी के किनारे लोगों की भारी भीड दिखाई थी इसके थोड़ी देर बाद ही वहां के रेस्क्यू टीम ने अपनी एक नाव भी उस नदी में उतार दी कई घंटों की कड़ी मेहनत के बाद आखिर कार उस बस में सवार सभी 51 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया इस आदसे के लिए उस बस के ड्राइवर पर लापरवाही कारोब लगाया गया क्योंकि पानी के तेज बहाव के बावजूद उसने उस नदी को पार करने की कोशिश की उदर महराश्च के पुणे में एक ट्राफिक लाइट पर रुके एक कार सभार को कुछ लोगों ने ऐसा पीटा कि वहाँ दूसरी गाडियों में सभार लोग घबरा गए बताया गया कि मामूली विवाद में उन लोगों ने उस कार सभार को बाहर निकाला और कई गाडियों के बीच उसे पीटना शुरू कर दिया और उनमें टोपी पहना एक आदमी तो उसे लगातार थपड मारता नजर आया कुछ देर में तो उसने कार की तरफ जोर से धक्का दे दिया वहाँ टोपी वाले आदमी के साथ तीन और लोग मौझूद दिखे जो आराम से मारपीट देखते रहे तभी उस कार सभार ने विरोध किया और टोपी वाले आदमी को मुक्का मारता दिखाए दिया लेकिन हद तो तब हो गई जब लाल शट पैना एक दूसरा आदमी वहाँ भागता हुआ पहुँचा और उस कार सभार को बुरी तरह पीटता नजर आया वो बार बार धक्का मार कर उसे कार के अंदर बैठने के लिए धमकाता रहा इस दौरान उन लोगों और कार सभार के बीच जड़प हो गई उस कार के पीछे कई गाड़ियां खड़ी नजर आई और सड़क पर जैम लग गया लेकिन जड़प चलती रही मार पीट करने वाले उस कार सभार पर वहां से चले जाने के लिए दवाब बनाते रहे लेकिन वो नहीं माना कुछ देर बाद कार सभार के साथ मार पीट करने वाले भी वहां से आगे की तरफ जाते दिखे वहाँ उन लोगों ने उस कार सवार को क्यों पीटा इसका पता नहीं चल सका इस बीच रूस की सेना के साथ जारी जंग के बीच युक्रेन में सैनिकों की संख्या बढ़ाने के लिए विवादास्वत कानून को वहां की संसत से मन्जूरी मिल गई अमेर्की अख़बार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक जेलिंस्की का मकसद युक्रेन की सेना में पांच लाग सैनिकों की भरती करना है ताकि जंग के हर मोर्चे पर रूस की पौज को तगड़ा और करारा जवाब दिया जा सके क्योंकि पिछले दो साल से जादा वक्त से चल रही इस जंग में युक्रेन के हजारों सैनिकों की मौत हो चुकी है अमेर्की अख़बार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक इस वक्त युक्रेन की सेना सैनिकों की भारी कमी से जूज रही इसलिए जंग में सैनिकों की कमी को पूरा करने के लिए युक्रेन ने लंबे वक्त से ठंडे वस्ते में पड़े विवादासपत कानून को मनजूरी दे दी रिपोर्ट के मताबिक इस कानून के तहट सैनिकों की ज्यादा भरती करने के लिए उम्र की सीमा 27 साल से घटा कर 25 साल कर दी गई इसके लावा भरती होने के बाद किसी भी सैनिक के सेना चोड़ने पर पाबंदी लगा दी गई बनाना और रूस से मुकाबले के लिए पाँच लाग सैनिकों की फौज खड़ी करना है और राहूल गांदी के मतन बनाने और तेजस्वी आदब के मचली खाने के वीडियो पर सवाल उठाया पुधान मंतरी ने उदंपूर के अपनी रैली में दोनों वीडियो की टाइमिंग पर सवाल उठाया उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनका इशारा राहूल गांधी की ही ओर था क्योंकि उन्होंने उस वीडियो का जिक्र किया जो पिछले साल सावन के महीने में आया था उस वीडियो में राहूल गांधी लालू प्रसाद यादव से मटन बनाना सीखते दिखे थे पुधान मन्त्री ने इसी वीडियो का जिक्र करते हुए बोल दिया कि सावन के महिने में ऐसा वीडियो शेर करने का मतलब लोगों को चड़ाना था पी-म यहीं नहीं रुके उन्होंने कॉंग्रेस की मानसिक्ता की तुलना मुगलों की मानसिक्ता से कर दी राहूल गांधी का मटन बनाने का वीडियो करीब 7 महीने पहले सावन के महीने में आथ और इसमें वो लालू यादव से बिहारी अंदाजवे मटन बनाना सीख रहे थे वहां मीसा भारती भी मौजूद थी राहूल ने ये वीडियो खुद शेयर किया था और लिखा था कि लालू जी की सीक्रेट रेसिपी और राजनीतिक मसाला लेकिन राहूल गांदी का सावन के महीने में ये वीडियो आना विवाद का मुद्दा बन गया था और प्रधान मंत्री ने लोगसवा चुनाव के दोरांगी सो उठा दिया इससे पहले नवरात्र के पहले ही दिन तेजस्वी आदव ने मचली खाने का वीडियो शेयर किया था और इस वीडियो में वो अपनी सहयोगी पार्टी वी आईपी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के साथ मचली खाते नजर आये थे लेकिन उनके इस वीडियो पर विवाद हो गया था, बीजेपी ने सवाल उठाय था कि तेजस्वी आदव ने नवरातर पर ये वीडियो क्यों शेयर किया, राहूल गांधी के मतन वाले वीडियो की बात करते करते प्रधान मंत्री ने मचली वाले वीडियो का मुद्दा भी उटा दिया और आरजेटी पर तुष्टिकरण की राजनीति कारोप लगा दिया, तेजस्वी आदव ने जब ये वीडियो शेयर किया था तो उन्होंने और मुकेश सहनी ने विपक्ष पर तंजबी कसा था, वो यही नहीं रुके थे, मचली खाने के वीडियो के अगले ही दिन उन्होंने संत्रा खाने का वीडियो शेयर कर दिया था, संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए उन्होंने भगवा रंग की बात की थी और बीजेपी पर निशाना साधा था यानि पहले मचली पर सियासत गर्माई, फिर संत्रे पर राजनीती हुई और अब मटन भी मुद्दा बन गया क्योंकि पीम ने सावन में राहूल के मटन बनाने और तेजस्वी के नवरात पर मचली खाने के वीडियो पर कॉंग्रेस और आरजेडी को घेरा यानि इस चुनाव में मटन मचली भी चुनावी मुद्दा बन गया इधर उत्तरब्रदेश के मथुरा में निर्दलिय पित्याशी शिखा वर्मा ने अपनी गाड़ी रोकी जाने पर खुब भंगामा किया चुनाव प्रचार के लिए निकली शिखा वर्मा के काथले में पाँच गाणिया थी लिकिन इन सभी गाड़ियों को प्रशासन ने रोक दिया और इसी बात पर मतुरा सीट से निर्दलिय पित्याशी शिखा वर्मा भढ़क गई और सीधा उस अधिकारी से भिढ़ गई जिसने गाड़ी रोकी थी अधिकारीयों ने बताये कि इन गाड़ियों को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोका गया बलकि चुनाव आयोक के निर्देश के मताबिक इनका वीडियो बनाय जा रहा था और इसी लिए उन्हें थोड़ी देर के लिए रोका गया इसी बात पर शिखा वर्मा और उनके सम पीजबचाव किया और किसी तरह मतुरा सीट से निर्दली प्रत्वियाशी शिखा वर्मा और उनके समर्थकों को शांत करवाया और गाड़ियों का काफिला आगे बढ़ गया उधर एनाईये के सूत्रों ने दावा किया कि बैंगलूरू बंब लास्ट केस के दोनों संदी पूर्व मेंदनीपूर के दीगा से गिरफतार कर लिया एक मार्च को मेंगलूरू के मशूर रेस्टोंट रामेश्वरं कैफे में दोपहर खरीब एक बज़े धमाका हुआ था और दमाके के अवाज से पूरा बंगलूरू शेहर थरा गया था इस दमाके के ठीक बयाली इस दिन बाद एनाईये की टीम ने दो संदिक्द अब्दुलमतीन ताहा और मुसविर हुसेन शाजिप को गिरफतार करने का दावा किया नाईये ने दोनों को पश्चमंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से गिरफतार करने की जानकारी दी नाईये के सूत्रों के मताबिक दोनों आरोपी वहाँ एक छोटे से लॉज में चिपे हुए थे वो ऐसा लोज था जहां उन्हें कोई पहचान पत्र देने की जरूरत नहीं थी नाईये के सूत्रों बताते हैं कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि उनकी पहचान किसी भी कीमत पर उजागर नहों सके और वो ऐसा लोज या ऐसे गेस्टाउस को चिपने के लिए चुनते थे जहां उन्हें अपने बारे में कोई जानकारी या फिर दस्तावेश देने की जरूरत नहों आला कि उनकी तमाम चालाकियों के बाद भी नाईये ने उन्हें ढूंड निकाला नाईये ने दावा किया कि मुसविर हुसाइन शाजब ने ही रामेश्वरम कैफे में विस्पोटक रखा था और अब्दुलमतीन ताहा ने धमाके की पूरी साजिश रची थी मतलब नाईये ने अब्दुलमतीन ताहा को बेंगलूरू बंबलास्ट का मास्टर माइंड बताया नाईये की जानकारी के मुताबिक मुसविर हुसाइन शाजब और अब्दुलमतीन ताहा करनाटक के शिवमोगा जिले के रहने वाले है वो सूतर बताते हैं कि दोनों आतंकी संगठन आईस आईस से जुड़े हैं लेकिन एक मार्ज को रामेश्वरम कैफे में धमाका करने के बाद सही दोनों फरार थे पिछले महीने की 23 तारिक को एनाईये ने धमाके के मुखे संदिग्द के तौर पर दोनों की पैचान की थी एनाईये के सूतरों के मताबिक दोनों की पैचान एक टोपी से की गई थी क्योंकि जाँच के दोरान रामेश्वरम कैफे से थोड़ी दूरी पर जाँच अधिकारियों को एक टोपी मिली थी जिसे उसने चिन्नई में खरीदा था उनमें एक वीडियो में वो एक बस टैंड से रेस्टाउंट की तरफ जाता दिखाई दिया था उस वीडियो में उसने सिर पर टोपी पहन रखी थी यही नहीं एक दूसरे वीडियो में भी वो एक बस के अंदर उसी टोपी में नज़र आया था सूत्र बताते हैं कि जांच के दोरान ये पता चला कि चन्नई में उस तरह की टोपी के सिर्फ चार सो पीस ही बेचे गए थे उसके बाद नाईए की टीम ने चन्नई के उस अलाके के सी सी टी भी खंगान ने शुरू किए जिस इलाके में संदिक टाहा ने टोपी खरीदी थी NIA के सूत्रों का दावाय के उस टोपी में जांच अधिकारियों को बाल मिले थे फोरेंसिक जांच के बाद ये पता चला था कि धमाके की दिन टोपी को ताहा ने नहीं बल्कि मुझफिर उसेंट शाजिब ने चेहरा छिपाने के लिए पैना था बाद में शाजिब के घरवालों को उसका CCTV वीडियो दिखाए गया था सूत्रों के मुताबिक उसके घरवालों ने वीडियो देखने के बाद उसकी पैचान भी कर दी थी लेकिन रेस्ट्रों में धमाके के करीब एक महीने बाद भी ना तो शाजिब का कुछ पता चल रहा था और ना ही ताहा का क्योंकि सूत्रों का दावा है कि दोनों पुलिस को चक्मा देने के लिए लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे जाज एजिंसियों के मुताबिक धमाका करने के बाद ताहा और शाजिब कुछ दिनों तक चिन्नाई के एक इक इलाके में भी छिपे हुए थे लेकिन पकड़े जाने के डर से थोड़े दिनों के बाद दोनों वहां से भी निकल गए थे इसलिए दोनों की तलाश में NIA ने करनाटक और तमिलनाड समेट कई राज्यों में छापे भी मारे थे इसके बाद 29 मार्श को दोनों पर 10-10 लाग रुपए का इनाम रखा गया था ताकि किसी भी तरह बेंगलूरू ब्लास के इन दोनों संदिक्तों तक पहुँचा जा सके आलनकि सबूतों को जोड़ते हुए NIA ने दोनों संदिक्तों को पश्चिम मंगाल के पूर्व मिंधनिपूर से गिरफतार कर दिया लेकिन रामे श्रम कैफे बलास से जुड़े दोनों संदिक्तों के पश्चिम मंगाल से गिरफतार किये जाने पर सियासी घमासान चड़ गया क्योंकि दोनों की गिरफतारी के बाद बीजेपी नेता अमित मालविये ने ममता बैनरजी पर निशाना सादते हुए पश्चिम मंगाल को आतंकियों के लिए सुरक्षित पनागा बता दिया और बागायदा उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी डाल दी इसके बाद सोशल मीडिया पर अमित मालविये और पश्च मंगाल पुलिस में वार छिड़ गई मंगाल पुलिस ने अमित मालविये के दावे को जूटा बता दिया अब आगे पुलिस आज सेखाने पोचे बंगला सेफ नोए तो दिल्ली सेफ गमसान तब शुरू हुआ जब नाइए ने पश्च मंगाल के पुर्व मिन्निपुर के दीघा से ब्लास्ट के दो संदिक मुसफ्विर उसेन शाजिप और अब्दुलमधीन ताहा को किरफतार किया इस उपरेशन में एनाइए के साथ पश्च मंगाल की पुलिस भी शामिल रही इसी के बाद अमित मालविये ने ममता बेनर जी पर निशाना सादिते हुए अपनी एक पोस्ट में पश्च मंगाल को आतंकियों का घर बता दिया सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरिये बीजेपी ने आरोप लगाया कि करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद आतंकियों को खुली छूट मिल गई इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में B.R.S. नेता के कविता को राउजविन्यू कोट ने तीन दिन की C.B.I. रिमांड में भेज दिया आलगी C.B.I. ने कोट से उनकी पांच दिन की कस्टडी मांगी थी के कविता पहले ही इस केस से जुड़े मनी लॉंडरिंग के मामले में तेहार जेल में बंध है दिल्ली के पूर्व उपुमुखे मंतरी मनीश शिसोधिया की अंतरिम जमानत अरजी पर राउजविन्यू कोट 20 अपरेल को सुनवाई करेगी इससे पहले मनीश शिसोधिया ने लोगसबा चुनाव में प्रचार करने के लिए कोट से अंतरिम जमानत की मांग की उन्होंने दलील दी कि वो अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं ऐसे में उन्हें चुनाव प्रचार करने की इजाज़त दी जाए सुत्रों के हवाले से खबर है कि बीजेपी का संकल पत्र रविवार को जारी होगा खबरे के इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा, ग्रिह मंतरी अमिट शाह और रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी मौझूद होंगे उदर लोगसभा चुनाव से पहले टी-मसी विधायक हमीदुल रह्मान ने बंगाल की विबख्षी पार्टियों के कारेकरताओं से खुल कर बोल दिया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद इस मामले पर बंगाल का सियासी पारा चड़ गया मगब बीजेपी भड़क गई और इस मामले की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला किया विवाद टीमसी विदायक हमीदुल रह्मान की बंगाल के रायगंड से हुई एक चुनावी सभा से शुरू हुआ और इस चुनावी सभा में उन्होंने विरोधियों को खुले आम धमकी दे डाली बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने हमीदुल रह्मान के बयान का वीडियो भी शेयर किया और इस वीडियो में उन्हें विपक्षी पार्टी के कारकरताओं को बोलते हुए सुना गया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद बीजेपी ने भी आव देखाना थाओ और टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान के बयान की शिकायत चुनाव आयोग से करने का फैसला कर लिया बीजेपी नेता शुबेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोग से तुरंत इस मामले पर संग्यान लेने की मांग की क्योंकि टीमसी विधायक ने विरोधियों को धमकाया बंगाल की राइगंज लोगसभा सीट पर 26 अपरेल को मत्तान होना है और हमीदुल रह्मान राइगंज के उत्तर दिनाशपूर विधानसभा क्षेतर से विधायक है और इसलिए उन्होंने 26 तारिक को केंद्रिय सुरक्षा बलके राइगंज से जाने का जिक्र करते हुए ऐसा बयान दिया इसके बाद बंगाल में सियासी बवाल मच गया परसत में भुचाला गया आधिशी ने सूत्रों से मिली जानकारी की आधार पर यारोब लगाया कि बीज़े पी ने दिल्ली में राश्ट्रपती शासन लगाने के लिए साजश रची है और उन्होंने ये दावा भी कर दिया कि बीजेपी राष्टपती शासन के जरीए दिल्ली को अरविन केजरिवाल और आमादमी पार्टी से चीनना चाहती है उन्होंने आशंका जताई कि दिल्ली में जल्द ही सरकार को भंग करके राष्टपती शासन लगाय जा सकता है बीजेपी नेता मनोश तिवारी ने दावा किया कि आतिशी इस तरह की बयान बाजी करके दिल्ली में केजरिवाल सरकार की नाकामियों पर परदा डालने की कोशिश में तुटी हैं। दिल्ली के सारे कामकाज बाधित हो रहे हैं लेकिन जो सत्ता का लोभी जेल से सरकार चलाना चाहता। के गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के रायव रहने के सवाल को संजे सिंग ने टाल दिया। कि अपने बाद चीटे हैं एक तरफ संजे सिंग ने अर्विन के गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को टाला तो वहीं दूसरी और पार्टी के राज्यसबा सांसद, संजीव अरोडा, विक्रम जीत सिंग साहनी और संदीप पाठक सुनीता केजरिवाल से मिलने पहुंच गए। इस मुलाकात की तस्वीरें भी आएं और पोस्ट में सुनीता केजरिवाल की तारीफ की गई। उदर पंजाब के फरीद कोड में किसानों का घुस्सा इसकदर भड़का कि उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी हंसराज हंस की कार पर चढ़ाई कर दी। उनकी कार पर जब किसानों का जुन्ड तूटा तो देखकर लगा मानो वो हंसराज हंस से मारपीट पर उतर आएंगे। बीजेपी ने इस बार फरीद कोड लोकसबा सीट से हंसराज हंस को प्रत्याशी बनाया है। लेकिन जैसे ही उनकी कार वहां पहुंची किसानों का जथा उनकी कार पर तूट पड़ा। हाथों में काले जंडे लिये कुछ किसान उनकी सफेद कार के बॉनट पर चड़ने की कोशिश करते दिखे तो कुछने कार के दर्वाजों और किड़कियों में हाथ मार कर उन्हें खुलवाने की कोशिश की पुदर्शन कर रहे हैं उन लोगों की तादाद इतनी ज़्यादा थी कि हंसराज हंस के सुरक्षा कर्मियों के तो हाथ पैर फूल गए इसके बाद वहां मौझूद पंजाब पुलिस के जवानों ने मुर्चा समहला और उन किसानों को दक्के दे कर वहां से अलग किया इससे हुआ ये कि जिस गाड़ी में हंसराज हंस बैठे थे उससे तो वहां से निकाल दिया गया लेकिन उनके कापले की एक दूसरी गाड़ी वहीं फस गई पंजाब के फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को पहले भी विरोध का सामना करना पड़ा था वहां किसानों ने केंद सरकार पर किसान अंदोलन को कुचलने का आरोप लगाते हुए बीजेपी के खलाफ बिगुल फूंक रखा है और इसी विरोध का सामना फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को भी करना पड़ा बिहार के नवादा में एक रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंतरी नितीश कुमार पूर्व उप्व मुख्यमंतरी तेजस्वी यादव पर भढ़क गए केरल की तिरुवननत पुरम सीट से कॉंग्रेस उम्मीदवार शेशी थरूर ने बीजेपी प्रत्याशी राजीव चंदरशेकर के मानहानी नोटिस का जवाब दिया शेशी थरूर ने राजीव चंदरशेकर के खिलाव जूटे आरोप लगाने से इनकार कर दिया और उनसे बयान वापस लेने और माफी मांगने की मांग करती यही नहीं शेशी थरूर ने अपनी मांगों को नजर अंदाज करने पर गानूनी कारवाई की चेतावनी भी दी पिंगलुरू में पीने के पानी की कमी का मुद्दा लोकसभा चुनाव से पहले गरमा गया वहांके कई लाकों में ये समस्या इतनी बढ़ गई कि एक हाउसिंग सोसाइटी ने तो लोकसभा चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया इसरेल के बीच बहुत बड़ी जंग छिडने की आशंका जताएगी अमेरिकी अख़वार दे वॉल स्रीट जर्नल के मुताबिक अगले 24 से 48 घंटे के अंदर इरान अपने कटर दुश्मन इसरेल पर बड़ा हमला कर सकता है अमेरिका के अख़वार के इस खतरनाक दावे के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई इसरेल और अमेरिका की सेनाएं अलर्ट मोड में आ गई मतलब इरान और इसरेल के बीच खुली जंग का काउंड़ाउन शुरू हो चुका है क्योंकि सीरिया में अपने दुतावास पर हमले के बाद से ही इरान बदले की आग में चल रहा है इरान लगातार ये धंकी दे रहा है कि दुतावास पर हमले का बदला वो लेकर रहेगा इरान के मीडिया के मताबिक उसकी सेना ने इसरेल से बदले के लिए कई विकल्ब तयार कर लिए खबरों के मताबिक इरान अपने दुतावास पर हमले का बदला लेने के लिए इस्रेयल के किसी दूतावास को निशाना बना सकता है या पिर उसकी सेना और खुफिया अज़ेंसियों के ठिकानों पर बारूद बरसा सकता है और अगर उसने ऐसा किया तो इस्रेयल भी पलटवार करने में देर नहीं करेगा खबरों के मताबिक एरान की धंकियों को देखते हुए इसरेल की सेना पहले से ही जंग की तैयारी में जुट गई थी बेनिमिन नितनियाहू ने अपनी सेना और खुफिया एजनसी मुसाद को इलट कर दिया थी क्योंकि उन्हें इस बात की आशंका है कि सिर्या में दूतावास पर हुए हमले के बाद इरान चुपने बैठने वाला इरान के हमले की तैयारियों पर मीडिया कंपनी ब्लूंबर्ग की एक रिपोर्ट ने भी महर लगा दी और सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले में उसके दो बड़े अफसर मारे गए थी खबरों के मताबक उस हमले के बाद से आयार जीसी का खून खौल रहा कि इसरेल को दूतावास पर हमला कराने की बहुत बड़ी कीमत चुकानी होगी इसी बीच 24-48 घंटे में इसरेल पर हमले के दे वॉल स्ट्रीट जर्नल के दावे ने पूरी दुनिया को डरा दिया पश्चिमेशा से लेकर यॉरप के कई देशों में अलर्ट घुशित कर दिया गया अमेरिका ने भी अपनी सेना को अलर्ट मोट पर रखा क्योंकि एक रोज पहले ही बाइडन ने इसरेल को भरोसा दिया था कि इरान ने हमला किया तो अमेरिकी फौज इसरेल के लिए रक्षा कवज बन जाएगी मतलब यह कि इसरेल और इरान की जंग में अमेरिका भी सीधे-सीधे कूट पड़ेगा हाना कि अमेरिका ने इरान को इसरेल पर हमला न करने की चेतावनी दे दी लेकिन दो पुराने दुश्मनों के बीच जंग शुरू होने के बढ़ते खत्रे के बीच पूरी दुनिया अलर्ट आ हुगी क्योंकि इसरेल और इरान इस वक्त बारूत के ऐसे धेर पर बैठे हैं जहां एक छोटी सी चिंगारी पूरी दुनिया को तबहा कर सकती है मौझूद भारतिय दुतावास से संपर्क करने की भी सला दी जबकि फ्रांस ने अपने नागरिकों को इसरेल, इरान और लेबनान से दूर रहने को कह दिया बिचन ने अपने नागरिकों को तुरंत इसरेल छोड़ने के निर्जेश दे दिये मतलब एक नई जंग की दस्तक से पहले दुनिया अलर्ट हो गई इसरेल के मीडिया के मुदाबिक एरान के हमले की धंकियों के बीच प्रधान मंत्री बनिमिन नितन्याहु ने वहां के सेना प्रमुक से मुलाकात की और तैयारियों का जाइजा लिया ख़परों के मुदाबिक नितन्याहु ने मुसाद के टॉप एजिन को भी पूरी तरह सक्रिये कर दिया यानि इरान के हमले का जवाब देने के लिए इसरेल भी पुखता तैयारी में जुट गया इसरेल के मीडिया के मुताबिक सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले के बाद इसरेल ने अपने जीपिएस नैविगेशन सिस्टम को भी बंद कर दिया था माना जा रहा है कि इरान की गाइड़न मिसालों के हमलों को रोकने के लिए इसरेल की फौज ने ये गदम उठाया और इतना ही नहीं इसरेल के मीडिया के मुताबिक उसकी फौज ने अपने सभी सैनिकों की छुट्टिया भी रद कर दी इसरेल ने अपनी एर डिफेंस कमांड को अलर्ट पर रखा है ख़वरों के मताबिक हमले के खतरे को देखते हुए वहां कई शहरों में एंटी बॉम शेल्टर बना दिये गए ये खास तरह का धांचा होता है जो बमों के हमले से सुरक्षा देता है इसरेल से इरान की दूरी करीब 2300 किलो मीटर है दोनों देशों के बीच इराक, सिर्या और जॉर्डन जैसे देश मौजूद है किसी जमाने में दोनों देशों के बीच गहरी दोस्ती थी इसरेल को निशाना बनाया जबकि इसरेल ने सीधे तोर पर इरान के ठिकानों पर कई बार हमले किये लेकिन इस बार अगर इरान सीधे इसरेल को निशाना बनाता है तो ये जंग पूरे पश्चिमेश्या में फ्हल सकती है और इसके नतीजे बेहत खतरनाक हो सकते हैं और पूरा पश्चिमेशिया जंग की आग में जुला सकता है इसरेल और अमेरिका की तैयारियों और तेवरों के बीज इरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई ने और गाजा में इसरेल के हमलों का जिकर करते हुए एक बार फिर दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ हुंकार भरने की अपील की आयतुल्ला अली खामनाई ने मुस्लिम देशों को सुझाव दिया और इस बार तो मामला खुद उनके दूतावास पर हमले से जुड़ा है इस बीच गतर और कुएत ने अमेरिका को ये बता दिया कि वो इरान के खिलाब जंग के लिए अपने इलाके और ठिकानों का इस्तमाल नहीं करने देंगे इस कदम को भी मुस्लिम देशों की एक जुटता के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि अमेरिका इरान के साथ तनाव के इस माहौल में पूरी तरह खुल कर इसरेल के साथ खड़ा दिखाए दिया लडाकों ने इसरेल में घुसकर ऐसे हमले को अंजाम दिया था जिससे पूरी दुनिया दहल गई थी हमास के लडाकों ने सैक्ड़ों लोगों को गोली मार कर मौट के घाट उतार दिया था और करीब धाई सो लोगों को बंधग बनाकर अपने साथ घाजा ले गए थी इसरेल ने या रोप लगाया था कि हमास ने उसकी जमीन पर ये हमला इरान के इशारे पर ही किया था हालाकि इरान ने इससे पूरी तरह इंकार किया था लेकिन 7 अक्टूबर को इसरेल पर हमास के हमले के बाद एरान में जमकर जश्ट मनाया गया था और उसी जश्टन ने इसरेल के लोगों के कलेजे में आग लगा दी थी इरान पहले से ही इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता रहा लेकिन हमास की जंग के बाद तो ये दुश्मनी अपने चरम पर पहुंच गए और हमास और इसरेल की जंग के छे महीने होने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इरान और इसरेल में भी जंग छिड नहीं वाली है इसी बीच अमेरिका के विदेश मंत्री आंजनी बिंकिन ने साओधी अरब चीन और तुर्की से इरान को हमला ना करने के लिए मनाने की अपील की इस बीच वायू सेना के एक रेस्क्यू ऑपरेशन की वज़े से सेना के एक जवान के कटे हुए हाथ को आसानी से जोड़ा जा सका बारतिय वायू सेना की मुस्तेदी की वज़े से सेना के एक जवान के हाथ की सरजरी समय रहते मुम्किन हो पाई दिल्ली में सेना के अस्पिताल में उस जवान के कटे हुए हाथ को समय रहते जोड दिया गया इसकी जानकारी वायू सेना ने खुद सोशल मीडिया के जरिये दी बताय गया कि लटाक के ले में हुए एक हादसे में उस जवान का हाथ कट गया था उसके बाद महस चार गंटे में उसे वायू सेना की मदद से दिल्ली पहुँचा दिया गया पृधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के उदंपुर में एक रैली के दोरान एलान किया कि जम्मू कश्मीर को जल्द राज्ज का दरजा दिया जाएगा वो समय दूर नहीं जब जम्मू कश्मीर में भी विदान सभा के चुनाव होंगे जम्मू कश्मीर को वापत राज्ज का दरजा मिलेगा केंद्रिय मंतरी राजनाथ सिंग ने एमर्जनसी की एक घटना का जिक्र कर कॉंग्रेस पर निशाना साधा उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें अपनी मां के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए परोल तक नहीं मिल सकी थी उतर लोगसबा चुनाव में मायवती के बतीजे आकाश आनंद बीएसपी का चेरा बन गए उन्होंने पार्टी के प्रचार की कमान अपने हाथ में ले ली दुआधार रैलियां की आकाश आनंद बीएसपी के नैशनल कोडिनेटर है लेकिन उन्हें मायवती का उत्तरा दिकारी भी माना जाता है कि बीएसपी ने अपनी सियासी जमीन को पहले जैसा मजबूत करने के लिए आकाश आनंद को मैदान में उता रहा है और इसलिए आकाश आनंद ने मतुरा की रैली में बाबरी मस्जिद का जिक्र छेड़ दिया और मुस्लिम मदददाताओं को अपने फाले में लाने की कोशिश की अपनी रैलियों में आकाश ने आकरामक तेवर दिखाते हुए सभी विरोधियों पर हमला किया समाजवादी पार्टी पर तो वो जम कर बढ़ से 2019 के लोगसबा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गडबंधन था लेकिन 2024 के चुनाव में दोनों पार्टीयों के रास्ते अलग हो चुके क्योंकि अखिलेश यादावर कॉंग्रेस साथ चुनाव लड़ रहे हैं और बीएसपी अकेले चुनाव लड़ रही है और इसलिए आकाश आनंद ने इन चुनावों में समाजवादी पार्टी को आड़े हाथ लिया और अपनी रैलियों में समाजवादी पार्टी के खिलाफ मुर्चा खुल दिया आकाश आनंद यही नहीं रुके बल्कि उन्होंने ये भी संकेत दिया कि समाजवादी पार्टी और बीएसपी दोबारा साथ नहीं आएंगे वैसे आकाश आनंद ने अपनी रैलियों में बार बार मायवती का नाम लिया लेकिन उनके तेज तर्रार अंदाज ने ये संकेत दे दिये कि इस बार के चुनाम में वो ही बीएसपी का चेहरा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आकाश आनंद ने तावर तोड रैलियां किया आकाश आनंद ने इस चुनाम में अपनी पहली रैली यूपी के बिजनौर में की थी और इस चुनाम में बीएसपी का चेहरा बने आकाश आनंद ने अपना पहला प्रहार चंदरशेकर आजाद पर ही किया था क्योंकि चंदरशेकर आजाद यूपी में बीएसपी का विकल्प बनने की कोशिश में है मर्थुरा के बाद आगरा पहुँचे आकाश आनंद ने एक बार फिर चंदरशेकर आजाद पर हमला किया और उन्हें बहरूपिया बोल दिया इसे पहले नगीना की अपनी रैली में आकाश आनंद ने चंदरशेकर का काम करने का बूरा तरीका ही बता दिया था और दावा किया था कि वो बीएसपी के युवा समर्थकों को गलत रास्ते पर ले जा रहे हैं यानि आकाश आनंद पर दोहरी जिम्मेदारी आ गई पहला वो चुनाम में पार्टी का चेहरा बने और दूसरा उन्होंने बीएसपी का विकल बनने की कोशिश में जुटे चंदरशेकर की सियासी चाल फेल करने की कोशिश की और बीएसपी को पुराने तेवरों में लाने की कोशिश में जुट गए इधर हिमाचल प्रदेश के मनाली में कंग्नार अनौत ने मंडी से कॉंग्रेस के दावेदार माने जा रहे विक्रमदित्य सिंग को सीधे सीधे ये चेतावनी दे दी कि वो हिमाचल प्रदेश को अपने परिवार की जागीर समझने की गलती ना करें इससे पहले उन्होंने राहूल गांधी पर तंस कसा था और अब उनके इस बयान ने भी हिमाचल की राजनीती में संचनी मचा दी क्योंकि उनके निशाने पर था हिमाचल प्रदेश के कॉंग्रेस नेता विक्रमदित्य सिंग का परिवार कंगना रनौत ने आरोब लगाया कि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्य सिंग और उनके परिवार ने हमेशा हिमाचल प्रदेश को अपनी बपौती समझा आनकि विक्रमदित्य सिंग ने भी इसका जवाब देने में देर नहीं की उन्होंने दावा किया कि कंगना रनौत ने निजी हमले कर हिमाचल की राजनीति का माहौल बिगाडने की कोशिश की आज तक इस तरीके की भाशा शैली का प्रियोग हिमाचल जैसी पवित्र देव भूमी में नहीं हुआ होगा कंगना रनौत ने विक्रमधिति सिंग के जरिये कॉंग्रेस की परिवारवाद वाली छवी को निशाने पर लिया और उधर गैंक्सटर मुकतार अनसारी के बेटे अबास अनसारी ने भी जेल में जहर दिये जाने की आशनका जाहर की गैंग्स्टर् मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने गाजीपूर की कोट से अपनी सुरक्षा की गोहर लगाई खबरे की कुछ दिनों पहले कोट में एक मामले की सुनवाई के दोरान उनके वकील की तरफ से कोट में अपील की गई इसकी जानकारी अब सामने आई खबर है कि अबास अंसारी ने आरोब लगाया कि काजगन जेल में उनकी सुरक्षा पुकता नहीं है और उनके खाने में जहर भी मिलाय जा सकता है समाजवादी पाटी ने उत्त्रप्रदेश की कोशांबी और कुशी नगर लोग सापा सीट के लिए अपने उम्मीद्वारों की घोशना कर दी पार्टी ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर अपने दो अमीदवारों की लिस्ट शेयर की जिसके मताबिक कोशामबी से पुशबेंदर सरोज और कुशी नगर से अजय प्रताफ सिंग और पिंटू सैंथवार को प्रत्याशी बनाए गया पिहार के सुपॉल में नौई क्लास में बच्चों के दाखिले को लेकर लागो किये गए ने नियम पे खिलाफ चात्रों ने सड़क जैम कर दिया ने नियम के मताबिक चात्रों को उन स्कूलों में दाखिला लेना ज़रूरी होगा जो स्कूल उनके पंचायत के तहट आएंगे लेकिन परिशानी यह है कि कई स्कूल कुछ गाउं से बहुत दूर है और शिक्षा विभाग के इसी नियम के खिलाब नौमी क्लास में पढ़ने वाले बच्चों ने हाईवे जैम कर दिया वहां से जो वीडियो सामनी आया उसमें कई बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़ कर सड़क पर धरना देते दिखाए दिये गाडियों को रोकने के लिए हाईवे पर जाडियां और लकनियां रखी निज़र आई बच्चों के इस विरोध प्रदर्शन की वज़े से वहां जैम जैसे हालात बन गए घटना की जानकारी मिलते ही वहां पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंच गए उन्होंने बच्चों को समझाने की कोशिश की लेकिन धरने पर बैठे बच्चे सडक से उठने के लिए तयार नहीं हुए बताया कि आठवी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जब पास के स्कूल में नौवी के दाखले के लिए पहुंचे थे अलाकि बाद में पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने बच्चों को पास के स्कूल में दाखला देने का भरोसा देकर प्रदर्शन खत्म करवा दिया इस बीच मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए उत्तर भारत के राज्जों के लिए बारिश और बर्वबारी का अलर्ट जारी कर दिया दिल्ली और उसके आसपास के लाकों में 13 से 15 अपरेल के दौरान हलकी से भारी बारिश का नुमान जताए गया जबकि पहाडी राज्जों में बारिश के साथ बर्वबारी की भी चेतावनी जारी की गई मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक दिल्ली अन्सियार समेथ 14 राज्जों में 13 से 15 अपरेल के दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है इन में उत्तरप्रदेश, मद्यप्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, 36 गड़, बिहार और जार्खन शामिल हो इनके लावा तिलंगाना, केरल, करनाटक, आंदरप्रदेश, उडिशा और तमिलनाड में भी बारिश की संभावना जताए गई मौसम विभाग ने मद्यप्रदेश के 36 जिलों के लिए आंधी और बारिश का रेड अलर्ट जारी किया जिफकि उत्तरप्रदेश के 13 और पिहार के 9 जिलों में तेज हमाओं के साथ बारिश का अनुमान जताए गया लेकिन मौसम विभाग के अलर्ट से पहाडी राज्यों की मुसीबत बढ़ गई क्योंकि अनुमान जताया गया कि 13 से 15 अपरेल के बीच जम्मु कश्मीर, लटाक और इमाचल प्रदेश में भारी परफबारी और बारिश हो सकती है दूसरी तरफ मौसम विभाग ने करनाटक और आंधर प्रदेश के तटिये इलाकों में हीट वेव की भिष्टवानी कर दी इन सब के बीच विधान मंतरी मोदी ने गर्मी के मौसम पर एक बैठक की इसमें उन्होंने सरकार की तरफ से उठाए गई तैयारीयों का जायजा लिया और राज्जी की सरकारों के साथ मिलकर काम करने की निड़ेश दीए उथर पंजाब के फिरोसपूर में NIA ने एक आतंकी की समपत्ती जब्द कर ली पंजाब के फिरोसफूर में NIA ने आतंकी रमन दीप सिंग और रमन की अचल समपत्ती जब्त करने का दावा किया खबरे की ये कारवाई खालिस्तान का समर्थन करने वाले गैंग्स्टरों और आतंकियों के खिलाफ चलाय जा रहे अभ्यान के तहट की गई NIA की विशेश अदालत ने पिछले साल जुलाई में रमन दीप सिंग को बगोड़ा गोशित कर दिया था भारत ने अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के उस फैसले का स्वागत किया जिसमें वहां रहने वाले हिंदू और सिक्समुदाय के लोगों को उनकी जमीने वापस करने की बात कई गई थी कुछ रोज पहले तालिबान ने ऐलान किया था कि वहां जल्द ही अल्ब संखिकों को उनकी जमीने लोटा दी जाएंगी तालिबान के मताबिक इन जमीनों पर पहले की सरकार के कुछ नेताओं ने कबज़ा कर लिया था चंडिगड के तीन आईएस अधिकारियों पर फ्रांस की राजधानी पैरिस में फिजूल खर्ची कर लाखों रुपए बरबात करने के आरोप लगे चंडिगड के डिरेक्टर जनरल अफ आडिट की रिपोर्ट में ये बात सामने आई बताय गया कि ये तीनों आईएस अधिकारी 2015 में पैरिस की यात्रा पर गए थे और आरोप लगे कि ये तीनों अधिकारी पैरिस के महंगे हुटलों में रुके और बिजनस क्लास में उन्होंने यात्रा की इधर राहूल गांधी को निकम्मा कहने वाली केंद्रिय मंत्री स्मृति इरानी पर कॉंग्रेस राशन पानी लेकर चटपड़ी स्मृति इरानी ने केरल के वाइनाड में दिये राहूल के बयान पर उन्हें घेरने की कोशिश की इस दोरान उन्होंने राहुल गांधी को निकम्मा कह दिया और इसी से कॉंग्रेस तमतमा उठी केंद्रिय मंतुरी स्मिती रानी ने राहुल गांधी के उस बयान का जिक्र किया जिसमें उन्होंने केरल की वाइनाड लोकसबा सीट के लोगों को अपना परिवार बताया था उसी को आधार बनाते हुए श्मिती रानी ने राहूल गांधी पर तीखामला बोला इसके बाद यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजे राय ने श्मिती रानी को जवाब देने में देर नहीं की सुत्रों के मताबिक केरल की वाइनाड सीट पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस अमेठी से राहूल की दावेदारी का एलान कर सकती है और अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर 2019 की तरह राहूल गांधी र स्मिती रानी के बीच मुकाबला होगा इस बार बीजेपी ने कमलनाथ के करीबी और चिंदवाडा के किसान नेता अमिद सकसेना को अपने पाले में खींच लिया उनके अलावा मद्द प्रदेश के दो विधायक भी कांग्रिस का साथ चोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए और अपने साथ कई कारेकरताओं को भी लेकर आए इसे कमलनाथ के लिए बड़ा जटका माना गया क्योंकि बीजेपी में आए अमिद सकसेना का चिंदवाडा में अच्छा खासा दबदबा माना जाता है और उन्हें अपने खेमे में शामिल कर बीजेपी ने कमलनाथ को गेरने का एक और ताओं चल दिया इससे पहले चिंदवाडा में ही मद्यप्रदेश के सीएम मोहन यादव ने कमलनाथ पर सिर्फ अपने परिवार के लोगों को बढ़ावा देने का आरोब भी लगाया उनके बाद उनके बेटे उनकी पत्नी लोगतंत्र में होता नहीं कमलनाथ के किले को ढाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताका जोंक रखी है यहां तक कि मद्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव चुनाव से पहले चिंदवाडा के पांच दौरे कर चुके हैं ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 के लोगसभा चुनाव में बीजेपी ने MP की 29 में 28 सीटों पर जीत हासिल की थी और चिंदवाडा की एकलोती सीट थी जो कॉंग्रेस के इससे आई थी और तब कमलनाथ के बेठे नकुलनाथ ने ये सीट जीती थी जो इस बार भी चिंदवाडा से उम्मीदवार बनाए गए चिंदवाडा लोगसभा सीट पर 19 सपरेल को वोट डाले जाएंगे और इससे पहले बीजेपी ने मद्धपुदेश की इस 29 वी लोगसभा सीट को जीतने के लिए भी अपना पूरा जोर लगा दिया ताकि वो लोगसभा चुनाब में मद्धपुदेश में क्लीन स्वीप कर सके और उसने उस फ्लैट के बाहर रखे जूते चुरा लिए लेकिन जूते चुराने की ए घटना वहां लगे सीसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गई चुरी करने से पहले वो काफी देर तक वहां ध्यान से देखता रहा सबसे पहले तो वो अपने बाई तरफ के उस फ्लैट की डोर बेल बजाता दिखाई दिया इस भी जुसकी नजर दाई तरफ के एक दूसरे फ्लैट के बाहर रखे जूतों पर पड़ी और वो टक्टकी लगाए उन जूतों की तरफ देखता रहा इस दोरान वो सीडी की तरफ भी देखता दिखाई दिया तभी बाई तरफ वाले उस फ्लैट का दरवाजा खुला और एक महिला ने उसके हाथ से समान ले लिया लेकिन सामान देने के बाद भी वो डिलिवरी बॉय वहीं खड़ा रहा कुछ देर में उसने फिर जूतों की तरफ देखा इसके बाद उसने अपना मोबाईल फोन जेब में रखा और सिर पर बांधा गमच्छा उतार कर चेहरा पोंचने लगे जेहरा पोंचते हुए वो सीडी से नीचे जाता दिखाई दिया लेकिन चार से पांच कदम आगे बढ़ने के बाद वो रुका और इधर उधर देखते हुए फिर दबे पाउं उपर चड़ गया इसके बाद तो उसने अपना गमच्छा पहलाया और काले रंग वाले उन जूतों को उठा लिया और उन पर गमच्छा ढखते हुए वहां से निकल गया आना कि वीडियो सामने आने पर खाने की डिलिवरी करने वाली कंपनी स्विगी ने अपने इस डिलिवरी बॉय की हरकत पर अफसोस जटाया उदर चीन ने अमेरिका की दो कंपनियों पर पाबंदी लगा कर उसे खुली चुनौती दे दी अमेरिका से थनाव के बीच चीन ने दो अमेरिकी कंपनियों पर प्रतिबंद लगाने का एलान कर दिया चीन ने डिफेंस से जुड़ी इन दोनों अमेरिकी कंपनियों पर ताइवान को हध्यार बेचने में मदद करने का आरोप लगाया इसके साधी उसने अपने यहां मौजूद इन कंपनियों की संपत्यों को फ्रीज भी कर दिया चीन लंबे वक्ट से ताइवान को अपना हिस्सा बताता है खबरे के मालदीव में भारती परटिकों की संख्या में भारी कमी आने के बाद वहां परटिन से जुड़ी एक बड़ी संस्था भारत के अलग-अलग शहरों में परचार करेगी इसका मकसद मालदीव में परटिन को बढ़ावा देना होगा खबरे के इस संस्थाने मालदीव में मौझूद भारती उच्चा युक्ट से इस सिलसले में मुलाकात भी की खबरे की इलेक्ट्रिक कार बिनाने वाली दुनिया की नमबर एक कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क की भारत यात्रा दो दिन की होगी इस दोरान वो भारत में अपनी फैक्ट्री लगाने के अलान के साथ कुछ और गोशनाएं भी कर सकते हैं और इसी दोरान भिलाई स्टील प्लांट के अंदर आग की भयंकर लप्टें उड़ती दिखी इस आग की वज़े से वहां अफरा तफरी मज़ गई क्योंकि प्लांट के एक हिस्से में भड़की आग बिजली की तेजी से दूसरे हिस्सों तक बढ़ती नजर आई तस्वीरों में दिखा कि उस भीशन आग की उंची उंची लपतें प्लांट की छट के नजदीक तक पहुँच गई उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे वो पूरे प्लांट को जला कर राक कर देंगी हालनकि सूचना मिलने पर पहुँचे दमकल विभाग ने कड़ी मेहनत के बाद आग को बुझा दिया लेकिन बताया गया कि आग की वज़े से प्लांट को भारी नुकसान पहुचा हालनकि गनीमत यह रही कि इस हादसे में किसी के भी घायल होने की खबर नहीं आई लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि भिलाई स्टील प्लांट तीन दिनों में दूसरी बाराग की चपिट में आ गया यही वज़रही कि इस मामले में सक्ती से जांच कादेश दे दिये गए इस बीश लालु यादव की बेटी और बिहार की पाटली पुत्र लोग सबा सीट से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने प्रधान मंत्री को जेल भेजने वाले बयान पर 24 गंटे के अंदर ही सफाई दे दी मीसा भारती के इस बायान पर बिहार के बीजेपी नेताओं से लेकर दिल्ली के बीजेपी नेताओं ने भी मुर्चा खोल दिया था लेकिन मीसा भारती ने तो प्रधान मंत्री को लेकर दिये गए उस बयान से ही किनारा कर लिया जिसे लेकर पिछले 24 गंटे से बिहार समेथ दिल्ली की सियासी गर्मी बढ़ गई थी मीसा भारती के मुताबिक उन्होंने कभी प्रधान मंत्री को जेल भीजने की बात कही नहीं मीसा भारती पाटली पुत्र से चुनावी अखाड़े में उतरी है इस दोरान वो लगातार चुनाव प्रचार में भी जुटी है और ऐसे ही एक कारिकरम के दोरान एक रोज पहले उन्होंने प्रधान मंत्री पर वो बयान दिया था अलाकि अब मीसा भारती के सुर बदले हुए दिखे भारतीय जवानों ने बेहद उचाई वाले मुश्किलों से भरे पहाड़ी इलाके में दुश्मन को ठिकाने लगाने की ताकत पर खी और इसमें मिसाइल के हमले में टैंकों और बक्तरबन गाडियों को तबाह करने का अब्ध्यास किया गया इस ड्रिल में भारतीय सेना की कई टुकनिया शामिल हुई तस्वीरों में दिखा कि एक गाड़ी पर मौझूद जवानों ने मिसाइल लॉंचर की मदद से टार्गेट पर निशाना साधा और पलक जपकते ही उस पर जोड़दार हमला कर दिये इस ड्रिल को एक मिसाइल एक टैंक नाम दिया गया यानि ऐसी तयारे जिसमें दुश्मन की एक टैंक को एक ही वार में बरबाद कर दिया जाए इस सेन्य अभ्यास में एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइलों का इस्तमाल किया गया ये मिसालें तेज रफतार में दोड़ते टैंकों के भी परकचे उड़ाने में माहिर मानी जाती हैं इसलिए क्योंकि ये दागी जाने के बाद टागेट के जगा बदलने पर भी उसे ढूंड कर तभा कर देती हैं भारतिय सेना ने इनी खतरनाक मिसालों से दुश्मन पर कहर बरपाने की ताकत परकी ये ड्रिल सिक्किम में करीब 17,000 फीट के उचाई वाले पहाड़ी इलाके में की गई जानकारी के मताबिक सिक्किम की उत्तरी सीमा से लगने वाले तिबबत के इलाकों में चीन की सेना की कई टुक्णियां तैनात हैं ऐसा माना गया कि भारत की ये तैयारी जरूरत पढ़ने पर चीन से दो-दो हाथ करने में बेहत मददगार साबित होगी उदर जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में हत्यारों की बड़ी खेब बरामत कर आतंकी साधिश नाकाम कर दी गई जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में बी-एस-फ के जवानों ने हत्यारों का जखीरा बरामत करने का दावा किया पताया गया कि जंगलों में चलाए गए सर्च आपरेशन के दौरान बारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूद जब्त किया गया खबर है कि उनमें खतरनाक AK-47 राइफिल भी शामिल है हिंदु प्रशांद क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी राष्टपती बाइडन ने जापान के प्रधान मंत्री और फिलिपीन्स के राष्टपती से मुलाकात की ये मुलाकात वाइट हाउस में हुई इस बैठक में फैसला लिया गया कि तीनों देश मिलकर इस इलाके में बढ़ते चीन के प्रभाव को कम करने के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाएंगे इसरेल और इरान विवाद के बीच अमेरिकी सेना के एक बड़े अधिकारी ने इसरेली सेना प्रमुक से मुलाकात की एक रोज पहले ही अमेरिका ने आशंका जताई थी कि इसरेल पर इरान मिसाल से हमला कर सकता है अमेरिका ने दावा किया कि इसरेल के सेन्या और सरकारी ठिकानों पर इरान कभी भी मिसाल से हमला कर सकता है इधर राजेसान की राजधानी जैपूर में तीन बदमाशों से एक अकेली लड़की के भिड़ने का वीडियो देखकर लोग दंग रह गए बता गया कि रोज की तरह वो लड़की सुबब पांच बजे अकेले ही टेल ने निकल गई थी लेकिन तभी उनमें एक बदमाश ने जबटा मार कर उस लड़की के गले से चेन तोड़ ली सुनसान सड़क पर तीन बदमाशों से घिरे होने के बावजूद उस लड़की ने हिम्मत दिखाई और अपनी चेन वापस लेने के लिए अकेले ही उनसे भिड़ गई वो उनका पीछा करते हुए उस मोटर साइकल के पास तक पहुन गई लेकिन तभी अपना बचाव करने के लिए उनमें एक बदमाश ने एक गुलेल निकाल ली जिससे डर कर वो उल्टे पैर वहाँ से भागती दिखाई दी और फिर उसे गुलेल मारने के बाद वो तीनों बदमाश वहाँ से फरार हो गया इसके बाद उस लड़की ने पुलिस थाने पहुँचकर उन तीनों के खलाब एपायार दर्च करवाई इस बीच पंजाब के बठिंडा में एक बज़र्ग से सर्याम हुई लूट पार्ट का डरा देने वाला एक वीडियो सामने आया वहाँ तीन बदमाशों ने उन बुज़र्ग का काफी दूर तक पीछा किया और मौका मिलते ही चीना जप्टी चुरू कर दी और उन बुज़र्ग को जमीन पर गिरा कर उनके पास मौजूद सारा कैश चीन लिया तस्वीरों में दिखा कि सडक पर धीरे धीरे चल रहे हैं उन बुज़र्ग को पीछे से आये बदमाशों ने घेर लिया एक बदमाश तो उनके बिल्कुल सामने आ गया और उसने उन बुज़र्ग की शर्ट की उपर वाली जेब में हथ डाल दिया ऐसा होते ही उन्होंने खुद को बचाने की कोशिश की और जोड़ जोड़ से शोर मचाना शुरू कर दिया बुज़र्ग के चिलाते ही डर के मारे पीली शर्ट वाला एक बदमाश आगे निकल गया लेकिन बाकी दोनों ने धक्का मुक्की करते हुए उन्हें सड़क पर गिरा दिया और वो तब तक नहीं भागे जब तक उन्होंने उनके पास मजूद सारे पैसे चीन नहीं लिए इस मामले में पुलिस ने आक्शन लेते हुए दो बदमाशों को तो दबोच लिया और तीसरे की तलाश में जुड़ गी उदर अमेरिकी सेना के एक जनरल ने दावा किया कि युकरेन से जारी जंग में रूस का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ अमेरिकी सेना के एक जनरल ने यूक्रेन के उस दावे को खारिश कर दिया जिसमें जलिंस्की की सेना ने रूसी वायू सेना को भारी नुकसान पहुचाने की बात कई थी उस अमेरिकी जनरल के मुताबिक फिछले दो साल से जारी इस जंग में रूसी वायू सेना के सिर्फ दस पतिशत हिस्से को ही नुकसान पहुँचा। इतना ही नहीं उन्होंने दावा किया कि इस जंग में युक्रेन के कई शहर बरबाद हो गए। रूस के राश्वधी पुतिन ने दावा किया कि उनकी सेना ने खास रणनीती के तहट युक्रेन की कई पावर ग्रिट को निशाना बनाया जिसकी वज़े से कीव समेथ युक्रेन के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। बारतिय पहलवान ओदित ने किर्गिस्तान में चल रही एशिन रेस्लिंग चैंपेंशिप में 57 किलो वर्ग में सिल्वर मेडल जीत लिया। उन्होंने जापान के पहलवान केंटो यमिया को हराया। इस वद्योगिता के 70 किलो और 97 किलो वर्ग में भी भारतिय पहलवानों ने मेडल जीते। इन दोनों इवेंट में पहलवान अभिमन्यों और विकी ने ब्रॉंज मेंडल हासिल किये। इधर बिहार के मुझफरपुर में तीन बदमाशों ने पिस्तॉल के दम पर 51 लाग रुपए से जादा की लूट को अंजाम दिया। और इस वारदात का वीडियो जिसने भी देखा उसकी सांसे अटक नहीं। उनमें एक बदमाश गहने के एक दुकान में ग्राहक बन कर घुसा और गहने देखने लगा। लेकिन कुछ देर में उसके दो साथी भी वहां पहुंच गए। और गेहनों की दुकान में बैठे उस बधमाश ने अपने दोनो साथियों को आते देख अपनी पिस्तॉल निकाली इसके साथ उन दोनों बधमाशों ने भी पिस्तॉल निकाली और लहराते हुए नजर आए वहाँ एक साथ तीन पिस्तॉलें देखकर उस दुकान का एक करमचारी तो अंदर की तरफ भागता दिखाए दिए उस दुकान में गहने देख रही एक महिला की तो जान हलक में आ गए उन तीनों बदमाशों को देखकर घबरा गई और अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करती दिखी लेकिन उनमें नीली टीशेट पहने एक बदमाश ने उस महिला का हाथ पकड़ा और उसे बाहर जाने से रोक दिया इस बीच उसका एक साथी दोड़कर वहां रखे काउंटर के दूसरी तरफ चला गया इसके बाद तो नीली टीशेट वाले बदमाश ने अपना बैग काउंटर पर रखा और चुन चुन कर गहने बैग में डालता रहा और उसके दोनों साथी गहने लूटने में उसकी मदद करते दिखे पुलिस के मताबिक उन्होंने 51 लाक रुपे से जादा के गहने लूटे और वहां से परार हो गया इन लोगों की जानकारी देने पर पुलिस ने इनाम देने का एलान कर दिया उदर चीन से बढ़ते तराव के बीच जापान ने दूसरे विश्वयुद के बाद पहली बार समंदर में एरक्राफ्ट कैरियर उतार दिया इस जंगी जहाद से खतरनाक लड़ा को विमान उडान भर सकेंगे यानि युद में चीन की सेना को कड़ी ठककर देने के लिए जापान ने अपनी कमर कसली मतलब कि जापान अब चीन की सेना को खल कर जवाब देना चाहता है और इसलिए उसने समंदर में अपनी नीव मजबूत कर ली बताया गया कि एरक्राफ्ट कैरियर कागा को जापान के कुरे शहर में समंदर के बीच तैनात किया गया और जापान की नौसेना ने दुनिया के सामने इसकी जानकारी दे कर चीन को अपनी ताकत का संदेश दे दिया दावा किया गया कि समंदर में जापान के खतरनाक एरक्राफ्ट कैरियर से अमेरिका के लड़ाकु विमान F-35B का उड़ान बरना और लैंड करना आसान हो जाएगा और इस एरक्राफ्ट कैरियर को अफग्रेड करने में जापान को दो साल का वक्त लगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि जापान लंबे वक्त से अपने सबसे बड़े दुश्मन चीन को पठकनी देने की तैयारी में जुटा था इस भीज अमेरिका में एक महिला को 15 महीनों तक कीमो थरपी कराने के बाद पता चला कि उसे कैंसर ही नहीं है अमेरिका के टेकसस में एक महिला ने डॉक्तरों पर आरोप लगाया कि उन्हें कैंसर होने की गलत जानकारी दी गए इतना ही नहीं आरोप ये भी है कि डॉक्तरों ने उन्हें ये तक कह दिया था कि उनके पास जीने के लिए सिर्फ कुछी महीने बचे हैं इसके बाद उस महिला को डॉक्तरों ने पंदरा महीने तक कीमो थरेपी बी दी लेकिन बाद में एक जांच रिपोर्ट से उस महिला को पता चला कि उसे कभी कैंसर था ही नहीं चीन से सीमा विवाद सुलजाने पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बयान के बाद चीन के विदेश मंतराले ने भी टिप्पनी की चीनी विदेश मंतराले की प्रवक्ता माउन यंग ने भी दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने की बाद कही आली में अमेरिकी मैगजीन न्यूज वीक को प्रिधान मंत्री ने एक इंट्वियू दिया था और उसमें चीन के साथ सीमा विवाद तुरन सुलजाने की बात कही थी उत्तर प्रिधेश के प्रियाग राज में एक रेलवे फाटक का बैरियर गिरणे से ऐसा हाथसा हुआ कि उसे देखने वालों की इनने दाथों तले उंगलिया दबा ले यह हाथसा उस्वक्त हुआ जब कई लोग उस फाटक के दोनों तरफ से रास्ता पार कर रहा थे और तभी उस रेलवे फाटक पर लगा बैरियर लोगों के उपर गिर गया तस्वीरों में उस फाटक के दोनों तरफ से गाड़ियां गुजरती नजर आई काफी देर तक उस फाटक के बंद रहने की वज़े से वहां लंबा जैम लग गया था इस दोरान सड़क के दूसरी तरफ से सामान ढोने वाली एक गाड़ी आती दिखाई दी जैसे ही वो गाड़ी उस फाटक पर लगे बैरियर के करीब पहुंची उसका पिछला इससा उससे टकरा गया टकर लगते ही वो बैरियर एक जटके में वहां मौझूद लोगों पर गिर पड़ा लेकिन वहां अफरा तफरी तब मच गई जब उस बैरियर के गिरने से एक मोटरसाइकल वाले के सिर पर चोट लग दे वो बैरियर इतनी जोड से उसके सिर पर गिरा कि वो जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद वहां मौझूद लोग दोल कर उसके पास आया और उसे उठाने की कोशिश करते दिखे जब कि कुछ लोग उस बैरियर को उस मोटरसाइकल के उपर से हटाते नजर आए बता गया कि इस हादसे में उस मोटरसाइकल वाले के सिर पर गंभीर चोट आई उसर चीन के बेहत खरीब समंदर में एक बड़ी ड्रिल करके अमेरिका ने शी जिन पिंग की नींद उड़ा दी और अमेरिका ने दावा किया कि इस सेन्य अभ्यास का मकसद चीन को ये बताना था कि वो अमेरिका के किसी भी दोस्त को कमजोर समझने की गलती ना करे अमेरिका पहले भी कई बार इस इलाके में जापान, डक्षन कोरिया और फिलिपीन्स के साथ सैन्य ड्रिल कर चुका है ये समुद्री इलाका डक्षन चीन सागर कहलाता है जिस पर चीन अपना अधिकार होने का दावा करता है और वो यहां किसी और देश की नौसेना के जहाजों को गुसने तक नहीं देता अमेरिका ने दावा किया कि चीन के इसी घमंड को तोड़ने के लिए उसने दक्षन चीन सागर से लगने वाले बाकी देशों के साथ हाथ मिलाया ताकि समंदर में बढ़ती चीन की दादा गिरी पर लगाम लगाई जा सके इस बीच महंगाई के मोर्शे पर राहत की खबर सामने आई रिटेल महंगाई दर मार्च में घटकर 4.85 प्रतिशत पर आ गई जो पिछले 5 महिने का सबसे निचला स्तर है वित्तमंतराले की तरफ से जारी आंकडों के मताबिक खाने पीने की चीजों की खीमतों में गिरावट की वज़े से मार्च में रिटेल महंगाई दर घटी है फरवरी में ये दर 5.09 प्रतिशत पर थी सभी सेक्टरों में हुई बिक्वाली की वज़े से भारतिय शेहर बाजार में कमजोरी देखने को मिली इस दोरान बैंक, हेल्थ केर, FMCG, मीडिया, रियल्टी और और औल अगयास सेक्टर के शेहरों में सबसे जादा गिरावट रही जिससे बॉम्बे स्टॉक एक्षेंज का सेंसिक 793 अंकों की गिरावट के साथ 74,244 पर बंद हुआ, तो निफ्टी 234 संग गिरकर 22,519 के स्थर पर आ गया उदर अमेरिका के फिलडेलफिया में एक रोज पहले ईद के जश्टन के दौरान दो गुटों में हुई गोली बारी की खबर से संसनी फैल गई, वहां कुछी मिंटों में चली 30 गोलियों की तर्टराहट से भगदर्मन दी, पुलिस के मताबक इस घटना में तीन लोग भगदर मच गई, लोग अपना सामान छोड़कर अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग निकले, पुलिस के मताबक इद का जश्टन मनाने के लिए एक अठा हुए लोगों के बीच अचानक गोली बारी शुरू हो गई, और वहां दो गुटों के बीच एक के बाद एक पुरम जिले के गाउं में हाथी के एक बच्चे का रेस्क्यू करने के लिए वहां धारा 144 लगानी पड़ गई, बताय गया कि जंगली हाथियों के जुन से भटक कर हाथी का वो बच्चा आबादी वाले इलाके के नस्दीक पानी से भरे गड़े में गिर गया, लेकिन उसे की गहराई ज्यादा होने की वज़े से उसकी कोशिश नाकाम रही, उसने कई बार कोशिश की लेकिन जब उसकोशिश का कोई फाइदा नहीं हुआ तो हाथी का वो बच्चा ठक हार कर गड़े में ही बैट गया, हाथी के बच्चे के गड़े में फसने की खबर आग की तरह उसे देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गई, सूचना मिनने पर वन विभाग की टीम भी पहुँची लेकिन उसके लिए भी रेस्क्यू ऑपरेशन आसान नहीं रहा, क्योंकि हाथी का वो बच्चा गड़े में लगातार घुमता रहा, ऐसे में वन विभाग क की टीम ने सबसे पहले उस गड़े का पानी कम किया, इसके बाद हाथी के उस बच्चे को ट्रैंकुलाइजर की मदद से बेहोश कर दिया गया, लेकिन बाहर निकलने के बाद जंगली हाथी का वो बच्चा किसी को नुकसान ना पहुचा है, इसके लिए उस इलाके में धार पर ही हमला कर दिया, आरोप है कि मरीज से शिकायत मिलने के बाद उस डॉक्टर ने उस दुकानदार को उसकी दवा लटा दी, और बस इसी बात पर वो बुरी तरह भढ़क गया और उस डॉक्टर पर हमला कर दिया, इससे पहले उस डॉक्टर और उस मेडिकल स्टोर मालिक क बीच बहस होती नजर आई, उस वक्त वहां कई लोग भी खड़े दिखाए दिये, तभी वो दोनों खड़े हुए और उस दुकानदार ने उस डॉक्टर को धक्का दे दिया, पर अटवार करते हुए उस डॉक्टर ने भी उसे जोड से धक्का दे कर पीछे अटा दिया, आरोपे के मेडिकल स्टोर के उस मालिक ने एक मरीज को गलत दवा दी दी थी, और जब उस मरीज ने उस डॉक्टर से इसकी शिकायत की, तो उसने वो दवा लोटा दी, बस इसी बात पर वो गुस्से में आ गया और उस ने उस डॉक्टर के साथ मारपीट शुरू कर दी, उ संबोधन के दोरान अपने सैनिकों से युद्ध के लिए तैयार रहने को कहा, मतलब लगातार खतरनाक मिसायलों का परीक्षन करने वाला उत्तर कोरिया अब जंग के मैदान में खुल कर खेलना चाहता है। कि उन्होंने उन्हें अपने दुश्मन देशों के खिलाफ एक तरह से युद्ध की रणनीती पर काम करने के निर्देश दे दिये। किम जॉंग उन्हें अपने सैनिकों को मानसिक तोर पर भी मजबूत करने में जुड़ गए। इधर राजिस्तान के चुरू में उस वक दफरा दफरी मज़ गई जब वहाँ बदमाशों के गिरोह ने एक आदमी पर हमला कर दिया। लगा कि उन बदमाशों ने उस आदमी से 10 लाग रुपयों की मांग की थी और पैसे न देने पर जान से मारने की धमकी दी थी। लेकिन जब उन बदमाशों को रगम नहीं दी गई तो उन्होंने उस आदमी पर हमला कर दिया। उस आदमी ने पैसे नहीं दिये तो उसकी गाड़ी में तोड़ फोड़ की गई। यही नहीं इस दोरान उस आदमी के साथ मारपीट के जाने के भी आरोफ लगे। अलंकि पीडित की शिकायत पर पुलिस ने आरोफियों की तलाश तेज कर दी। उदर अफरीकी देश केनिया में बाड़ के बीच फसे एक क्यावन लोगों का रेस्क्यू किया गया। वहाँ बाड़ की वज़े के से कई नदी और नाले न उफान पर आ गए। इस दोरान एक नदी पार करने की कोशिश में एक बस उसके बीचों बीच फस गई। और इसके बाड उस बस में बैठे सभी लोग जान बचाने के लिए उसकी चट पर चड़ गए। इंतों की कड़ी मेहनत के बाद आखिर कार उस बस में सभार सभी 51 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल दिया गया। इस आदसे के लिए उस बस के ड्राइवर पर लापरवाही कारोब लगाया गया क्योंकि पानी के तेज बहाव के बावजूद उसने उस नदी को पार करने की कोशिश की। उदर महराश्च के पुणे में एक ट्राफिक लाइट पर रुके एक कार सभार को कुछ लोगों ने ऐसा पीटा कि वहाँ दूसरी गाडियों में सभार लोग घबरा गए। बताया गया कि मामूली विबाद में उन लोगों ने उस कार सभार को बाहर निकाला और कई गाडियों के बीच उसे पीटना शुरू कर दिया। कर उसे कार के अंदर बैठने के लिए धंकाता रहा। इस दौरान उन लोगों और कार सभार के बीच जड़प हो गई। उस कार के पीछे कई गाडियां खड़ी नज़र आई और सड़क पर जैम लग गया। लेकिन जड़प चलती रही। मारपीट करने वाले उस कार सभार पर वहां से चले जाने के लिए दवाब बनाते रहे। लेकिन वो नहीं माना। कुछ देर बाद कार सभार के साथ मारपीट करने वाले भी वहां से आगे की तरफ जाते दिखे। वहां उन लोगों ने उस कार सभार को क्यों पीटा इसका पता नहीं चल सका। इस बीच रूस की सेना के साथ जारी जंग के बीच यूकरेन में सैनिकों की संख्या बढ़ाने के लिए विवादास्वत गानून को वहां की संसत से मनजूरी मिल गई। अमेरिकी अखबार न्यूर्क टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना में पांच लाग सैनिकों की भरती करना है। कानून को मनजूरी दे दी। रिपोर्ट के मताबिक इस कानून के तहट सैनिकों की ज्यादा भरती करने के लिए उम्र की सीमा 27 साल से गटाकर 25 साल कर दी गई। इसके लावा भरती होने के बाद किसी भी सैनिक के सेना चोड़ने पर पाबंदी लगा दी गई। मतलब एक बार सेना में शामिल होने के बाद सैनिक सेना से निकलने के बारे में सोच भी नहीं पाएंगे। और अगर किसी सैनिक ने सेना चोड़ने की कोशिश की तो उसे सजा देने का प्रावधान किया गया। दावा ये भी किया गया कि युकरेन के इस विवादास्पत कानून में इसी तरह के कई और प्रावधान है। पश्चिमी मीडिया ने दावा किया कि जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना को मजबूत बनाना और रूस से मुकाबले के लिए पांच लाग सेनिकों की फौज खड़ी करना है। उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनका इशारा राहुल गांधी की ही और था क्योंकि उन्होंने उस वीडियो का जिक्र किया जो पिछले साल सावन के महीने में आया था। करके देश के लोगों को चिडाने का काम करते हैं। राहुल गांधी का मतन बनाने का वीडियो करीब साथ महीने पहले सावन के महीने में आया था। और इसमें वो लालु गांधी का सावन के महीने में ये वीडियो आना विवाद का मुद्दा बन गया था। और प्रधान मंत्री ने लोगसभा चुनाव के दोरान भी सो उठा दिया। इससे पहले नवरात के पहले ही दिन तेजस्वी आदब ने मचली खाने का वीडियो शेर किया था। राहूल गांधी के मटन वाले वीडियो की बात करते करते प्रधान मंत्री ने मचली वाले वीडियो का मुद्दा भी उठा दिया। प्रधान में राहूल के मटन बनाने और तेजस्वी के नवरात्र पर मचली खाने के वीडियो शेर करते था। पर कॉंग्रेस और RJD को घेरा। यानि इस चुनाव में मटन मचली भी चुनावी मुद्दा बन गए। और इसी बात पर मतुरा सीट से निर्दलिय पित्याशी शिखा वर्मा भढग गई। और सीधा उस अधिकारी से भिढ़ गई जिसने गाड़ी रोकी थी। अधिकारीों ने बताये कि इन गाड़ीों को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोका गया बलकि चुनाव आयोक के निर्देश के मुताबिक इनका वीडियो बनाय जा रहा था और इसी लिए उन्हें थोड़ी देर के लिए रोका गया। इसी बात पर शिखा वर्मा और उनके समर्थक भड़क गए। अब्दुलमतीन ताहा और मुस्वर हुसैन शाजब सुरक्षा एजेंसियों को चक्मा देने के लिए एक ऐसे लाज़ में छिपे थे जहां पैचान पत्र देने की जरूरत ही नहीं थी। मतलब वो दोनों हर हाल में अपनी पैचान छिपाने में जुटे थे। हाला कि नाइए की टीम ने दोनों को पश्चे मंगाल के पूर मेंदनी पूर के दीगा से गिरफतार कर लिया। एक मार्च को मेंगलूरू के मश्यूर रेस्टोरांट रामेश्वरं कैफे में दोपेर गरीब एक बज़े धमाका हुआ था। और धमाके के अवाज से पूरा मेंगलूरू शहर थरा गया था। इस धमाके के ठीक बयाली इस दिन बाद एनाईये की टीम ने धमाके के दो संदिग्द अब्दुलमतीन ताहा और मुसविर हुसेन शाजिप को गिरफतार करने का दावा किया। इनाईये ने दोनों को पश्च मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से गिरफतार करने की जानकारी दी। इनाईये के सूत्रों के मुताबिक दोनों आरोपी वहाँ एक छोटे से लॉज में चिपे हुए थे। वो ऐसा लॉज था जहां उन्हें कोई पहचान पत्र देने की जरूरत नहीं थी। इनाईये के सूत्रों बताते हैं कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि उनकी पहचान किसी भी कीमत पर उजागर ना हो सके। और वो ऐसा लॉज या ऐसे गेस्ट हाउस को चिपने के लिए चुनते थे जहां उन्हें अपने बारे में कोई जानकारी या फिर दस्तावेश देने की जरूरत नहों। आला कि उनकी तमाम चालाकियों के बाद भी NIA ने उन्हें ढूंड निकाला। या की जानकारी के मताबक मुसवर हुसेंच शाजब और अब्दुलमतीन ताहा करनाटक के शिब्मोगा जिले के रहने वाले हैं। वो सूत्र बताते हैं कि दोनों आतंकी संगठन आईस आईस से जुड़े हैं। लेकिन एक मार्च को रामेश्वरम कैफे में धमाका करने के बाद से ही दोनों फरार थे। पिछले महीने की 23 तारिक को NIA ने धमाके के मुख्य संदिक्द के तौर पर दोनों की पैचान की थी। NIA के सूत्रों के मताबक दोनों की पैचान एक टोपी से की गई थी। क्योंकि जाँच के दोरान रामेश्वरम कैफे से थोड़ी दूरी पर जाँच अधिकारियों को एक टोपी मिली थी। NIA के सूत्र बताते हैं कि जाँच के दोरान ये पता चला था कि वो टोपी अब्दुलमतीन ताहा की थी। जिसे उसने चन्नाई में खरीदा था। तोपी के सिर्फ चार सो पीस ही बेचे गए थे। और इसके बाद NIA की टीम ने चन्नाई के उस इलाके के सीसी टीवी खंगाल ने शुरू किये जिस इलाके में संदिक ताहा ने टोपी खरीदी थी। NIA के सुत्रों के मताबिक कई दिनों की मेहनत के बाद जांच अधिकारियों को एक वीडियो में अब्दुलमतीन ताहा दुकान से टोपी खरीदता हुए दिखाई दिया था। और सुत्र बताते हैं कि ताहा की उसी टोपी का इस्तमाल धमाके के दिन शाजिब ने किया था। क्योंकि सुत्रों का दावा है कि दोनों पुलिस को चकमा देने के लिए लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे। ने दोनों संदिक्तों को पश्चमंगाल के पूर्व मिद्निपूर से गिरफतार कर दिया। लेकिन रामेश्रम कैफे बलास से जुड़े दोनों संदिक्तों के पश्चमंगाल से गिरफतार किये जाने पर सियासी घमासान चड़ गया। क्योंकि दोनों की गिरफतारी के बाद बीजेपी नेता अमित मालविये ने ममता बैनरजी पर निशाना सादते हुए पश्चमंगाल को आतंकियों के लिए सुरक्षित पनागा बता दिया। और बागायदा उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी डाल दी। इसके बाद सोशल मीडिया पर अमित मालविये और पश्चमंगाल पुलिस में वार छिड़ गे। मंगाल पुलिस ने अमित मालविये के दावे को जूटा बता दिया लेकिन इस मुद्दे में सियासी तड़का तब लगा जब पश्चि मंगाल के मुख्यमंतरी मम्ता बेनरजी ने अमित मालविये के बहाने बीजेपी और केंदर की नरेंदर मोधी सरकार पर जोड़दार हमला बोल दिया गमसान तब शुरू हुआ जब नाईये ने पश्चि मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से ब्लास्ट के दो संदिक मुसफ्विर उसेन शाजिप और अब्दुलमधीन ताहा को किरफतार किया इस उपरेशन में एनाईये के साथ पश्चि मंगाल की पूलिस भी शामिल रही इसी के बाद अमित मालविये ने ममता बेनरजी पर निशाना सादिते हुए अपनी एक पोस्ट में पश्चि मंगाल को आतंकियों का घर बता दिया यही नहीं बीजेपी ने करनाटक की कॉंग्रेस सरकार पर भी अमला बोला सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरीए बीजेपी ने आरोप लगाया कि करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद आतंकियों को खुली छूट मिल गए इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में बी आरेस नेता के कविता को राउजविन्यू कोट ने तीन दिन की सीबियाई रिमान में भेज दिया आलगी सीबियाई ने कोट से उनकी पांच दिन की कस्टेडी मांगी थी के कविता पहले ही इस केस से जुड़े मनी लॉंडरिंग के मामले में तेहार जेल में बन है दिल्ली के पूर्व उपुमुखे मंतरी मनीश शिसोधिया की अंतरिम जमानत अरजी पर राउजविन्यू कोट 20 अपरेल को सुनवाई करेगी इससे पहले मनीश शिसोधिया ने लोगसबा चुनाव में प्रचार करने के लिए कोट से अंतरिम जमानत की मांग की उन्होंने दलील दी कि वो अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं ऐसे में उन्हें चुनाव प्रचार करने की इजाज़त दी जाए सुत्रों के हवाले से खबर है कि बीजेपी का संकल पत्र रविवार को जारी होगा खबरे के इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा, ग्रिह मंतरी अमित शाह और रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी मौझूद होंगे उदर लोगसभा चुनाव से पहले टी-मसी विधायक हमीदुल रह्मान ने बंगाल की विबक्षी पार्टियों के कारेकरताओं से खुल कर बोल दिया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद इस मामले पर बंगाल का सियासी पारा चड़ गया मगब बीजेपी भड़क गई और इस मामले की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला किया विवाद टीमसी विदायक हमीदुल रह्मान की बंगाल के रायगंड से हुई एक चुनावी सबा से शुरू हुआ और इस चुनावी सबा में उन्होंने विरोधियों को खुले आम धमकी दे डाली बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने हमीदुल रह्मान के बयान का वीडियो भी शेयर किया और इस वीडियो में उन्हें विपक्षी पार्टी के कारेकरताओं को बोलते हुए सुना गया कि 26 अपरेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद बीजेपी ने भी आव देखाना थाओ और टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान के बयान की शिकायत चुनाव आयोग से करने का फैसला कर लिया बीजेपी नेता शुमेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोग से तुरंत इस मामले पर संग्यान लेने की मांग की क्योंकि टीमसी विधायक ने विरोधियों को धमकाया बंगाल की रायगंज लोगसभा सीट पर 26 अपरेल को मत्तान होना है और हमीदुल रह्मान रायगंज के उत्तर दिनाशपूर विधानसभा क्षेतर से विधायक है और इसलिए उन्होंने 26 तारिक को केंद्रिय सुरक्षा बलके रायगंज से जाने का जिक्र करते हुए ऐसा बयान दिया इसके बाद बंगाल में सियासी बवाल मच गया और पंगाल में 2019 के लोगसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा का जिक्र होने लगा क्योंकि पिछली बार के मतुदान के बाद बसिरहाट और जादवपूर जैसी लोगसभा सीटों पर बीजेपी और टीमसी कारकरताओं के बीच हिंसक जड़प हो गई थी इधर दिल्ली सरकार में मंतरी आतिशी ने जैसे ही दिल्ली में राष्टपती शासन लगाए जाने का डर जताया दिल्ली की सियासत में भूचा ला गया आतिशी ने सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर यारोब लगाया कि बीजेपी ने दिल्ली में राश्टपती शासन लगाने के लिए साजिश रची और उन्होंने ये दावा भी कर दिया कि bjp राष्टपती शासन के जरीме दिल्ली को अर्विन केजरिवाल और आमादमी पार्टी से चीनना चाती है। उन्होंने आशंका जताई कि दिल्ली में जल्द ही सरकार को भंग करके राष्टपती शासन लगाया अलंकि बीजेपी ने नारोपों को बेबुनियात बताते हुए उल्टा आतिशी को ही कटगरे में खड़ा कर दिया बीजेपी ने उनके इस्तीफे की मांग पर मोर्चा खोल रखा है तो आम आदमी पार्टी जेल से सरकार चलाने पर अड़ी है लेकिन इस सियासी उठापटक के बीच आतिशी के इस नए आरोप ने दिल्ली की सियासत में नई बहस छेड़ दी इस बीच अरविन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी के कई सांसदों के रायव रहने के सवाल को संजे सिंग ने टाल दिया केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी लगातार प्रतरशन कर रही है जेल से निकलने के बाद संजे सिंग भी कई प्रतरशनों का cigar agora बने थे लेकिन इन प्रतरशनों में आम आद्मी पार्टी के कई सान्सथ नजर नहीं आए इक तरफ संजे सिंग ने अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को टाला तो वहीं दूसरी और पार्टी के राज्यसबा सांसद, संजीव अरोडा, विक्रम जीत सिंग साहनी और संदीप पाठक सुनीता केजरिवाल से मिलने पहुंच गए इस मुलाकात की तस्वीरें भी आएं और पोस्ट में सुनीता केजरिवाल की तारीफ की गई उदर पंजाब के फरीद कोड में किसानों का घुस्सा इसकदर भड़का कि उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी हंसराज हंस की कार पर चढ़ाई कर दी उनकी कार पर जब किसानों का जुन्ड तूटा तो देखकर लगा मानो वो हंसराज हंस से मारपीट पर उतर आएंगे बीजेपी ने इस बार फरीद कोड लोकसबा सीट से हंसराज हंस को प्रत्याशी बनाया है लेकिन जैसे ही उनकी कार वहां पहुंची किसानों का जथा उनकी कार पर तूट पड़ा हाथों में काले जंडे लिए कुछ किसान उनकी सफेद कार के बॉनट पर चढ़ने की कोशिश करते दिखे तो कुछने कार के दर्वाजों और किड्कियों में हाथ मार कर उन्हें खुलवाने की कोशिश की पुदर्शन कर रहे हैं उन लोगों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि हंसराज हंस के सुरक्षा कर्मियों के तो हाथ पैर फूल गए इसके बाद वहाँ मौझूद पंजाब पुलिस के जवानों ने मुर्चा समहला और उन किसानों को धक्के दे कर वहाँ से अलग किया इससे हुआ ये कि जिस गाड़ी में हंसराज हंस बैठे थे उससे तो वहाँ से निकाल दिया गया लेकिन उनके कापले की एक दूसरी गाड़ी वहीं फस गए पंजाब के फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को पहले भी विरोध का सामना करना पड़ा था वहाँ किसानों ने केंद सरकार पर किसान अंदोलन को कुचलने का आरोब लगाते हुए बीजेपी के खलाफ बिगुल फूंक रखा है और इसी विरोध का सामना फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को भी करना पड़ा बिहार के नवादा में एक रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंतरी नितीश कुमार पूर्व उप्व मुख्यमंतरी तेजस्वी यादव पर भढ़क गये केरल की तिरुवनंत पुरम सीट से कॉंग्रेस उम्मीदवार शेशी थरूर ने बीजेपी प्रत्याशी राजीव चंदरशेकर के मानहानी नोटिस का जवाब दिया शेशी थरूर ने राजीव चंदरशेकर के खिलाव जूटे आरोप लगाने से इनकार कर दिया और उनसे बैान वापस लेने और माफी मांगने के मांग कर दिया यही नहीं शेशी थरूर ने अपनी मांगों को नजर अंदाज करने पर कानूनी कारवाई की चितावणी भी दी पिंगलूरू में पीने के पानी की कमी का मुद्दा लोकसभा चुनाव से पहले गरमा गया वहांके कई लाकों में ये समस्या इतनी बढ़ गई कि एक हाउसिंग सोसाइटी ने तो लोकसभा चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया इसरेल के बीच बहुत बड़ी जंग छिडने की आशंका जताएगी अमेरिकी अख़वार दे वॉल स्रीट जर्नल के मताबिक अगले 24 से 48 घंटे के अंदर इरान अपने कट्टर दुश्मन इसरेल पर बड़ा हमला कर सकता है अमेरिका के अख़वार के इस खतरनाक दावे के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई इसरेल और अमेरिका की सेनाएं अलर्ट मोड में आ गई क्योंकि दुवाल स्रीट जर्नल की एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि इरान ने इसरेल के उत्तर या दक्षन में सीधे हमले का प्लैन तयार कर लिया और अख़वार की रिपोर्ट के मताबिक कि यह हमला 24 से 48 घंटे के अंदर हो सकता है मतलब एरान और इसरेल के बीच खुली जंग का काउंडाउन शुरू हो चुका है करने में देर नहीं करेगा खबरों के मताबिक इरान की धंकियों को देखते हुए इसरेल की सेना पहले से ही जंग की तैयारी में जुट गई थी पेनिमिन नेतनियाहू ने अपनी सेना और खुफिया एजंसी मुसाद को इलट कर दिया थी क्योंकि उन्हें इस बात की आशंका है कि सिरिया में दूतावास पर हुए हमले के बाद इरान चुपने ही बैटने वाला इरान के हमले की तैयारियों पर मीडिया कंपनी ब्लूमबर की एक रिपोर्ट ने भी महर लगा दी ब्लूमबग की रिपोर्ट के मताबिक एक एक अपरेल को सीरिया की राजधानी दमिश्ट में अपने दूतावास पर हमले के तुरंट बाद ही आई आर जीसी एक्शन में आ गए थी क्योंकि ब्लूमबग की रिपोर्ट के मताबिक आई आर जीसी के अफसरों ने दो अपरेल को ही इरान के सुप्रीम लीजर आयातुला अली खामनई से मुलाकात की थी और उस मुलाकात में आयार जीसी नोंने इसराइल पर हमले के पूरी प्लैनिंग समझाई थी पस्चिमेशा से लेकर यॉरप के कई देशों में अलर्ट घुशित कर दिया गया अमेरिका ने भी अपनी सेना को अलर्ट मोट पर रखा हैं जहां एक छोटी सी चिंगारी पूरी दुनिया को तबहा कर सकती है इसी विज़े से फ्रांस अमेरिका जर्मनी और इंग्लेंड ने अलर्ट जारी कर दिया 24 से 48 घंटों में जंग शुरू होने के आशंका के बीच भारत सरकार के विदेश मंत्राले ने नागरिकों को इरान और इस्राइल ना जाने की सला दी इरान और इस्राइल गए हुए भारतिय नागरिकों को विदेश मंत्राले ने वहां मौझूद भारतिय दूतावास से संपर्क करने की भी सला दी जबकि फ्रांस ने अपने नागरिकों को इस्राइल, इरान और लेबनान से दूर रहने को कह दिया ब्रिटन ने अपने नागरिकों को तुरंत इस्राइल छोडने के निर्देश दे दिये बश्चिमेश्या में साओधी अरब ने भी अलर्ट जारी कर दिया मतलब एक नई जंग की दस्तक से पहले दुनिया अलर्ट हो गई इस्राइल के मीडिया के मताबिक एरान के हमले की धंकियों के बीच प्रधान मंतरी बेनिमिन नितनियाहू ने वहां के सेना प्रमुक से मुलाकात की और तैयारियों का जाइजा लिया खबरों के मताबिक नितनियाहू ने मुसाद के टॉप एजिन्ट को भी पूरी तरह सक्रिय कर दिया यानि इरान के हमले का जवाब देने के लिए इसरेल भी पुखता तैयारी में जुट गया इसरेल के मीडिया के मुताबिक सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले के बाद इसरेल ने अपने GPS नाविगेशन सिस्टम को भी बंद कर दिया था माना जा रहा है कि इरान की गाइड़न मिसालों के हमलों को रोकने के लिए इसरेल की फौज ने ये कदम उठाया ये खास तरह का ढांचा होता है जो बंओ के हमले से सुरक्षा देता है इसरेल से इरान की दूरी करीब 2300 किलो मीटर है दोनों देशों के बीच इराक, सिर्या और जॉर्डन जैसे देश मौजूद है किसी जमाने में दोनों देशों के बीच गहरी दोस्ती थी लेकिन हालात बदले तो इरान और इसरेल एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बन गए क्योंकि इरान ने हमेशा हमास और हिजबुला जैसे संगठनों का सहारा लेकर इसरेल को निशाना बनाया जबकि इसरेल ने सीधे तोर पर इरान के ठीकानों पर कई बार हमले किये लेकिन इस बार अगर इरान सीधे इसरेल को निशाना बनाता है तो ये जंग पूरे पश्चिमेश्या में प्हल सकती है और इसके नतीजए बेहत खतरनाक हो सकते हैं और पूरा पश्चिमेशया जंग की आग में जुला सकता है इसरेल और अमेरिका की तैयारियों और तेवरों के बीच इरान के सुप्रीम लीडर आयतल्ला अली खामनाई ने दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक जुट होने को कह दिया और गाजा में इसरेल के हमलों का जिक्र करते हुए एक बार फिर दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ हुंकार भरने की अपील की आयतलल्ला अली खामनईई ने मुस्लिम देशों को सुझाओ दिया कि इजरील को अलग थलग करने के लिए सबी अपने सबी परकार के संबंद टोड़ लेने चाहिए और इस बार तो मामला खुद उनके दूतावास पर हमले से जुड़ा है इस बीच गतर और कुएत ने अमेरिका को ये बता दिया कि वो इरान के खिलाब जंग के लिए अपने इलाके और ठिकानों का इस्तमाल नहीं करने देंगे इस कदम को भी मुस्लिम देशों की एक जुटता के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि अमेरिका इरान के साथ तनाव के इस माहौल में पूरी तरह खुल कर इसरेल के साथ खड़ा दिखाए दिया लडाकों ने इसरेल में घुसकर ऐसे हमले को अंजाम दिया था जिससे पूरी दुनिया दहल गई थी हमास के लडाकों ने सैकड़ों लोगों को गोली मार कर मौट के घाट उतार दिया था और करीब धाई सो लोगों को बंधग बनाकर अपने साथ घाजा ले गए थी इसरेल ने या रोप लगाया था कि हमास ने उसकी जमीन पर ये हमला इरान के इशारे पर ही किया था हालाकि इरान ने इससे पूरी तरह इंकार किया था लेकिन साथ अक्टूबर को इसरेल पर हमास के हमले के बाद इरान में जम कर जश्ट मनाए गया था और उसी जश्ट ने इसरेल के लोगों के कलेजे में आग लगा दी थी इरान पहले से ही इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता रहा लेकिन हमास की जंग के बाद तो ये दुश्मनी अपने चरम पर पहुंच गए और हमास और इसरेल की जंग के छे महीने होने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इरान और इसरेल में भी जंग छिड नहीं वाली है इसी बीच अमेरिका के विदेश मंत्री आंजनी बिंकिन ने साओधी अरब चीन और तुर्की से इरान को हमला ना करने के लिए मनाने की अपील की इस बीच वायू सेना के एक रेस्क्यू ऑपरेशन की वज़े से सेना के एक जवान के कटे हुए हाथ को आसानी से जोड़ा जा सका बारतिय वायू सेना की मुस्तेदी की वज़े से सेना के एक जवान के हाथ की सरजरी समय रहते मुम्किन हो पाई दिल्ली में सेना के अस्पिताल में उस जवान के कटे हुए हाथ को समय रहते जोड दिया गया इसकी जानकारी वायू सेना ने खुद सोशल मीडिया के जरीय दी बताय गया कि लब्दाक के ले में हुए एक हादसे में उस जवान का हाथ कट गया था उसके बाद महस चार गंटे में उसे वायू सेना की मदद से दिल्ली पहुचा दिया गया पृधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के उदंपुर में एक रैली के दोरान ऐलान किया कि जम्मू कश्मीर को जल्द राज्ज का दर्जा दिया जाएगा वो समय दूर नहीं जब जम्मू कश्मीर में भी विदान सभा के चुनाव होंगे जम्मू कश्मीर को वापत राज्ज का दर्जा मिलेगा केंद्रिय मंतरी राजनाथ सिंग ने एमर्जंसी की एक घटना का जिक्र कर कॉंग्रेस पर निशाना साधा उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें अपनी मा के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए परोल तक नहीं मिल सकी थी उतर लोगसबा चुनाव में मायवती के बतीजे आकाश आनंद बीएसपी का चेरा बन गए उन्होंने पार्टी के प्रचार की कमान अपने हाथ में ले ली दुआधार रैलियां की आकाश आनंद बीएसपी के नैस्टल कोडिनेटर है लेकिन उन्हें मायवती का उत्तरा दिकारी भी माना जाता है कि बीएसपी ने अपनी सियासी जमीन को पहले जैसा मजबूत करने के लिए आकाश आनंद को मैदान में उता रहा है और इसलिए आकाश आनंद ने मतुरा की रैली में बाबरी मस्जिद का जिक्र छेड़ दिया और मुस्लिम मदददाताओं को अपने फाले में लाने की कोशिश की अपनी रैलियों में आकाश ने आकरामक तेवर दिखाते हुए सभी विरोधियों पर हमला किया समाजवादी पार्टी पर तो वो जम कर बढ़से 2019 के लोगसबा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गटबंधन था लेकिन 2024 के चुनाव में दोनों पार्टीयों के रास्ते अलग हो चुके क्योंकि अखिलेश यादाव और कॉंग्रेस साथ चुनाव लड़ रहे हैं और बीएसपी अकेले चुनाव लड़ रही है और इसलिए आकाश आनंद ने इन चुनावों में समाजवादी पार्टी को आड़े हाथ लिया और अपनी रैलियों में समाजवादी पार्टी के खिलाफ मुर्चा खुल दिया आकाश आनंद यही नहीं रुके बल्कि उन्होंने ये भी संकेत दिया कि समाजवादी पार्टी और बीएसपी दोबारा साथ नहीं आएंगे वैसे आकाश आनंद ने अपनी रैलियों में बार बार मायवती का नाम लिया लेकिन उनके तेज तर्रार अंदाज ने ये संकेत दे दिये कि इस बार के चुनाम में वो ही बीएसपी का चेहरा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आकाश आनंद ने तावर तोड रैलियां किया आकाश आनंद ने इस चुनाम में अपनी पहली रैली यूपी के बिजनौर में की थी और इसलिए इस चुनाम में बीएसपी का चेहरा बने आकाश आनंद ने अपना पहला प्रहार चंदरशेकर आजाद पर ही किया था इसे पहले नगीना की अपनी रैली में आकाश आनंद ने चंदरशेकर का काम करने का बूरा तरीका ही बता दिया था और दावा किया था कि वो बीएसपी के युवा समर्थकों को गलत रास्ते पर ले जा रहे हैं ये आदमी अपने आपको मसीहा बताता है ये आदमी कहता है कि मैं सड़ पर उतरूँगा अपनी समाज के लिए आंदोलन करता है जगड़ता है लड़ता है हमारे युवा साथियों को लेके पहुच जाता है फिर क्या होता है यानि आकाश आनन पर दोहरी जिम्मेदारी आ गई पहला वो चुनाम में पार्टी का चेहरा बने और दूसरा उन्होंने बीएसपी का विकल बनने की कोशिश में जुटे चंदरशेखर की सियासी चाल फेल करने की कोशिश की और बीएसपी को पुराने तेवरों में लाने की कोशिश में जुट गए इससे पहले उन्होंने राहूल गांधी पर तंस कसा था और अब उनके इस बयान ने भी हिमाचल की राजनीती में संचनी मचा दी क्योंकि उनके निशाने पर था हिमाचल प्रदेश के कॉंग्रेस नेता विक्रमदित्य सिंग का परिवार कंगना रनोत ने आरोब लगाया कि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्य सिंग और उनके परिवार ने हमेशा हिमाचल प्रदेश को अपनी बपौती समझा आनकि विक्रमदित्य सिंग ने भी इसका जवाब देने में देर नहीं की उन्होंने दावा किया कि कंगना रणोत ने निजी हमले कर हिमाचल की राजनीति का माहौल बिगाडने की कोशिश की कंगना रणोत ने विक्रमदित सिंग के जरीए कॉंग्रेस की परिवार वाद वाली छवी को निशाने पर लिया ऐसा इसलिए क्योंकि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्र सिंग, हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी वीर भद्र सिंग और प्रतिबा सिंग के बेटे हैं उनके पिता राजा वीर भद्र सिंग पांच बार हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंतरी रहे और उनकी माँ प्रतिबा सिंग, हिमाचल कॉंग्रेस के अध्यक्ष और मंडी लोकसवा सीट से मौजूदा सांसद भी हैं और अटकले हैं कि उनके परिवार के दबदबे की वज़े से इस बार मंडी से कॉंग्रेस विक्रम दित्ति सिंग को मैदान में उतार सकती है उदर गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने भी जेल में जहर दिये जाने की आशंका जाहर की गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने गाजीपुर की कोट से अपनी सुरक्षा की गोहर लगाई खबरे की कुछ दिनों पहले कोर्ट में एक मामले की सुनवाई के दोरान उनके वकील की तरफ से कोर्ट में अपील की गई थी इसकी जानकारी अब सामने आई खबरे की अबास अंसारी ने आरोब लगाया कि काजगन जेल में उनकी सुरक्षा पुखता नहीं है और उनके खाने में जहर भी मिलाये जा सकता है नाश्नल कंफरेंस के उबाध्यक्ष और जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमANTरी उमर अब्र अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर की बारमुला लोगसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे नाशनल कॉन्फरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला ने ये एलान किया जम्मू कश्मीर की पांच लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस और नाशनल कॉन्फरेंस मिलकर चुनाव लड़ रही है समाजवादी पार्टी ने उत्रप्रदेश की कॉशामभी और कुशी नगर लोगसभा सीट के लिए अपने उम्मीदवारों की घोशना कर दी पार्टी ने सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर अपने दो उम्मीदवारों की लिस्ट शेर की जिसके मताबिक कुशामभी से पुशबेंदर सरोज और कुशी नगर से अजयर प्रताफ सिंग और पिंटू सेंथवार को प्रत्याशी बनाए गया बिहार के सुपॉल में नौवी क्लास में बच्चों के दाखिले को लेकर लागू किये गए नए नियम के खिलाफ चात्रों ने सड़क जैम कर दिया नए नियम के मताबिक चात्रों को उन स्कूलों में दाखिला लेना जरूरी होगा जो स्कूल उनके पंचायत के तहट आएंगे लेकिन परिशानी यह है कि कई स्कूल कुछ गाओं से बेहत दूर है और शिक्षा विभाग के इसी नियम के खिलाफ नौमी क्लास में पढ़ने वाले बच्चों ने हाईवे जैम कर दिया वहां से जो वीडियो सामने आया उसमें कई बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़कर सड़क पर धरना देते दिखाए दिये गाड़ियों को रोकने के लिए हाईवे पर जाड़ियां और लकनियां रखी निजर आई बच्चों के इस विरोध प्रदर्शन की वज़े से वहां जैम जैसे हालात बन गए घटना की जानकारी मिलते ही वहां पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंच गए उन्होंने बच्चों को समझाने की कोशिश की लेकिन धरने पर बैठे बच्चे सड़क से उठने के लिए तयार नहीं हुए पताया कि आठवी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जब पास के स्कूल में नौवी के दाखले के लिए पहुंचे थे तो उन्हें दूसरे स्कूल में जाने के लिए कहा गया जो वहां से कई किलोमीटर दूर है करीब एगंटे तक बच्चों का सड़क पर विरोध प्रदर्शन जारी रहा अलंकि बाद में पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने बच्चों को पास के स्कूल में दाखला देने का भरोसा देकर प्रदर्शन खत्म करवा दिया इस बीच मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए उत्तर भारत के राज्यों के लिए बारिश और बर्वबारी का अलर्ट जारी कर दिया दिल्ली और उसके आसपास के अलाकों में 13 से 15 अपरेल के दौरान हल्की से भारी बारिश का नुमान जताए गया जबकि पहाडी राज्यों में बारिश के साथ बर्वबारी की भी चेतावनी जारी की गई मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक दिल्ली अन्सियार समेथ 14 राज्यों में 13 से 15 अपरेल के दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है इन में उत्तरप्रदेश, मद्ध्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, चत्तीजगर, बिहार और जार्खन शामिल है इनके लावा तिलंगाना, केरल, करनाटक, आंध्रप्रदेश, उडिशा और तमिलनाड में भी बारिश की संभावना जताए गई मौसम विभाग ने मद्ध्रदेश के 36 जिलों के लिए आंधी और बारिश का रेड अलर्ट जारी किया जबकि उत्तरप्रदेश के 13 और पिहार के 9 जिलों में तेज हमाओं के साथ बारिश का अनुमान जताए गया लेकिन मौसम विभाग के अलर्ट से पहाड़ी राज्यों की मुसीबत बढ़ गई क्योंकि अनुमान जताया गया कि 13 से 15 अपरेल के बीच जम्मु कश्मीर, लट्दाक और इमाचल प्रदेश में भारी बर्फबारी और बारिश हो सकती है दूसरी तरफ मौसम विभाग ने करनाटक और आंदर प्रदेश के तटिये इलाकों में हीट वेव की भेविश्चवानी कर दी इन सब के बीच वधान मंत्री मोदी ने गर्मी के मौसम पर एक बैठक की इसमें उन्होंने सरकार की तरफ से उठाए गई तयारियों का जायजा लिया और राज्य की सरकारों के साथ मिलकर काम करने की निदेश दिये उतर पंजाब के फिरोशपूर में एनाईये ने एक आतंकी की संपत्ती जप्त कर ली पंजाब के फिरोसफूर में NIA ने आतंकी रमन दीप सिंग और रमन की अचल संपत्ती जब्त करने का दावा किया खबरे की ये कारवाई खालिस्तान का समर्थन करने वाले गैंगस्टरों और आतंकियों के खिलाफ चलाय जा रहे अभ्यान के तहट की गई NIA की विशेश अदालत ने पिछले साल जुलाई में रमन दीप सिंग को बगोड़ा गोशित कर दिया था भारत ने अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के उस फैसले का स्वागत किया जिसमें वहां रहने वाले हिंदू और सिक्समुदाय के लोगों को उनकी जमीने वापस करने की बात कई गई गई थी कुछ रोज पहले तालिबान ने ऐलान किया था कि वहां जल्द ही अल्ब संखिकों को उनकी जमीने लोटा दी जाएंगी तालिबान के मताबिक इन जमीनों पर पहले की सरकार के कुछ नेताओं ने कबज़ा कर लिया था चंडिगड के तीन आईएस अधिकारियों पर फ्रांस की राजधानी पैरिस में फिजूल खर्ची कर लाखों रुपए बरबात करने के आरोप लगे चंडिगड के डिरेक्टर जनरल अफ आडिट की रिपोर्ट में ये बात सामने आई बताय गया कि ये तीनों आईएस अधिकारी 2015 में पैरिस की यात्रा पर गए थे और आरोप लगे कि ये तीनों अधिकारी पैरिस के महंगे हुटलों में रुके और बिजनस क्लास में उन्होंने यात्रा की इधर राहूल गांधी को निकम्मा कहने वाली केंद्रिय मंत्री स्मृती इरानी पर कॉंग्रेस राशन पानी लेकर चट पड़ी स्मृती इरानी ने केरल के वाइनाड में दिये राहूल के बयान पर उन्हें घेरने की कोशिश की इस दोरान उन्होंने राहुल गांधी को निकम्मा कह दिया और इसी से कॉंग्रेस तमतमा उठी केंद्रिय मंत्री स्मिती रानी ने राहुल गांधी के उस बयान का जिक्र किया जिसमें उन्होंने केरल की वाइनाड लोकसबा सीट के लोगों को अपना परिवार बताया था उसी को आधार बनाते हुए श्मिती रानी ने राहूल गांधी पर तीखामला बोला सुत्रों के मताबिक केरल की वाइनाड सीट पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस अमेठी से राहूल की दावेदारी का एलान कर सकती है और अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर 2019 की तरह राहूल गांधी य श्मिती रानी के बीच मुकाबला होगा माना जा रहा है कि इसी वज़े से स्मिती रानी लगातार राहूल गांधी पर हमलावर नज़र आई ताकि इसका फायदा उन्हें अमेठी के लोकसवा चुनाव में हो सके उदर मद्यपरदेश में कमलनाथ के किले यानी चिंदवारा में वोटिंग से एक हफते पहले बीजेपी ने बड़ा खेल कर दिया इस बार बीजेपी ने कमलनाथ के करीबी और चिंदवाड़ा के किसान नेता अमिद सकसेना को अपने पाले में खींच लिया उनके अलावा मद्द्रदेश के दो विधायक भी कांग्रिस का साथ चोड़ कर बीजेपी में शामिल हो गए और अपने साथ कई कारेकरताओं को भी लेकर आए इसे कमलनाथ के लिए बड़ा जटका माना गया क्योंकि बीजेपी में आए अमिद सकसेना का चिंदवाड़ा में अच्छा खासा दबदबा माना जाता है और उन्हें अपने खेमे में शामिल कर बीजेपी ने कमलनाथ को गेरने का एक और ताओं चल दिया इसे पहले चिंदवाड़ा में ही मद्यप्रदेश के सीम मोहन यादव ने कमलनाथ पर सिर्फ अपने परिवार के लोगों को बढ़ावा देने का आरोब भी लगाया कमलनाथ के खिले को ढ़ाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताका जोंक रखी है यहां तक कि मद्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव चुनाव से पहले चिंदवाड़ा के पांच दोरे कर चुके हैं ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 के लोगसबा चुनाव में बीजेपी ने MP की 29 में 28 सीटों पर जीत हासिल की थी और चिंदवाड़ा की एकलोती सीट थी जो कॉंग्रेस के इससे आई थी और तब कमलनाथ के बेठे नकुलनाथ ने ये सीट जीती थी जो इस बार भी चिंदवाड़ा से उम्मीदवार बनाए गए चिंदवाड़ा लोगसबा सीट पर 19 अपरेल को वोट डाले जाएंगे और इससे पहले बीजेपी ने मद्दपुदेश की इस 29 वी लोगसबा सीट को जीतने के लिए भी अपना पूरा जोर लगा दिया ताकि वो लोगसबा चुनाब में मद्दपुदेश में क्लीन स्वीप कर सके इस बीच खाने की डिलिवरी करने वाली कंपनी स्विगी के एक डिलिवरी बॉय के जूते चुराने का एक वीडियो बारल हो गया चोडी करने से पहले वो काफी देर तक महां ध्यान से देखता रहा सबसे पहले तो अपने बाई तरफ के उस फ्लैट की डोर बेल बजाता दिखाई दिया इस भी जुसकी नजर दाई तरफ के एक दूसरे फ्लैट के बाहर रखे जूतों पर पड़ी और वो टक्टकी लगा उतार कर चेहरा पोंचने लगे चेहरा पोंचते हुए वो सीडी से नीचे जाता दिखाई दिया लेकिन चार से पांच कदम आगे बढ़ने के बाद वो रुका और इधर उधर देखते हुए फिर दबे पाउं उपर चड़ गया इसके बाद तो उसने अपना गमच्छा पह उसे खुली चुनाती दे दिए अमेरिका से थनाव के बीच चीन ने दो अमेरिकी कम्पनियों पर प्रतिबंद लगाने का इलान कर दिया इसके सादी उसने अपने यहां मजूद इन कम्पनियों की संपतियों को फ्रीजब भी चर दिया चीन लंबे वक्त से तैवान को अप भारी कमी आने के बाद वहां परेटन से जुड़ी एक बड़ी संस्था भारत के अलग-अलग शहरों में प्रचार करेगी। इसका मकसद मालदीव में परेटन को बढ़ावा देना होगा। खबरे के इस संस्थाने मालदीव में मौझूद भारती उच्चा युक्ट से इस सिलसले में मुलाकात भी की। खबरे की इलेक्ट्रिक कार बिनाने वाली दुनिया की नमबर एक कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क की भारत यात्रा दो दिन की होगी। इस दोरान वो भारत में अपनी फैक्ट्री लगाने के अलान के साथ कुछ और गोशनाएं भी कर सकते हैं। प्लांट की च्छत के नजदीक तक पहुंच गई। उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे वो पूरे प्लांट को जला कर राक कर देंगी। लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि भिलाई स्टील प्लांट तीन दिनों में दूसरी बाराग की चपिट में आ गया। यही वज़रे कि इस मामले में सक्ति से जांच कादेश दे दिये गए। इस बीच लालु यादव की बेटी और बिहार की पाटली पुत्र लोकसवा सीट से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने प्रधान मंत्री को जेल भेजने वाले बयान पर 24 गंटे के अंदर ही सफाई दे दी। मीसा भारती के इस बायान पर बिहार के बीजेपी नेताओं से लेकर दिल्ली के बीजेपी नेताओं ने भी मुर्चा खोल दिया था। लेकिन मीसा भारती ने तो प्रधान मंत्री को लेकर दिये गए उस बयान से ही किनारा कर लिया जिसे लेकर पिछले 24 गंटे से बिहार समेथ दिल्ली की सियासी गर्मी बढ़ गई थी। मीसा भारती के मुताबिक उन्होंने कभी प्रधान मंत्री को जेल भीजने की बात कही नहीं मीसा भारती पाटली पुत्र से चुनावी अखाड़े में उतरी है इस दोरान वो लगातार चुनाव प्रचार में भी जुटी है और ऐसे ही एक कारिकरम के दोरान एक रोज पहले उन्होंने प्रधान मंत्री पर वो बयान दिया था अलाकि अब मीसा भारती के सुर बदले हुए दिखे बहरतिये जवानों ने बेहद उचाई वाले मुश्किलों से भरे पहाड़ी इलाके में दुश्मन को ठिकाने लगाने की ताकत पर खी और इसमें मिसाइल के हमले में टैंकों और बक्तरबन गाड़ियों को तबाह करने का अब्ध्यास किया गया इस ड्रिल में भारतिय सेना के कई टुकनिया शामिल हुई तस्वीरों में दिखा कि एक गाड़ी पर मौझूद जवानों ने मिसाइल लॉंचर की मदद से टार्गेट पर निशाना साधा और पलक जपकते ही उस पर जोड़दार हमला कर दिये इस ड्रिल को एक मिसाइल एक टैंक नाम दिया गया यानि ऐसी तैयारे जिसमें दुश्मन के एक टैंक को एक ही वार में बर्बाद कर दिया जाए इस सेन्य अभ्यास में एंटी टैंक गाइड़िड मिसाइलों का इस्तमाल किया गया ये मिसालें तेज रफ्तार में दोड़ते टैंकों के भी परकचे उड़ाने में माहिर मानी जाती हैं इसलिए क्योंकि ये दागी जाने के बाद टागेट के जगा बदलने पर भी उसे ढूंड कर तभा कर देती हैं भारतिय सेना ने इनी खतरनाक मिसालों से दुश्मन पर कहर बरपाने की ताकत परकी ये ड्रिल सिक्किम में करीब 17,000 फीट के उचाई वाले पहाड़ी इलाके में की गई जानकारी के मताबिक सिक्किम की उत्तरी सीमा से लगने वाले तिबबत के इलाकों में चीन की सेना की कई टुक्णियां तैनात हैं ऐसा माना गया कि भारत की ये तैयारी जरूरत पढ़ने पर चीन से दो-दो हाथ करने में बेहत मददगार साबित होगी उदर जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में हत्यारों की बड़ी खेब बरामत कर आतंकी साधिश नाकाम कर दी गई जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में बी-एस-फ के जवानों ने हत्यारों का जखीरा बरामत करने का दावा किया पताया गया कि जंगलों में चलाए गए सर्च आपरेशन के दौरान बारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूद जब्त किया गया खबर है कि उनमें खतरनाक AK-47 राइफल भी शामिल है हिंद प्रशांद क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी राष्टपती बाइडन ने जापान के प्रधान मंतरी और फिलिपीन्स के राष्टपती से मुलाकात की ये मुलाकात वाइट हाउस में हुई इस बैठक में फैसला लिया गया कि तीनों देश मिलकर इस इलाके में बढ़ते चीन के प्रभाव को कम करने के लिए पिट्रोलिंग बढ़ाएंगे इसरेल और इरान विवाद के बीच अमेरिकी सेना के एक बड़े अधिकारी ने इसरेली सेना प्रमुक से मुलाकात की एक रोज पहले ही अमेरिका ने आशंका जताई थी कि इसरेल पर इरान मिसाल से हमला कर सकता है अमेरिका ने दावा किया कि इसरेल के सेन्या और सरकारी ठिकानों पर इरान कभी भी मिसाल से हमला कर सकता है इधर राजेसान की राजधानी जैपूर में तीन बड़माशों से एक अकेली लड़की के भिड़ने का वीडियो देखकर लोग दंग रह गए बता गया कि रोज की तरह वो लड़की सुबब पांच बजे अकेले ही टेल ने निकल गई थी लेकिन तभी उनमें एक बड़माश ने जबटा मार कर उस लड़की के गले से चेन तोड़ ली सुनसान सड़क पर तीन बड़माशों से घिरे होने के बावजूद उस लड़की ने हिम्मत दिखाई और अपनी चेन वापस लेने के लिए अकेले ही उनसे भिड़ गई वो उनका पीछा करते हुए उस मोटर साइकल के पास तक पहुन लिए लेकिन तभी अपना बचाव करने के लिए उनमें एक बड़माश ने एक गुलेल निकाल ली जिससे डर कर वो उल्टे पैर वहाँ से भागती दिखाई दी वहाँ तीन बदमाशों ने उन बुज़र्ग का काफी दूर तक पीछा किया और मौका मिलते ही चीना जप्टी चुरू कर दी और उन बुज़र्ग को जमीन पर गिरा कर उनके पास मौजूद सारा कैश चीन लिया तस्वीरों में दिखा कि सडक पर धीरे धीरे चल रहे हैं उन बुज़र्ग को पीछे से आये बदमाशों ने घेर लिया एक बदमाश तो उनके बिल्कुल सामने आ गया और उसने उन बुज़र्ग की शर्ट की उपर वाली जेब में हथ डाल दिया ऐसा होते ही उन्होंने खुद को बचाने की कोशिश की और जोड़ जोड़ से शोर मचाना शुरू कर दिया बुज़र्ग के चिलाते ही डर के मारे पीली शर्ट वाला एक बदमाश आगे निकल गया लेकिन बाकी दोनों ने धक्का मुक्की करते हुए उन्हें सड़क पर गिरा दिया और वो तब तक नहीं भागे जब तक उन्होंने उनके पास मजूद सारे पैसे चीन नहीं लिए इस मामले में पुलिस ने आक्शन लेते हुए दो बदमाशों को तो दबोच लिया और तीसरे की तलाश में जुड़ गी उदर अमेरिकी सेना के एक जनरल ने दावा किया कि युकरेन से जारी जंग में रूस का ज़्यादा नुकसान नहीं हुआ अमेरिकी सेना के एक जनरल ने यूक्रेन के उस दावे को खारिश कर दिया जिसमें जलिंस्की की सेना ने रूसी वायू सेना को भारी नुकसान पहुचाने की बात कई थी उस अमेरिकी जनरल के मुताबिक पिछले दो साल से जारी इस जंग में रूसी वायू सेना के सिर्फ दस पतिशत हिस्से को ही नुकसान पहुँचा। इतना ही नहीं उन्होंने दावा किया कि इस जंग में युक्रेन के कई शहर बरबाद हो गए। रूस के राज़वती पुतिन ने दावा किया कि उनकी सेना ने खास रणनीती के तहट युक्रेन की कई पावर ग्रिट को निशाना बनाया जिसकी वज़े से कीव समेथ युक्रेन के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। बारतिये पहलवान उधित ने किर्किस्तान में चल रही एशिन रिस्लिंग चैम्प्रपूर में तीन बदमाशों ने पिस्तॉल के दम पर 51 लाग रुपए से जादा की लूट को अंजान दिया। और इस वारदात का वीडियो जिसने भी देखा उसकी सांसे अटक नहीं उनमें एक बदमाश गहने की एक दुकान में ग्राहक बनकर घुसा और गहने देखने लगा लेकिन कुछ देर में उसके दो साथी भी वहां पहुंच गए और गहनों की दुकान में बैठे उस बदमाश ने अपने दोनों साथियों को आते देख अपनी पिस्तॉल निकाल ली इसके साथ उन दोनों बदमाशों ने भी पिस्तॉल निकाली और लहराते हुए नजर आए वहाँ एक साथ तीन पिस्टॉलें देखकर उस दुकान का एक करमचारी तो अंदर की तरफ भागता दिखाई दिया उस दुकान में गहने देख रही एक महिला की तो जान हलक में आ गए उन तीनों बदमाशों को देखकर घबरा गई और अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करती दिखी लेकिन उनमें नीली टीशेट पेने एक बदमाश ने उस महिला का हाथ पकड़ा और उसे बाहर जाने से रोक दिया इस बीच उसका एक साथी दोड़कर वहां रखे काउंटर के दूसरी तरफ चला गया इसके बाद तो नीली टीशेट वाले बदमाश ने अपना बैग काउंटर पर रखा और चुन चुन कर गहने बैग में डालता रहा और उसके दोनों साथी गहने लूटने में उसकी मदद करते दिखे पुलिस के मताबिक उन्होंने 51 लाक रुपे से जादा के गहने लूटे और वहां से परार हो गया इन लोगों की जानकारी देने पर पुलिस ने इनाम देने का अलान कर दिया उदर चीन से बढ़ते तराव के बीच जापान ने दूसरे विश्वयुद के बाद पहली बार समंदर में एरक्राफ्ट कैरियर उतार दिया इस जंगी जहाद से खतरनाक लड़ा को विमान उडान भर सकेंगे यानि युद्ध में चीन की सेना को कड़ी ठकर देने के लिए जापान ने अपनी कमर कसली मतलब कि जापान अब चीन की सेना को कुल कर जवाब देना चाहता है और इसलिए उसने समंदर में अपनी नीव मजबूत कर ली बतागया कि एरक्राफ्ट कैरियर कागा को जापान के कुरे शहर में समंदर के बीच तैनात किया गया और जापान की नौसेना ने दुनिया के सामने इसकी जानकारी दे कर चीन को अपनी ताकत का संदेश दे दिया दावा किया गया कि समंदर में जापान के खतरनाक एेरक्राफ्ट कैरियर से अमेरिका के लड़ाकु विमान F-35B का उडान बरना और लैंड करना आसान हो जाएगा और इस एईरक्राफ्ट कैरियर को अफ्ग्रेड करने में जापान को दो साल का वक्त लगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि जापान लंबे वक्त से अपने सबसे बड़े दुश्मन चीन को पठकनी देने की तैयारी में जुटा था इस भीज अमेरिका में एक महिला को 15 महीनों तक कीमो थरपी कराने के बाद पता चला कि उसे कैंसर ही नहीं है अमेरिका के टेकसस में एक महिला ने डॉक्तरों पर आरोप लगाया कि उन्हें कैंसर होने की गलत जानकारी दी गए इतना ही नहीं आरोप ये भी है कि डॉक्तरों ने उन्हें ये तक कह दिया था कि उनके पास जीने के लिए सिर्फ कुछी महीने बचे हैं इसके बाद उस महिला को डॉक्तरों ने पंदरा महिने तक कीमो थरे पीबी दी लेकिन बाद में एक जांच रिपोर्ट से उस महिला को पता चला कि उसे कभी कैंसर था ही नहीं चीन से सीमा विवाद सुलजाने पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बयान के बाद चीन के विदेश मंतराले ने भी टिप्पुनी की चीनी विदेश मंतराले की प्रवक्ता माउन यंग ने भी दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने की बाद कही हाली में अमेरिकी मैगजीन न्यूज वीक को प्रिधान मंत्री ने एक इंट्रव्यू दिया था और उसमें चीन के साथ सीमा विवाद तुरन सुलजाने की बात कही थी भारत के शत्रंज खिलाडी ग्रैंड मास्टर डी गुकेश को कैंडिडेट्स टॉरनमेंट में पहली हार का सामना करना पड़ा इस टॉरनमेंट के साथवे राउंड में उन्हें फ्रांस के खिलाडी नहरा दिया इसार के बाद वो इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में दूसरे स्थान पर आ गए उत्तर प्रदेश के प्रियाग राज में एक रेलवे फाटक का बैरियर गिरने से ऐसा हाथसा हुआ कि उसे देखने वालों की इनने दाथों तले उंगलिया दबाली यहाथसा उस वक्त हुआ जब कई लोग उस फाटक के दोनों तरफ से रास्ता पार कर रहे थे और तभी उस रेलवे फाटक पर लगा बैरियर लोगों के उपर गिर गया तस्वीरों में उस फाटक के दोनों तरफ से गाड़ियां गुजरती नजर आई काफी देर तक उस फाटक के बंद रहने की वज़े से वहाँ लंबा जैम लग गया था इस दोरान सड़क के दूसरी तरफ से सामान ढोने वाली एक गाड़ी आती दिखाई दी जैसे ही वो गाड़ी उस फाटक पर लगे बैरियर के करीब पहुंची उसका पिछला इससा उससे टकरा गया टकर लगते ही वो बैरियर एक जटके में वहाँ मौझूद लोगों पर गिर पड़ा लेकिन वहाँ अफरा तफरी तब मच गई जब उस बैरियर के गिरने से एक मोटरसाइकल वाले के सिर पर चोट लगे वो बैरियर इतनी जोड़ से उसके सिर पर गिरा कि वो जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद वहाँ मौझूद लोग दोड़ कर उसके पास आया और उसे उठाने की कोशिश करते दिखे जबकि कुछ लोग उस बैरियर को इस मोटरसाइकल के उपर से हटाते नज़र आए बता गया कि इस हादसे में उस मोटरसाइकल वाले के सिर पर गंभीर चोट आई उदर चीन के बेहत खरीब समंदर में एक बड़ी ड्रिल करके अमेरिका ने शी जिन पिंग की नींद उड़ा दी इसके अलावा वहाँ जापान और दक्षन कोरिया की घातक पन डुब्यों और जहाजों ने भी अपना जोर दिखाया और अमेरिका ने दावा किया कि सेन्या भ्यास का मकसद चीन को ये बताना था कि वो अमेरिका के किसी भी दोस्त को कमजोर समझने की गलती ना करे अमेरिका पहले भी कई बार इस लाके में जापान दक्षन कोरिया और फिलिपीन के साथ सेन्या डुरिल कर चुका है ये समुद्री इलाका दक्षन चीन सागर कहलाता है जिस पर चीन अपना अधिकार होने का दावा करता है और वो यहां किसी और देश की नौसेना के जहाजों को गुसने तक नहीं देता अमेरिका ने दावा किया कि चीन के इसी घमंड को तोड़ने के लिए उसने दक्षन चीन सागर से लगने वाले बाकी देशों के साथ हाथ मिलाया तकि समंदर में बढ़ती चीन की दादा गिरी पर लगाम लगाई जा सके इस बीच महंगाई की मोर्शे पर राहत की खबर सामने आई रिटेल महंगाई दर मार्च में घटकर 4.85 प्रतिशत पर आ गई जो पिछले 5 महीने का सबसे निचला स्तर है वित्तमंतराले की तरफ से जारी आंकडों के मताबिक खाने पीने की चीजों की खीमतों में गिरावट की वज़े से मार्च में रिटेल महंगाई दर घटी है फरवरी में ये दर 5.09 प्रतिशत पर थी सभी सेक्टरों में हुई बिक्वाली की वज़े से भारतिय शेयर बाजार में कमजोरी देखने को मिली इस दोरान बैंक, हेल्थ केर, FMCG, मीडिया, रियल्टी और ओलन गैस सेक्टर के शेयरों में सबसे ज़्यादा गिरावट रही जिससे बॉम्बे स्टॉक एक्षेंज का सेंसिक्स 793 अंकों की गिरावट के साथ 74,244 फर बंद हुआ, तो निफ्टी 234 संग गिरकर 22,519 के सतर पर आ गया उदर अमेरिका के फिलिडेलफिया में एक रोज पहले ईद के जश्टन के दौरान दो गुटों में हुई गोली बारी की खबर से संसनी फैल गई, वहां कुछी मिंटों में चली 30 गोलियों की तरतराहट से भगदर मद बई, पुलिस के मताबिक इस घटना में तीन लोग ब पुलिस के मताबिक इद का जश्टन मनाने के लिए एक अठा हुए लोगों के बीच अचानक गोली बारी शुरू हो गई, और वहां दो गुटों के बीच एक के बाद एक 30 गोलियां चलाए गई, उसमें तीन लोग बुरी तरह घायल हो गई, पुलिस ने कारिवाई करते पुलिस के गाओं में हाथी के एक बच्चे का रेस्क्यू करने के लिए वहां धारा 144 लगानी पड़ गई, बताय गया कि जंगली हाथियों के जुन से भटक कर हाथी का वो बच्चा आबादी वाले इलाके के नस्दीक पानी से भरे गड़े में गिर गया, लेकिन उसे बच जाधा होने की वज़े से उसकी कोशिश नाकाम रही, उसने कई बार कोशिश की लेकिन जब उसकोशिश का कोई फायदा नहीं हुआ तो हाथी का वो बच्चा थक हार कर गड़े में ही बैठ गया, हाथी के बच्चे के गड़े में फसने की ख़बर आग की तरह फ्यल गई, सबसे पहले उस गड़े का पानी कम किया इसके बाद हाथी के उस बच्चे को ट्रैंकुलाइजर की मदद से बेहोश कर दिया गया लेकिन बाहर निकलने के बाद जंगली हाथी का वो बच्चा किसी को नुकसान न पहुचा है इसके लिए उस इलाके में धारा 144 लगा दी गई बताया गया कि खरीब 24 गंटे तक चले ऑपरेशन के बाद हाथी के उस बच्चे को बुल्डोजर की मदद से सुरक्षित निकाल लिया गया इधर उत्तरप्रदेश के सीतापूर में उस वक्त थड़कम बच गया जब एक मेडिकल स्टोर के मालिक ने एक डॉक्टर पर ही हमला कर दिया आरोफ है कि मरीज से शिकायत मिलने के बाद उस डॉक्टर ने उस दुकानदार को उसकी दवा लोटा दी और बस इसी बाद पर वो बुरी तरह भढ़क गया और उस डॉक्टर पर हमला कर दिया इससे पहले उस डॉक्टर और उस मेडिकल स्टोर मालिक के बीच बहस होती नजर आये उस वक्त वहां कई लोग भी खड़े दिखाए दिये तभी वो दोनों खड़े हुए और उस दुकानदार ने उस डॉक्टर को धक्का दे दिया पर अड़वार करते हुए उस डॉक्टर ने भी उसे जोड से धक्का देकर पीछे अटा दिया इसके बाद तो उसके सिर पर जैसे भूत सवार हो गया उसने उस डॉक्टर पर घूसों की बरसात कर दी ये देखकर वहाँ खड़े लोग बीच बचाव करने आया और उन दोनों को अलग किया लेकिन इसके बाद भी काफी देर तक उन दोनों के बीच जबानी जंग जारी रही आरोप है कि मेडिकल स्टोर के उस मालिक ने एक मरीज को गलत दवा दी दी थी और जब उस मरीज ने उस डॉक्टर से इसकी शिकायत की तो उसने वो दवा लोटा दी बस इसी बात पर वो गुस्से में आ गया और उसने उस डॉक्टर के साथ मारपीट शुरू कर दी उधर दक्षन कोरिया के दूसरे जासुसी सेटलाइट लांच करते ही किम जॉंग उनने जंग की हुंकार भर दी उत्तर कोरिया की न्यूज एजनसी के सीने के मताबप किम जॉंग उनने वहां की मुक्ख्य सैन युनिवरस्टी का दौरा किया और सम्बोधन के दौरान अपने सैनिकों से युद्ध के लिए तैयार रहने को काव मतलब लगातार खतरनाक मिसाइलों का परीक्षन करने वाला उत्तर कोरिया अब जंग के मैदान में खुल कर खेलना चाहता है और किसी भी कीमत पर अपने दुश्मन देशों को हमेशा के लिए मिट्टी में मिला देना चाहता है क्योंकि उत्तर कोरिया की न्यूज एजन्सी के सी एने के मताबिक किम जॉंग उन्ने साफ कर दिया कि अब युद्ध का समय आ चुका है उत्तर कोरिया के शासक किम जॉंग उन्न वहां की मुख्य सेन्य उनिवरस्टी पहुंचे और सेना के अधिकारियों से मुलकात की इस दोरान वो सेनिकों से भी मिले और दावा क्या गया कि उन्होंने उन्हें अपने दुश्मन देशों के खिलाफ एक तरह से युद्ध की रणनीती पर काम करने के निर्जेश दे दिये केसी एने के मुताबिक किम जॉंग उन्ने अपने संबोधन में खुल कर बयान दिया कि उत्तर कोरिया के आसपास हालात ठीक नहीं है और सेना को युद्ध के लिए पहले से ज़्यादा तयार होकर रहना होगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो किसी भी वक्त दक्षन कोरिया और उसके दोस्तों के खिलाव जंग चेड़ सकते हैं यानि सैनी उनिवरस्टी पहुँचकर उन्होंने सैनिकों में जोश भरने का काम किया वहां तालियों की गड़गडार सुनाई दी मतलब हत्यारों का दम दिखाने वाले किम जॉंग उन अपने सैनिकों को मानसिक तोर पर भी मजबूत करने में जुट गए इधर राजिस्तान के चुरू में उस वक दफरा दफरी मच गई जब वहां बदमाशों के गिरोह ने एक आदमी पर हमला कर दिया लेकिन जब उन बदमाशों को रखम नहीं दी गई तो उन्हों ने उस आदमी पर हमला कर दिया दस्वीरों में दिखा कि वह बदमाश दो गाड़ियों में आया और उनमें एक सामान ढोने वाली गाड़ी ने उस आदमी की गाड़ी में जोर्दार टक्कर मार दी इसी बीज एक बदमाश ने डंडे जैसी किसी चीज से उस गाड़ी में तोड़ फोड़ चुरू कर दी वो सामने की शीशों और खिड़कियों पर वार करता दिखाए दिया अचानक हुई इस घटना से आसपास के लोग दहशत में आ गए लेकिन बदमाशों की गाड़ियां एक के बा बाड़ के बीच फसे एक क्यावन लोगों का रेस्क्यू किया गया वहाँ बाड़ की वज़े के से कई नदी और नाले न उफान पर आ गए इस दोरान एक नदी पार करने की कोशिश में एक बस उसके बीचों बीच फस गई और इसके बाड उस बस में बैठे सभी लोग जान बचाने के लिए उसकी चट पर चड़ गए तस्वीरों में वो बस आदे से जादा पानी में डूबी नज़र आई जबकि उस नदी के किनारे लोगों की भारी भीड दिखाई थी इसके बाद वहाँ पहुँची रिस्क्यू टीम ने अपने दो गोता खोरों को पानी में उतारा ताकि वो उस बस तक पहुँच पाएं लेकिन पानी का बहाव इतना तेज था कि उस तक पहुँचने में उनके पसीने चूड़ गए उस बस तक पहुँचकर उन्होंने उसकी खिड़की से एक रसी बांधी और फिर उसके सारे एक एक कर सभी लोगों को बाहर निकालने में जुड़ गए इसके थोड़ी देर बाद ही वहाँ की रेस्क्यू टीम ने अपनी एक नाव भी उस नदी में उतार दी कई घंटों की कड़ी मेहनत के बाद आखिर कार उस बस में सभार सभी 51 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया इस आदसे के लिए उस बस के ड्राइवर पर लापरवाही कारोब लगाया गया क्योंकि पानी के तेज बहाव के बावजूद उसने उस नदी को पार करने की कोशिश की उदर महराश्ट के पुणे में एक ट्राफिक लाइट पर रुके एक कार सभार को कुछ लोगों ने ऐसा पीटा कि वहाँ दूसरी गाडियों में सभार लोग घबरा गए बताया गया कि मामूली विबाद में उन लोगों ने उस कार सभार को बाहर निकाला और कई गाडियों के बीच उसे पीटना शुरू कर दिया और उनमें टोपी पहना एक आदमी तो उसे लगातार थपड मारता नजर आया कुछ देर में तो उसने कार की तरफ जोर से धक्का दे दिया वहां टोपी वाले आदमी के साथ तीन और लोग मौझूद दिखे जो आराम से मार पीट देखते रहे तभी उस कार सभार ने विरोध किया और टोपी वाले आदमी को मुक्का मारता दिखाई दिया लेकिन हद तो तब हो गई जब लाल शट पेना एक दूसरा आदमी वहां भागता हुआ पहुँचा और उस कार सभार को बुरी तरह पीटता नजर आया वो बार बार धक्का मार कर उसे कार के अंदर बैठने के लिए धमकाता रहा इस दोरान उन लोगों और कार सभार के बीच जड़प हो गई उस कार के पीछे कई गाड़ियां खड़ी नजर आई और सड़क पर जैम लग गया लेकिन जड़प चलती रही मार पीट करने वाले उस कार सभार पर वहां से चले जाने के लिए दवाब बनाते रहे लेकिन वो नहीं माना कुछ देर बाद कार सभार के साथ मार पीट करने वाले भी वहां से आगे की तरफ जाते दिखे वहां उन लोगों ने उस कार सभार को क्यों पीटा इसका पता नहीं चल सका इस बीच रूस की सेना के साथ जारी जंग के बीच यूकरेन में सैनिकों की संख्या बढ़ाने के लिए विवादास्वत कानून को वहां की संसत से मन्जूरी मिल गई अमेरिकी अख़वार नियूआक टाइम्स के एक रिपोर्ट के मताबिक जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना में पांच लाग सैनिकों की भरती करना है ताकि जंग के हर मोर्चे पर रूस की फौज को तगड़ा और करारा जवाब दिया जा सके क्योंकि पिछले दो साल से ज़ादा वक्त से चल रही इस जंग में यूकरेन के हजारों सैनिकों की मौत हो चुकी है अमेरिकी अख़वार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक इस वक्त यूकरेन की सेना सैनिकों की भारी कमी से जूज रही इसलिए जंग में सैनिकों की कमी को पूरा करने के लिए युक्रेन ने लंबे वक्त से ठंडे बस्ते में पड़े विवादासपत कानून को मनजूरी दे दी रिपोर्ट के मताबिक इस कानून के तहट सैनिकों की ज्यादा भरती करने के लिए उम्र की सीमा 27 साल से गटा कर 25 साल कर दी गई इसके लावा भरती होने के बाद किसी भी सैनिक के सेना चोड़ने पर पाबंदी लगा दी गई बनाना और रूस से मुकाबले के लिए पांच लाग सैनिकों की फौज खड़ी करना है और राहूल गांदी के मतन बनाने और तेजस्वी आदव के मचली खाने के वीडियो पर सवाल उठाये पुधान मंत्री ने उदंपूर के अपनी रैली में दोनों वीडियो की टाइमिंग पर सवाल उठाया उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनका इशारा राहूल गांधी की ही ओर था क्योंकि उन्होंने उस वीडियो का जिक्र किया जो पिछले साल सावन के महीने में आया था उस वीडियो में राहूल गांधी लालू प्रसाद यादव से मतन बनाना सीखते दिखे थे पुधान मंत्री ने इसी वीडियो का जिक्र करते हुए बोल दिया कि सावन के महीने में ऐसा वीडियो शेर करने का मतलब लोगों को चिड़ाना था पीएम यही नहीं रुके, उन्होंने कॉंग्रेस की मानसिक्ता की तुलना मुगलों की मानसिक्ता से कर दी राहूल गांधी का मतन बनाने का वीडियो करीब साथ महीने पहले सावन के महीने में आथ और इसमें वो लालू यादव से बिहारी अंदाज में मटन बनाना सीख रहे थे वहां मीसा भारती भी मौझूद थी राहूल ने ये वीडियो खुद शेयर किया था और लिखा था कि लालू जी की सीक्रेट रेसिपी और राजनीतिक मसाला लेकिन राहूल गांदी का सावन के महीने में ये वीडियो आना विवाद का मुद्दा बन गया था और प्रधान मंत्री ने लोगसभा चुनाव के दोरान भी सो उठा दिया इससे पहले नवरातर के पहले ही दिन तेजस्वी आदव ने मचली खाने का वीडियो शेर किया था और इस वीडियो में वो अपनी सयोगी पाटी वी-आई-पी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के साथ मचली खाते नजर आये थे लेकिन उनके इस वीडियो पर विवाद हो गया था, बीजेपी ने सवाल उठाय था कि तेजस्वी आदव ने नवरात पर ये वीडियो क्यों शेर किया, राहूल गांधी के मतन वाले वीडियो की बात करते करते प्रधान मंतरी ने मचली वाले वीडियो का मुद्दा भी उठ और आरजेटी पर तुष्टिकरण की राजनीति कारोप लगा दिया, तेजस्वी आदव ने जब ये वीडियो शेर किया था तो उन्होंने और मुकेश सहनी ने विपक्ष पर तंजभी कसा था, वो यह नहीं रुके थे, मचली खाने के वीडियो के अगले ही दिन उन्होंन संत्रा खाने का वीडियो शेर कर दिया था, संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए उन्होंने भगवा रंग की बात की थी और बीजेपी पर निशाना साधा था यानि पहले मचली पर सियासत गर्माई, फिर संत्रे पर राजनीती हुई और अब मटन भी मुद्दा बन गया क्योंकि पीम ने सावन में राहुल के मटन बनाने और तेजस्वी के नवरात्र पर मचली खाने के वीडियो पर कॉंग्रेस और आरजेटी को घेरा यानि इस चुनाव में मटन मचली भी चुनावी मुद्दा बन गया और इसी बात पर मथुरा सीट से निर्दली पित्याशी शिखा वर्मा भढ़क गई और सीधा उस अधिकारी से भिड़ गई जिसने गाड़ी रोकी थी अधिकारी ने बताया कि इन गाड़ीयों को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोका गया बलकि चुनाव आयोक के निर्देश के मुताबिक इनका वीडियो बनाय जा रहा था और इसी लिए उन्हें थोड़ी देर के लिए रोका गया इसी बात पर शिखा वर्मा और उनके समर्थक भढ़क गए नारेबाजी के बीच शिखा वर्मा अधिकारीयों से ही उलच पड़ी बाद बढ़ती देखकर पुलिस ने बीच बचाव किया और किसी तरह मतुरा सीट से निर्दली प्तियाशी शिखा वर्मा और उनके समर्थकों को शांत करवाया और गाडियों का काफिला आगे बढ़ गया उधर एनाईये के सूत्रों ने दावा किया कि बैंगलूरू बंब लास्ट केस के दोनों संदीक अब्दूलमतीन ताहा और मुसब्वर हुसैन शाजब सुरक्षा एजेंसियों को चक्मा देने के लिए एक ऐसे लॉज़ में छिपे थे जहां पहचान पत्र देने की जरूर पती नहीं थी मतलब वो दोनों हर हाल में अपनी पहचान छिपाने में जुटे थे हाला कि एनाईये की टीम ने दोनों को पश्चे बंगाल के पूर मेंदनी पूर के दीगा से गिरफतार कर लिया एक मार्च को मेंगलूरू के मशूर रेस्टोरांट रामेश्वरं कैफे मे दोपेर करीब एक बजे धमाका हुआ था और धमाके के अवाज से पूरा बेंगलूरू शेहर थरा गया था इस धमाके के ठीक 42 दिन बाद एनाईये की टीम ने दो संदिक्द अब्दुलमतीन तहा और मुसविर हुसेन शाजिप को गिरफतार करने का दावा किया नाईये ने दोनों को पश्च मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से गिरफतार करने की जानकारी दी नाईये के सूत्रों के मताबिक दोनों आरोपी वहाँ एक छोटे से लॉज में चिपे हुए थे वो ऐसा लोज था जहां उन्हें कोई पहचान पत्र देने की जरूरत नहीं थी नाईये के सूत्रों बताते हैं कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि उनकी पहचान किसी भी कीमत पर उजागर ना हो सके और वो ऐसा लॉज या ऐसे गेस्ट हाउस को चिपने के लिए चुनते थे जहां उन्हें अपने बारे में कोई जानकारी या फिर दस्तावेश देने की ज़रूरत ना हो आला कि उनकी तमाम चालाकियों के बाद भी NIA ने उन्हें ढूंड निकाला NIA ने दावा किया कि मुसविर हुसैन शाजिब ने ही रामेश्वरम कैफे में विस्फोटक रखा था और अब्दुलमतीन ताहा ने धमाके की पूरी साजिश रची थी मतलब NIA ने अब्दुलमतीन ताहा को बेंगलूरू बंबलास्ट का मास्टर माइंड बताया क्योंकि NIA का दावा है कि रामेश्वरम कैफे में धमाके की प्लैनिंग से लेकर सुरक्षा एजेंसियों को चक्मा देने का पूरा प्लैन ताहा नहीं बनाया था जांच के दौरान ये भी पता चला था कि संदिक ताहा तमिलाड में एक पुलिस इंस्पेक्टर की हत्या के मानले में भी वॉंटेड है NIA की जानकारी के मताबिक मुसविर उसेन शाजिब और अब्दुलमतीन ताहा करनाटक के शिमोगा जिले के रहने वाले है वह सूत्र बताते हैं कि दोनों आतंकी संगठन ISIS से जुड़े हैं लेकिन एक मार्ज को रामेश्वरम कैफे में धमाका करने के बाद से ही दोनों फरार थे पिछले महिने की 23 तारिक को NIA ने धमाके के मुख्य संदिक्द के तौर पर दोनों की पैचान की थी NIA के सूत्रों के मताबिक दोनों की पैचान एक टोपी से की गई थी क्योंकि जांच के दौरान रामेश्वरम कैफे से थोड़ी दूरी पर जांच अधिकारियों को एक टोपी मिली थी NIA के सूत्र बताते हैं कि जांच के दोरान ये पता चला था कि वो टोपी अब्दुलमतीन ताहा की थी जिसे उसने चन्नाई में खरीदा था सूत्रों का दावा है कि एक मार्च को रामेश्वरम कैफे में बम रखने के दौरान मुसफिर हुसेन शाजिप ने वही टोपी पहनी थी जो NIA को रेस्टॉंट के पास से मिली थी सूत्रों बताते हैं कि जांच के दौरान ये पता चला कि चन्नाई में उस तरह की टोपी के सिर्फ 400 पीस ही बेचे गए थे और इसके बाद NIA की टीम ने चन्नाई के उस इलाके के CCTV खंगान ने शुरू किये जिस इलाके में संदिक ताहा ने टोपी खरीदी थी NIA के सूत्रों के मताबिक कई दिनों की मेहनत के बाद जांच अधिकारियों को एक वीडियो में अब्दुलमतीन ताहा दुकान से टोपी खरीदता हुए दिखाई दिया था और सूत्र बताते हैं कि ताहा की उसी टोपी का इस्तमाल धमाके के दिन शाजिब ने किया था सूत्रों के मताबिक उसके घरवालों ने वीडियो देखने के बाद उसकी पैचान भी कर दी थी लेकिन रेस्ट्रों में धमाके की करीब एक महीने बाद भी ना तो शाजिब का कुछ पता चल रहा था और ना ही ताहा का क्योंकि सूत्रों का दावा है कि दोनों पुलिस को चक्मा देने के लिए लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे जाँच एजिंसियों के मताबिक धमाका करने के बाद ताहा और शाजिब कुछ दिनों तक चिन्नई के एक इलाके में भी छिपे हुए थे लेकिन पकड़े जाने के डर से थोड़े दिनों के बाद दोनों वहां से भी निकल गए थे इसलिए दोनों की तलाश में ने करनाटक और तमिलनाड समेत कई राज्यों में च्छापे भी मारे थे इसके बाद 29 मार्श को दोनों पर 10-10 लाक रुपए का इनाम रखा गया था ताकि कि किसी भी तरह बेंगलूरू ब्लास्ट के इन दोनों संदिक्टों तक पहुँचा जा सके अलनकि सबूतों को जोडते हुए एनाईये ने दोनों संदिक्टों को पश्चमंगाल के पूर्व मिद्निपूर से गरफतार कर दिया लेकिन रामे श्रम कैफे ब्लास्ट से जुड़े दोन आमित मालविये और पश्चमंगाल पुलिस में वर शुरड़े लेकिन इस मुद्रे में सियासी तड़का तब लगा जब पश्चमंगाल के मुक्ययमिंतरी ममता नरजी ने अमित मालविये के बहानें बीजेपी और केंदर की शुरू हुआ जब NIA ने पश्चि मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से ब्लास्ट के दो संदिक मुसफ्विर उसेन शाजिप और अब्दुलमधीन ताहा को किरफतार किया इस ओपरेशन में NIA के साथ पश्चि मंगाल की पुलिस भी शामिल रही इसी के बाद अमित म मालविये ने ममता बेनर्ट जी पर निशाना साधिते हुए अपनी एक पोस्ट में पश्चि मंगाल को आतंकियों का घर बता दिया यही नहीं बीजेपी ने करनाटक की कॉंग्रेस सरकार पर भी अमला बोला सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरीए बीजेपी ने आरोप लगाया कि करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद आतंकियों को खुली छूट मिल गए इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में बी आरेस नेता के कविता को कोर्ट से बड़ा जटका लगा दिल्ली शराब घोटाला मामले में बी आरेस नेता के कविता को राउजविन्यू कोर्ट ने तीन दिन की सीबियाई रिमान में भेज दिया आलगी CBI ने कोर्ट से उनकी पांच दिन की कस्टडी मांगी थी के कविता पहले ही इस केस से जुड़े मनी लॉंडरिंग के मामले में तेहार जेल में बंध है दिल्ली के पूर्व उपमुखे मंतरी मनी शेसोध्या की अंतरिम जमानत अरजी पर राउजेविन्यो कोर्ट 20 अपरेल को सुनवाई करेगी इससे पहले मनी शेसोध्या ने लोकसभा चुनाव में प्रचार करने के लिए कोर्ट से अंतरिम जमानत की मांग की उन्होंने दलील दी कि वो अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं ऐसे में उन्हें चुनाव प्रचार करने की इजाज़त दी जाए सुत्रों के हवाले से खबर है कि बीजेपी का संकल पत्र रविवार को जारी होगा खबरे के इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा, ग्रिह मंतरी अमिट शाह और रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी मौजूद होंगे उदर लोगसभा चुनाव से पहले टी-मसी विधायक हमीदुल रह्मान ने बंगाल की विबक्षी पार्टियों के कारेकरताओं से खुल कर बोल दिया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद इस मामले पर बंगाल का सियासी पारा चड़ गया मगं बीजेपी भड़क गई और इस मामले की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला किया विवाद टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान की बंगाल के रायगंड से हुई एक चुनावी सबा से शुरू हुआ और इस चुनावी सबा में उन्होंने विरोधियों को खुले आम धमकी दे डाली बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने हमीदुल रह्मान के बयान का वीडियो भी शेयर किया और इस वीडियो में उन्हें विपक्षी पार्टी के कारकरताओं को बोलते हुए सुना गया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद बीजेपी ने भी आओ देखाना थाओ और टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान के बयान की शिकायत चुनाव आयोग से करने का फैसला कर लिया बीजेपी नेता शुबेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोग से तुरंत इस मामले पर संग्यान लेने की मांग की क्योंकि टीमसी विधायक ने विरोधियों को धमकाया बंगाल की राइगंज लोगसभा सीट पर 26 अपरेल को मत्तान होना है और हमीदुल रह्मान राइगंज के उत्तर दिनाशपूर विधानसभा क्षेतर से विधायक है और इसलिए उन्होंने 26 तारिक को केंद्रिय सुरक्षा बलके राइगंज से जाने का जिक्र करते हुए ऐसा बयान दिया इसके बाद बंगाल में सियासी बवाल मच गया बुचाल आ गया आतिशी ने सुत्रों से मिली जानकारी के आधार पर यारोब लगाया कि बीजेपी ने दिल्ली में राष्टपती शासन लगाने के लिए साजिश रची केंद्र सरकार दिल्ली में राष्ट्रपती शासन लगाने वाली है अलंकि बीजेपी ने नारोपों को बेबुनियात बताते हुए उल्टा आतिशी को ही कटगरे में खड़ा कर दिया बीजेपी नेता मनोश तिवारी ने दावा किया कि आतिशी इस तरह की बयान बाजी करके दिल्ली में केजरिवाल सरकार की नाकामियों पर परदा डालने की कोशिश में तुटी हैं दिल्ली के सारे कामकाज बादित हो रहें लेकिन जो सत्ता का लोभी जेल से सरकार चलाना चाहता। गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को संजे सिंग ने टाल दिया। केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी लगातार प्रदर्शन कर रही है। जेल से निकलने के बार संजे सिंग भी कई प्रतर्शनों का हिस्सा बने थे। लेकिन इन प्रतर्शनों में आम आदमी पार्टी के कई सांसत नजर नहीं आए। आम आदमी पार्टी की प्रेस कॉन्फरेंस में संजे सिंग से इसी मुद्दे पर सवाल पूछा गया लेकिन वो इस सवाल को टाल गये एक तरफ संजे सिंग ने अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को टाला, तो वहीं दूसरी और पार्टी के राज्यसबा सांसद, संजीव अरोडा, विक्रम जीत सिंग साहनी और संदीप पाठक सुनीता केजरिवाल से मिलने पहुंच गए। इस मुलाकात की तस्वीरें भी आएं और पोस्ट में सुनीता केजरिवाल की तारीफ की गई। लेकिन जैसे ही उनकी कार वहां पहुंची, किसानों का जथा उनकी कार पर तूट पड़ा। हाथों में काले जंडे लिए कुछ किसान उनकी सफेद कार के बॉनट पर चड़ने की कोशिश करते दिखे तो कुछ ने कार के दरवाजों और किड़कियों में हाथ मार कर उने ख और उन किसानों को धक्के देकर वहां से अलग किया। इससे हुआ ये कि जिस गाड़ी में हंस राज हंस बैठे थे उसे तो वहां से निकाल दिया गया लेकिन उनके काफले की एक दूसरी गाड़ी वहीं फस गई। इस दिल्ली लोगसबा सीट से सांसद हैं लेकिन इस बार बीजेपी ने उन्हें दिल्ली के बजाए पंजाब के फरीद कोर्ट से अपना उम्मीद्वार बनाया है। इस बीच बिहार में नितीश कुमार ने एक रैली को संबोधित करते हुए तेजस्वी आदव को जूटा बता दिया। बिहार के नवादा में एक रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री नितीश कुमार पूर्व उप्व मुख्यमंत्री तेजस्वी आदव पर भढ़क गए। इस थरूर ने अपनी मांगों को नजर अंदाज करने पर कानूनी कारवाई की चितावनी भी दी। पेंगलोरू में पीने के पानी की कमी का मुद्दा लोकसभा चुनाव से पहले गरमा गया। वहां के कई लाकों में ये समस्या इतनी बढ़ गई कि एक हाउसिंग ससाइटी ने तो लोकसभा चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया। अमेरिकी अख़वार दे वॉल स्रीट जनल के मुताविक अगले 24 से 48 घंटे के अंदर इरान अपने कट्टर दुश्मन इसरैल पर बड़ा हमला कर सकता है। अमेरिका के अख़वार के इस खतरनाक दावे के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई। इसरैल और अमेरिका की सेनाएं अलर्ट मोड में आ गई। क्योंकि इसरैल के उत्तर या दक्षण में सीधे हमले का प्लैन तयार कर लिया और अगबार की रिपोर्ट के मुताबिक कि यह हमला 24 से 48 घंटे के अंदर हो सकता है। क्योंकि सीरिया में अपने दूतावास पर हमले के बाद से ही इरान बदले की आग में चल रहा है। इरान लगातार ये धंकी दे रहा है कि दूतावास पर हमले का बदला वो लेकर रहेगा। इरान के मीडिया के मताबिक उसकी सेना ने इसरैल से बदले के लिए कई विकल्प तयार कर लिये। खबरों के मताबिक एरान अपने दूतावास पर हुए हमले का बदला लेने के लिए इसरेयल के किसी दूतावास को निशाना बना सकता है या पिर उसकी सेना और खुफ़िया एजन्सियों के ठिकानों पर बारूत बरसा सकता है और अगर उसने ailsa किया तो इसरेयल भी करने में देर नहीं करेगा खबरों के मुताबिक एरान की धंकियों को देखते हुए इसरेल की सेना पहले से ही जंग की तैयारी में जुड़ गई थी पेनिमिन नितनियाहू ने अपनी सेना और खुफिया एजनसी मुसाद को इलट कर दिया थी क्योंकि उन्हें इस बात की आशंका है कि सिरिया में दूतावास पर हुए हमले के बाद इरान चुपने ही बैठने वाला, इरान के हमले की तयारिों पर मीडिया कंपनी ब्लूमबग की एक रिपोर्ट ने भी महर लगा दी और सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले में उसके दो बड़े अफसर मारे गए थी खबरों के मताबक उस हमले के बाद से आयार जीसी का खून खौल रहा कि ये बिना धंकी दी थी कि इसरेल को दूतावास पर हमला कराने की बहुत बड़ी कीमत चुकानी होगी इसी बीच 24-48 घंटे में इसरेल पर हमले के दे वॉल स्ट्रीट जर्नल के दावे ने पूरी दुनिया को डरा दिया पश्चिमेश्या से लेकर यॉरप के कई की देशों में अलर्ट घोशित कर दिया गया अमेरिका ने भी अपनी सेना को अलर्ट मोट पर रखा क्योंकि एक रोज पहले ही बाइडन ने इसरेल को भरोसा दिया था कि इरान ने हमला किया तो अमेरिकी फौज इसरेल के लिए रक्षा कवज बन जाएगी क्योंकि इसरेल और इरान इस वक्त बारूद के ऐसे धेर पर बैठे हैं जहां एक छोटी सी चिंगारी पूरी दुनिया को तबहा कर सकती है इसी वज़े से फ्रांस, अमेरिका, जर्मनी और इंग्लेंड ने अलर्ट जारी कर दिया 24 से 48 घंटों में जंग शुरू होने के आशंका के बीच बारत सरकार के विदेश मंत्राले ने नागरिकों को इरान और इसरेल ना जाने की सला दी इरान और इस्राइल गए हुए भारतिय नागरिकों को विदेश मंत्राले ने वहां मौझूद भारतिय दूतावास से संपर्क करने की भी सला दी जबकि फ्रांस ने अपने नागरिकों को इस्राइल, इरान और लेबनान से दूर रहने को कह दिया ब्रिटन ने अपने नागरिकों को तुरंत इस्राइल छोडने के निर्देश दे दिये पश्चिमेश्या में साओधी अरब ने भी अलर्ट जारी कर दिया मतलब एक नई जंग की दस्तक से पहले दुनिया अलर्ट हो गई इसरैल के मीडिया के मताबिक एरान के हमले की धमकियों के बीच प्रधान मंतरी बनिमी नितन्याऊं ने वहां के सेना प्रमुख से मुलाकात की और तयारियों का जाइजा लिया खबरों के मताबिक नितनियाहू ने मुसाद के टॉप एजिन को भी पूरी तरह सक्रिय कर दिया यानि इरान के हमले का जवाब देने के लिए इसरेल भी पुखता तैयारी में जुड़ गया इसरेल के मीडिया के मताबिक सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले के बाद इसरेल ने अपने GPS नाविगेशन सिस्टम को भी बंद कर दिया था माना जा रहा है कि इरान की गाइड़न मिसालों के हमलों को रोकने के लिए इसरेल की फौज ने ये कदम उठाया ये खास तरह का ढांचा होता है जो बंओ के हमले से सुरक्षा देता है इसरेल से इरान की दूरी करीब 2300 किलो मीटर है दोनों देशों के बीच इराक, सिर्या और जॉर्डन जैसे देश मौजूद है किसी जमाने में दोनों देशों के बीच गहरी दोस्ती थी लेकिन हालात बदले तो इरान और इसरेल एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बन गए क्योंकि इरान ने हमेशा हमास और हिजबुला जैसे संगठनों का सहारा लेकर इसरेल को निशाना बनाया जबकि इसरेल ने सीधे तोर पर इरान के ठिकानों पर कई बार हमले किये लेकिन इस बार अगर इरान सीधे इसरेल को निशाना बनाता है तो ये जंग पूरे पश्चिमेशा में फैल सकती है और इसके नतीजे बेहत खतरनाक हो सकते हैं और पूरा पश्चिमेशा जंग की आग में जुला सकता है इसरेल और अमेरिका की तैयारियों और तेवरों के बीच इरान के सुप्रीम लीडर आयतल्ला अली खामनाई ने दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक जुट होने को कह दिया और गाजा में इसरेल के हमलों का जिकर करते हुए एक बार फिर दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ हुंकार भरने की अपील की आयतुल्ला अली खामनाई ने मुस्लिम देशों को सुझाव दिया कि इसरेल को अलग तलग करने के लिए सभी देशों को उससे अपने सभी प्रकार के संबंद तोड लेने चाहिए और इस बार तो मामला खुद उनके दूतावास पर हमले से जुड़ा है इस बीच गतर और कुएत ने अमेरिका को ये बता दिया कि वो इरान के खिलाब जंग के लिए अपने इलाके और ठिकानों का इस्तमाल नहीं करने देंगे इस कदम को भी मुस्लिम देशों की एक जुटता के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि अमेरिका इरान के साथ तनाव के इस माहौल में पूरी तरह खुल कर इसरेल के साथ खड़ा दिखाए दिया लडाकों ने इसरेल में घुसकर ऐसे हमले को अंजाम दिया था जिससे पूरी दुनिया दहल गई थी हमास के लडाकों ने सैक्ड़ों लोगों को गोली मार कर मौट के घाट उतार दिया था और करीब धाई सो लोगों को बंधग बनाकर अपने साथ घाजा ले गए थी इसरेल ने या रोप लगाया था कि हमास ने उसकी जमीन पर ये हमला इरान के इशारे पर ही किया था हाला कि इरान ने इससे पूरी तरह इंकार किया था लेकिन साथ अक्टूबर को इसरेल पर हमास के हमले के बाद इरान में जम कर जश्ट मनाया गया था और उसी जश्ट ने इसरेल के लोगों के कलेजे में आग लगा दी थी इरान पहले से ही इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता रहा लेकिन हमास की जंग के बाद तो ये दुश्मनी अपने चरम पर पहुंच गए और हमास और इसरेल की जंग के छे महीने होने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इरान और इसरेल में भी जंग छिड नहीं वाली है इसी बीच अमेरिका के विदेश मंत्री आंजनी बिंकिन ने साओधी अरब, चीन और तुर्की से इरान को हमला ना करने के लिए मनाने की अपील की इस बीच वायू सेना के एक रेस्क्यू आपरेशन की वज़े से सेना के एक जवान के कटे हुए हाथ को आसानी से जोड़ा जा सका बारतिय वायू सेना की मुस्तेदी की वज़े से सेना के एक जवान के हाथ की सरजरी समय रहते मुम्किन हो पाई दिल्ली में सेना के अस्पिताल में उस जवान के कटे हुए हाथ को समय रहते जोड दिया गया इसकी जानकारी वायू सेना ने खुद सोशल मीडिया के जरिये दी बताय गया कि लटाक के ले में हुए एक हाथसे में उस जवान का हाथ कट गया था उसके बाद महस चार घंटे में उसे वायू सेना की मदद से दिल्ली पहुँचा दिया गया प्रिधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के उदंपुर में एक रैली के दोरान ऐलान किया कि जम्मू कश्मीर को जल्द राज्ज का दरजा दिया जाएगा केंद्रिय मंतरी राजनाथ सिंग ने एमर्जनसी की एक घटना का जिकर कर कॉंग्रेस पर निशाना साधा उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें अपनी मां के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए परोल तक नहीं मिल सकी थी उन्होंने इन चुनाओं में ताबर तोड रैलियां की आकाश आनंद की रैलियों में जुटे लोगों में उन्हें देखकर जोश भर गया उन्होंने उनके समर्थन में नारे भी लगाया और आकाश आनंद के भाशान के दौरान तालियां भी बजाई माना जा रहा है कि बीएसपी ने अपनी सियासी जमीन को पहले जैसा मजबूत करने के लिए आकाश आनंद को मैदान में उता रहा है और इसलिए आकाश आनंद ने मतुरा की रैली में बाबरी मस्जिद का जिक्र छेड़ दिया और मुस्लिम मदद्दताओं को अपने फाले में लाने की कोशिश की उनकी सरकार ने राम मंदिर बनाया साथियो राम मंदिर कोई जस्टिफिकेशन नहीं है अपनी रैलियों में आकाश ने आकरामक तेवर दिखाते हुए सभी विरोधियों पर हमला किया समाजवादी पार्टी पर तो वो जम कर बरसे 2019 के लोगसबा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गडबंधन था लेकिन 2024 के चुनाव में दोनों पार्टीों के रास्ते अलग हो चुके क्योंकि अखिलेश यादव और कॉंग्रेस साथ चुनाव लड़ रहे हैं आकाश आनंद यही नहीं रुके बल्कि उन्होंने ये भी संकेत दिया कि समाजवादी पार्टी और बीएसपी दोबारा साथ नहीं आएंगे वैसे आकाश आनंद ने अपनी रैलियों में बार बार मायवती का नाम लिया लेकिन उनके तेज दर्रार अंदाज ने ये संकेत दे दिये कि इस बार के चुनाव में वो ही बीएसपी का चेहरा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आकाश आनंद ने तावर तोड रैलियां किया आकाश आनंद ने इस चुनाव में अपनी पहली रैली यूपी के बिजनौर में की थी बार फिर चंद शेकर आजाद पर हमला किया और उन्हें बहरूपिया बोल दिया आपके बीच में जो बहरूपिये हैं वो किस तरह आप लोगो पुद उम्गरा करने काम करते हैं इसे पहले नगीना की अपनी रैली में आकाश आनंद ने चंदरशेकर का काम करने का बूरा तरीका ही बता दिया था कि वो PSP के युवा समर्थकों को गलत रास्ते पर ले जा रहे हैं आकाश आनंद पर दोहरी जिम्मेदारी आ गई पहला वो चुनाम में पार्टी का चेहरा बने और दूसरा उन्होंने PSP का विकल बनने की कोशिश में जुटे चंदरशेकर की सियासी चाल फेल करने की कोशिश की और PSP को पुराने तेवरों में लाने की कोशिश में जुट गए इतर हिमाचल प्रदेश के मनाली में कंग्ना रनौत ने मंडी से कॉंग्रेस के दावेदार माने जा रहे विक्रमदित्य सिंग को सीधे सीधे ये चेतावनी दे दी कि वो हिमाचल प्रदेश को अपने परिवार की जागीर समझने की गलती ना करें इससे पहले उन्होंने राहूल गांधी पर तंस कसा था और अब उनके इस बयान ने भी हिमाचल की राजनीती में संचनी मचा दी क्योंकि उनके निशाने पर था हिमाचल प्रदेश के कॉंग्रेस नेता विक्रमदित्य सिंग का परिवार कंगना रनौत ने आरोब लगाया कि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्य सिंग और उनके परिवार ने हमेशा हिमाचल प्रदेश को अपनी बपोती समझा आनकि विक्रमदित्य सिंग ने भी इसका जवाब देने में देर नहीं की उन्होंने दावा किया कि कंगना रनौत ने निजी हमले कर हिमाचल की राजनीति का माहौल बिगाडने की कोशिश की कंगना रनौत ने विक्रमदित सिंग के जरीए कॉंग्रेस की परिवार वाद वाली छवी को निशाने पर लिया ऐसा इसलिए क्योंकि राज परिवार से आने वाले विक्रमधित्र सिंग, हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी वीर भद्र सिंग और प्रतिबा सिंग के बेटे हैं उनके पिता राजा वीर भद्र सिंग पांच बार हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंतरी रहे और उनकी मां प्रतिबा सिंग, हिमाचल कॉंग्रेस के अध्यक्ष और मंडी लोकसबा सीट से मौजूदा सांसद भी है और अटकले हैं कि उनके परिवार के दबदबे की वज़े से इस बार मंडी से कॉंग्रेस विक्रमधित्ति सिंग को मैदान में उतार सकती है उदर गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने भी जेल में जहर दिये जाने की आशंका जाहर की गैंक्स्टर मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने गाजीपुर की कोट से अपनी सुरक्षा की गोहर लगाई खबरे की कुछ दिनों पहले कोट में एक मामले की सुनवाई के दोरान उनके वकील की तरफ से कोट में अपील की गई तूँ इसकी जानकारी अब सामने आई नैशनल कॉनफरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला ने ये एलान किया जम्मू कश्मीर की पांच लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस और नैशनल कॉनफरेंस मिलकर चुनाव लड़ रही है समाजवादी पार्टी ने उत्रप्रदेश की कौशामबी और कुशी नगर लोगसभा सीट के लिए अपने उम्मीदवारों की घोशना कर दी पार्टी ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर अपने दो उम्मीदवारों की लिस्ट शेयर की जिसके मताबिक कुशामबी से पुशबेंदर सरोज और कुशी नगर से अजयर प्रताफ सिंख और पिंटू सैंथवार को प्रत्याशी बनाए गया पिहार के सुपॉल में नौवी क्लास में बच्चों के दाखिले को लेकर लागू किये गए नए नियम के खिलाफ चात्रों ने सड़क जैम कर दिया नए नियम के मताबिक चात्रों को उन स्कूलों में दाखिला लेना जरूरी होगा जो स्कूल उनके पंचायत के तहट आएंगे लेकिन परिशानी यह है कि कई स्कूल कुछ गाओं से बेहत दूर है और शिक्षा विभाग के इसी नियम के खिलाफ नौमी क्लास में पढ़ने वाले बच्चों ने हाईवे जैम कर दिया वहां से जो वीडियो सामने आया उसमें कई बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़कर सड़क पर धरना देते दिखाए दिये गाड़ियों को रोकने के लिए हाईवे पर जाड़ियां और लकनियां रखी निजर आई बच्चों के इस विरोध प्रदर्शन की वज़े से वहां जैम जैसे हालात बन गए घटना की जानकारी मिलते ही वहां पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंच गए उन्होंने बच्चों को समझाने की कोशिश की लेकिन धरने पर बैठे बच्चे सड़क से उठने के लिए तयार नहीं हुए बतायागया कि आठवी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जब पास्क की स्कूल में नौवी के दाखले के लिए पहुंचे थे तो उन्हें दूसरे स्कूल में जाने के लिए कहा गया जो वहां से कई किलोमीटर दूर है जहां इस स्कूल को टैक किया गया एडमिशन करने के लिए वो इसकूल यहां से पांच किलो मेटर नदी पार करके जाना पड़ता है नहीं इस बीच मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए उत्तर भारत के राज्यों के लिए बारिश और बर्वबारी का अलर्ट जारी कर दिया दिल्ली और उसके आसपास के अलाकों में 13 से 15 अपरैल के दौरान हलकी से भारी बारिश का नुमान जताए गया जबकि पहाडी राज्यों में बारिश के साथ बर्वबारी की भी चेतावनी जारी की गई मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक दिल्ली अन्सियार समेथ 14 राज्यों में 13 से 15 अपरैल के दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है इन में उत्तरप्रदेश, मद्यप्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, चत्तीजगर, बिहार और जार्खन शामिल है इनके लावा तिलंगाना, केरल, करनाटक, आंद्रप्रदेश, उडिशा और तमिलनाड में भी बारिश की संभावना जताए गई मौसम विभाग ने मद्यप्रदेश के 36 जिलों के लिए आंधी और बारिश का रेड अलर्ट जारी किया जिफकि उत्तरप्रदेश के 13 और पिहार के 9 जिलों में तेज हमाओं के साथ बारिश का अनुमान जताए गया लेकिन मौसम विभाग के अलर्ट से पहाड़ी राज्यों की मुसीबत बढ़ गई क्योंकि अनुमान जताया गया कि 13 से 15 अपरेल के बीच जम्मु कश्मीर, लट्दाक और इमाचल प्रदेश में भारी बर्फबारी और बारिश हो सकती है दूसरी तरफ मौसम विभाग ने करनाटक और आंदर प्रदेश के तटिये इलाकों में हीट वेव की भेविश्वानी कर दी इन सब के बीच विधान मंत्री मोदी ने गर्मी के मौसम पर एक बैठक की इसमें उन्होंने सरकार की तरफ से उठाए गई तैयारियों का जायजा लिया और राज्जी की सरकारों के साथ मिलकर काम करने की निदेश दिये उधर पंजाब के फिरोसपूर में एनाईये ने एक आतंकी की संपत्ती जप्त कर ली पंजाब के फिरोसफूर में NIA ने आतंकी रमन दीप सिंग और रमन की अचल संपत्ती जब्त करने का दावा किया खबरे की ये कारवाई खालिस्तान का समर्थन करने वाले गैंगस्टरों और आतंकियों के खिलाफ चलाय जा रहे अभियान के तहट की गई NIA की विशेश अदालत ने पिछले साल जुलाई में रमन दीप सिंग को बगोड़ा गोशित कर दिया था भारत ने अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के उस फैसले का स्वागत किया जिसमें वहां रहने वाले हिंदू और सिक्समुदाय के लोगों को उनकी जमीने वापस करने की बात गई गई थी कुछ रोज पहले तालिबान ने ऐलान किया था कि वहां जल्द ही अल्ब संखिकों को उनकी जमीने लोटा दी जाएंगी तालिबान के मताबिक इन जमीनों पर पहले की सरकार के कुछ नेताओं ने कबजा कर लिया था चंडिगड के तीन आईएस अधिकारियों पर फ्रांस की राजधानी पैरिस में फिजूल खर्ची कर लाखों रुपए बरबात करने के आरोफ लगे चंडिगड के डिरेक्टर जनरल अफ ऑडिट की रिपोर्ट में ये बात सामने आई बताया गया कि ये तीनों आईएस अधिकारी 2015 में पैरिस की यात्रा पर गए थे और आरोफ लगे कि ये तीनों अधिकारी पैरिस के महंगे हुटलों में रुके और बिजनस क्लास में उन्होंने यात्रा की इधर राहूल गांधी को निकम्मा कहने वाली केंद्रिय मंत्री स्मृती इरानी पर कॉंग्रेस राशन पानी लेकर चट पड़ी स्मृती इरानी ने केरल के वाइनाड में दिये राहूल के बयान पर उन्हें घेरने की कोशिश की इस दोरान उन्होंने राहुल गांधी को निकम्मा कह दिया और इसी से कॉंग्रेस तम्तमा उठी केंद्रिय मंतुरी स्मिती रानी ने राहुल गांधी के उस बयान का जिक्र किया जिसमें उन्होंने केरल की वाइनाड लोकसबा सीट के लोगों को अपना परिवार बताया था उसी को आधार बनाते हुए श्मिती रानी ने राहूल गांधी पर तीखामला बोला इसके बाद यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजे राय ने श्मिती रानी को जवाब देने में देर नहीं की सुत्रों के मताबिक केरल की वाइनाड सीट पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस अमेठी से राहूल की दावेदारी का ऐलान कर सकती है और अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर 2019 की तरह राहूल गांधी र स्मिती रानी के बीच मकाबला होगा माना जा रहा है कि इसी वज़े से स्मिती रानी लगातार राहूल गांधी पर हमलावर नजर आई ताकि इसका फाइदा उन्हें अमेठी के लोगसवा चुनाव में हो सके उधर मद्रदेश में कमलनाथ के किले यानी चिंदवारा में वोटिंग से एक हफ़ते पहले बीजेपी ने बड़ा खेल कर दिया इस बार बीजेपी ने कमलनाथ के करीबी और चिंदवारा के किसान नेता अमित सकसेना को अपने पाले में खींच लिया उनके अलावा मद्रदेश के दो विधायक भी कांग्रिस का साथ चोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए और अपने साथ कई कारेकरताओं को भी लेकर आए इसे कमलनाथ के लिए बड़ा जटका माना गया क्योंकि बीजेपी में आए अमित सकसेना का चिंदवारा में अच्छा खासा दबदबा माना जाता है और उन्हें अपने खेमे में शामिल कर बीजेपी ने कमलनाथ को गेरने का एक और ताओं चल दिया इससे पहले चिंदवारा में ही मद्धिप्रदेश के सीम मोहन यादव ने कमलनाथ पर सिर्फ अपने परिवार के लोगों को बढ़ावा देने का आरोब भी लगाया कमलनाथ के किले को ढाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताका जोंक रखी है यहाँ तक कि मद्धिप्रदेश के मुख्यमंतरी मोहन यादव चुनाव से पहले चिंदवारा के पांच दौरे कर चुके हैं ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 के लोगसभा चुनाव में बीजेपी ने MP की 29 में 28 सीटों पर जीत हासिल की थी और चिंदवारा की एकलोती सीट थी जो कॉंग्रेस के हिससे आई थी और तब कमलनाथ के बेठे नकुलनाथ ने ये सीट जीती थी जो इस बार भी चिंदवारा से उम्मीदवार बनाए गए चिंदवारा लोगसभा सीट पर 19 अपरेल को वोट डाले जाएंगे और उसने उस फ्लैट के बाहर रखे जूते चुरा लिए लेकिन जूते चुराने की एक घटना वहां लगे CCTV कैमरे में रिकॉर्ड होगे चोरी करने से पहले वो काफी देर तक वहां ध्यान से देखता रहा सबसे पहले तो वो अपने बाई तरफ के उस फ्लैट की डोरबेल बजाता दिखाई दिया इस भी जुसकी नजर दाई तरफ के एक दूसरे फ्लैट के बाहर रखे जूतों पर पड़ी और वो टक्टकी लगाये उन जूतों की तरफ देखता रहा इस दोरान वो सीडी की तरफ भी देखता दिखाई दिया तभी बाई तरफ वाले उस फ्लैट का दर्वाजा खुला और एक महिला ने उसके हाथ से समान ले लिया लेकिन समान देने के बाद भी वो डिलिवरी बॉय वहीं खड़ा रहा कुछ देर में उसने फिर जूतों की तरफ देखा इसके बाद उसने अपना मोबाईल फोन जेब में रखा और सिर्व पर बांधा गमचा उतार कर चेहरा पोंचने लगे चेहरा पोंचते हुए वो सीडी से नीचे जाता दिखाई दिया लेकिन चार से पांच कदम आगे बढ़ने के बाद वो रुका और इधर उधर देखते हुए फिर दबे पाउं उपर चड़ गया इसके बाद तो उसने अपना गमचा पहलाया और काले रंग वाले उन जूतों को उठा लिया और उन पर गमचा ढखते हुए वहां से निकल गया अला कि वीडियो सामने आने पर खाने की डिलिवरी करने वाली कंपनी स्विगी ने अपने इस डिलिवरी बॉई की हरकत पर अफसोस जताया उदर चीन ने अमेरिका की दो कंपनियों पर पाबंदी लगा कर उसे खुली चुनौती दे दी अमेरिका से थनाव के बीच चीन ने दो अमेरिकी कंपनियों पर प्रतिबंद लगाने का ऐलान कर दिया चीन ने डिफेंस से जुड़ी इन दोनों अमेरिकी कमपनियों पर ताइवान को हधियार बेचने में मदद करने का आरोप लगाया इसके साधी उसने अपने यहां मौजूद इन कमपनियों की संपत्तियों को फ्रीज भी कर दिया चीन लंबे वक्त से ताइवान को अपना हिस्सा बताता है खबरे के मालदीव में भारती परटिकों की संख्या में भारी कमी आने के बाद वहां परटिन से जुड़ी एक बड़ी संस्था भारत के अलग-अलग शेहरों में परचार करेगी इसका मकसद मालदीव में परटिन को बढ़ावा देना होगा खबरे के इस संस्था ने मालदीव में मौझूद भारती उच्चा युक्ट से इस सिलसले में मुलाकात भी की खबरे की इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की नमबर एक कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क की भारत यात्रा दो दिन की होगी इस दोरान वो भारत में अपनी फैक्ट्री लगाने के अलान के साथ कुछ और गोशनाएं भी कर सकते हैं और इसी दोरान भिलाई स्टील प्लांट के अंदर आग की भयंकर लप्टें उड़ती दिगी इस आग की वज़े से वहां अफरा तफरी मच गई क्योंकि प्लांट के एक हिस्से में भड़की आग बिजली की तेजी से दूसरे हिस्सों तक बढ़ती नज़र आई तस्वीरों में दिखा कि उस भीशन आग की उँची उँची लप्तें प्लांट की छट के नज़्दीक तक पहुँच गई उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे वो पूरे प्लांट को जला कर राक कर देंगी आलंकि सूचना मिलने पर पहुँचे दमकल विभाग ने कड़ी मेहनत के बाद आग को बुझा दिया लेकिन बताया गया कि आग की वज़े से प्लांट को भारी नुकसान पहुँचा आलंकि गनीमत ये रही कि इस हादसे में किसी के भी घायल होने की खबर नहीं आई लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि भिलाई स्टील प्लांट तीन दिनों में दूसरी बाराग की चपिट में आ गया यही वज़र ही कि इस मामले में सकती से जांच कादेश दे दिये गए इस बीश लालू यादव की बेटी और बिहार की पाटली पुत्र लोग सबा सीट से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने प्रधान मंतरी को जेल भेजने वाले बयान पर 24 घंटे के अंदर ही सफाई दे दी मीसा भारती के इस बयान पर बिहार के बीजेपी नेताओं से लेकर दिल्ली के बीजेपी नेताओं ने भी मुर्चा खोल दिया था लेकिन मीसा भारती ने तो प्रधान मंतरी को लेकर दिये गए उस बयान से ही किनारा कर लिया जिसे लेकर पिछले 24 गंटे से बिहार समेथ दिल्ली की सियासी गर्मी बढ़ गई थी मीसा भारती के मुताबिक उन्होंने कभी प्रधान मंत्री को जेल भीजने की बात कही नहीं मीसा भारती पाटली पुत्र से चुनावी अखाड़े में उतरी हैं इस दोरान वो लगातार चुनाव प्रचार में भी जुटी है और ऐसे ही एक कारिकरम के दौरान एक रोज पहले उन्होंने प्रधान मंत्री पर वो बयान दिया था अलाकि अब मीसा भारती के सुर्थ बढले हुए दिखे उन्होंने सरकार आने पर जाँच और दोशियों पर कारवाई की बात कहकर प्धान मंत्री को जेल भेजनी वाली बात से किनारा कर लिया। उदर चीन के साथ सीमा पर बढ़े तनाव के बीच भारतिय सेना ने सिक्किम में टैंकों को तबाह करने का अभ्यास किया। भारतिय जवानों ने बेहद उचाई वाले मुश्किलों से भरे पहाड़ी इलाके में दुश्मन को ठिकाने लगाने की ताकत पर खी। और इसमें मिसाइल के हमले में टैंकों और बक्तरबन गाड़ियों को तबाह करने का अभ्यास किया गया। इस ड्रिल में भारतिय सेना के कई टुकनिया शामिल हुई। तस्वीरों में दिखा कि एक गाड़ी पर मौझूद जवानों ने मिसाइल लॉंचर की मदद से टार्गेट पर निशाना साधा और पलक जपकते ही उस पर जोरदार हमला कर दिये। इस ड्रिल को एक मिसाइल एक टैंक नाम दिया गया। जानकारी के मताबिक सिक्किम की उत्री सीमा से लगने वाले तिब्बत के इलाकों में चीन की सेना की कई टुकनियां तैनात हैं। ऐसा माना गया कि भारत की ये तैयारी जरूरत पढ़ने पर चीन से दो-दो हाथ करने में बेहत मददगार साबित होगी। उदर जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में हत्यारों की बड़ी खेब बरामत कर आतंकी साधिश नाकाम कर दी गई। जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में बी-एस-फ के जवानों ने हत्यारों का जखीरा बरामत करने का दावा किया। पता गया कि जंगलों में चलाए गए सर्च आपरेशन के दौरान बारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूत जब्त किया गया। खबर है कि उनमें खतरनाक AK-47 राइफल भी शामिल है। हिंदु प्रशांद क्शेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी राष्टपती बाइडन ने जापान के प्रधान मंत्री और फिलिपीन्स के राष्टपती से मुलाकात की। ये मुलाकात वाइट हाउस में हुई। इस बैठक में फैसला लिया गया कि तीनों देश मिलकर इस इलाके में बढ़ते चीन के प्रभाव को कम करने के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाएंगे। इसरेल और इरान विवाद के बीच अमेरीकी सेना के एक बड़े अधिकारी ने इसरेली सेना प्रमुख से मुलाकात की। एक रोज पहले ही अमेरिका ने आशंका जताई थी कि इसरेल पर इरान मिसाइल से हमला कर सकता है। अमेरिका ने दावा किया कि इसरेल के सैन्य और सरकारी ठिकानों पर इरान कभी भी मिसाइल से हमला कर सकता है। इधर राजिस्तान की राजधानी जैपूर में तीन बदमाशों से एक अकेली लड़की के भिड़ने का वीडियो देखकर लोग दंग रह गए। बताया गया कि रोज की तरह वो लड़की सुबब पांच बजे अकेले ही टेलने निकल गई थी। लेकिन तभी उनमें एक बदमाश ने जबटा मार कर उस लड़की के गले से चेन तोड़ ली। वो बदमाश उसके बाल पकड़कर उसे बीच सड़क पर घुमाता नजर आया। थोड़ी तेर बाद उसका एक दूसरा साथी भी वहां आ गया। और जब उन बदमाशों ने वहां से भागने की कोशिश की तो वो लड़की भी उनके पीछे दोड़ पड़ी। इस दोरान उनका एक साथी मोटरसाइकल पर उनका इंतजार करता दिखाई दिया। सुनसान सड़क पर तीन बदमाशों से घिरे होने के बावजूद उस लड़की ने हिम्मत दिखाई और अपनी चेन वापस लेने के लिए अकेले ही उनसे भीड़ गई। वो उनका पीछा करते हुए उस मोटरसाइकल के पास तक पहुन लिए। लेकिन तभी अपना बचाव करने के लिए उनमें एक बदमाश ने एक गुलेल निकाल ली जिससे डर कर वो उल्टे पैर वहां से भागती दिखाई दी। और फिर उसे गुलेल मारने के बाद वो तीनों बदमाश वहां से फरार हो गये। इसके बाद उस लड़की ने पुलिस थाने पहुँचकर उन तीनों के खलाब एपायार दर्च करवाई। सामने आ गया और उसने उन बुजूर्ग की शर्ट की ऊपर वाली जेब में हाथ डाल दिया। ऐसा होते ही उन्होंने खुद को बचाने की कोशिश की और जोड़-जोड़ से शोर मचाना शुरू कर दिया। बुजूर्ग के चिलाते ही डर के मारे पीली शर्ट वाला एक बदमाश आगे निकल गया लेकिन बाकी दोनों ने धक्का मुक्की करते हुए उन्हें सड़क पर गिरा दिया। और वो तब तक नहीं भागे जब तक उन्हों ने उनके पास मजूद सारे पैसे चीन नहीं लिए। इस मामले में पुलिस ने आक्शन लेते हुए दो बदमाशों को तो दबोच लिया और तीसरे की तलाश में जुड़ गी। इतना ही नहीं उन्होंने दावा किया कि इस जंग में युक्रेन के कई शहर बरबाद हो गए। इन दोनों इवेंट में पहलवान अभिमन्यों और विकी ने ब्रॉंज मेंडल हासल किये। इधर बिहार के मुझफवरपुर में तीन बदमाशों ने पिस्तॉल के दम पर एक क्यावन लाग रुपए से ज़ादा की लूट को अंजाम दिया। और इस वारदात का वीडियो जिसने भी देखा उसकी सांसे अटक नहीं। उनमें एक बदमाश गहने की एक दुकान में ग्राहक बनकर घुसा और गहने देखने लगा। लेकिन कुछ देर में उसके दो साथी भी वहां पहुंच गए। और गहनें की दुकान में बैठे उस बदमाश ने अपने दोनों साथियों को आते देख अपनी पिस्टॉल निकाल ली। इसके साथ उन दोनों बदमाशों ने भी पिस्टॉल निकाली और लहराते हुए नजर आए। वहाँ एक साथ तीन पिस्टॉलें देखकर उस दुकान का एक कर्मचारी तो अंदर की तरफ भागता दिखाई दिया। लिकिन उस दुकान में गहने देख रही एक महिला की तो जान हलक में आ गए। उन तीनों बदमाशों को देखकर घबरा गई और अपनी जान बचाने के लिए वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करती दिखी। लेकिन उनमें नीली टीशेट पेने एक बदमाश ने उस महिला का हाथ पकड़ा और उसे बाहर जाने से रोक दिया। इस बीच उसका एक साथी दोड़कर वहां रखे काउंटर के दूसरी तरफ चला गया। इसके बाद तो नीली टीशेट वाले बदमाश ने अपना बैग काउंटर पर रखा और चुन चुन कर गहने बैग में डालता रहा और उसके दोनों साथी गहने लूटने में उसकी मदद करते दिखे। पुलिस के मताबिक उन्होंने 51 लाक रुपे से जादा के गहने लूटे और वहां से फरार हो गया। इन लोगों की जानकारी देने पर पुलिस ने इनाम देने का अलान कर दिया। उदर चीन से बढ़ते तराव के बीच जापान ने दूसरे विश्वयुद के बाद पहली बार समंदर में एरक्राफ्ट कैरियर उतार दिया। इस जंगी जहाद से खतरनाक लड़ा को विमान उड़ान भर सकेंगे। यानि युद में चीन की सेना को कड़ी ठकर देने के लिए जापान ने अपनी कमर कस लिए। मतलब कि जापान अब चीन की सेना को खुल कर जवाब देना चाहता है। और इसलिए उसने समंदर में अपनी नीव मजबूत कर ली। बताया गया कि एरक्राफ्ट कैरियर कागा को जापान के कुरे शहर में समंदर के बीच तेनात किया गया और जापान की नौसेना ने दुनिया के सामने इसकी जानकारी दे कर चीन को अपनी ताकत का संदेश दे दिया दावा किया गया कि समंदर में जापान के खतरनाक एरक्राफ्ट कैरियर से अमेरिका के लड़ाकु विमान F-35B का उड़ान बरना और लैंड करना आसान हो जाएगा और इस एरक्राफ्ट कैरियर को अफग्रेड करने में जापान को दो साल का वक्त लगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि जापान लंबे वक्त से अपने सबसे बड़े दुश्मन चीन को पठकनी देने की तैयारी में जुटा था इस भीज अमेरिका में एक महिला को 15 महीनों तक कीमो थरपी कराने के बाद पता चला कि उसे कैंसर ही नहीं है अमेरिका के टेकसस में एक महिला ने डॉक्तरों पर आरोप लगाया कि उन्हें कैंसर होने की गलत जानकारी दी गए इतना ही नहीं आरोप ये भी है कि डॉक्तरों ने उन्हें ये तक कह दिया था कि उनके पास जीने के लिए सिर्फ कुछी महीने बचे हैं इसके बाद उस महिला को डॉक्तरों ने पंदरा महीने तक कीमो थरे पीवी दी लेकिन बाद में एक जांच रिपोर्ट से उस महिला को पता चला कि उसे कभी कैंसर था ही नहीं चीन से सीमा विवाद सुलजाने पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बयान के बाद चीन के विदेश मंतराले ने भी टिप्पुनी की चीनी विदेश मंतराले की प्रवक्ता माउन यंग ने भी दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने की बाद कही हाली में अमेरिकी मैगजीन न्यूज वीक को प्रिधान मंतरी ने एक इंट्रव्यू दिया था और उसमें चीन के साथ सीमा विवाद तुरन सुलजाने की बात कही थी भारत के शत्रंज खिलाडी ग्रैंड मास्टर डी कुकेश को कैंडिडेट्स टॉनमेंट में पहली हार का सामना करना पड़ा इस टॉनमेंट के साथवे राउंड में उन्हें फ्रांस के खिलाडी नहरा दिया इसार के बाद वो इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में दूसरे स्थान पर आ गए उत्तर प्रदेश के प्रियाग राज में एक रेलवे फाटक का बैरियर गिरने से ऐसा हाथसा हुआ कि उसे देखने वालों की इने दाथों तले उंगलिया दबाले यहाथसा उस वक्त हुआ जब कई लोग उस फाटक के दोनों तरफ से रास्ता पार कर रहे थे और तभी उस रेलवे फाटक पर लगा बैरियर लोगों के उपर गिर गया तस्वीरों में उस फाटक के दोनों तरफ से गाड़ियां गुजरती नजर आई काफी देर तक उस फाटक के बंद रहने की वज़े से वहाँ लंबा जैम लग गया था इस दोरान सड़क के दूसरी तरफ से सामान ढोने वाली एक गाड़ी आती दिखाई दी जैसे ही वो गाड़ी उस फाटक पर लगे बैरियर के करीब पहुंची उसका पिछला इससा उससे टकरा गया टकर लगते ही वो बैरियर एक जटके में वहाँ मौझूद लोगों पर गिर पड़ा लेकिन वहाँ अफरा तफरी तब मच गई जब उस बैरियर के गिरने से एक मोटरसाइकल वाले के सिर पर चोट लगे वो बैरियर इतनी जोड़ से उसके सिर पर गिरा कि वो जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद वहाँ मौझूद लोग दोड़ कर उसके पास आया और उसे उठाने की कोशिश करते दिखे जबकि कुछ लोग उस बैरियर को इस मोटरसाइकल के उपर से हटाते नज़र आए बता गया कि इस हादसे में उस मोटरसाइकल वाले के सिर पर गंभीर चोट आई उदर चीन के बेहत खरीब समंदर में एक बड़ी ड्रिल करके अमेरिका ने शी जिन पिंग की नींद उड़ा दी इसके अलावा वहाँ जापान और दक्षन कोरिया की घातक पन डुब्यों और जहाजों ने भी अपना जोर दिखाया और अमेरिका ने दावा किया कि सेन्या भ्यास का मकसद चीन को ये बताना था कि वो अमेरिका के किसी भी दोस्त को कमजोर समझने की गलती ना करे अमेरिका पहले भी कई बार इस लाके में जापान दक्षन कोरिया और फिलिपीन के साथ सेन्या डुरिल कर चुका है ये समुद्री इलाका दक्षन चीन सागर कहलाता है जिस पर चीन अपना अधिकार होने का दावा करता है और वो यहां किसी और देश की नौसेना के जहाजों को गुसने तक नहीं देता अमेरिका ने दावा किया कि चीन के इसी घमंड को तोड़ने के लिए उसने दक्षन चीन सागर से लगने वाले बाकी देशों के साथ हाथ मिलाया तकि समंदर में बढ़ती चीन की दादा गिरी पर लगाम लगाई जा सके इस बीच महंगाई की मोर्शे पर राहत की खबर सामने आई रिटेल महंगाई दर मार्च में घटकर 4.85 प्रतिशत पर आ गई जो पिछले 5 महीने का सबसे निचला स्तर है वित्तमंतराले की तरफ से जारी आंकडों के मताबिक खाने पीने की चीजों की कीमतों में गिरावट की वज़े से मार्च में रिटेल महंगाई दर घटी है फरवरी में ये दर 5.09 प्रतिशत पर थी सभी सेक्टरों में हुई बिक्वाली की वज़े से भारतिय शेयर बाजार में कमजोरी देखने को मिली इस दोरान बैंक, हेल्थ केर, FMCG, मीडिया, रियल्टी और ओलन गैस सेक्टर के शेयरों में सबसे ज़्यादा गिरावट रही जिससे बॉम्बे स्टॉक एक्षेंज का सेंसिक्स 793 अंकों की गिरावट के साथ 74,244 फर बंद हुआ, तो निफ्टी 234 संग गिरकर 22,519 के सतर पर आ गया उदर अमेरिका के फिलिडेलफिया में एक रोज पहले ईद के जश्टन के दौरान दो गुटों में हुई गोली बारी की खबर से संसनी फैल गई, वहां कुछी मिंटों में चली 30 गोलियों की तर्टराहट से भगदर्मन दी, पुलिस के मताबिक इस घटना में तीन लोग बुरी तरह जखमी हो गए, और उसके बाद भारी पुलिस फोर्स वहां पहुंच गई, इस घटना के बाद की जो तस्वीरें सामने आई, उनमें लोगों का सामान बिखरा नजर आया, बताया गया कि जिस वक्त ये घटना हुई, वहां 1000 से ज़्यादा लोग मौजूद थे और इसलिए गोली बारी की आवाज सुनते ही वहां भगड़ मच गई, लोग अपना सामान छोड़ कर अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग निकले, पुलिस के मुताबिक ईद का जश्न मनाने के लिए एक अठा हुए लोगों के बीच अचानक गोली बारी शुरू हो करती नजर आई, इस बीच केरल में एरनक रुम जिले के गाउं में हाथी के एक बच्चे का रेस्क्यू करने के लिए वहां धारा 144 लगानी पड़ गई, बताय गया कि जंगली हाथियों के जुन से भटक कर हाथी का वो बच्चा आबादी वाले इलाके के नस्दीक पानी से भरे गड़े में गिर गया, लेकिन उसे बचाने में वन विबाग के भी पसी ने चूट गए, तस्वीरों में दिखा कि हाथी का वो बच्चा पानी से भरे खरीब 15 फीट गहरे गड़े में फस गया, इस दोरान सून की मदद से उसने उपर निकलने के लिए दम लगाया, ल उसे देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गई, सूचना मिनने पर वन विबाग की टीम भी पहुँची, लेकिन उसके लिए भी रेस्क्यू ऑपरेशन आसान नहीं रहा, क्योंकि हाथी का वो बच्चा गड़े में लगातार घुमता रहा, ऐसे में वन विबाग बुल्डोजर की मदद से सुरक्षित निकाल लिया गया, इधर उत्तरपदेश के सीतापूर में उस वक्त थड़कम बच गया, जब एक मेडिकल स्टोर के मालिक ने एक डॉक्टर पर ही हमला कर दिया, आरोफ है कि मरीज से शिकायत मिलने के बाद उस डॉक्टर ने उस दु उसे जोड से धक्का देकर पीछे अटा दिया, इसके बाद तो उसके सिर पर जैसे भूत सवार हो गया, उसने उस डॉक्टर पर घूसों की बरसात कर दी, ये देखकर वहां खड़े लोग बीच बचाव करने आया और उन दोनों को अलग किया, लेकिन इसके बाद भी काफी देर तक उन दोनों के बीच जबानी जग जारी रही, आरोप है कि मेडिकल स्टोर के उस मालिक ने एक मरीज को गलत दवा दी थी, और जब उस मरीज ने उस डॉक्टर से इसकी शिकायत की, तो उसने वो दवा लोटा दी, बस इसी बात पर वो गुस्से में आ गया और उसने उस डॉक्टर के साथ मारपीट शुरू कर दी, उधर दक्षन कोरिया के दूसरे जासूसी सैटलाइट लांच करते ही किम जॉंग उन ने जंग की हुंकार भर दी, उत्तर कोरिया की न्यूज एजनसी के सीने के मुताबिक किम जॉंग उन ने वहां की मुख्य सैन युनिवर और किसी भी कीमत पर अपने दुश्मन देशों को हमेशा के लिए मिट्टी में मिला देना चाहता है, क्योंकि उत्तर कोरिया की न्यूज एजनसी के सीने के मुताबिक किम जॉंग उन ने साफ कर दिया कि अब युद्ध का समय आ चुका है, उत्तर कोरिया के शासक किम जॉं किम जॉंग उन ने अपने संबोधन में खुल कर बयान दिया कि उत्तर कोरिया के आसपास हालात ठीक नहीं है, और सेना को युद्ध के लिए पहले से ज्यादा तयार होकर रहना होगा, ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो किसी भी वक्त दक्षन कोरिया और उसके दोस्तों के किम जॉंग उन अपने सेनिकों को मानसिक तोर पर भी मजबूत करने में जुड़ गए, इदर राजिस्तान के चुरू में उस वक्त दफरा तफरी मच गई जब वहां बदमाशों के गिरोह ने एक आदमी पर हमला कर दिया, आरोप लगा कि उन बदमाशों ने उस आदमी से दस लाग रुपेओं की मांग की थी और पैसे न देने पर जान से मारने की धमकी दी थी, लेकिन जब उन बदमाशों को रगम नहीं दी गई तो उन्हों ने उस आदमी पर हमला कर दिया, दस्वीरों में दिखा कि वह बदमाश दो गाडियों में आया और उनमें एक सामान गाड़ी में जोरदा टकर मार दी, इसी बीज एक बदमाश ने डंडे जैसी किसी चीज से उस गाड़ी में तोड़ फोड चुरू कर दी, वो सामने की शीशों और खिड़कियों पर वार करता दिखाय दिया, अचानक हुई इस घटना से आसपास के लोग दहशत में आ गए लेकिन बदमाशों की गाड़ियां एक के बाद एक उस आदमी की गाड़ी में टक कर मारती रही, आरोप लगा कि उन बदमाशों ने 10 लाग रुपेओं की मांग की थी, लेकिन जब उस आदमी ने पैसे नहीं दिये तो उसकी गाड़ी में तोड़ फोड की गई, यही नहीं इस दोरान उस सादमे के साथ मारपीट के जाने के भी आरोफ लगे अलंकि पीडित की शिकायत पर पुलिस ने आरोफियों की तलाश तेज कर दी उदर अफरीकी देश केनिया में बार के बीच फसे 51 लोगों का रेस्क्यू किया गया वहां बार की वज़े के से कई नदी और नाले न उफान पर आ गए इस दोरान एक नदी पार करने की कोशिश में एक बस उसके बीचों बीच फस गई और इसके बाद उस बस में बैठे सबी लोग जान बचाने के लिए उसकी चट पर चड़ गए दस्वीरों में वो बस आदे से जादा पानी में डूबी नज़र आई जबकि उस नदी के किनारे लोगों की भारी भीड दिखाई थी इसके थोड़ी देर बाद ही वहां के रेस्क्यू टीम ने अपनी एक नाव भी उस नदी में उतार दी कई घंटों की कड़ी मेहनत के बाद आखिर कार उस बस में सवार सभी 51 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया इस आदसे के लिए उस बस के ड्राइवर पर लापरवाही कारोब लगाया गया क्योंकि पानी के तेज बहाव के बावजूद उसने उस नदी को पार करने की कोशिश की उदर महराश्च के पुणे में एक ट्राफिक लाइट पर रुके एक कार सभार को कुछ लोगों ने ऐसा पीट आगी वहाँ दूसरी गाडियों में सभार लोग घबरा गए बताया गया कि मामूली विवाद में उन लोगों ने उस कार सभार को बाहर निकाला और कई गाडियों के बीच उसे पीटना शुरू कर दिया और उनमें टोपी पहना एक आदमी तो उसे लगातार थपड मारता नजर आया कुछ देर में तो उसने कार की तरफ जोर से धक्का दे दिया वहाँ टोपी वाले आदमी के साथ तीन और लोग मौझूद दिखे जो आराम से मारपीट देखते रहे तभी उस कार सभार ने विरोध किया और टोपी वाले आदमी को मुक्का मारता दिखाए दिया लेकिन हद तो तब हो गई जब लाल शट पेना एक दूसरा आदमी वहाँ भागता हुआ पहुँचा और उस कार सभार को बुरी तरह पीटता नजर आया वो बार बार धक्का मार कर उसे कार के अंदर बैठने के लिए धमकाता रहा इस दौरान उन लोगों और कार सभार के बीच जड़प हो गई उस कार के पीछे कई गाड़ियां खड़ी नजर आई और सड़क पर जैम लग गया लेकिन जड़प चलती रही मार पीट करने वाले उस कार सभार पर वहां से चले जाने के लिए दवाब बनाते रहे लेकिन वो नहीं माना कुछ देर बाद कार सभार के साथ मार पीट करने वाले भी वहां से आगे की तरफ जाते दिखे वहाँ उन लोगों ने उस कार सवार को क्यों पीटा इसका पता नहीं चल सका इस बीच रूस की सेना के साथ जारी जंग के बीच युक्रेन में सैनिकों की संख्या बढ़ाने के लिए विवादास्वत कानून को वहां की संसत से मन्जूरी मिल गई अमेरिकी अख़वार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक जेलिंस्की का मकसद युक्रेन की सेना में पांच लाग सैनिकों की भरती करना है ताकि जंग के हर मोर्चे पर रूस की पौज को तगड़ा और करारा जवाब दिया जा सके क्योंकि पिछले दो साल से ज़ादा वक्त से चल रही इस जंग में यूक्रेन के हजारों सैनिकों की मौत हो चुकी है अमेरिकी अख़वार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक इस वक्त यूक्रेन की सेना सैनिकों की भारी कमी से जूज रही इसलिए जंग में सैनिकों की कमी को पूरा करने के लिए युक्रेन ने लंबे वक्त से ठंडे वस्ते में पड़े विवादासपत कानून को मनजूरी दे दी मतलब एक बर सेना में शामिल होने के बाद सैनिक सेना से निकलने के बारे में सोच भी नहीं पाएंगे और अगर किसी सैनिक ने सेना छोड़ने की कोशिश की तो उसे सजा देने का प्रावधान किया गया दावा ये भी किया गया कि यूकरेन के इस विवादासपत कानून में इसी तरह के कई और प्रावधान है पश्चिमी मीडिया ने दावा किया कि जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना को मजबूत बनाना और रूस से मुकाबले के लिए पांच लाग सैनिकों की फौज खड़ी करना है सबाचुनाव में मटन और मचली चुनावी बद्दा मन गय प्रुदान मंतरी ने इस मुद्धे पर राहुल गांधि और तेजश्वी आदव दोनों को गहरा और जम्मू कश्मीर के उधमपूर में हुई रैली से प्रुदान मंतरी ने उन पर निशाना सादा और राहुल गांधी के मटन बनाने और तेजस्वी यादव के मचली खाने के वीडियो पर सवाल उठाया पुधान मंत्री ने उदंपूर के अपनी रैली में दोनों वीडियो की टाइमिंग पर सवाल उठाया उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनका इशारा राहुल गांधी की ही और था क्योंकि उन्होंने उस वीडियो का जिक्र किया जो पिछले साल सावन के महीने में आया था उस वीडियो में राहुल गांधी लालु प्रसाद यादव से मतन बनाना सीखते दिखे थे। पुधान मंत्री ने इसी वीडियो का जिक्र करते हुए बोल दिया कि सावन के महिने में ऐसा वीडियो शेर करने का मतलब लोगों को चिड़ाना था। मुगलों की मानसिक्ता से कर दी। सावन के महिने में वीडियो दिखा कर वो मुगल के लोगों के जमाने की जो मानसिक्ता ना उसके द्वारा वो देश के लोगों चिड़ाना चाहते हैं। लालू जी की सीक्रेट रेसिपी और राजनीतिक मसाला। लेकिन राहूल गांदी का सावन के महिने में ये वीडियो आना विवाद का मुद्दा बन गया था और प्रधान मंत्री ने लोगसभा चुनाव के दोराज भी से उठा दिया। और इस वीडियो में वो अपनी सयोगी पार्टी वी आईपी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के साथ मचली खाते नजर आये थे। तेजस्वी आदब ने जब ये वीडियो शेयर किया था तो उन्होंने और मुकेश सहनी ने विपक्ष पर तंजबी कसा था। वो यहीं नहीं रुके थे। मचली खाने के वीडियो के अगले ही दिन उन्होंने संत्रा खाने का वीडियो शेयर कर दिया था। संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए उन्होंने भगवा रंग की बात की थी और बीजेपी पर निशाना साधा था यानि पहले मचली पर सियासत गरमाई पिर संत्रे पर राजनीती हुई और अब मटन भी मुद्दा बन गया क्योंकि पी-म ने सावन में राहुल के मटन बनाने और तेजस्वी के नवरातर पर मचली खाने के वीडियो पर कॉंग्रेस और आरजेटी को घेरा यानि इस चुनाव में मटन मचली भी चुनावी मुद्दा बन गया इधर उत्तरपदेश के मत्धुरा में निर्दली पित्याशी शिखावर्मा ने अपनी गाड़ी रोकी जाने पर खुब भंगामा किया चुनाव प्रचार के लिए निकली शिखावर्मा के काथले में पाँच गाणिया थी लिकिन इन सभी गाड़ियों को प्रशासन ने रोक दिया और इसी बात पर मत्धुरा सीट से निर्दली पित्याशी शिखावर्मा भढ़क गई और सीधा उस अधिकारी से भिढ़ गई जिसने गाड़ी रोकी थी अधिकारीयों ने बताया कि इन गाड़ियों को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोका गया बलकि चुनाव आयोक के निर्देश के मुताबिक इनका वीडियो बनाय जा रहा था और इसी लिए उन्हें थोड़ी देर के लिए रोका गया इसी बात पर शिखावर्मा और उनके पीजबचाव किया और किसी तरह मधुरा सीट से निर्दली प्तियाशी शिखा वर्मा और उनके समर्थकों को शांत करवाया और गाड़ियों का काफिला आगे बढ़ गया उधर एनाईये के सूतरों ने दावा किया कि बैंगलूरू बंबलास्ट केस के दोनों संदीक अब्दूलमतीन ताहा और मुसबवर हुसैन शाजब सुरक्षा एजनसियों को चक्मा देने के लिए एक ऐसे लॉज़ में छिपे थे जहां पहचान पत्र देने की जरूरत ही नहीं थी मतलब वो दोनों हर हाल में अपनी पहचान छिपाने में जुटे थे हाला कि एनाईये की टीम ने दोनों को पश्चे बंगाल के पूर मेंदनी पूर के दीगा से गिरफतार कर लिया एक मार्च को मेंगलूरू के मशूर रेस्टोरांट रामेश्वरं कैफे में दो पूर मतीन तहा और मुसवर हुसेन शाजिप को गिरफतार करने का दावा किया एनाईये ने दोनों को पश्चे मंगाल के पूर्व मेंदनी पूर के दीगा से गिरफतार करने की जानकारी दी एनाईये के सूत्रों के मताबिक दोनों आरोपी वहाँ एक छोटे से लॉज में चक्मा देने के लिए दोनों लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे और वो ऐसा लॉज या ऐसे गेस्टाउस को चिपने के लिए चुनते थे जहां उन्हें अपने बारे में कोई जानकारी या फिर दस्तावेस देने की जरूरत नहों आला कि उनकी तमाम चालाकियों के ब पेंगलूरू बंबलास्ट का मास्टर माइंड बताया पराड थे पिछले महीने की 23 तारिक को एनाईये ने धमाके के मुख्य संदिग्द के तौर पर दोनों की पैचान की थी एनाईये के सुत्रों के मताबिक दोनों की पैचान एक टोपी से की गई थी क्योंकि जांच के दौरान रामेश्वरम कैफे से थोड़ी दूरी पर जांच अधिकारियों को एक तोपी मिली थी जिसे उसने चिन्नाई में खरीदा था सूत्रों का दावा है कि एक मार्च को रामेश्वरम कैफे में बम रखने के दौरान मुसफिर हुसेन शाजिब ने वही टोपी पहनी थी जो NIA को रेस्टरांट के पास से मिली थी सूत्रों बताते हैं कि जांच के दौरान ये पता चला कि चन्नाई में उस तरह की टोपी के सिर्फ चार सो पीस ही बेचे गए थे और इसके बाद NIA की टीम ने चन्नाई के उस इलाके के सी सी टीवी खंगाल ने शुरू किये जिस इलाके में संदिक ताहा ने टोपी खरीदी थी NIA के सुत्रों का दावाए कि उस टोपी में जांच अधिकारियों को बाल मिले थी फोरेंसिक जांच के बाद ये पता चला था कि धमाके की दिन टोपी को ताहा ने नहीं बलकि मुझफिर हुसेंच शाजिब ने चेहरा चिपाने के लिए पैना था बाद में शाजिब के घरवालों को उसका CCTV वीडियो दिखाय गया था सुत्रों के मताबिक उसके घरवालों ने वीडियो देखने के बाद उसकी पैचान भी कर दी थी लेकिन रेस्ट्रों में धमाके के करीब एक महीने बाद भी ना तो शाजिब का कुछ पता चल रहा था और ना ही ताहा का क्योंकि सुत्रों का दावा है कि दोनों पुलिस को चक्मा देने के लिए लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे जाँच एजंसियों के मताबिक धमाका करने के बाद ताहा और शाजिब कुछ दिनों तक चिन्नई के एक इलाके में भी चिपे हुए थे लेकिन पकड़े जाने के डर से थोड़े दिनों के बाद दोनों वहां से भी निकल गए थे इसलिए दोनों की तलाश में NIA ने करनाटक और तमिलनाड समेत कई राज्यों में छापे भी मारे थे इसके बाद 29 मार्श को दोनों पर 10-10 लाग रुपे का इनाम रखा गया था ताकि किसी भी तरह बेंगलूरू ब्लास के इन दोनों संदिक्टों तक पहुँचा जा सके आलनकि सबूतों को जोडते हुए NIA ने दोनों संदिक्टों को पश्चिम मंगाल के पूर्व मिधनिपूर से गिरफ्तार कर दिया लेकिन रामेश्वर्म के एफे बलास से जुड़े दोनों संदिक्टों के पश्चिम मंगाल से गिरफ्तार किये जाने पर सियासी घमासान चड़ गया क्योंकि दोनों की गिरफ्तारी के बाद बीजेपी नेता अमित मालविये ने ममता बैनर्जी पर निशाना सादते हुए पश्चिम मंगाल को आतंकियों के लिए सुरक्षित पनागा बता दिया और बागाईदा उन्होंने सोचल मीडिया पर एक पोस्ट भी डाल दी इसके बाद सोचल मीडिया पर आमित मालविये और पश्चमंगाल पुलिस में वार छुट गे मंगाल पुलिस ने अमित मालविये के दावे को जूटा बता दिया लेकिन इस मुद्दे में सियासी तड़का तब लगा जब पश्चि मंगाल के मुख्य मंतरी मम्ता बेनर जी ने अमित मालविये के बहाने बीजेपी और केंदर की नरेंदर मोधी सरकार पर जोड़दार हमला बोल दिया गमसान तब शुरुआ जब एनाईये ने पश्चि मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से बलास्ट के दो संदिक मुसफिर हुसेन शाजिप और अब्दुलमधीन ताहा को किरफतार किया इस ऑपरेशन में एनाईये के साथ पश्चि मंगाल की पूलिस भी शामिल रही इसी के बाद अमित मालविये ने ममता बेनर जी पर निशाना सादकते हुए अपनी एक पोस्ट में पश्चि मंगाल को आतंकियों का घर बता दिया यही नहीं पीजेपी ने करनाटक की कॉंग्रेश सरकार पर भी अमला बोला सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरिये बीजेपी ने आरोप लगाया कि करनाटक में कॉंग्रेश की सरकार बनने के बाद आतंकियों को खुली छूट मिल गए इधर दिल्ली शराब घोटाला मामले में BRS नेता के कविता को राउजविन्यू कोट ने तीन दिन की CBI रिमान में भेज दिया आलगी CBI ने कोट से उनकी पांच दिन की कस्टडी मांगी थी के कविता पहले ही इस केस से जुड़े मनी लॉंडरिंग के मामले में तेहार जेल में बंध है दिल्ली के पूर्व उपुमुखे मंतरी मनीश शिसोदिया की अंतरिम जमानत अरजी पर राउजविन्यू कोट 20 अपरेल को सुनवाई करेगी इससे पहले मनीश शिसोदिया ने लोगसबा चुनाव में प्रचार करने के लिए कोर्ट से अंतरिम जमानत की मांग की उन्होंने दलील दी कि वो अपनी पार्टी के बड़े नेता है ऐसे में उन्हें चुनाव प्रचार करने की इजाज़त दी जाए सुत्रों के हवाले से खबर है कि बीजेपी का संकल पत्र रविवार को जारी होगा खबरे के इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा, ग्रिह मंतरी अमिट शाह और रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी मौझूद होंगे उदर लोगसबा चुनाव से पहले टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान ने बंगाल की विबख्षी पार्टियों के कारेकरताओं से खुल कर बोल दिया कि 26 अपरेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद इस मामले पर बंगाल का सियासी पारा चड़ गया मगब बीजेपी भड़क गई और इस मामले की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला किया विवाद टीमसी विदायक हमीदुल रह्मान की बंगाल के रायगन से हुई एक चुनावी सभा से शुरू हुआ और इस चुनावी सभा में उन्होंने विरोधियों को खुले आम दमकी दे डाली बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने हमीदुल रह्मान के बयान का वीडियो भी शेर किया और इस वीडियो में उन्हें विपक्षी पार्टी के कारकरताओं को बोलते हुए सुना गया कि 26 अपरेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद बीजेपी ने भी आव देखाना ताओ और टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान के बयान की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला कर लिया बीजेपी नेता शुबेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोक से तुरंत इस मामले पर संग्यान लेने की मांग की क्योंकि टीमसी विधायक ने विरोधियों को धमकाया बंगाल की रायगंज लोगसभा सीट पर 26 अपरेल को मत्तान होना है और हमीदुल रह्मान रायगंज के उत्तर दिनाशपूर विधानसभा क्षेतर से विधायक है और इसलिए उन्होंने 26 तारिक को केंद्रिय सुरक्षा बलके रायगंज से जाने का जिक्र करते हुए ऐसा बयान दिया इसके बाद बंगाल में सियासी बवाल मच गया और पंगाल में 2019 के लोकसवा चुनाव के बाद हुई हिंसा का जिक्र होने लगा क्योंकि पिछली बार के मतदान के बाद बसिरहाट और जादवपूर जैसी लोकसवा सीटों पर बीजेपी और टीमसी कारकरताओं के बीच हिंसक जड़ब हो गई थी इधर दिल्ली सरकार में मंतरी आतिशी ने जैसे ही दिल्ली में राष्टपती शासन लगाए जाने का डर जताया है दिल्ली की सियासत में भूचा ला गया उन्होंने आशंका जताई कि दिली में जल्द ही सरकार को भंक करके राश्ट पती शासन लगाय जा सकता है और आतिशी के मुताविक इसकी साजिश किसी और ने नहीं, बल्कि BJP ने रची केंड्र सरकार दिली में राश्ट पती शासन लगाने वाली है अलाकि बीजेपी ने इन आरोपों को बेबुनियाद बताते हुए उल्टा आतिशी को ही कटगरे में खड़ा कर दिया बीजेपी नेता मनोश्तिवारी ने दावा किया कि आतिशी इस तरह की बयान बाजी करके दिल्ली में केजरिवाल सरकार की नाकामियों पर परदा डालने की कोशिश में टुटी है दिल्ली के सारे कामकाज बादित हो रहे हैं लेकिन जो सत्ता का लोभी जेल से सरकार चलाना चाहिए आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच दिल्ली में ये घमासान उसी वक्त से जारी है जब से दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विंद केजरिवाल शराब गोटाला मामले में तिहार जेल गए बीजेपी ने उनके इस्तीफे की मांग पर मोर्चा खोल रखा है तो आम आदमी पार्टी जेल से सरकार चलाने पर अड़ी है लेकिन इस सियासी उठापटक के बीच आतिशी के इस नए आरोप ने दिल्ली की सियासत में नई बहस छेड़ दी इस बीच अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी के कई सांसदों के रायव रहने के सवाल को संजे सिंग ने टाल दिया केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आम आदमी पार्टी लगातार प्रतर्शन कर रही है जेल से निकलने के बाद संजे सिंग भी कई प्रदर्शनों का इस्सा बने थे लेकिन इन प्रदर्शनों में आम आदमी पार्टी के कई सांसत नजर नहीं आए आँम आदमी पार्टी की प्रेस कॉनफरेंस में संजे सिंग से इसी मुद्धे पर सवाल पूछा गया, लेकिन वो इस सवाल को टृल गए एक तरफ संजे सिंग ने अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को टाला तो वहीं दूसरी और पार्टी के राज्यसबा सांसद, संजीव अरोडा, विक्रम जीत सिंग साहनी और संदीप पाठक सुनीता केजरिवाल से मिलने पहुंच गए इस मुलाकात की तस्वीरें भी आई और पोस्ट में सुनीता केजरिवाल की तारीफ की गई उधर पंजाब के फरीद कोड में किसानों का घुस्सा इसकदर भड़का कि उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी हंसराज हंस की कार पर चढ़ाई कर दी उनकी कार पर जब किसानों का जुन्ड तूटा तो देखकर लगा मानो वो हंसराज हंस से मारपीट पर उतर आएंगे बीजेपी ने इस बार फरीद कोड लोकसबा सीट से हंसराज हंस को प्रत्याशी बनाया है लेकिन जैसे ही उनकी कार वहां पहुंची किसानों का जथा उनकी कार पर तूट पड़ा हाथों में काले जंडे लिए कुछ किसान उनकी सफेद कार के बॉनट पर चढ़ने की कोशिश करते दिखे तो कुछने कार के दर्वाजों और किड्कियों में हाथ मार कर उन्हें खुलवाने की कोशिश की पदर्शन कर रहे हैं उन लोगों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि हंसराज हंस के सुरक्षा कर्मियों के तो हाथ पैर फूल गए इसके बाद वहां मौझूद पंजाब पुलिस के जवानों ने मुर्चा समाला और उन किसानों को धक्के दे कर वहां से अलग किया इससे हुआ ये कि जिस गाड़ी में हंसराज हंस बैठे थे उससे तो वहां से निकाल दिया गया लेकिन उनके काफले की एक दूसरी गाड़ी वहीं फच गए पंजाब के फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को पहले भी विरोध का सामना करना पड़ा था वहां किसानों ने केंद सरकार पर किसान अंदोलन को कुचलने का आरोप लगाते हुए बीजेपी के खिलाफ बिगुल फूंक रखा है और इसी विरोध का सामना फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को भी करना पड़ा बिहार के नवादा में एक रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंतरी नितीश कुमार पूर्व उप्व मुख्यमंतरी तेजस्वी यादव पर भढ़क गये केरल की तिर्वननत पुरम सीट से कॉंग्रेस उम्मीदवार शेशी थरूर ने बीजेपी प्रत्याशी राजीव चंदरशेकर के मानहानी नोटिस का जवाब दिया शेशी थरूर ने राजीव चंदरशेकर के खलाफ जूठे आरोप लगाने से इंकार कर दिया और उनसे बयान वापस लेने और माफी मांगने की मांग कर दी यही नहीं शशित रूर ने अपनी मांगों को नजर अंदाज करने पर कानूनी कारवाई की चितावनी भी दी पेंगलूरू में पीने के पानी की कमी का मुद्दा लोकसबाचुनाव से पहले गरमा गया वहां के कई लाकों में ये समस्या इतनी बढ़ गई कि एक हाउसिंग ससाइटी ने तो लोकसबाचुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया अजरेल के बीच बहुत बड़ी जंग छिडने की आशंका जताएगी अमेरिकी अख़वार दे वॉल स्रीट जेनल के मुताविक अगले 24 से 48 घंटे के अंदर इरान अपने कटर दुश्मन इसरेल पर बड़ा हमला कर सकता है अमेरिका के अख़वार के इस खतरनाक दावे के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई इसरेल और अमेरिका की सेनाय अलर्ट मोड में आ गई क्योंकि दिवॉल स्रीट जेनल की एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि इरान ने इसरेल के उत्तर या दक्षण में सीधे हमले का प्लान तयार कर लिया मतलब एरान और इसरेल के बीच खुली जंग का काउंडाउन शुरू हो चुका है क्योंकि सीरिया में अपने दूतावास पर हमले के बाद से ही इरान बदले की आग में चल रहा है इरान लगातार ये धंकी दे रहा है कि दूतावास पर हमले का बदला वो लेकर रहेगा इरान के मीडिया के मताबिक उसकी सेना ने इसरेल से बदले के लिए कई विकल्प तयार कर लिए खबरों के मताबिक एरान अपने दूतावास पर हुए हमले का बदला लेने के लिए इसरेल के किसी दूतावास को निशाना बना सकता है या फिर उसकी सेना और खुफिया एजंसियों के ठिकानों पर बारूत बरसा सकता है और अगर उसने ऐसा किया तो इसराइल भी पलटवार करने में देर नहीं करेगा खबरों के मताबिक इरान की धंकियों को देखते हुए इसराइल की सेना पहले से ही जंग की तैयारी में जुट गई थी ब्लूमबग की रिपोर्ट के मताबिक एक एक अपरेल को सीरिया की राजधानी दमिश्च में अपने दूतावास पर हमले के तुरंट बाद ही आई आर जीसी एक्शन में आ गए थी आई आर जीसी यानी इसलामिक रिवलुशनेरी गार्ड कोर इरान की सेना की ब्रांच है आफसरों ने 2 अपरेल को ही एरान के सुप्रीम लीजर आयतुला अलीखामनेई से मुलाकात की थी और उस मुलाकात में आयार जीसीनों ने इसराइल पर हमले के पूरी प्लैनिंग समझाई थी पश्चिमेशा से लेकर यॉरप के कई देशों में अलर्ट घुशित कर दिया गया अमेरिका ने भी अपनी सेना को अलर्ट मोट पर रखा क्योंकि एक रोज पहले ही बाइडन ने इसरेल को भरोसा दिया था कि इरान ने हमला किया तो अमेरिकी फॉज इसरेल के लिए रक्षा कबच बन जाएगी मतलब यह कि इसरेल और इरान की जंग में अमेरिका भी सीधे सीधे कूट पड़ेगा हाना कि अमेरिका ने इरान को इसरेल पर हमला ना करने की चेतावनी दे दी लेकिन दो पुराने दुश्मनों के बीच जंग शुरू होने के बढ़ते खत्रे के बीच पूरी दुनिया अलर्ट आ हुए क्योंकि इसरेल और इरान इस वक्त बारूत के ऐसे धेर पर बैठे हैं जहां एक छोटी सी चिंगारी पूरी दुनिया को तबहा कर सकती है इसी वज़े से फ्रांस, अमेरिका, जर्मनी और इंग्लेंड ने अलर्ट जारी कर दिया 24 से 48 घंटों में जंग शुरू होने के आशंका के बीच बारत सरकार के विदेश मंतराले ने नागरिकों को इरान और इसरेल ना जाने की सला दी इरान और इसरेल गए हुए भारतिय नागरिकों को विदेश मंतराले ने वहां मौझूद भारतिय दुतावास से संपर्क करने की भी सला दी जबकि फ्रांस ने अपने नागरिकों को इसरेल, इरान और लेबनान से दूर रहने को कह दिया ब्रिटन ने अपने नागरिकों को तुरंत इसराइल छोड़ने के निर्देश दे दिये बश्चिमेश्या में साओधी अरब ने भी अलर्ट जारी कर दिया मतलब एक नई जंग की दस्तक से पहले दुनिया अलर्ट हो गई इसराइल के मीडिया के मताबिक एरान के हमले की धंकियों के बीच प्रधान मंतरी बनिमिन नितनियाहु ने वहां के सेना प्रमुक से मुलाकात की और तैयारियों का जाइजा लिया खबरों के मताबिक नितन्याहू ने मुसाद के टॉप एजिन्ट को भी पूरी तरह सक्रिये कर दिया यानि एरान के हमले का जवाब देने के लिए इसरेल भी पुखता तैयारी में जुड़ गया इसरेल के मीडिया के मुताबिक सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले के बाद इसरेल ने अपने GPS नाविगेशन सिस्टम को भी बंद कर दिया था माना जा रहा है कि इरान की गाइड़न मिसालों के हमलों को रोकने के लिए इसरेल की फौज ने ये कदम उठाया और इतना ही नहीं इसरेल के मीडिया के मुताबिक उसकी फौज ने अपने सभी सैनिकों की छुट्टियां भी रद कर दी इसरेल ने अपनी एर डिफेंस कमांड को एलर्ट पर रखा है ख़वरों के मताबिक हमले के खतरे को देखते हुए वहां कई शहरों में एंटी बॉम शेल्टर बना दिये गए ये खास तरह का धांचा होता है जो बमों के हमले से सुरक्षा देता है इसरेल से इरान की दूरी करीब 2300 किलो मीटर है दोनों देशों के बीच इराक, सिर्या और जॉर्डन जैसे देश मौजूद है किसी जमाने में दोनों देशों के बीच गहरी दोस्ती थी लेकिन हालाद बदले तो इरान और इसरेल एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बन गए हला कि दोनों देशों ने कभी भी सीधे-सीधे एक दूसरे के खिलाफ बड़ी लड़ाई नहीं लड़ी क्योंकि इरान ने हमेशा हमास और हिजबुल्ला जैसे संगठनों का सहारा लेकर इसरेल को निशाना बनाया जबकि इसरेल ने सीधे तोर पर इरान के ठिकानों पर कई बार हमले किये लेकिन इस बार अगर इरान सीधे इसरेल को निशाना बनाता है तो ये जंग पूरे पश्चमेशिया में फैल सकती है और इसके नतीजे बेहत खतरनाक हो सकते है और पूरा पश्चिमेशिया जंग की आग में जुला सकता है इसरेल और अमेरिका की तैयारियों और तेवरों के बीच इरान के सुप्रीम लीडर आयतल्ला अली खामनाई ने दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक जुट होने को कह दिया और गाजा में इसरेल के हमलों का जिक्र करते हुए एक बार फिर दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ हुंकार भरने की अपील की आयतुल्ला अली खामनाई ने मुस्लिम देशों को सुझाव दिया कि इसरेल को अलग तलग करने के लिए सभी देशों को उससे अपने सभी प्रकार के संबंद तोड लेने चाहिए और इस बार तो मामला खुद उनके दूतावास पर हमले से जुड़ा है इस बीच कतर और कुएत ने अमेरिका को ये बता दिया कि वो इरान के खिलाव जंग के लिए अपने इलाके और ठिकानों का इस्तमाल नहीं करने देंगे इस कदम को भी मुस्लिम देशों की एक जुटता के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि अमेरिका इरान के साथ तनाव के इस माहौल में पूरी तरह खुल कर इसरेल के साथ खड़ा दिखाए दिया लडाकों ने इसरेल में घुसकर ऐसे हमले को अंजाम दिया था जिससे पूरी दुनिया दहल गई थी हमास के लडाकों ने सैकड़ों लोगों को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया था और करीब धाई सो लोगों को बंधग बना कर अपने साथ गाजा ले गए थी इसरेल ने या रोप लगाया था कि हमास ने उसकी जमीन पर ये हमला इरान के इशारे पर ही किया था अलाकि इरान ने इससे पूरी तरह इंकार किया था लेकिन साथ अक्टूबर को इसरेल पर हमास के हमले के बाद इरान में जम कर जश्ट मनाय गया था और उसी जश्ट ने इसरेल के लोगों के कलेजे में आग लगा दी थी इरान पहले से ही इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता रहा लेकिन हमास की जंग के बाद तो ये दुश्मनी अपने चरम पर पहुंच गए और हमास और इसरेल की जंग के छे महीने होने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इरान और इसरेल में भी जंग छिड नहीं वाली है इसी बीच अमेरिका के विदेश मंत्री आंजिनी बिंकिन ने साओधी एरब, चीन और तुर्की से इरान को हमला ना करने के लिए मनाने की अपील की इस बीच वायू सेना के एक रेस्क्यू आपरेशन की वज़े से सेना के एक जवान के कटे हुए हाथ को आसानी से जोड़ा जा सका बारतिय वायू सेना की मुस्तेदी की वज़े से सेना के एक जवान के हाथ की सरजरी समय रहते मुम्किन हो पाई दिल्ली में सेना के अस्पिताल में उस जवान के कटे हुए हाथ को समय रहते जोड दिया गया इसकी जानकारी वायू सेना ने खुद सोशल मीडिया के जरिये दी बताय गया कि लटाक के ले में हुए एक हादसे में उस जवान का हाथ कट गया था उसके बाद महस चार घंटे में उसे वायु सेना की मदद से दिल्ली पहुचा दिया गया प्रिधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के उदमपुर में एक रैली के दौरान ऐलान किया कि जम्मू कश्मीर को जल्द राज्ज का दरजा दिया जाएगा केंद्रिय मंतरी राजनाथ सिंग ने एमर्जनसी की एक घटना का जिकर कर कॉंग्रेस पर निशाना साधा उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें अपनी मां के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए परोल तक नहीं मिल सकी थी उतर लोगसबा चुनाव में मायवती के बतीजे आकाश आनंद बीएसपी का चेरा बन गए उन्होंने पार्टी के प्रचार की कमान अपने हाथ में ले ली दुआधार रैलियां की आकाश आनंद बीएसपी के नैशनल कोडिनेटर है लेकिन उन्हें मायवती का उत्तरा दिकारी भी माना जाता है और इसलिए उन्होंने इन चुनावों में ताबर तोड रैलियां की आकाश आनंद की रैलियों में जुटे लोगों में उन्हें देखकर जोश भर गया उन्हों नों के समर्थन में नारे भी लगाए और आकाश अनन्द के भाषण के दौरान तालियां भी बजाएं माना जा रहा है कि बी-स-पी ने अपनी सियासी जमीन को पहले जैसा मज़बूत करने के लिए आकाश अनन्द को मैदान में उता रहा है और इसलिए आकाश आनंद ने मतुरा की रैली में बाबरी मस्जिद का जिक्र छेड़ दिया और मुस्लिम मदद्दताओं को अपने फाले में लाने की कोशिश की उनकी सरकार ने राम मंदिर बनाया साथियो राम मंदिर कोई जस्टिफिकेशन नहीं है अपनी रैलियों में आकाश ने आकरामक तेवर दिखाते हुए सभी विरोधियों पर हमला किया समाजवादी पार्टी पर तो वो जम कर बरसे 2019 के लोगसबा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गडबंधन था लेकिन 2024 के चुनाव में दोनों पार्टीों के रास्ते अलग हो चुके क्योंकि अखिले श्यादव और कॉंग्रेस साथ चुनाव लड़ रहे हैं आकाश आनंद यही नहीं रुके बल्कि उन्होंने ये भी संकेत दिया कि समाजवादी पार्टी और बीएसपी दोबारा साथ नहीं आएंगे वैसे आकाश आनंद ने अपनी रैलियों में बार बार मायवती का नाम लिया लेकिन उनके तेज दर्रार अंदाज ने ये संकेत दे दिये कि इस बार के चुनाव में वो ही बीएसपी का चेहरा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आकाश आनंद ने तावर तोड रैलियां किया आकाश आनंद ने इस चुनाव में अपनी पहली रैली यूपी के बिजनौर में की थी बार फिर चंद शेकर आजाद पर हमला किया और उन्हें बहरूपिया बोल दिया आपके बीच में जो बहरूपिये हैं वो किस तरह आप लोगो खुद उंगरा करने काम करते हैं साथियों वो बहरूपिये नीला पटका पहन के आएंगे परन्तु साथियों जब बात वो डालने किया है जब बात आपके साथ संधर्षों में खड़े होने किया है तब वो आपके नहीं आपके अपने डिता के नहीं विरोधी पार्टियों की निता हों की बात करी इसे पहले नगीना की अपनी रैली में आकाश आनन ने चंदरशेकर का काम करने का बूरा तरीका ही बता दिया था यहां पर दोहरी जिम्मेदारी आ गई पहला वो चुनाम में पार्टी का चेहरा बने और दूसरा उन्होंने बीएस्पी का विकल बनने की कोशिश में जुटे चंदरशेकर की सियासी चाल फेल करने की कोशिश की और बीएसपी को पुराने तेवरों में लाने की कोशिश में जुट गए इतर हिमाचल प्रदेश के मनाली में कंग्ना रनौत ने मंडी से कॉंग्रेस के दावेदार माने जा रहे विक्रमदित्य सिंग को सीधे सीधे ये चेतावनी दे दी कि वो हिमाचल प्रदेश को अपने परिवार की जागीर समझने की गलती ना करें इससे पहले उन्होंने राहूल गांधी पर तंस कसा था और अब उनके इस बयान ने भी हिमाचल की राजनीती में संचनी मचा दी क्योंकि उनके निशाने पर था हिमाचल प्रदेश के कॉंग्रेस नेता विक्रमदित्य सिंग का परिवार कंगना रनौत ने आरोब लगाया कि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्य सिंग और उनके परिवार ने हमेशा हिमाचल प्रदेश को अपनी बपोती समझा आनकि विक्रमदित्य सिंग ने भी इसका जवाब देने में देर नहीं की उनोंने दावा किया कि कंगना रनौत ने निजी हमले कर हिमाचल की राजनीति का माहौल बिगाड़ने की कोशिश की कंगना रनौत ने विक्रमदित्य सिंग के जरिए कॉंग्रेस की परिवार वादवाली छवी को निशाने पर लिया ऐसा इसलिए क्योंकि राज परिवार से आने वाले विक्रमधित्र सिंग, हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी वीर भद्र सिंग और प्रतिबा सिंग के बेटे हैं उनके पिता राजा वीर भद्र सिंग पांच बार हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंतरी रहे और उनकी माँ प्रतिबा सिंग, हिमाचल कॉंग्रेस के अध्यक्ष और मंडी लोकसबा सीट से मौजूदा सांसद भी है और अटकले हैं कि उनके परिवार के दबदबे की वज़े से इस बार मंडी से कॉंग्रेस विक्रमधित्ति सिंग को मैदान में उतार सकती है उदर गैंक्सर मुखतार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी ने भी जेल में जहर दिये जाने की आशंका जाहर की खबरे की कॉछ दिनों पहले कोट में एक मामले की सुनवाई के दौरान उनके वकील की तरफ से कोट में अपील की गई इसकी जानकारी अब सामने आई अब्दुल्ला जम्मू कश्मीर की बारमुला लोगसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे नैशनल कॉन्फरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला ने ये एलान किया जम्मू कश्मीर की पांच लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस और नाशनल कॉंफरेंस मिलकर चुनाव लड़ रही है। समाजवादी पार्टी ने उत्रप्रदेश की कौशामबी और कुशीनगर लोगसभा सीट के लिए अपने उम्मीदवारों की घोशना कर दी। पार्टी ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर अपने दो अम्मीदवारों की लिस्ट शेयर की जिसके मताबिक कुशामबी से पुश्वेंद्र सरोज और कुशीनगर से अजयर प्रताफ सिंग और पिंटू सैंथवार को प्रत्याशी बनाए गया। उधर बिहार के सुपॉल में नौवी क्लास में बच्चों के दाखिले को लेकर लागू किये गए नए नियम के खिलाफ चात्रों ने सड़क जैम कर दिया। बच्चों के इस विरोध प्रतर्शन की वजए से वहाँ जैम जैसे हालात बन गए। घटना की जानकारी मिलते ही वहाँ पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंच गए। उन्होंने बच्चों को समझाने की कोशिश की लेकिन धरने पर बैठे बच्चे सड़क से उठने के लिए तयार नहीं हुए। बताया गया कि आठवी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जब पास के स्कूल में नौवी के दाखले के लिए पहुंचे थे तो उन्हें दूसरे स्कूल में जाने के लिए कहा गया जो वहाँ से कई किलोमीटर दूर है। बारिश और बर्वबारी का अलर्ट जारी कर दिया। दिल्ली और उसके आसपास के लाकों में 13-15 अपरेल के दौरान हलकी से भारी बारिश का नुमान जताया गया। जबकि पहाडी राज्यों में बारिश के साथ बर्वबारी की भी चेतावनी जारी की गई। मौसम विभाग के अलर्ट के मताबिक दिल्ली अन्सियार समेत 14 राज्यों में 13-15 अपरेल के दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। इन में उत्तरप्रदेश, मद्यप्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, 36 गड़, बिहार और जार्खन शामिल है। इनके अलावा तिलंगाना, केरल, करनाटक, आंदरप्रदेश, उडिशा और तमिलनाड में भी बारिश की संभावना जताए गई। मौसम विभाग ने मद्यप्रदेश के 36 जिलों के लिए आंधी और बारिश का रेड अलर्ट जारी किया, जिफकि उत्तरप्रदेश के 13 और पिहार के 9 जिलों में तेज हमाओं के साथ बारिश का अनुमान जताए गया। में सरकार की तरफ से उठाए गई तैयारियों का जायजा लिया और राज्य की सरकारों के साथ मिलकर काम करने की निदेश दिये। में सरकार के उस फैसले का स्वागत किया जिसमें वहां रहने वाले हिंदू और सिक्समुदाय के लोगों को उनकी जमीने वापस करने की बात कई गई थी। कुछ रोज पहले तालिबान ने ऐलान किया था कि वहां जल्द ही अल्ब संखिकों को उनकी जमीने लोटा दी जाएंगी। तालिबान के मताबिक इन जमीनों पर पहले की सरकार के कुछ नेताओं ने कबजा कर लिया थी। चंडिकड के तीन आईएस अधिकारियों पर फ्रांस की राजधानी पैरिस में फिजूल खर्ची कर लाखों रुपए बरबात करने के आरोप लगे। चंडिकड के डिरेक्टर जनरल अफ ऑडिट की रिपोर्ट में ये बात सामने आई। बढ़ा गया कि ये तीनों आईएस अधिकारी 2015 में पैरिस की यात्रा पर गए थे और आरोप लगे कि ये तीनों अधिकारी पैरिस के महंगे हुटलों में रुके और बिजनस क्लास में उन्होंने यात्रा की। इज़र राहूल गांधी को निकम्मा कहने वाली केंधरीय मंतुरी स्मृतिी ईरानी पर कॉंगरेस राशन पानी लेकर चट पड़ी। स्मृती राणी ने केरल के वाइनाड में दिये राहुल के बयान पर उन्हें घेरने की कोशिश की। इस दोरान उन्होंने राहुल गांधी को निकम्मा कह दिया। और इसी से कॉंग्रेस तम्तमा उठी। केंद्रिय मंतरी स्मिती रानी ने राहूल गांधी के उस बयान का जिक्र किया जिसमें उन्होंने केरल की वाइनाड लोकसबा सीट के लोगों को अपना परिवार बताया था उसी को आधार बनाते हुए स्मिती रानी ने राहूल गांधी पर तीखामला बोला इसके बाद यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजे राय ने श्मिती रानी को जवाब देने में देर नहीं की सुत्रों के मताबिक केरल की वाइनाट सीट पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस अमेठी से राहुल की दावेदारी का एलान कर सकती है और अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर 2019 की तरह राहुल गांधी और स्मिती रानी के बीच मुकाबला होगा इस बार बीजेपी ने कमलनाथ के करीबी और चिंदवाडा के किसान नेता अमित सकसेना को अपने पाले में खींच लिया उनके अलावा मद्द प्रदेश के दो विधायक भी कांग्रिस का साथ चोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए और अपने साथ कई कारेकरताओं को भी लेकर आए इसे कमलनाथ के लिए बड़ा जटका माना गया क्योंकि बीजेपी में आए अमित सकसेना का चिंदवाडा में अच्छा खासा दबदबा माना जाता है और उन्हें अपने खेमे में शामिल कर बीजेपी ने कमलनाथ को गेरने का एक और ताओं चल दिया इससे पहले चिंदवाडा में ही मध्यप्रदेश के सीएम मोहन यादव ने कमलनाथ पर सिर्फ अपने परिवार के लोगों को बढ़ावा देने का आरोब भी लगाया कमलनाथ के किले को ड़ाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताका जोंक रखी है यहाँ तक कि मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव चुनाव से पहले चिंदवाडा के पांच दोरे कर चुके हैं ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 के लोगसबा चुनाव में बीजेपी ने MP की 29 में 28 सीटों पर जीत हासिल की थी और चिंदवाडा की एकलोती सीट थी जो कॉंग्रेस के इससे आई थी और तब कमलनाथ के बेठे नकुलनाथ ने ये सीट जीती थी जो इस बार भी चिंदवाडा से उम्मीदवार बनाए गए चिंदवाडा लोगसबा सीट पर 19 अपरेल को वोट डाले जाएंगे और इससे पहले बीजेपी ने मद्दपुदेश की इस 29 वी लोगसबा सीट को जीतने के लिए भी अपना पूरा जोर लगा दिया ताकि वो लोगसबा चुनाब में मद्दपुदेश में क्लीन स्वीप कर सके इस बीच खाने की डिलिवरी करने वाली कमणी स्विगी के एक डिलिवरी बॉय के जूते चुराने का एक वीडियो बार लो गया की डोरबल बजाता दिखाई दिया इस भी जुसकी नजर दाई तरफ के एक दूसरे फ्लैट के बाहर रखे जूतों पर पड़ी और वो टक्टकी लगाए उन जूतों की तरफ देखता रहा इस दोरान वो सीडी की तरफ भी देखता दिखाई दिया तभी बाई तरफ वाले लेकिन चार से पांच कदम आगे बढ़ने के बाद वो रुका और इधर उधर देखते हुए फिर दबे पाउं उपर चड़ गया इसके बाद तो उसने अपना गमचा पहलाया और काले रंग वाले उन जूतों को उठा लिया और उन पर गमचा ढखते हुए वहां से निकल अनकि वीडियो सामने आने पर खाने की डिलिवरी करने वाली कंपनी स्विगी ने अपने इस डिलिवरी बॉई की हरकत पर अफसोस जटाया उधर चीन ने अमेरिका की दो कंपनियों पर पाबंदी लगा कर उसे खुली चुनाती दे दी अमेरिका से थनाव के बीच चीन ने दो अमेरिकी कंपनियों पर प्रतिबंद लगाने का अईलान कर दिया चीन ने डिफेंस से जुड़ी इन दोनों अमेरिकी कंपनियों पर ताइवान को हध्यार बेचने में मदद करने का आरोप लगाया इसके साधी उसने अपने यहां म मकसद मालदीव में परेटर्न को बढ़ावा देना होगा खबरे कि इस संस्थाने मालदीव में मौझूद भारती उच्चा युक्त से इस सिलसले में मुलाकात भी की खबरे की इलेक्ट्रिक कार बिनाने वाली दुनिया की नमबर एक कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क की भारत यात्रा दो दिन की होगी इस दौरान वो भारत में अपनी फैक्टरी लगाने के अलान के साथ कुछ और गोशनाएं भी कर सकते हैं चतीजगड के दुर्ग जिले में मौझूद भिलाई स्टील प्लांड में तीन दिनों में लगातार दूसरी बार आग लगने से हरकंप मच गया बताया गया कि जब वहां आग भड़की तो वक्त उस प्लांड में कई कड़बचारी मौझूद थे और इसी दौरान भिलाई स्टील प्लांड के अंदर आग की भयंकर लप्टें उड़ती दिखी इस आग की वज़े से वहां अफरा तफरी मच गई क्योंकि प्लांड के एक हिस्से में भड़की आग बिजली की तेजी से दूसरे हिस्सों तक बढ़ती नजर आई तस्वीरों में दिखा कि उस भीशन आग की उंची उंची लपतें प्लांड की छट के नजदीक तक पहुँच गई उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे वो पूरे प्लांड को जला कर राक कर देंगी आलंकि सूचना मिलने पर पहुँचे दमकल विभाग ने कड़ी मेहनत के बाद आग को बुझा दिया लेकिन बताया गया कि आग की वज़े से प्लांड को भारी नुकसान पहुचा आलंकि गनीमत यह रही कि इस हादसे में किसी के भी घायल होने की खबर नहीं आई लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि भिलाई स्टील प्लांट तीन दिनों में दूसरी बाराग की चपिट में आ गया यही वज़रे कि इस मामले में सकती से जांच कादेश दे दिये गए इस बीश लालु यादव की बेटी और बिहार की पाटली पुत्र लोकसवा सीट से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने प्रधान मंत्री को जेल भेजने वाले बयान पर 24 गंटे के अंदर ही सफाई दे दी मीसा भारती के इस बायान पर बिहार के बीजेपी नेताओं से लेकर दिल्ली के बीजेपी नेताओं ने भी मुर्चा खोल दिया था लेकिन मीसा भारती ने तो प्रधान मंत्री को लेकर दिये गए उस बयान से ही किनारा कर लिया जिसे लेकर पिछले 24 गंटे से बिहार समेथ दिल्ली की सियासी गर्मी बढ़ गई थी मीसा भारती के मुताबिक उन्होंने कभी प्रधान मंत्री को जेल भीजने की बात कही नहीं मीसा भारती पाटली पुत्र से चुनावी अखाड़े में उतरी हैं इस दोरान वो लगातार चुनाव प्रचार में भी जुटी है और ऐसे ही एक कारिकरम के दोरान एक रोज पहले उन्होंने प्रधान मंत्री पर वो बयान दिया था अलाकि अब मीसा भारती के सुर बदले हुए दिखे भारतीय जवानों ने बेहद उचाई वाले मुश्किलों से भरे पहाड़ी इलाके में दुश्मन को ठिकाने लगाने की ताकत पर खी और इसमें मिसाइल के हमले में टैंकों और बक्तरबन गाड़ियों को तबाह करने का अब्ध्यास किया गया इस ड्रिल में भारतीय सेना की कई टुकनिया शामिल हुई तस्वीरों में दिखा कि एक गाड़ी पर मौझूद जवानों ने मिसाइल लॉंचर की मदद से टार्गेट पर निशाना साधा और पलक जपकते ही उस पर जोरदार हमला कर दिया इस ड्रिल को एक मिसाइल एक टैंक नाम दिया गया यानि ऐसी तयारे जिसमें दुश्मन के एक टैंक को एक ही वार में बरबाद कर दिया जाए इस सेन्य अभ्यास में एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइलों का इस्तमाल किया गया ये मिसालें तेज रफ्तार में दोड़ते टैंकों के भी परकचे उड़ाने में माहिर मानी जाती हैं इसलिए क्योंकि ये दागी जाने के बाद टागेट के जगा बदलने पर भी उसे ढूंड कर तभा कर देती हैं भारतिय सेना ने इनी खतरनाक मिसालों से दुश्मन पर कहर बरपाने की ताकत परकी ये ड्रिल सिक्किम में करीब 17,000 फीट के उचाई वाले पहाड़ी इलाके में की गई जानकारी के मताबिक सिक्किम की उत्तरी सीमा से लगने वाले तिबबत के इलाकों में चीन की सेना की कई टुक्णियां तैना थे ऐसा माना गया कि भारत की ये तैयारी जरूरत पढ़ने पर चीन से दो-दो हाथ करने में बेहत मददगार साबित होगी उदर जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में हत्यारों की बड़ी खेब बरामत कर आतंकी साधिश नाकाम कर दी गई जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में बी-एस-फ के जवानों ने हत्यारों का जखीरा बरामत करने का दावा किया पताया गया कि जंगलों में चलाय गए सर्च आपरेशन के दौरान बारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूत जब्त किया गया खबर है कि उनमें खतरनाक AK-47 राइफिल भी शामिल है हिंदु प्रशांद क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी राष्टपती बाइडन ने जापान के प्रधान मंत्री और फिलिपीन्स के राष्टपती से मुलाकात की ये मुलाकात वाइट हाउस में हुई इस बैठक में फैसला लिया गया कि तीनों देश मिलकर इस इलाके में बढ़ते चीन के प्रभाव को कम करने के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाएंगे इसरेल और इरान विवाद के बीच अमेरिकी सेना के एक बड़े अधिकारी ने इसरेली सेना प्रमुक से मुलाकात की एक रोज पहले ही अमेरिका ने आशंका जताई थी कि इसरेल पर इरान मिसाल से हमला कर सकता है अमेरिका ने दावा किया कि इसरेल के सैन्या और सरकारी ठिकानों पर इरान कभी भी मिसाइल सामला कर सकता है। इधर राजिस्तान की राजधानी जैपूर में तीन बदमाशों से एक अकेली लड़की के भिड़ने का वीडियो देखकर लोग दंग रह गए। बता गया कि रोज की तरह वो लड़की सुबब पांच बजे अकेले ही टेल ने निकल गई थी। चेन वापस लेने के लिए अकेले ही उनसे भिड़की वो उनका पीछा करते हुए उस मोटर साइकल के पास तक पहुंच गी लेकिन तभी अपना बचाव करने के लिए उनमें एक बदमाश ने एक गुलेल निकाल ली जिससे डर कर वो उल्टे पैर वहां से भागती होने आ है वहां तीन बदमाशों ने उन बुजर्ग का काफी दूर तक पीछा किया और मौका मिलते ही चीना जप्टी चुरू कर दी और उन बुजर्ग को जमीन पर गिरा कर उनके पास मौजूद सारा कैश चीन लिया तस्वीरों में दिखा कि सड़क पर धीरे धीरे चल रहे हैं उन बुजर्ग को पीछे से आये बदमाशों ने घेर लिया एक बदमाश तो उनके बिल्कुल सामने आ गया और उसने उन बुजर्ग की शर्ट की उपर वाली जेब में हथ डाल दिया ऐसा होते ही उन्होंने खुद को बचाने की कोशिश की और जोड़ जोड़ से शोर मचाना शुरू कर दिया बुजर्ग के चिलाते ही डर के मारे पीली शर्ट वाला एक बदमाश आगे निकल गया लेकिन बाकी दोनों ने धक्का मुक्की करते हुए उन्हें सड़क पर गिरा दिया और वो तब तक नहीं भागे जब तक उन्होंने उनके पास मजूद सारे पैसे चीन नहीं लिए उस दावे को खारिश कर दिया जिसमें जलिंस्की की सेना ने रूसी वायू सेना को भारी नुकसान पहुचाने की बात कई थी उस अमेरिकी जनरल के मुताबिक पिछले दो साल से जारी इस जंग में रूसी वायू सेना के सिर्फ दस पतिशत हिस्से को ही नुकसान पहुँचा। इतना ही नहीं उन्होंने दावा किया कि इस जंग में युक्रेन के कई शहर बरबाद हो गए। रूस के राश्वधी पुतिन ने दावा किया कि उनकी सेना ने खास रणनीती के तहट युक्रेन की कई पावर ग्रिट को निशाना बनाया जिसकी वज़े से कीव समेथ युक्रेन के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। बारतिय पहलवान ओदित ने किर्गिस्तान में चल रही एशिन रेस्लिंग चैंपिंशिप में 57 किलो वर्ग में सिल्वर मेडल जीत लिया। गहने देखने लगा लेकिन कुछ देर में उसके दो साथी भी वहां पहुंच गए। पढ़ा और उसे बाहर जाने से रोग दिया। इस भीच उसका एक साथी दोड़कर वहां रखे काउंटर के दूसरी तरफ चला गया। इसके बाद तो नीली टीशेट वाले बदमाश ने अपना बैग काउंटर पर रखा। और चुन चुन कर गहने बैग में डालता रहा और उसके दोनों साथी गहने लूटने में उसकी मदद करते दिखे। पुलिस के मताबिक उन्होंने 51 लाक रुपे से ज़्यादा के गहने लूटे और वहां से परार हो गया। इन लोगों की जानकारी देने पर पुलिस ने इनाम देने का अलान कर दिया। के बाद ये पहला ऐसा मौका है जब जापान ने समंदर में अपने एरक्राफ्ट कैरियर कागा को अतार दिया। मतलब कि जापान अब चीन की सेना को खुल कर जवाब देना चाहता है। और इसलिए उसने समंदर में अपनी नीव मजबूत कर ली। बतागया कि एरक्राफ्ट कैरियर कागा को जापान के कुरे शहर में समंदर के बीच तेनात किया गया। और जापान की नौसेना ने दुनिया के सामने इसकी जानकारी दे कर चीन को अपनी ताकत का संदेश दे दिया। दावा किया गया कि समंदर में जापान के खतरनाक एरक्राफ्ट कैरियर से अमेरिका के लड़ाकु विमान F-35B का उड़ान बरना और लैंड करना आसान हो जाएगा। और इस एरक्राफ्ट कैरियर को अफग्रेड करने में जापान को दो साल का वक्त लगा। ऐसे में ये माना जा रहा है कि जापान लंबे वक्त से अपने सबसे बड़े दुश्मन चीन को पठकनी देने की तैयारी में जुटा था। बिदी लेकिन बाद में एक जांच रिपोर्ट से उस महिला को पता चला कि उसे कभी कैंसर था ही ने। चीन से सीमा विवात सुलजाने पर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के बयान के बाद चीन के विदेश मंत्राले ने भी टिपपुनी की। चीनी विदेश मंत्राले की प्रवक्ता माउन यंग ने भी दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने की बात कही। आली में अमेरिकी मैगजीन न्यूज वीक को प्रिधान मंत्री ने एक इंट्रव्यू दिया था और उसमें चीन के साथ सीमा विवाद तुरन सुलजाने की बात कही थी। भारत के शतरंज खिलाडी ग्रैंड मास्टर डी गुकेश को कैंडिडेट्स टॉर्नमेंट में पहली हार का सामना करना पड़ा। इस टॉर्नमेंट के साथवे राउंड में उन्हें फ्रांस के खिलाडी नहरा दिया। इसार के बाद वो इस टॉर्नमेंट की रैंकिंग में दूसरे स्थान पर आ गया उत्तर प्रदेश के प्रयाग राज में एक रेलवे फाटक का बैरियर गिरने से ऐसा हाथसा हुआ कि उसे देखने वालों की इनने दाथों तले उंगलिया दबाली यहाथसा उस वक्त हुआ जब कई लोग उस फाटक के दोनों तरफ से रास्ता पार कर रहे थे और तभी उस रेलवे फाटक पर लगा बैरियर लोगों के उपर गिर गया तस्वीरों में उस फाटक के दोनों तरफ से गाड़ियां गुजरती नजर आई काफी देर तक उस फाटक के बंद रहने की वज़े से वहाँ लंबा जैम लग गया था इस दोरान सड़क के दूसरी तरफ से सामान ढोने वाली एक गाड़ी आती दिखाई दी जैसे ही वो गाड़ी उस फाटक पर लगे बैरियर के करीब पहुंची उसका पिछला इससा उससे टकरा गया टकर लगते ही वो बैरियर एक जटके में वहाँ मौझूद लोगों पर गिर पड़ा लेकिन वहाँ अफरा तफरी तब मच गई जब उस बैरियर के गिरने से एक मोटरसाइकल वाले के सिर पर चोट लगे वो बैरियर इतनी जोड़ से उसके सिर पर गिरा कि वो जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद वहाँ मौझूद लोग दोड़ कर उसके पास आया और उसे उठाने की कोशिश करते दिखे जबकि कुछ लोग उस बैरियर को इस मोटरसाइकल के उपर से हटाते नज़र आए बता गया कि इस हादसे में उस मोटरसाइकल वाले के सिर पर गंभीर चोट आई उदर चीन के बेहत खरीब समंदर में एक बड़ी ड्रिल करके अमेरिका ने शी जिन पिंग की नींद उड़ा दी इसके अलावा वहाँ जापान और दक्षन कोरिया की घातक पन डुब्बियों और जहाजों ने भी अपना जोर दिखाया और अमेरिका ने दावा किया कि सेन्या भ्यास का मकसद चीन को ये बताना था कि वो अमेरिका के किसी भी दोस्त को कमजोर समझने की गलती ना करे अमेरिका पहले भी कई बार इस अलावे में जापान और दक्षन कोरिया और फिलिपीन के साथ सेन्या डुरिल कर चुका है ये समुद्री इलाका दक्षन चीन सागर कहलाता है जिस पर चीन अपना अधिकार होने का दावा करता है और वो यहां किसी और देश की नौसेना के जहाजों को गुसने तक नहीं देता अमेरिका ने दावा किया कि चीन के इसी घमंड को तोड़ने के लिए उसने दक्षन चीन सागर से लगने वाले बाकी देशों के साथ हाथ मिलाया ताकि समंदर में बढ़ती चीन की दादा गिरी पर लगाम लगाई जा सके इस बीच महेंगाई के मोर्शे पर राहत की खबर सामने आई रिटेल महेंगाई दर मार्च में घटकर 4.85 प्रतिशत पर आ गई जो पिछले 5 महीने का सबसे निचला स्तर है वित्तमंतराले की तरफ से जारी आंकडों के मताबिक खाने पीने की चीजों की खीमतों में गिरावट की वज़े से मार्च में रिटेल महेंगाई दर घटी है फरवरी में ये दर 5.09 प्रतिशत पर थी सभी सेक्टरों में हुई बिक्वाली की वज़े से भारतिय शेयर बाजार में कमजोरी देखने को मिली इस दोरान बैंक, हेल्थ केर, FMCG, मीडिया, रियल्टी और ओलन गैस सेक्टर के शेयरों में सबसे ज़्यादा गिरावट रही जिससे बॉम्बे स्टॉक एक्षेंज का सेंसिक्स 793 अंकों की गिरावट के साथ 74,244 पर बंद हुआ, तो निफ्टी 234 संग गिरकर 22,519 के सतर पर आ गया उदर अमेरिका के फिलिडेलफिया में एक रोज पहले ईद के जेश्टन के दौरान दो गुटों में हुई गोली बारी की खबर से संसनी फैल गई, वहां कुछी मिंटों में चली 30 गोलियों की तर्टराहट से भगदर्मन गई, पुलिस के मताबिक इस घटना में तीन सुनते ही वहां भगदर मच गई, लोग अपना सामान छोड़कर अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग निकले, पुलिस के मताबिक ईद का जेश्टन मनाने के लिए एक अठा हुए लोगों के बीच अचानक गोली बारी शुरू हो गई, और वहां दो गुटों के बी विस उस इलाके के लोगों से पूश्टाच करती नजर आई, इस बीच केरल में एरनक रुम जिले के गाउं में हाथी के एक बच्चे का रेस्क्यू करने के लिए वहां धारा 144 लगानी पड़ गई, बताय गया कि जंगली हाथियों के जुन से भटक कर हाथी का वो बच्चा आबादी वाले इलाके के नजदीक पानी से भरे गड़े में गिर गया, लेकिन उसे बचाने में वन विबाग के भी पसी ने चूट गए, तस्वीरों में दिखा कि हाथी का वो बच्चा पानी से भरे तरीब 15 फीट गहरे गड़े में फस गया, इस दोरान सून की मदद से उसने उपर निकलने के लिए दम लगाया, लेकिन गड़े की गहराई ज्यादा होने की वज़े से उसकी कोशिश नाकाम रही, उसने कई बार कोशिश की लेकिन जब उस कोशिश का कोई फायदा नहीं हुआ, तो हाथी का वो बच्चा ठक हार कर गड़े में ही बैट गया, हा वन विभाग की टीम ने सबसे पहले उस गड़े का पानी कम किया, इसके बाद हाथी के उस बच्चे को ट्रैंकुलाइजर की मदद से बेहोश कर दिया गया, लेकिन बाहर निकलने के बाद जंगली हाथी का वो बच्चा किसी को नुकसान ना पहुचा है, इसके लिए उस इ मेडिकल स्टोर के मालिक ने एक डॉक्टर पर ही हमला कर दिया, आरोफ है कि मरीज से शिकायत मिलने के बाद उस डॉक्टर ने उस दुकानदार को उसकी दवा लटा दी, और बस इसी बाद पर वो बुरी तरह भढ़क गया और उस डॉक्टर पर हमला कर दिया, इससे पहले तो उसके सिर पर जैसे भूत सवार हो गया उसने उस डॉक्टर पर घूसों की बरसात कर दी ये देखकर वहाँ खड़े लोग बीज बचाव करने आया और उन दोनों को अलग किया लेकिन इसके बाद भी काफी देड़ तक उन दोनों के बीच जबानी जग जारी रही आरोप है कि मेडिकल स्टोर के उस मालिक ने एक मरीज को गलत दवा दी थी और जब उस मरीज ने उस डॉक्टर से इसकी शिकायत की तो उसने वो दवा लोटा दी बस इसी बात पर वो गुस्से में आ गया और उसने उस डॉक्टर के साथ मारपीट शूरू कर दी उधर दक्षन कोरिया के दूसरे जासूसी सैटलाइट लांच करते ही किम जॉंग उन ने जंग की हुंकार भर दी मतलब लगातार खतरनाक मिसाइलों का परीक्षन करने वाला उत्तर कोरिया अब जंग के मैदान में खुल कर खेलना चाहता है क्योंकि उत्तर कोरिया की न्यूज एजिंसी केसी एने के मताबिक किम जॉंग उनने साफ कर दिया कि अब युद्ध का समय आ चुका है उत्तर कोरिया के शासक किम जॉंग उन वहां की मुख्य सैन्य उनिवरस्टी पहुंचे और सेना के अधिकारियों से मुलकात की इस दोरान वो सैनिकों से भी मिले और दावा किया गया कि उन्होंने उन्हें अपने दुश्मन देशों के खिलाफ एक तरह से युद्ध की रणनीती पर काम करने के निर्जेश दे दिये के सीने के मुताबिक किम जॉंग उन्ने अपने संबोधन में खुल कर बयान दिया कि उत्तर कोरिया के आजपास हालात ठीक नहीं है और सेना को युद्ध के लिए पहले से ज़्यादा तयार होकर रहना होगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो किसी भी वक्त दक्षन कोरिया और उसके दोस्तों के खिलाफ जंग चेड़ सकते हैं यानि सेनी उनिवरस्टी पहुँचकर उन्होंने सेनिकों में जोश भरने का काम किया महां तालियों की गड़गडाड सुनाई दी मतलब हत्यारों का दम दिखाने वाले किम जॉंग उन अपने सेनिकों को मानसिक तोर पर भी मजबूत करने में जुट गए इधर राजिस्तान के चुरू में उस वक्त दफरा दफरी मच गई जब वहां बदमाशों के गिरोह ने एक आदमी पर हमला कर दिया पारोप लगा कि उन बदमाशों ने उस आदमी से 10 लाग रुपेयों की मांग की थी और पैसे न देने पर जान से मारने की धमकी दी थी लेकिन जब उन बदमाशों को रखम नहीं दी गई तो उन्होंने उस आदमी पर हमला कर दिया अचानक हुई इस घटना से आसपास के लोग दहशत में आ गए लेकिन बदमाशों की गाड़ियां एक के बाद एक उस आदमी की गाड़ी में टक कर मारती रही आरोप लगा कि उन बदमाशों ने 10 लाग रुपेओं की मांग की थी लेकिन जब उस आदमी ने पैसे नहीं दिये तो उसकी गाड़ी में तोड़ फोड़ की गई यही नहीं इस दोरान उस आदमी के साथ मारपीट की जाने के भी आरोप लगे अलंकि पीडित की शिकायत पर पुलिस ने आरोपियों की तलाश तेज कर दी उधर अफरीकी देश केनिया में बाड़ के बीच फसे 51 लोगों का रेस्क्यू किया गया वहां बाड़ की वज़े के से कई नदी और नाले न उफान पर आ गए इस दोनान एक नदी पार करने की कोशिश में एक बस उसके बीचों बीच फस गई और इसके बाद उस बस में बैठे सबी लोग जान बचाने के लिए उसकी चट पर चड़ गए दस्वीरों में वो बस आदे से जादा पानी में डूबी नजर आई जबकि उस नदी के किनारे लोगों की भारी भीड दिखाई थी इसके बाद वहां पहुंची रेस्क्यू टीम ने अपने दो गोता खोरों को पानी में उतारा ताकि वो उस बस तक पहुंच पाएं इस आदसे के लिए उस बस के ड्राइवर पर लापरवाही कारोब लगाया गया क्योंकि पानी के तेज बहाद के बावजूद उसने उस नदी को पार करने की कोशिश की उदर महराश्च के पुणे में एक ट्राफिक लाइट पर रुके एक कार सवार को कुछ लोगों ने ऐसा पीटा कि वहाँ दूसरी गाडियों में सवार लोग घबरा गए बताया गया कि मामूली विवाद में उन लोगों ने उस कार सवार को बाहर निकाला और कई गाडियों के बीच उसे पीटना शुरू कर दिया और उनमें टोपी पहना एक आदमी तो उसे लगातार थपड मारता नजर आया कुछ देर में तो उसने कार की तरफ जोर से धक्का दे दिया वहां टोपी वाले आदमी के साथ तीन और लोग मौझूद दिखे जो आराम से मारपीट देखते रहे तबी उस कार सवार ने विरोध किया और टोपी वाले आदमी को मुक्का मारता दिखाई दिया लेकिन हद तो तब हो गई जब लाल शट पेना एक दूसरा आदमी वाहां भागता हुआ पहुँचा और उस कार सवार को बुरी तरह पीटता नजर आया वो बार बार धक्का मार कर उसे कार के अंदर बैठने के लिए धमकाता रहा इस दोरान उन लोगों और कार सवार के बीच जड़प हो गई उस कार के पीछे कई गाड़ियां खड़ी नजर आई और सड़क पर जैम लग गया लेकिन जड़प चलती रही मार पीट करने वाले उस कार सवार पर वहां से चले जाने के लिए दवाब बनाते रहे लेकिन वो नहीं माना कुछ देर बाद कार सवार के साथ मार पीट करने वाले भी वहां से आगे की तरफ जाते दिखे वहां उन लोगों ने उस कार सवार को क्यों पीटा इसका पता नहीं चल सका इस बीच रूस की सेना के साथ जारी जंग के बीच यूकरेन में सैनिकों की संख्या बढ़ाने के लिए विवादास्वत कानून को वहां की संसत से मन्जूरी मिल गई अमेर्की अख़वार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना में पांच लाग सैनिकों की भरती करना है ताकि जंग के हर मोर्चे पर रूस की पौज को तगड़ा और करारा जवाब दिया जा सके क्योंकि पिछले दो साल से ज़ादा वक्त से चल रही इस जंग में यूकरेन के हजारों सैनिकों की मौत हो चुकी है अमेर्की अख़वार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक इस वक्त यूकरेन की सेना सैनिकों की भारी कमी से जूज रही इसलिए जंग में सैनिकों की कमी को पूरा करने के लिए युक्रेन ने लंबे वक्त से ठंडे वस्ते में पड़े विवादासपत कानून को मनजूरी दे दी मतलब एक बर सेना में शामिल होने के बाद सैनिक सेना से निकलने के बारे में सोच भी नहीं पाएंगे और अगर किसी सैनिक ने सेना छोड़ने की कोशिश की तो उसे सजा देने का प्रावधान किया गया दावा ये भी किया गया कि यूकरेन के इस विवादासपत कानून में इसी तरह के कई और प्रावधान है पश्चिमी मीडिया ने दावा किया कि जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना को मजबूत बनाना और रूस से मुकाबले के लिए पांच लाग सैनिकों की फौज खड़ी करना है प्रावधान मंत्री ने इस मुद्दे पर राहूल घांधी और तेजस्वी आदब दोनों को गहरा और जम्मू कश्मीर के उधमपूर में हुई रैली से प्रावल गांधी के मकशली खाने के वीडियो पर सबाखा पुधान मंत्री ने उदंपुर के अपनी रैली में दोनों वीडियो की टाइमिंग पर सवाल उठाया। उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनका इशारा राहुल गांधी की ही ओर था। क्योंकि उन्होंने उस वीडियो का जिक्र किया जो पिछले साल सावन के मह महिने में आया था। उस वीडियो में राहुल गांधी लालु प्रसाद यादव से मतन बनाना सीखते दिखे थे। तुधान मंत्री ने इसी वीडियो का जिक्र करते हुए बोल दिया कि सावन के महिने में ऐसा वीडियो शेर करने का मतलब लोगों को चिड़ाना था। सावन के महिने में मतन बनाने का मौद ले रहे हैं। इतना ही नहीं उसका वीडियो बना करके देश के लोगों को चिड़ाने का काम करते हैं। प्यम यही नहीं रुके। उन्होंने कॉंग्रेस की मानसिक्ता की तुलना मुगलों की मानसिक्ता से कर दी। सावन के महने में वीडियो दिखा कर वो मुगलके लोगों के जमाने की जो मान सिखता नगरा कर thinking देश के लोगों चीराना चाते हैं रहुल गांधी का मटन बनाने का वीडियो करीब साथ महीने पहले सावन के महीने में आया था और इसमें वो लालू यादव से बिहारी अंदाज में मटन बनाना सीख रहे थे वहां मीसा भारती भी मौझूद थी राहूल ने ये वीडियो खुद शेयर किया था और लिखा था कि लालू जी की सीक्रेट रेसिपी और राजनीतिक मसाला लेकिन राहूल गांदी का सावन के महीने में ये वीडियो आना विवाद का मुद्दा बन गया था और प्रधान मंत्री ने लोगसभा चुनाव के दोरान भी से उठा दिया इससे पहले नवरात्र के पहले ही दिन तेजस्वी आदब ने मचली खाने का वीडियो शेर किया था और इस वीडियो में वो अपनी सयोगी पार्टी विए आईपी के अध्यक्ष मुकेश सहनी के साथ मचली खाते नजर आए थे लेकिन उनके इस वीडियो पर विवाद हो गया था बीजेपी ने सवाल उठाय था कि तेजस्वी आदव ने नवरात पर ये वीडियो क्यों शेर किया राहुल गांधी के मटन वाले वीडियो की बात करते करते प्रधान मंतरी ने मचली वाले वीडियो का मुद्दा भी उठा दिया और आरजेटी पर तुष्टिकरण की राजनीती कारोप लगा दिया नवरात्र के दिनों में अपना नौनवेग खाना वीडियो दिखा दिखा करके लोगों की भावनाओं को जोट पहुचा करके इसको खुश करने का खेल कर रहे हो तेजस्वी आदव ने जब ये वीडियो शेर किया था तो उन्होंने और मुकेश सहनी ने विपक्ष पर तंजबी कसा था वो यही नहीं रुके थे मचली खाने के वीडियो के अगले ही दिन उन्होंने संत्रा खाने का वीडियो शेर कर दिया था संत्रे के रंग का जिक्र करते हुए उन्होंने भगवा रंग की बात की थी और बीजेपी पर निशाना साधा था यानि पहले मचली पर सियासत गरमाई फिर संत्रे पर राजनीती हुई और अब मटन भी मुद्दा बन गया क्योंकि पी-म ने सावन में राहुल के मटन बनाने और तेजस्वी के नवरातर पर मचली खाने के वीडियो पर कॉंग्रेस और आरजेटी को घेरा यानि इस चुनाव में मटन मचली भी चुनावी मुद्दा बन गया इधर उत्तरपदेश के मत्धुरा में निर्दली पित्याशी शिखावर्मा ने अपनी गाड़ी रोकी जाने पर खुब भंगामा किया चुनाव प्रचार के लिए निकली शिखावर्मा के काथले में पाँच गाणिया थी लिकिन इन सभी गाड़ियों को प्रशासन ने रोक दिया और इसी बात पर मत्धुरा सीट से निर्दली पित्याशी शिखावर्मा भढ़क गई और सीधा उस अधिकारी से भिढ़ गई जिसने गाड़ी रोकी थी अधिकारीयों ने बताये कि इन गाड़ियों को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोका गया बलकि चुनाव आयोक के निर्देश के मुताबिक इनका वीडियो बनाय जा रहा था और इसी लिए उन्हें थोड़ी देर के लिए रोका गया इसी बात पर शिखा वर्मा और उनके समर्थक भड़क गए नारेबाजी के बीच शिखा वर्मा अधिकारियों से ही उलच पड़ी बाद बढ़ती देखकर पुलिस ने बीच बचाव किया और किसी तरह मतुरा सीट से निर्दली प्तियाशी शिखा वर्मा और उनके समर्थकों को शांत करवाया और गाडियों का काफिला आगे बढ़ गया उधर नाइए के सूतरों ने दावा किया कि बेंगलूरू बंब लास्ट केस के दोनों संदीक अब्दूलमतीन ताहा और मुसब्वर हुसैन शाजब सुरक्षा एजनसियों को चक्मा देने के लिए एक ऐसे लाज़ में छिपे थे जहां पहचान पत्र देने की जरूरत ही नह दमाका हुआ था और दमाके के अवाज से पूरा बेंगलूरू शहर थरा गया था इस दमाके के ठीक 42 इस दिन बाद एनाइए की टीम ने दो संदिक्द अब्दूलमतीन ताहा और मुसब्वर हुसैन शाजब को गिरफतार करने का दावा किया एनाइए ने दोनों को पथ्र देने की जरूरत नहीं थी एनाइए के सूतर बताते हैं कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि उनकी पेचान किसी भी कीमत पर उजाघर ना हो सके और वह ऐसा लॉज्ज या ऐसे गस्थाॉस को चिपने के लिए चुनते थे जहां उन्हें अपने बारे में कोई जानकारी या फिर दस्तावेश देने की जरूरत नहों आलांकि उनकी तमाम चालाकियों के बाद भी NIA ने उन्हें ढूंड निकाले NIA ने दावा किया कि मुसविर हुसैन शाजिब नहीं रामेश्वरम कैफे में विस्फोटक रखा था और अब्दुलमतीन ताहा ने धमाके की पूरी साजिश रची थी मतलब NIA ने अब्दुलमतीन ताहा को बेंगलूरू बंबलास्ट का मास्टर माइंड बताया क्योंकि NIA का दावा है कि रामेश्वरम कैफे में धमाके की फ्लैनिंग से लेकर सुरक्षा एजेंसियों को चक्मा देने का पूरा प्लैन ताहा नहीं बनाया था जांच के दौरान ये भी पता चला था कि संदिक ताहा तमिलाड में एक पुलिस इंस्पेक्टर की हत्या के मानले में भी वॉंटेड है NIA की जानकारी के मताबिक मुसवर उसेंड शाजिब और अब्दुलमतीन ताहा करनाटक के शिमोगा जिले के रहने वाले हैं और सूत्र बताते हैं कि दोनों आतंकी संगठन ISIS से जुड़े हैं लेकिन एक मार्ज को रामेश्वरम कैफे में धमाका करने के बाद से ही दोनों फरार थे पिछले महिने की 23 तारिक को NIA ने धमाके के मुख्य संदिक्द के तौर पर दोनों की पैचान की थी NIA के सूत्रों के मताबिक दोनों की पैचान एक टोपी से की गई थी क्योंकि जांच के दौरान रामेश्वरम कैफे से थोड़ी दूरी पर जांच अधिकारियों को एक टोपी मिली थी NIA के सूत्र बताते हैं कि जांच के दोरान ये पता चला था कि वो टोपी अब्दुलमतीन ताहा की थी जिसे उसने चन्नाई में खरीदा था सूत्रों का दावा है कि एक मार्च को रामेश्वरम कैफे में बम रखने के दौरान मुसफिर हुसेन शाजिप ने वही टोपी पहनी थी जो NIA को रेस्टॉंट के पास से मिली थी सूत्रों बताते हैं कि जांच के दौरान ये पता चला कि चन्नाई में उस तरह की टोपी के सिर्फ 400 पीस ही बेचे गए थे और इसके बाद NIA की टीम ने चन्नाई के उस इलाके के CCTV खंगान ने शुरू किये जिस इलाके में संदिक ताहा ने टोपी खरीदी थी NIA के सूत्रों के मताबिक कई दिनों की मेहनत के बाद जांच अधिकारियों को एक वीडियो में अब्दुलमतीन ताहा दुकान से टोपी खरीदता हुए दिखाई दिया था और सूत्र बताते हैं कि ताहा की उसी टोपी का इस्तमाल धमाके के दिन शाजिब ने किया था सूत्रों के मताबिक उसके घरवालों ने वीडियो देखने के बाद उसकी पैचान भी कर दी थी लेकिन रेस्ट्रों में धमाके के करीब एक महीने बार भी ना तो शाजिब का कुछ पता चल रहा था और ना ही ताहा का क्योंकि सूत्रों का दावा है कि दोनों पुलिस को चकमा देने के लिए लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे जाँच एजिंसियों के मताबिक धमाका करने के बाद ताहा और शाजिब कुछ दिनों तक चिन्नई के एक इक इलाके में भी छिपे हुए थे लेकिन पकड़े जाने के डर से थोड़े दिनों के बाद दोनों वहां से भी निकल गए थे इसलिए दोनों की तलाश में एनाईये ने करनाटक और तमिलनाड समेत कई राज्यों में च्छापे भी मारे थे इसके बाद 29 मार्श को दोनों पर 10-10 लाग रुपे का इनाम रखा गया था ताकि किसी भी तरह बेंगलूरू ब्लास्ट के इन दोनों संदिक्दों तक पहुँचा जा सके अल्ग कि सबूतों को जोडते हुए नाईये ने दोनों संदिक्दों को पश्चमंगाल के पूर्व मिधनिपूर से गिरफटार कर दिया और बाखाईदा उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी डाल दी इसके बाद सोशल मीडिया पर अमित मालविये और पश्च मंगाल पुलिस में वार छिड़ गई मंगाल पुलिस ने अमित मालविये के दावे को जूटा बता दिया लेकिन इस मुद्दे में सियासी तड़का तब लगा जब पश्च मंगाल के मुख्यमंतरी ममता बेनरजी ने अमित मालविये के बहाने बीजेपी और केंदर की नरेंदर मोधी सरकार पर जोड़दार हमला बोल दिया गमसान तब शुरुआ जब नाईये ने पश्च मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से ब्लास्ट के दो संदिक मुसफ्विर उसेन शाजिप और अब्दुलमधीन ताहा को किरफतार किया इस उपरेशन में एनाईये के साथ पश्च मंगाल की पूलिस भी शामिल रही इसी के बाद अमित मालविये ने ममता बेनरजी पर निशाना सादिते हुए अपनी एक पॉस्ट में पश्च मंगाल को आतंकियों का घर बता दिया यही नहीं बीजेपी ने करनाटक की कॉंग्रेस सरकार पर भी अमला बोला सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरीए बीजेपी ने आरोप लगाया कि करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद आतंकियों को खुली छूट मिल गए इधर दिल्ली शराब गोटाला मामले में बी आरेस नेता के कविता को राउजविन्यू कोट ने तीन दिन की सीबियाई रिमान में भेज दिया आलगी सीबियाई ने कोट से उनकी पांच दिन की कस्टेडी मांगी थी के कविता पहले ही इस केस से जुड़े मनी लॉंडरिंग के मामले में तेहार जेल में बन है दिल्ली के पूर्व उपुमुखे मंतरी मनीश शिसोधिया की अंतरिम जमानत अरजी पर राउजविन्यू कोट 20 अपरेल को सुनवाई करेगी इससे पहले मनीश शिसोधिया ने लोगसबा चुनाव में प्रचार करने के लिए कोट से अंतरिम जमानत की मांग की उन्होंने दलील दी कि वो अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं ऐसे में उन्हें चुनाव प्रचार करने की इजाज़त दी जाए सुत्रों के हवाले से खबर है कि बीजेपी का संकल पत्र रविवार को जारी होगा खबरे के इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा, ग्रिह मंतरी अमिट शाह और रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी मौझूद होंगे उदर लोगसभा चुनाव से पहले टी-मसी विधायक हमीदुल रह्मान ने बंगाल की विबख्षी पार्टियों के कारेकरताओं से खुल कर बोल दिया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद इस मामले पर बंगाल का सियासी पारा चड़ गया मगं बीजेपी भड़क गई और इस मामले की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला किया विवाद टीमसी विदायक हमीदुल रह्मान की बंगाल के रायगंड से हुई एक चुनावी सबा से शुरू हुआ और इस चुनावी सबा में उन्होंने विरोधियों को खुले आम धमकी दे डाली बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने हमीदुल रह्मान के बयान का वीडियो भी शेयर किया और इस वीडियो में उन्हें विपक्षी पार्टी के कारकरताओं को बोलते हुए सुना गया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद बीजेपी ने भी आव देखाना थाओ और टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान के बयान की शिकायत चुनाव आयोग से करने का फैसला कर लिया बीजेपी नेता शुबेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोग से तुरंत इस मामले पर संग्यान लेने की मांग की क्योंकि टीमसी विधायक ने विरोधियों को धमकाया बंगाल की राइगंज लोगसभा सीट पर 26 अपरेल को मत्तान होना है और हमीदुल रह्मान राइगंज के उत्तर दिनाशपूर विधान सबाक शेतर से विधायक है और इसलिए उन्होंने 26 तारिक को केंद्रिय सुरक्षा बलके राइगंज से जाने का जिक्र करते हुए ऐसा बयान दिया इसके बाद बंगाल में सियासी बवाल मच गया और बंगाल में 2019 के लोगसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा का जिक्र होने लगा क्योंकि पिछली बार के मतदान के बाद बसिरहाट और जादवपुर जैसी लोगसभा सीटों पर बीजेपी और टीमसी कारकरताओं के बीच हिंसक जड़प हो गई थी इधर दिल्ली सरकार में मंत्री आतिशी ने जैसे ही दिल्ली में राष्टपती शासन लगाया जाने का डर जताया दिल्ली की सियासत में भूचा ला गया आतिशी ने सूत्रों से मिली जानकारी के आधार पर यारोब लगाया कि बीजेपी ने दिल्ली में राश्ट्रपती शासन लगाने के लिए साजिश रची और उन्होंने ये दावा भी कर दिया कि बीजेपी राश्ट्रपती शासन के जरीए दिल्ली को अर्विन केजरिवाल और आम आदमी पार्टी से चीनना चाहती है। उन्होंने आशंका जताई कि दिल्ली में जल्द ही सरकार को भंग करके राश्ट्रपती शासन लगाया जा सकता है। और आतिशी के मताबिक इसकी साज़िश किसी और नहीं बल्कि बीजेपी ने रची। केंद्र सरकार दिल्ली में राश्ट्रपती शासन लगाने वाली है। आलंकि बीजेपी ने नारोपों को बेबुनियात बताते हुए उल्टा आतिशी को ही कटगरे में खड़ा कर दिया। मनोश तिवारी ने दावा किया कि आतिशी इस तरह की बयानबाजी करके दिल्ली में केजरिवाल सरकार की नाकामियों पर पर परदा डालने की कोशिश में ठुटी है है। कार चलाने पर अड़ी है लेकिन इस सियासी उठापटक के बीच आतिशी के इस नए आरोप ने दिल्ली की सियासत में नई बहस छेड़ दी इस बीच अर्विन केज्रिवाल की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को संजे सिंग ने टाल दिया केज्रिवाल की गिरफ्तारी के बाद आम आदमी पार्टी लगातार प्रदर्शन कर रही है जेल से निकलने के बाद संजे सिंग भी कई प्रदर्शनों का इस्सा बने थे लेकिन इन प्रदर्शनों में आम आदमी पार्टी के कई सांसद नजर नहीं आए एक तरफ संजे सिंग ने अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को टाला तो वहीं दूसरी और पार्टी के राज्यसबा सांसद, संजीव अरोडा, विक्रम जीत सिंग साहनी और संदीप पाठक सुनीता केजरिवाल से मिलने पहुंच गए इस मुलाकात की तस्वीरें भी आएं और पोस्ट में सुनीता केजरिवाल की तारीफ की गई उदर पंजाब के फरीद कोड में किसानों का घुस्सा इसकदर भड़का कि उन्होंने बीजेपी प्रत्याशी हंसराज हंस की कार पर चढ़ाई कर दी उनकी कार पर जब किसानों का जुन्ड तूटा तो देखकर लगा मानो वो हंसराज हंस से मारपीट पर उतर आएंगे बीजेपी ने इस बार फरीद कोड लोकसबा सीट से हंसराज हंस को प्रत्याशी बनाया है लेकिन जैसे ही उनकी कार वहाँ पहुंची किसानों का जथा उनकी कार पर तूट पड़ा हाथों में काले जंडे लिए कुछ किसान उनकी सफेद कार के बॉनट पर चढ़ने की कोशिश करते दिखे तो कुछने कार के दर्वाजों और किड्कियों में हाथ मार कर उन्हें खुलवाने की कोशिश की पुदर्शन कर रहे हैं उन लोगों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि हंसराज हंस के सुरक्षा कर्मियों के तो हाथ पैर फूल गए इसके बाद वहाँ मौझूद पंजाब पुलिस के जवानों ने मुर्चा समहला और उन किसानों को धक्के दे कर वहाँ से अलग किया इससे हुआ ये कि जिस गाड़ी में हंसराज हंस बैठे थे उससे तो वहाँ से निकाल दिया गया लेकिन उनके कापले की एक दूसरी गाड़ी वहीं फस गए पंजाब के फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को पहले भी विरोध का सामना करना पड़ा था वहाँ किसानों ने केंद सरकार पर किसान अंदोलन को कुचलने का आरोप लगाते हुए बीजेपी के खलाफ बिकुल फूंक रखा है और इसी विरोध का सामना फरीद कोट से प्रिक्तियाशी बनाए गया हंसराज हंस को भी करना पड़ा बिहार के नवादा में एक रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंतरी नितीश कुमार पूर्व उप्व मुख्यमंतरी तेजस्वी यादव पर भढ़क गये केरल की तिरुवननत पुरम सीट से कॉंग्रेस उम्मीदवार शेशी थरूर ने बीजेपी प्रत्याशी राजीव चंदरशेकर के मानहानी नोटिस का जवाब दिया शेशी थरूर ने राजीव चंदरशेकर के खलाफ जूटे आरोप लगाने से इंकार कर दिया और उनसे बयान वापस लेने और माफी माँवने के मांग कर दी यही नहीं शेशी थरूर ने अपनी माँवों को नजरनदाज करने पर कानूनी करवाई की चितावनी भी दी पंगलिरू में पीने के पानी की कमी का मुद्दा लोकसबा चुनाव से पहले गरमा गया वहांके कई अलाकों में ये समस्या इतनी बढ़ गई कि एक हाउसिंग ससाइटी ने तो लोगसबा चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया अजरेल के बीच बहुत बड़ी जंग छिडने के आशंका जताएगी अगले 24 से 48 घंटे के अंदर इरान अपने कटर दुश्मन इसरेल पर बड़ा हमला कर सकता है अमेरिका के अखबार के इस खतरनाक दावे के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई इसरेल और अमेरिका की सेनाएं अलर्ट मोड में आ गई मतलब इरान और इसरेल के बीच खुली जंग का काउंड़ाउन शुरू हो चुका है क्योंकि सीरिया में अपने दुतावास पर हमले के बाद से ही इरान बदले की आग में चल रहा है इरान लगातार ये धंकी दे रहा है कि दुतावास पर हमले का बदला वो लेकर रहेगा इरान के मीडिया के मताबिक उसकी सेना ने इसरेल से बदले के लिए कई विकल्प तयार कर लिए खबरों के मताबिक एरान अपने दूतावास पर हुए हमले का बदला लेने के लिए इसराइल के किसी दूतावास को निशाना बना सकता है या फिर उसकी सेना और खुफिया एजंसियों के ठिकानों पर बारूत बरसा सकता है और अगर उसने ऐसा किया तो इसराइल भी पलटवार करने में देर नहीं करेगा खबरों के मताबिक इरान की धंकियों को देखते हुए इसराइल की सेना पहले से ही जंग की तैयारी में जुट गई थी ब्लूमबग की रिपोर्ट के मताबिक एक एक अपरेल को सीरिया की राजधानी दमिश्च में अपने दूतावास पर हमले के तुरंट बाद ही आई आर जीसी एक्शन में आगए थी आई आर जीसी यानि इसलामिक रिवलुशनेरी गार्ड कोर इरान की सेना की ब्रांच है अफसरों ने 2 अपरेल को ही एरान के सुप्रीम लीजर आयातुला अली खामनई से मुलाकात की थी और उस मुलाकात में आयार जीसी नोंने इसराइल पर हमले के पूरी प्लैनिंग समझाई थी पस्चिमेशा से लेकर यॉरप के कई देशों में अलर्ट घुशित कर दिया गया अमेरिका ने भी अपनी सेना को अलर्ट मोट पर रखा क्योंकि एक रोज पहले ही बाइडन ने इसरेल को भरोसा दिया था कि इरान ने हमला किया तो अमेरिकी फॉज इसरेल के लिए रक्षा कवज बन जाएगी मतलब यह कि इसरेल और इरान की जंग में अमेरिका भी सीधे सीधे कूट पड़ेगा हाना कि अमेरिका ने इरान को इसरेल पर हमला ना करने की चेतावनी दे दी लेकिन दो पुराने दुश्मनों के बीच जंग शुरू होने के बढ़ते खत्रे के बीच पूरी दुनिया अलर्ट आ हुए क्योंकि इसरेल और इरान इस वक्त बारूत के ऐसे धेर पर बैठे हैं जहां एक छोटी सी चिंगारी पूरी दुनिया को तबहा कर सकती है इसी वज़े से फ्रांस, अमेरिका, जर्मनी और इंग्लेंड ने अलर्ट जारी कर दिया 24 से 48 घंटों में जंग शुरू होने के आशंका के बीच बारत सरकार के विदेश मंत्राले ने नागरिकों को इरान और इसरेल ना जाने की सला दी इरान और इसरेल गए हुए भारतिय नागरिकों को विदेश मंत्राले ने वहां मौझूद भारतिय दुतावास से संपर्क करने की भी सला दी जबकि फ्रांस ने अपने नागरिकों को इसरेल, इरान और लेबनान से दूर रहने को कह दिया ब्रिटन ने अपने नागरिकों को तुरंत इसराइल छोड़ने के निर्देश दे दिये पश्यमेश्या में साओधी अरब ने भी अलर्ट जारी कर दिया मतलब एक नई जंग की दस्तक से पहले दुनिया अलर्ट हो गई इसराइल के मीडिया के मताबिक एरान के हमले की धंकियों के बीच प्रिधान मंतरी बेनिमिन नितनियाहु ने वहां के सेना प्रमुक से मलाकात की और तैयारियों का जाइजा लिया खबरों के मताबिक नितन्याहू ने मुसाद के टॉप एजिन्ट को भी पूरी तरह सक्रिय कर दिया यानि इरान के हमले का जवाब देने के लिए इसरेल भी पुखता तैयारी में जुट गया इसरेल के मीडिया के मुताबिक सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले के बाद इसरेल ने अपने जीपिएस नैविगेशन सिस्टम को भी बंद कर दिया था माना जा रहा है कि इरान की गाइड़र्ण मिसालों के हमलों को रोकने के लिए इसरेल की फौज ने ये कुदम उठाया और इतना ही नहीं इसरेल के मीडिया के मुताबिक उसकी फौज ने अपने सभी सैनिकों की छुट्टिया भी रद कर दी इसरेल ने अपनी एर डिफेंस कमांड को इलर्ट पर रखा है ख़वरों के मताबिक हमले के खतरे को देखते हुए वहां कई शहरों में एंटी बॉम शेल्टर बना दिये गए ये खास तरह का धांचा होता है जो बमों के हमले से सुरक्षा देता है इसरेल से इरान की दूरी करीब 2300 किलो मीटर है दोनों देशों के बीच इराक, सिर्या और जॉर्डन जैसे देश मौजूद है किसी जमाने में दोनों देशों के बीच गहरी दोस्ती थी इसरेल को निशाना बनाया जबकि इसरेल ने सीधे तोर पर इरान के ठिकानों पर कई बार हमले किये लेकिन इस बार अगर इरान सीधे इसरेल को निशाना बनाता है तो ये जंग पूरे पश्चिमेशिया में फ्हल सकती है और इसके नतीजे बेहत खतरनाक हो सकते हैं और पूरा पश्चिमेशिया जंग की आग में जुला सकता है इसरेल और अमेरिका की तैयारियों और तेवरों के बीच इरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्ला अली खामनाई ने दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक जुट होने को कह दिया और घाजा में इसरेल के हमलों का जिक्र करते हुए एक बार फिर दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ हुंकार भरने की अपील की आयतुल्ला अली खामनईई ने मुस्लिम देशों को सुझाफ दिया कि इसरेल को अलग थलग करने के लिए सभी देशों को उससे अपने सभी प्रकार के संबंद तोड लेने चाहिए और इस बार तो मामला खुद उनके दूतावास पर हमले से जुड़ा है इस बीच कतर और कुएत ने अमेरिका को ये बता दिया कि वो इरान के खिलाब जंग के लिए अपने अलाके और ठिकानों का इस्तमाल नहीं करने देंगे इस कदम को भी मुस्लिम देशों की एक जुटता के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि अमेरिका इरान के साथ तनाव के इस माहौल में पूरी तरह खुल कर इसरेल के साथ खड़ा दिखाई दिया लडाकों ने इसरेल में घुसकर ऐसे हमले को अंजाम दिया था जिससे पूरी दुनिया दहल गई थी हमास के लडाकों ने सैकड़ों लोगों को गोली मार कर मौत के घाट उतार दिया था और करीब धाई सो लोगों को बंधग बनाकर अपने साथ गाजा ले गय थी इसरेल ने या रोप लगाया था कि हमास ने उसकी जमीन पर ये हमला इरान के इशारे पर ही किया था हाला कि ईरान ने इससे पूरी तरह इंकार किया था लेकिन 7 अक्टूबर को इस्रे прекर हमास के हमले के बाद ईरान में जमकर जश्ट मनाया गया था और उसी जश्ट ने इसरेल के लोगों के कलेजे में आग लगा दी थी इरान पहले से ही इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता रहा लेकिन हमास की जंग के बाद तो ये दुश्मनी अपने चरम पर पहुंट गए और हमास और इसरेल की जंग के 6 महीने होने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इरान और इसरेल में भी जंग छिड नहीं वाली है बारती वायू सेना की मुस्तहदी की वज़े सेना के एक जवान के हाथ की सरजरी समय रहते मुम्किन हो पाई दिल्ली में सेना के अस्पताल में उस जवान के कटे हुए हाथ को समय रहते चोड़ दिया गया इसकी जानकारी वायू सेना ने खुद सोशल मीडिया के जरीय दी बताय गया कि लब्दाक के ले में हुए एक हादसे में उस जवान का हाथ कट गया था उसके बाद महस चार गंटे में उसे वायू सेना की मदद से दिल्ली पहुचा दिया गया किंद्रीय मंतरी राजनात सिंग ने एक घटना का जिक्र कर कॉंग्रिस पर निशाना साथ़ा उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें अपनी मां के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए परोल तक नहीं मिल सकी थी उधर लोगसबा चुनाव में मायवती के बतीजे आकाश आनंद बीएसपी का चेरा बन गए उन्होंने पार्टी के प्रचार की कमान अपने हाथ में ले ली दुआधार रेलियां की आकाश आनंद बीएसपी के नैशनल कोडिनेटर है लेकिन उन्हें मायवती का उत्तरा दिकारी भी माना जाता है और इसलिए उन्होंने इन चुनावों में ताबर तोड रेलियां की मैदान में उता रहा है और इसलिए आकाश आनंद ने मतुरा की रेली में बाबरी मस्जिद का जिक्र छेड़ दिया और मुस्लिम मदद्दाताओं को अपने पाले में लाने की कोशिश की उनकी सरकार ने राम मंदिर बनाया साथियो राम मंदिर कोई जस्तिफिकेशन नहीं है हमारी बेहन बेटियों को ना सुरक्षा देने दे अपनी रेलियों में आकाश ने आकरामक तेवर दिखाते हुए सभी विरोधियों पर हमला किया समाजवादी पार्टी पर तो वो जम कर बढ़से 2019 के लोगसवा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गटबंधन था लेकिन 2024 के चुनाव में दोनों पार्टियों के रास्ते अलग हो चुके क्योंकि अखिले श्यादावर कॉंग्रेस साथ चुनाव लड़ रहे हैं और बीएसपी अकेले चुनाव लड़ और इसलिए आकाश अनन्द ने इन चुनावों में समाजवादी पार्टी को आड़े हाथ लिया और अपनी रैलियों में समाजवादी पार्टी के खिलाफ मुर्चा खुल दिया आकाशानन यही नहीं रुके बल्कि उन्होंने ये भी संकेत दिया कि समाजबादी पार्टी और बीएसपी दोबारा साथ नहीं आएंगे आकाशानन ने अपनी रैलियों में बार बार मायवती का नाम लिया लेकिन उनके तेज दर्रार अंदाज ने ये संकेत दे दिये कि इस बार के चुनाम में वो ही बीएसपी का चेहरा हैं क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आकाश आनंद ने तावर तोड रैलियां किया आकाश आनंद ने इस चुनाम में अपनी पहली रैली यूपी के बिजनौर में की थी और फिर चंद शेकर आजाद पर हमला किया और उन्हें बहरूपिया बोल दिया आपके बीच में जो बहरूपिये हैं वो किस तरह आप लोगो कुछ उंगरा करने काम करते साथियो वो बहरूपिये नीला पटका पहर के आएंगे इसे पहले नगीना की अपनी रैली में आकाश आनन ने चंदर शेकर का काम करने का बूरा तरीका ही बता दिया था और दावा किया था कि वो बीएसपी के युवा समर्थकों को गलत रास्ते पर ले जा रहे हैं ये आदमी अपने आपको मसीहा बताता है ये आदमी कहता है कि मैं सड़ पर उतरूँगा आपनी समाज के इस आंदोलन करता है जगरता है लड़ता है हमारे युवा साथियों को ले के पहुच जाता है इस पार्टि का ज़्यक चेहरा बने और दूसरा उन्होंने BSP का विकल बनने की कोशिश में जुटे चंदर शेकर की सियासी चाल फेल करने की कोशिश की और बी-एस-पी को पुराने तेवरों में लाने की कोशिश में जुढ गए इधर हिमाचल प्रदेश के मनाली में कंगना रनौत ने मंडी से कॉंग्रेस के दावेदार माने जा रहे विक्रमदित्य सिंग को सीधे-सीधे ये चेतावनी दे दी कि वो हिमाचल प्रदेश को अपने परिवार की जागीर समझने की गलती ना करे क्योंकि उनके निशाने पर था हिमाचल प्रदेश के कॉंग्रेस नेता विक्रमदित्य सिंग का परिवार कंगना रणाघ ने आरोप लगाया कि राज परिवार से आने वाले विक्रमधित्य सिंग और उनके परिवार ने हमेशा हिमाचल प्रदेश को अपनी बपौती समझा आनकि विक्रमधित्य सिंग ने भी इसका जवाब देने में देर नहीं की उन्होंने दावा किया कि कंगनार रनौत ने निजी हमले कर हिमाचल की राजनीती का माहौल बिगाडने की कोशिश की आज तक इस तरीके की भाशा शैली का प्रियोग हिमाचल जैसी पवित्र देव भूमी में नहीं हुआ होगा गंगनार अनौत ने विक्रमदिति सिंग के जरीए कॉंग्रेस की परिवारवाद वाली छवी को निशाने पर लिया उधर गंगसर मुकणार अनसारी के बेटे अबबास अनसारी ने भी जेल में जहर दिया जाने की आशंका जाहिर की गैंग्सनर मुक्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी ने गाजीपुर की कोट से अपनी सुरक्षा की गोहर लगाई खबरे के कुछ दिनों पहले कोट में एक मामले की सुनवाई के दोरान उनके वकील की तरफ से कोट में अपील की गई इसकी जानकारी अब सामने आई खबर है कि अब्बास अंसारी ने आरोब लगाया कि काजगन जेल में उनकी सुरक्षा पुकता नहीं है और उनके खाने में जहर भी मिलाया जा सकता है नाशनल कॉंफरेंस के उपाध्यक्ष और जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्यमंतरी उमर अब्दुल्ला जम्मु कश्मीर की बारमुला लोगसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे नाशनल कॉंफरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुला ने ये एलान किया जम्मू कश्मीर की पांच लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस और नैशनल कॉंफरेंस मिलकर चुनाव लड़ रही है समाजवादी पार्टी ने उत्रप्रदेश की कौशामभी और कुशी नगर लोगसभा सीट के लिए अपने उम्मीदवारों की घोशना कर दी पार्टी ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर अपने दो अम्मीदवारों की लिस्ट शेयर की जिसके मताबिक कुशामभी से पुश्वेंद्र सरोज और कुशी नगर से अजय प्रताफ सिंख और पिंटू सैंथवार को प्रत्याशी बनाए गया बिहार के सुपॉल में नौवी क्लास में बच्चों के दाखिले को लेकर लागू किये गए नए नियम के खिलाफ चात्रों ने सड़क जैम कर दिया नए नियम के मताबिक चात्रों को उन स्कूलों में दाखिला लेना जरूरी होगा जो स्कूल उनके पंचायत के तहट आएंगे लेकिन परिशानी यह है कि कई स्कूल कुछ गाओं से बेहत दूर है और शिक्षा विभाग के इसी नियम के खिलाफ नौमी क्लास में पढ़ने वाले बच्चों ने हाईवे जैम कर दिया वहां से जो वीडियो सामने आया उसमें कई बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़कर सड़क पर धरना देते दिखाए दिये गाड़ियों को रोकने के लिए हाईवे पर जाड़ियां और लकनियां रखी निजर आई बच्चों के इस विरोध प्रदर्शन की वज़े से वहां जैम जैसे हालात बन गए घटना की जानकारी मिलते ही वहां पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंच गए उन्होंने बच्चों को समझाने की कोशिश की लेकिन धरने पर बैठे बच्चे सड़क से उठने के लिए तयार नहीं हुए बताया गया कि आठवी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जब पास के स्कूल में नौवी के दाखले के लिए पहुंचे थे तो उन्हें दूसरे स्कूल में जाने के लिए कहा गया जो वहां से कई किलोमीटर दूर है करीब एगंटे तक बच्चों का सड़क पर विरोध प्रदर्शन जारी रहा अलंकि बाद में पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने बच्चों को पास के स्कूल में दाखला देने का भरोसा देकर प्रदर्शन खत्म करवा दिया इस बीच मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए उत्तर भारत के राज्यों के लिए बारिश और बर्वबारी का अलर्ट जारी कर दिया दिल्ली और उसके आसपास के अलाकों में 13 से 15 अपरेल के दौरान हल्की से भारी बारिश का नुमान जताए गया जबकि पहाडी राज्यों में बारिश के साथ बर्वबारी की भी चेतावनी जारी की गई मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक दिल्ली न्सियार समेथ 14 राज्यों में 13 से 15 अपरेल के दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है इन में उत्तरप्रदेश, मद्यप्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, चत्तीजगर, बिहार और जार्खन शामिल हो इनके लावा तिलंगाना, केरल, करनाटक, आंद्रप्रदेश, उडिशा और तमिलनाड में भी बारिश की संभावना जताए गई मौसम विभाग ने मद्यप्रदेश के 36 जिलों के लिए आंधी और बारिश का रेड अलर्ट जारी किया जिफकि उत्तरप्रदेश के 13 और पिहार के 9 जिलों में तेज हमाओं के साथ बारिश का अनुमान जताए गए लेकिन मौसम विभाग के अलर्ट से पहाड़ी राज्यों की मुसीबत बढ़ गई क्योंकि अनुमान जताया गया कि 13 से 15 अपरेल के बीच जम्मु कश्मीर, लट्दाक और इमाचल प्रदेश में भारी बर्फबारी और बारिश हो सकती है दूसरी तरफ मौसम विभाग ने करनाटक और आंदर प्रदेश के तटिये इलाकों में हीट वेव की भेविश्वानी कर दी इन सब के बीच वधान मंत्री मोदी ने गर्मी के मौसम पर एक बैठक की इसमें उन्होंने सरकार की तरफ से उठाए गई तैयारियों का जायजा लिया और राज्य की सरकारों के साथ मिलकर काम करने की निदेश दिये उतर पंजाब के फिरोसपूर में एनाईये ने एक आतंकी की संपत्ती जप्त कर ली पंजाब के फिरोसफूर में NIA ने आतंकी रमन दीप सिंग और रमन की अचल संपत्ती जब्त करने का दावा किया खबरे की ये कारवाई खालिस्तान का समर्थन करने वाले गैंगस्टरों और आतंकियों के खिलाफ चलाय जा रहे अभियान के तहट की गई NIA की विशेश अदालत ने पिछले साल जुलाई में रमन दीप सिंग को बगोड़ा गोशित कर दिया था भारत ने अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के उस फैसले का स्वागत किया जिसमें वहां रहने वाले हिंदू और सिक्समुदाय के लोगों को उनकी जमीने वापस करने की बात कई गई थी कुछ रोज पहले तालिबान ने ऐलान किया था कि वहां जल्द ही अलब संखिकों को उनकी जमीने लोटा दी जाएंगी तालिबान के मताबिक इन जमीनों पर पहले की सरकार के कुछ नेताओं ने कबज़ा कर लिया था चंडिकड के तीन आईएस अधिकारियों पर फ्रांस की राजधानी पैरिस में फिजूल खर्ची कर लाखों रुपए बरबात करने के आरोप लगे चंडिकड के डिरेक्टर जनरल अफ आडिट की रिपोर्ट में ये बात सामने आई बताय गया कि ये तीनों आईएस अधिकारी 2015 में पैरिस की यात्रा पर गए थे और आरोप लगे कि ये तीनों अधिकारी पैरिस के महंगे हुटलों में रुके और बिजनस क्लास में उन्होंने यात्रा की इधर राहूल गांधी को निकम्मा कहने वाली केंद्रिय मंतरी स्मृती इरानी पर कॉंग्रेस राशन पानी लेकर चट पड़ी जिसमें उन्होंने केरल की वाइनाड लोकसबा सीट के लोगों को अपना परिवार बताया था उसी को आधार बनाते हुए श्मिती रानी ने राहूल गांधी पर तीखामला बोला इसके बाद यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजे राय ने श्मिती रानी को जवाब देने में देर नहीं की सुत्रों के मताबिक केरल की वाइनाड सीट पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस अमेठी से राहूल की दावेदारी का एलान कर सकती है और अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर 2019 की तरह राहूल गांधी र स्मिती रानी के बीच मुकाबला होगा इस बार बीजेपी ने कमलनाथ के करीबी और चिंदवाडा के किसान नेता अमिद सकसेना को अपने पाले में खींच लिया उनके अलावा मद्द प्रदेश के दो विधायक भी कांग्रिस का साथ चोड़कर बीजेपी में शामिल हो गए और अपने साथ कई कारेकरताओं को भी लेकर आए इसे कमलनाथ के लिए बड़ा जटका माना गया क्योंकि बीजेपी में आए अमिद सकसेना का चिंदवाडा में अच्छा खासा दबदबा माना जाता है और उन्हें अपने खेमे में शामिल कर बीजेपी ने कमलनाथ को गेरने का एक और ताओं चल दिया इससे पहले चिंदवाडा में ही मध्यप्रदेश के सीएम मोहन यादव ने कमलनाथ पर सिर्फ अपने परिवार के लोगों को बढ़ावा देने का आरोब भी लगाया कमलनाथ के किले को ड़ाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताका जोंक रखी है यहाँ तक कि मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव चुनाव से पहले चिंदवाडा के पांच दोरे कर चुके हैं ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 के लोगसबा चुनाव में बीजेपी ने MP की 29 में 28 सीटों पर जीत हासिल की थी और चिंदवाडा की एकलोती सीट थी जो कॉंग्रेस के इससे आई थी और तब कमलनाथ के बेठे नकुलनाथ ने ये सीट जीती थी जो इस बार भी चिंदवाडा से उम्मीदवार बनाए गए चिंदवाडा लोगसबा सीट पर 19 सपरेल को वोट डाले जाएंगे और इससे पहले बीजेपी ने मद्दपुदेश की इस 29 वी लोगसबा सीट को जीतने के लिए भी अपना पूरा जोर लगा दिया ताकि वो लोगसबा चुनाब में मद्दपुदेश में क्लीन स्वीप कर सके इस बीज खाने की डिलिवरी करने वाली कमणी स्वीगी के एक डिलिवरी बॉय के जूते चुराने का एक वीडियो बाराल हो गया उसरे फ्लैट के बाहर रखे जूतों पर पड़ी और टक्टकी लगाए उन जूतों की तरफ देखता रहा इस दोरान वो सीडी की तरफ भी देखता दिखाई दिया तभी बाई तरफ वाले उस फ्लैट का दरवाजा खुला और एक महिला ने उसके हाद से सामान ले लिया ल लेकिन चार से पांच कदम आगे बढ़ने के बाद वो रुका और इधर उधर देखते हुए फिर दबे पाउं उपर चड़ गया इसके बाद तो उसने अपना गमचा पहलाया और काले रंग वाले उन जूतों को उठा लिया और उन पर गमचा ढखते हुए वहां से निकल अनकि वीडियो सामने आने पर खाने की डिलिवरी करने वाली कंपनी स्विगी ने अपने इस डिलिवरी बॉय की हरकत पर अफसोस जटाया उधर चीन ने अमेरिका की दो कंपनियों पर पाबंदी लगा कर उसे खुली चुनाथी दे दी अमेरिका से थनाव के बीच चीन ने दो अमेरिकी कंपनियों पर प्रतिबंद लगाने का एलान कर दिया चीन ने डिफेंस से जुड़ी इन दोनों अमेरिकी कंपनियों पर ताइवान को हधियार बेचने में मदद करने का आरोप लगाया इसके साधी उसने अपने यहां मव मालदीव में परेटर्न को बढ़ावा देना होगा खबरे कि इस संस्थाने मालदीव में मौझूद भारती उच्चा युक्त से इस सिलसले में मुलाकात भी कि खबरे की इलेक्ट्रिक कार बिनाने वाली दुनिया की नमबर एक कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क की भारत यात्रा दो दिन की होगी इस दोरान वो भारत में अपनी फैक्टरी लगाने के अलान के साथ कुछ और गोशनाएं भी कर सकते हैं चतीजगर के दुर्ग जिले में मौझूद भिलाई स्टील प्लांड में तीन दिनों में लगातार दूसरी बार आग लगने से हरकम्प मझ गया बताया गया कि जब वहां आग भड़की तो वक्त उस प्लांड में कई कर्बचारी मौझूद थे और इसी दौरान भिलाई स्टील प्लांड के अंदर आग की भयंकर लप्टें उड़ती दिखी इस आग की वज़े से वहां अफरा तफरी मझ गई क्योंकि प्लांड के एक हिस्से में भड़की आग बिजली की तेजी से दूसरे हिस्सों तक बढ़ती नजर आई तस्वीरों में दिखा कि उस भीशन आग की उंची उंची लपतें प्लांड की छट के नजदीक तक पहुंच गई उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे वो पूरे प्लांड को जला कर राक कर देंगी आलंकि सूचना मिलने पर पहुंचे दमकल विभाग ने कड़ी मेहनत के बाद आग को बुझा दिया लेकिन बताया गया कि आग के वज़े से प्लांड को भारी नुकसान पहुंचा आलंकि गनीमत ये रही कि इस हादसे में किसी के भी घायल होने की खबर नहीं आई लेकिन हैरान करने वाली बात ये है कि भिलाई स्टील प्लांट तीन दिनों में दूसरी बाराग की चपिट में आ गया यही वज़रे कि इस मामले में सकती से जांच कादेश दे दिये गए इस बीश लालू यादव की बेटी और बिहार की पाटली पुत्र लोग सबा सीट से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने प्रधान मंत्री को जेल भेजने वाले बयान पर 24 घंटे के अंदर ही असी गर्मी बढ़ गई थी मीसा भारती के मुताबिक उन्होंने कभी प्रधान मंत्री को जेल भेजने की बात कहीं नहीं मीसा भारती पाटली पुत्र से चुनावी अखाड़े में उतरी हैं इस दोरान वो लगातार चुनाव प्रचार में भी जुटी है और ऐसे ही एक कारिकरम के दोरान एक रोज पहले उन्होंने प्रधान मंत्री पर वो बयान दिया था अला कि अब मीसा भारती के सुर्फ बदले हुए दिखे उन्होंने सरकार आने पर जांच और दोशियों पर कारवाई की बात कहकर प्रधान मंत्री को जेल भेजनी वाली बात से किनारा कर लिया उदर चीन के साथ सीमा पर बढ़े तनाव के बीच भारतीय सेना ने सिक्किम में टैंकों को तबाह करने का अभ्यास किया भारतीय जवानों ने बेहद उशाई वाले मुश्किलों से भरे पहाड़ी इलाके में दुश्मन को ठिकाने लगाने की ताकत पर खी और इसमें मिसाईल के हमले में टैंकों और बख्तरबन गाड़ियों को तबाह करने का अभ्यास किया गया इस ड्रिल में भारतीय सेना की कई टुकनिया शामिल हुई तस्वीरों में दिखा कि एक गाड़ी पर मौझूद जवानों ने मिसाईल लॉंचर की मदद से टार्गेट पर निशाना साधा और पलक जपकते ही उस पर जोरदार हमला कर दिये इस ड्रिल को एक मिसाईल एक टैंक नाम दिया गया इसलिए क्योंकि ये दागी जाने के बाद टागेट के जगा बदलने पर भी उसे ढूंड कर तभा कर देती ही भारतिय सेना ने इनी खतरनाक मिसाईलों से दुश्मन पर कहर बरपाने की ताकत परकी ये ड्रिल सिक्किम में करीब 17,000 फीट के उंचाई वाले पहाड़ी इलाके में की गई जानकारी के मताबिक सिक्किम की उत्री सीमा से लगने वाले तिबबत के इलाकों में चीन की सेना की कई टुकणिया तैना थे ऐसा माना गया कि भारत की ये तैयारी जरूरत पढ़ने पर चीन से दो-दो हाथ करने में बेहत मददगार साबित होगी उदर जमू कश्मीर के कुपवाडा में हत्यारों की बड़ी खेब बरामत कर आतंकी साधिश नाकाम कर दी गई जमू कश्मीर के कुपवाडा में बी-एस-फ के जमानों ने हत्यारों का जखीरा बरामत करने का दावा किया पता गया कि जंगलों में चलाए गए सर्च आपरेशन के दौरान बारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूद जब्द किया गया खबर है कि उनमें खतरनाक AK-47 राइफल पी शामिल है हिंदु प्रशांद क्शेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी राष्टपती बाइडन ने जापान के प्रधान मंत्री और फिलिपीन्स के राष्टपती से मुलाकात की ये मुलाकात वाइट हाउस में हुई इस बैठक में फैसला लिया गया कि तीनों देश मिलकर इस इलाके में बढ़ते चीन के प्रभाव को कम करने के लिए पेट्रोलिंग बढ़ाएंगे इसरेल और ईरान विवात के बीच अमरीकी सेना के एक बड़े अधिकारी ने इसरेली सेना प्रमुक से मुलाकात की एक रोज पहले ही अमेरिका ने आशंका जताई थी कि इसरेल पर ईरान मिसाइल से हमला कर सकता है अमेरिका ने दावा किया कि इसरेल के सैन्या और सरकारी ठिकानों पर इरान कभी भी मिसाइल सामला कर सकता है इधर राजेसान की राजधानी जैपूर में तीन बदमाशों से एक अकेली लड़की के भिड़ने का वीडियो देखकर लोग दंग रह गए बताय गया कि रोज की तरह वो लड़की सुबब पांच बजे अकेले ही टेल ने निकल गई थी लेकिन तभी उनमें एक बदमाश ने जवट्टा मार कर उस लड़की के गले से चेन तोड़ ली सुनसान सड़क पर तीन बदमाशों से घिरे होने के बावजूद उस लड़की ने हिम्मत दिखाई और अपनी चेन वापस लेने के लिए अकेले ही उनसे भिड़ गई वो उनका पीछा करते हुए उस मोटर साइकल के पास तक पहुंच गी लेकिन तभी अपना बचाव करने के लिए उनमें एक बदमाश ने एक गुलेल निकाल ली जिससे डर कर वो उल्टे पैर वहां से भागती दिखाई दी और फिर उसे गुलेल मारने के बाद वो तीनों बदमाश वहां से फरार हो गए इसके बाद उस लड़की ने पुलिस थाने पहुंचकर उन तीनों के खलाब एफ आई आर दर्च करवाई इस बीच पंजाब के बठिंडा में एक बुजर्ग से सरयाम हुई लूट पार्ट का डरा देने वाला एक वीडियो सामने आए वहां तीन बदमाशों ने उन बुजर्ग का काफी दूर तक पीछा किया और मौका मिलते ही चीना जप्टी चुरू कर दी और उन बुजर्ग को जमीन पर गिरा कर उनके पास मौजूद सारा कैश चीन लिया तस्वीरों में दिखा कि सड़क पर धीरे धीरे चल रहे उन बुजर्ग को पीछे से आये बदमाशों ने घेर लिया एक बदमाश तो उनके बिल्कुल सामने आ गया और उसने उन बुजर्ग की शर्ट की उपर वाली जेब में हाथ डाल दिया ऐसा होते ही उन्होंने खुद को बचाने की कोशिश की और जोड़ जोड़ से शोर मचाना शुरू कर दिया बुजर्ग के चिलाते ही डर के मारे पीली शर्ट वाला एक बदमाश आगे निकल गया लेकिन बाकी दोनों ने धक्का मुक्की करते हुए उन्हें सड़क पर गिरा दिया और वो तब तक नहीं भागे जब तक उनोंने उनके पास मजूद सारे पैसे चीन नहीं लिए इस मामले में पुलिस ने आक्शन लेते हुए दो बदमाशों को तो दबोच लिया और तीसरे की तलाश में जूड़ गी उतर अमेरिकी सेना के एक जनरल के एक जनरल ने दावा किया कि युक्रेन से जारी जंग में रूस का ज्यादा नुकसान नहीं हुआ अमेरिकी सेना के एक जनरल ने युक्रेन के उस दावे को खारिश कर दिया जिसमें जलिंस्की की सेना ने रूसी वायू सेना को भारी नुकसान पहुचाने की बात कई थी उस अमेरिकी जनरल के मुताबिक पिछले दो साल से जारी इस जंग में रूसी वायू सेना के सिर्फ दस पतिशत हिस्से को ही नुकसान पहुँचा। इतना ही नहीं उन्होंने दावा किया कि इस जंग में युक्रेन के कई शहर बरबाद हो गए। रूस के राज़्टपती पुतिन ने दावा किया कि उनकी सेना ने खास रणनीती के तहट युक्रेन की कई पावर ग्रिट को निशाना बनाया जिसकी वज़े से कीव समेथ युक्रेन के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। बारतिय पहलवान ओदित ने किर्गिस्तान में चल रही एशिन रेस्लिंग चैंपिंशिप में 57 किलो वर्ग में सिल्वर मेडल जीत लिया। उन्होंने जापान के पहलवान केंटो यमिया को हराया। इस पत्योगिता के 70 किलो और 97 किलो वर्ग में भी भारतिय पहलवानों ने मेडल जीते। इन दोनों इवेंट में पहलवान अभिमन्यों और विकी ने ब्रॉंज मेंडल हासिल किये। इसके साथ उन दोनों बदमाशों ने भी पिस्तॉल निकाली और लहराते हुए नजर आये। वहाँ एक साथ तीन पिस्तॉलें देखकर उस दुकान का एक कर्मचारी तो अंदर की तरफ भागता दिखाए दिया। अपना बैग काउंटर पर रखा और चुन चुन कर गहने बैग में डालता रहा और उसके दोनों साथी गहने लुटने में उसकी मदद करते दिखे। पुलिस के मताबिक उन्होंने 51 लाक रुपे से ज़्यादा के गहने लूटे और वहाँ से परार हो गए। इन लोगों की जानकारी देने पर पुलिस ने इनाम देने का आलान कर दिया। उदर चीन से बढ़ते तराव के बीच जापान ने दूसरे विश्वयुद के बाद पहली बार समंदर में एरक्राफ्ट कैरियर उतार दिया। इस जंगी जहाज से खतरनाक लड़ा को विमान उडान भर सकेंगे। यानि युद्ध में चीन की सेना को कड़ी टकर देने के लिए जापान ने अपनी कमर कसली। और चीन के घमन को तोड़ने के लिए लहरों के बीच अपना ताकतवर युद्ध पोत तैनात कर दिया। तकि बार बार जंग की धंकी देने वाले चीन को उसके ही जाल में फसा आ जा सके। बताया गया कि दूसरे विश्वयुद्द के बाद ये पहला ऐसा मौका है जब जापान ने समंदर में अपने एरक्राफ्ट कैरियर कागा को उतार दिया। मतलब कि जापान अब चीन की सेना को खुल कर जवाब देना चाहता है। मतलब कि जापान लंबे वक्त से अपने सबसे बड़े दुश्मन चीन को पठकनी देने की तैयारी में जुटा था। इस वीज अमेरिका में एक महिला को 15 महीनों तक कीमो थरपी कराने के बाद पता चला कि उसे कैंसर ही नहीं है। अमेरिका के टेकसस में एक महिला ने डॉक्तरों पर आरोफ लगाया कि उन्हें कैंसर होने की गलत जानकारी दी गए। इतना ही नहीं आरोफ ये भी है कि डॉक्तरों ने उन्हें ये तक कह दिया था कि उनके पास जीने के लिए सिर्फ कुछी महीने बचे हैं। इसके बाद उस महिला को डॉक्तरों ने 15 महीने तक कीमो थरेपी भी दी। लेकिन बाद में एक जांच रिपोर्ट से उस महिला को पता चला कि उसे कभी कैंसर था ही नहीं। चीन से सीमा विवाद सुलजाने पर प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के बयान के बाद चीन के विदेश मंतराले ने भी टिप्पुनी की। चीनी विदेश मंतराले की प्रवक्ता माउन यंग ने भी दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने की बाद कही। हाली में अमेरिकी मैगजीन न्यूज वीक को प्रिधान मंत्री ने एक इंटव्यू दिया था और उसमें चीन के साथ सीमा विवाद तुरंट सुलजाने की बात कही थी भारत के शत्रंज खिलाडी ग्रांड मास्टर डी कुकेश को कैंडिदेट्स टॉर्नमेंट में पहली हार का सामना करना पड़ा इस टॉर्नमेंट के साथवे राउंड में उन्हें फ्रांस के खिलाडी नहरा दिया इस हार के बाद वो इस टॉर्णमेंट की रैंकिंग में दूसरे स्थान पर आ गए उत्तर प्रदेश के प्रियाग राज में एक रेलवे फाटक का बैरियर गिरने से ऐसा हाथसा हुआ कि उसे देखने वालों की इनने दातों तले उंगलिया दबा ले यहाथसा उस वक्त हुआ जब कई लोग उस फाटक के दोनों तरफ से रास्ता पार कर रहे थे और तबी उस रेलवे फाटक पर लगा बैरियर लोगों के उपर गिर गया तस्वीरों में उस फाटक के दोनों तरफ से गाड़ियां गुजरती नजर आई काफी देर तक उस फाटक के बंद रहने की वज़े से वहाँ लंबा जैम लग गया था इस दोरान सड़क के दूसरी तरफ से सामान ढोने वाली एक गाड़ी आती दिखाई थी जैसे ही वो गाड़ी उस फाटक पर लगे बैरियर के करीब पहुंची उसका पिछला इससा उससे टकरा गया टकर लगते ही वो बैरियर एक जटके में वहाँ मौझूद लोगों पर गिर पड़ा लेकिन वहाँ अफरा तफरी तब मच गई जब उस बैरियर के गिरने से एक मोटरसाइकल वाले के सिर पर चोट लग दे वो बैरियर इतनी जोड़ से उसके सिर पर गिरा कि वो जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद वहाँ मौझूद लोग दोड़ कर उसके पास आया और उसे उठाने की कोशिश करते दिखे जब कि कुछ लोग उस बैरियर को उस मोटरसाइकल के उपर से हटाते नजर आए बता गया कि इस हादसे में उस मोटरसाइकल वाले के सिर पर गंभीर चोट आई बेहत खतरनाक युद्द पोत को समंदर में उतारा इससे अमेरिका के घातक लड़ाकू विमानों और हिलिकॉप्स्टरों ने उडान बर कर चीन को चितावनी देने की कोशिश की उसके लावा वहां जापान और दक्षण कोरिया की घातक पन डुबियों और जहाजों ने भी अपना जोर दिखाया और अमेरिका ने दावा किया कि इस सेन्या भ्यास का मकसद चीन को ये बताना था कि वो अमेरिका के किसी भी दोस्त को कमजोर समझने की घलती ना करे अमेरिका पहले भी कई बार इस इलाके में जापान, डक्षन कोरिया और फिलिपीन्स के साथ सैन्य ड्रिल कर चुका है ये समुद्री इलाका डक्षन चीन सागर कहलाता है जिस पर चीन अपना अधिकार होने का दावा करता है और वो यहां किसी और देश की नौसेना के जहाजों को गुसने तक नहीं देता अमेरिका ने दावा किया कि चीन के इसी घमंड को तोड़ने के लिए उसने दक्षन चीन सागर से लगने वाले बाकी देशों के साथ हाथ मिलाया ताकि समंदर में बढ़ती चीन की दादा गिरी पर लगाम लगाई जा सके इस बीच महिंगाई के मोर्शे पर राहत की खबर सामने आई रिटेल महिंगाई दर मार्च में घटकर 4.85 प्रतिशत पर आ गई जो पिछले 5 महिने का सबसे निचला स्तर है वित्तमंतराले की तरफ से जारी आंकडों के मताबिक खाने पीने की चीजों की खीमतों में गिरावट की वज़े से मार्च में रिटेल महिंगाई दर घटी है फरवरी में ये दर 5.09 प्रतिशत पर थी देश के इंडेस्टिल प्रोडक्शन का ग्रोथ रेट फरवरी में बढ़कर 5.07 प्रतिशत हो गया इससे पहले जनवरी में ये दर 3.08 प्रतिशत थी सभी सेक्टरों में हुई बिक्वाली की वज़े से भारतिय शेहर बाजार में कमजोरी देखने को मिली इस दौरान बैंक, हेल्थ केर, FMCG, मीडिया, रियल्टी और और उयलेंड गैस सेक्टर के शेहरों में सबसे ज़्यादा गिरावट रही जिससे बंबे स्टॉक एक्शेंज का सिंसिक 793 अंकों की गिरावट के साथ 74,244 फर बंद हुआ तो निफ्ती 234 संग गिरकर 22,519 के स्थर पर आ गया उदर अमेरिका के फिलडेलफिया में एक रोज पहले ईद के जश्टन के दौरान दो गुटों में हुई गोली बारी की खबर से संसनी फैल गई और उसके बाद भारी पुलिस फोर्स पहां पहुंच गई इस घटना के बाद की जो तस्वीरें सामने आई उनमें लोगों का सामान बिखरा नजर आया बताया गया कि जिस वक्त ये घटना हुई वहाँ एक हजार से ज़्यादा लोग मौजूद थे और इसलिए गोली बारी की आवाज सुनते ही वहां भगड़ मच गई लोग अपना सामान छोड़ कर अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग निकले पुलिस के मताबिक ईद का जश्न मनाने के लिए एक अठा हुए लोगों के बीच अचानक गोली बारी शुरू हो गए और वहां दो गुटों के बीच एक के बाद एक तीस गोलियां चलाए गए उसमें तीन लोग बुरी तरा घायल हो गए फिलहाल फाइरिंग की वज़य साफ नहीं हो पाई लेकिन ईद के जश्न के दोरान हुई इस घटना से वहां संसनी फैल गए मामले की जांच में जुटी पुलिस उस इलाके के लोगों से पूश्ताच करती नज़र आई इस बीच केरल में एरनक रुम जिले के गाउं में हाथी के एक बच्चे का रेस्क्यू करने के लिए वहां धारा 144 लगानी पड़ गई बताय गया कि जंगली हाथियों के जुन से भटक कर हाथी का वो बच्चा आबादी वाले इलाके के नज़दीक पानी से भरे गड़े में गिर गया लेकिन उसे बचाने में वन विबाग के भी पसी ने चूट गए तस्वीरों में दिखा कि हाथी का वो बच्चा पानी से भरे खरीब 15 फीट गहरे गढ़े में फस गया इस दोरान सून्ड की मदद से उसने उपर निकलने के लिए दम लगाया लेकिन गढ़े की गहराई ज्यादा होने की वज़े से उसकी कोशिश नाकाम रही उसने कई बार कोशिश की लेकिन जब उसकोशिश का कोई फायदा नहीं हुआ तो हाथी का वो बच्चा ठक हार कर गड़े में ही बैट गया हाथी के बच्चे के गड़े में फसने की खबर आग की तरह फैल गई उसे देखने के लिए वहाँ लोगों की भीड जमा हो गई सूचना मिनने पर वन विभाग की टीम भी पहुँची लेकिन उसके लिए भी रेस्क्यू ऑपरेशन आसान नहीं रहा क्योंकि हाथी का वो बच्चा गड़े में लगातार घुमता रहा ऐसे में वन विभाग की टीम ने सबसे पहले उस गड़े का पानी कम किया इसके बाद हाथी के उस बच्चे को ट्रैंकुलाइजर की मदद से बेहोश कर दिया गया लेकिन बाहर निकलने के बाद जंगली हाथी का वो बच्चा किसी को नुकसान ना पहुँचा इसके लिए उस इलाके में धारा 144 लगा दी गई बताया गया कि खरीब 24 घंटे तक चले ऑपरेशन के बाद हाथी के उस बच्चे को बुल्डोजर की मदद से सुरक्षित निकाल लिया गया इधर उत्रपदेश के सीतापूर में उस वक्त थड़कम बच गया जब एक मेडिकल स्टोर के मालिक ने एक डॉक्टर पर ही हमला कर दिया आरोप है कि मरीज से शिकायत मिलने के बाद उस डॉक्टर ने उस दुकानदार को उसकी दवा लटा दी और बस इसी बाद पर वो बुरी तरह भढ़ गया और उस डॉक्टर पर हमला कर दिया इससे पहले उस डॉक्टर और उस मेडिकल स्टोर मालिक के बीच बहस होती नजर आए उस वक्त वहां कई लोग भी खड़े दिखाए दिये तभी वो दोनों खड़े हुए और उस दुकानदार ने उस डॉक्टर को धक्का दे दिया पर अटवार करते हुए उस डॉक्टर ने भी उसे जोड से धक्का दे कर पीछे अटा दिया इसके बाद तो उसके सिर पर जैसे भूत सवार हो गया उसने उस डॉक्टर पर घूसों की बरसात कर दी ये देखकर वहाँ खड़े लोग बीच बचाव करने आया और उन दोनों को अलग किया लेकिन इसके बाद भी काफी देर तक उन दोनों के बीच जबानी जंग जारी रही आरोप है कि मेडिकल स्टोर के उस मालिक ने एक मरीज को गलत दवा दी दी थी और जब उस मरीज ने उस डॉक्टर से इसकी शिकायत की तो उसने वो दवा लोटा दी बस इसी बात पर वो गुस्से में आ गया और उसने उस डॉक्टर के साथ मारपीट शुरू कर दी उदर डक्षन कोरिया के दूसरे जसूसी सैटलाइट लांच करते ही किम जॉण उन ने जंग की हुंकार भठ दी मतलब लगातार खतरनाक मिसाइलों का परीक्षन करने वाला उपतर कोरिया अब जंग के मैदान में खुल कर खेलना चाहता क्योंकि उत्तर कोरिया की न्यूज एजन्सी केसी एने के मुताबिक किम जॉंग उन्ने साफ कर दिया कि अब युद्ध का समय आ चुका है। पहले से जादा तयार होकर रहना होगा। ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो किसी भी वक्त दक्षन कोरिया और उसके दोस्तों के खिलाव जंग चेड़ सकते हैं। पर जान से मारने की धमकी दी थी। लेकिन जब उन बदमाशों को रगम नहीं दी गई तो उन्होंने उस आदमी पर हमला कर दिया। अचानक हुई इस घटना से आसपास के लोग दहशत में आ गए। लेकिन बदमाशों की गाड़ियां एक के बाद एक उस आदमी की गाड़ी में टककर मारती रही। आरोप लगा कि उन बदमाशों ने 10 लाग रुपेयों की मांग की थी लेकिन जब उस आदमी ने पैसे नहीं दिये तो उसकी गाड़ी में तोड़ फोड़ की गई। यही नहीं इस दोरान उस आदमी के साथ मारपीट के जाने के भी आरोप लगे। अलंकि पीडित की शिकायत पर पुलिस ने आरोपियों की तलाश तेज कर दी। उस बस तक पहुंच पाएं लेकिन पानी का बहाव इतना तेज था कि उस तक पहुंचने में उनके पसीने चूड़ गए। उस बस तक पहुंच कर उन्होंने उसकी खिड़की से एक रसी बांधी और फिर उसके सारे एक एक कर सभी लोगों को बाहर निकालने में जुड़ गए। महां के रेस्क्यू टीम ने अपनी एक नाव भी उस नदी में उतार दी। कई घंटों की कड़ी मेहनत के बाद आखिर कार उस बस में सवार सभी 51 लोगों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया। इस आदसे के लिए उस बस के ड्राइवर पर लापरवाही कारोब लगाया गया क्योंकि पानी के तेज बहाव के बावजूद उसने उस नदी को पार करने की कोशिश की। और लोग मौजूद दिखे जो आराम से मारपीट देखते रहे तभी उस कार सभार ने विरोध किया और टोपी वाले आदमी को मुक्का मारता दिखाई दिया। कुछ दिर बाद कार सभार के साथ मारपीट करने वाले भी वहाँ से आगे की तरफ जाते दिखे वहाँ उन लोगों ने उस कार सभार को क्यों पीटा इसका पता नहीं चल सका। इस बीच रूस की सेना के साथ जारी जंग के बीच यूकरेन में सैनिकों की संक्या बढ़ाने के लिए विवादा अस्वत कानून को वहां की संसत से मनजूरी मिल गई। अमेरिकी अखबार नियूआक टाइम्स की एक रिपोर्ट के मताबिक जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना में पांच लाग सैनिकों की भरती करना है। कानून को मनजूरी दे दिया। रिपोर्ट के मताबिक इस कानून के तहट सैनिकों की ज्यादा भरती करने के लिए उम्र की सीमा 27 साल से गटाकर 25 साल कर दी गई। इसके लावा भरती होने के बाद किसी भी सैनिक के सेना चोड़ने पर पाबंदी लगा दी गई। मतलब एक बार सेना में शामिल होने के बाद सैनिक सेना से निकलने के बारे में सोच भी नहीं पाएंगे। और अगर किसी सैनिक ने सेना चोड़ने की कोशिश की तो उसे सजा देने का प्रावधान किया गया। दावा ये भी किया गया कि युक्रेन के इस विवादास्पत कानून में इसी तरह के कई और प्रावधान है। पश्चिमी मीडिया ने दावा किया कि जेलिंस्की का मकसद यूकरेन की सेना को मजबूत बनाना और रूस से मुकाबले के लिए पांच लाग सेनिकों की फौज खड़ी करना है। उन्होंने किसी का नाम तो नहीं लिया लेकिन उनका इशारा राहुल गांधी की ही और था क्योंकि उन्होंने उस वीडियो का जिक्र किया जो पिछले साल सावन के महीने में आया था। करके देश के लोगों को चिडाने का काम करते हैं। राहुल गांधी का मतन बनाने का वीडियो करीब साथ महीने पहले सावन के महीने में आया था। और इसमें वो लालु यादव से बिहारी अंदाज में मतन बनाना सीख रहे थे। वहां मीसा भारती भी मौझूद थी। राहुल ने ये वीडियो खुद शेयर किया था और लिखा था कि लालु जी की सीक्रेट रेसिपी और राजनीतिक मसाला। लेकिन राहुल गांदी का सावन के महीने में ये वीडियो आना विवाद का मुद्दा बन गया था और प्रधान मंत्री ने लोगसभा चुनाव के दोरान भी से उठा दिया। इससे पहले नवरात्र के पहले ही दिन तेजस्वी आदव ने मचली खाने का वीडियो शेयर किया था। अपना नौनवेग खाना वीडियो दिखा दिखा करके लोगों की भावनाओं को जोट पहुचा करके इसको खुश करने का खेल कर रहे हो। यानि पहले मचली पर सियासत गर्माई फिर संत्रे पर राजनीती हुई और अब मटन भी मुद्दा बन गया। क्योंकि पी-म ने सावन में राहुल के मटन बनाने और तेजस्वी के नवरातर पर मचली खाने के वीडियो पर कॉंग्रेस और आरजेटी को घेरा। यानि इस चुनाव में मटन मचली भी चुनावी मुद्दा बन गया। और इसी बात पर मतुरा सीट से निर्दलिय पित्याशी शिखा वर्मा भढग गया। और सीधा उस अधिकारी से भिड़ गई जिसने गाड़ी रोकी थी। अधिकारीों ने बताये कि इन गाड़ीों को ज़्यादा देर के लिए नहीं रोका गया बलकि चुनाव आयोक के निर्देश के मुताबिक इनका वीडियो बनाय जा रहा था और इसी लिए उन्हें थोड़ी देर के लिए रोका गया। इसी बात पर शिखा वर्मा और उनके समर्थक भड़क गए। नारेबाजी के बीच शिखा वर्मा अधिकारियों से ही उलच पड़ी। अधिक अब्दुलमतीन ताहा और मुस्वर हुसैन शाजब सुरक्षा एजेंसियों को चक्मा देने के लिए एक ऐसे लॉज़ में छिपे थे जहां पैचान पत्र देने की जरूवत ही नहीं थी। मतलब वो दोनों हर हाल में अपनी पैचान छिपाने में जुटे थे। हाला कि अनाईये की टीम ने दोनों को पश्चे मंगाल के पूर मेंधनी पूर के दीगा से गिरफतार कर लिया। के दीगा से गिरफतार करने की जानकारी दी। एनाईये के सूत्रों के मताबिक दोनों आरोपी वहाँ एक छोटे से लॉज़ में चिपे हुए थे। वो ऐसा लॉज़ था जहां उन्हें कोई पहचान पत्र देने की जरूरत नहीं थी। एनाईये के सूत्रों बताते हैं कि उन्होंने ऐसा इसलिए किया था ताकि उनकी पहचान किसी भी कीमत पर उजागर ना हो सके। एनाईये के सूत्रों के मताबिक सुरक्षा एजिंसियों को चक्मा देने के लिए दोनों लगातार अपना ठिकाना बदल रहे थे। और वो ऐसा लॉज या ऐसे गेस्ट हाउस को चिपने के लिए चुनते थे जहां उन्हें अपने बारे में कोई जानकारी या फिर दस्तावेश देने की जरूरत ना हो। आलांकि उनकी तमाम चालाकियों के बाद भी एनाईये ने उन्हें ढूंड निकाला। नाईये ने दावा किया कि मुसवर हुसैन शाजब ने ही रामेश्वरम कैफे में विस्फोटक रखा था और अब्दुलमतीन ताहा ने धमाके की पूरी साजिश रची थी। मतलब नाईये ने अब्दुलमतीन ताहा को बेंगलूरू बंबलास्ट का मास्टर माइंड बताया। मेश्वरम कैफे में धमाका करने के बाद सही दोनों फरार थे। पिछले महीने की 23 तारिक को एनाईये ने धमाके के मुख्य संदिक्द के तौर पर दोनों की पैचान की थी। एनाईये के सूतरों के मताबिक दोनों की पैचान एक टोपी से की गई थी। क्योंकि जांच के दौरान रामेश्वरम कैफे से थोड़ी दूरी पर जांच अधिकारियों को एक तोपी मिली थी जिसे उसने चन्नाई में खरीदा था सूत्रों का दावा है कि एक मार्च को रामेश्वरम कैफे में बम रखने के दौरान मुसफिर हुसेन शाजिब ने वही टोपी पहनी थी जो एनाईए को रेस्टरांट के पास से मिली थी सूत्रों बताते हैं कि जांच के दौरान ये पता चला कि चन्नाई में उस तरह की टोपी के सिर्फ चार सो पीस ही बेचे गए थे और इसके बाद एनाईए की टीम ने चन्नई के उस ंवाके के सीसितीवी खंगाल ने शुरू किये जिस इलाके में संदिक ताहा ने टोपी खरीदी थी एनाईए के सूत्रों के मताबे कई दिनों की मेहनथ के बाद जांच अद्ड़कारियों को एक विडियो में अब्दुलमतीन ताहा दुकान से टोपी खरीदता हुए दिखाई दिया था और सूत्र बताते हैं कि ताहा की उसी टोपी का इस्तमाल धमाके के दिन शाजिब ने किया था NIA के सूत्रों का दावाए कि उस टोपी में जांच अधिकारियों को बाल मिले थी फोरेंसिक जांच के बाद ये पता चला था कि धमाके की दिन टोपी को ताहा ने नहीं बलकि मुझफिर उसेंच शाजिब ने चेहरा चिपाने के लिए पैना था बाद में शाजिब के घरवालों को उसका CCTV वीडियो दिखाय गया था जांच एजिंसियों के मुताबिक धमाका करने के बाद ताहा और शाजिब कुछ दिनों तक चिन्नई के एक इक इलाके में भी छिपे हुए थे लेकिन पकड़े जाने के डर से थोड़े दिनों के बाद दोनों वहां से भी निकल गए थे इसलिए दोनों की तलाश में NIA ने करनाटक और तमिलनाड समेथ कई राज्यों में छापे भी मारे थे इसके बाद 29 मार्श को दोनों पर 10-10 लाग रुपे का इनाम रखा गया था ताकि किसी भी तरह बेंगलूरू ब्लास्ट के इन दोनों संदिक्टों तक पहुँचा जा सके आलनकि सबूतों को जोडते हुए NIA ने दोनों संदिक्टों को पश्चिम मंगाल के पूर्व मिधनिपूर से गिरफतार कर लिया लेकिन रामे श्रम कैफे बलास से जुड़े दोनों संदिक्टों के पश्चिम मंगाल से गिरफतार किये जाने पर सियासी घमासान चड़ गया क्योंकि दोनों की गिरफतारी के बाद बीजे पी नेता अमित मालविये ने ममताब एनरजी पर निशाना सादते हुए पश्चिममंगाल को आतंकियों के लिए सुरक्षित पनागा बता दिया और बगाईडा उन्होंने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट भी डाल दी इसके बाद सोशल मीडिया पर अमित मालविये और पश्चिमंगाल पुलिस में वार छिड़ गे मंगाल पुलिस ने अमित मालविये के दावे को जूटा बता दिया लेकिन इस मुद्दे में सियासी तड़का तब लगा जब पश्चि मंगाल के मुख्यमंतरी मम्ता बेनरजी ने अमित मालविये के बहाने बीजेपी और केंदर की नरेंदर मोधी सरकार पर जोड़दार हमला बोल दिया घमसान तब शुरू हुआ जब नाईये ने पश्चि मंगाल के पूर्व मिन्निपूर के दीघा से ब्लास्ट के दो संदिक मुसफ्विर उसेन शाजिप और अब्दुलमधीन ताहा को किरफतार किया इस उपरेशन में एनाईये के साथ पश्चि मंगाल की पूलिस भी शामिल रही इसी के बाद अमित मालविये ने ममता बेनरजी पर निशाना सादते हुए अपनी एक पोस्ट में पश्चि मंगाल को आतंकियों का घर बता दिया यही नहीं बीजेपी ने करनाटक की कॉंग्रेस सरकार पर भी हमला बोला सोशल मीडिया पर एक पोस्ट के जरीए बीजेपी ने आरोप लगाया कि करनाटक में कॉंग्रेस की सरकार बनने के बाद आतंकियों को खुली छूट मिल गए इदर दिल्ली शराब गोटाला मामले में बीरेस नेता के कविता को राव जेविन्यू कोट ने तीन दिन की CBI रिमान में भेज दिया आलगि CBI ने कोट से उनकी पांच दिन की कस्टडी मांगी थी के कविता पहले ही इस केस से जुड़े मनी लॉंडरिंग के मामले में तेहार जेल में बंध है दिल्ली के पूर्व उपुमुखे मंतरी मनीश रिसोधिया की अंतरिम जमानत अरजी पर राउजेविन्यू कोर्ट 20 अपरेल को सुनवाई करेगी इससे पहले मनीश रिसोधिया ने लोगसबा चुनाव में प्रचार करने के लिए कोर्ट से अंतरिम जमानत की मांग की उन्होंने दलील दी कि वो अपनी पार्टी के बड़े नेता हैं ऐसे में उन्हें चुनाव प्रचार करने की इजाज़त दी जाए सुत्रों के हवाले से खबर है कि बीजेपी का संकल पत्र रविवार को जारी होगा खबरे के इस मौके पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, बीजेपी अध्यक्ष जेपी नडड़ा, ग्रिह मंतरी अमिट शाह और रक्षा मंतरी राजनाज सिंग भी मौझूद होंगे उदर लोगसभा चुनाव से पहले टी-मसी विधायक हमीदुल रह्मान ने बंगाल की विबक्षी पार्टियों के कारेकरताओं से खुल कर बोल दिया कि 26 अप्रेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद इस मामले पर बंगाल का सियासी पारा चड़ गया मगब बीजेपी भड़क गई और इस मामले की शिकायत चुनाव आयोक से करने का फैसला किया विवाद टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान की बंगाल के रायगंड से हुई एक चुनावी सभा से शुरू हुआ और इस चुनावी सभा में उन्होंने विरोधियों को खुले आम धमकी दे डाली बीजेपी नेता शुवेंदु अधिकारी ने हमीदुल रह्मान के बयान का वीडियो भी शेयर किया और इस वीडियो में उन्हें विपक्षी पार्टी के कारकरताओं को बोलते हुए सुना गया कि 26 अपरेल के बाद उन्हें बंगाल पुलिस के साथ ही रहना है इसके बाद बीजेपी ने भी आव देखाना थाओ और टीमसी विधायक हमीदुल रह्मान के बयान की शिकायत चुनाव आयोग से करने का फैसला कर लिया बीजेपी नेता शुबेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोग से तुरंत इस मामले पर संग्यान लेने की मांग की क्योंकि टीमसी विधायक ने विरोधियों को धमकाया बंगाल की रायगंज लोगसभा सीट पर 26 अपरेल को मत्तान होना है और हमीदुल रह्मान रायगंज के उत्तर दिनाशपूर विधानसभा क्षेतर से विधायक है और इसलिए उन्होंने 26 तारिक को केंद्रिय सुरक्षा बलके रायगंज से जाने का जिक्र करते हुए ऐसा बयान दिया इसके बाद बंगाल में सियासी बवाल मच गया और बंगाल में 2019 के लोगसभा चुनाव के बाद हुई हिंसा का जिक्र होने लगा क्योंकि पिछली बार के मतदान के बाद बसिरहाट और जादवपुर जैसी लोगसभा सीटों पर बीजेपी और टीमसी कारकरताओं के बीच हिंसक जड़प हो गई थी इधर दिल्ली सरकार में मंतरी आतिशी ने जैसे ही दिल्ली में राष्टपती शासन लगाया जाने का डर जताया दिल्ली की सियासत में भूचा ला गया आतिशी ने सुत्रों से मिली जानकारी के आधार पर यारोब लगाया कि बीजेपी ने दिल्ली में राश्टपती शासन लगाने के लिए साजिश रची और उन्होंने ये दावा भी कर दिया कि BJP राष्टपती शासन के जरिए दिल्ली को अर्विन्प केजरिवाल और आम आधमी पार्टी से चीनना चाती है। उन्होंने आशंका जताई कि दिल्ली में जल्द ही सरकार को भंग करके राष्टपती शासन लगाया सकता है। अलंकि बीजेपी ने नारोपों को बेबुनियाद बताते हुए उल्टा आतिशी को ही कटगरे में खड़ा कर दिया। बीजेपी नेता मनोश तिवारी ने दावा किया कि आतिशी इस तरह की बयान बाजी करके दिल्ली में केजरिवाल सरकार की नाकामियों पर परदा डालने की कोशिश में तुटी हैं। लेकिन इस सियासी उठापटक के बीच आतिशी के इस नए आरोप ने दिल्ली की सियासत में नई बहस छेड़ दी। केजरिवाल को टाल गए। उसके वारे में पार्टी आप अपने बात चीट के लिए। अंजे सिंग ने अर्विन केजरिवाल की गिरफतारी के बाद आमादमी पार्टी के कई सांसदों के गायव रहने के सवाल को टाला। तो वहीं दूसरी और पार्टी के राज्यसबा सांसद, संजीव अरोडा, विक्रम जीत सिंग साहनी और संदीप पाठक सुनीता केजरिवाल से मिलने पहुंच गए। इस मुलाकात की तस्वीरें भी आएं और पोस्ट में सुनीता केजरिवाल की तारीफ की गई। की कोशिश करते दिखे तो कुछने कार के दर्वाजों और किड्कियों में हाथ मार कर उन्हें खुलवाने की कोशिश की। वदर्शन कर रहे उन लोगों की तादाद इतनी ज्यादा थी कि हंसराज हंस के सुरक्षा कर्मियों के तो हाथ पैर फूल गए। इसके बाद वहां मौझूद पंजाब पुलिस के जवानों ने मुर्चा समहला और उन किसानों को धक्के दे कर वहां से अलग किया। इससे हुआ ये कि जिस गाड़ी में हंसराज हंस बैठे थे उससे तो वहां से निकाल दिया गया लेकिन उनके काफले की एक दूसरी गाड़ी वहीं फस गए। ने दिल्ली के बजाए पंजाब के फरीद कोट से अपना उम्मीदवार बनाया है। इस बीज बिहार में नितीश कुमार ने एक रैली को संबोदित करते हुए तेज़स्वी यादव को जूटा बता दिया। बिहार के नवादा में एक रैली को संबोधित करते हुए मुख्यमंतरी नितीश कुमार पूर्व उप्व मुख्यमंतरी तेजस्वी यादव पर भढ़क गए केरल की तिरुवनंत पुरम सीट से कौंगरेस उम्मीदवार शेशी थरूर ने बीजेपी प्रत्याशी राजीव चंदरशेकर के मानहानी नोटिस का जवाब दिया शेशी थरूर ने राजीव चंदरशेकर के खिलाव जूटे आरोप लगाने से इनकार कर दिया और उनसे बयान वापस लेने और माफी मांगने की मांग कर दी यही नहीं शेशित हरूर ने अपनी मांगों को नजर अंदाज करने पर कानूनी कारवाई की चितावनी भी दी पेंगलोरू में पीने के पानी की कमी का मुद्दा लोकसभा चुनाव से पहले गरमा गया वहां के कई लाकों में ये समस्या इतनी बढ़ गई कि एक हाउसिंग सोसाइटी ने तो लोकसभा चुनाव के बहिशकार का एलान कर दिया अजरेल के बीच बहुत बड़ी जंग छिडने की आशनका जताए गए अमेरिकी अख़वार दे वॉल स्रीट जनल के मताविक अगले 24 से 48 घंटे के अंदर इरान अपने कटर दुश्मन इसरेल पर बड़ा हमला कर सकता है अमेरिका के अख़वार के इस खतरनाक दावे के बाद पूरी दुनिया में खलबली मच गई इसरेल और अमेरिका की सेनाएं अलर्ट मोड में आ गई क्योंकि दिवॉल स्रीट जनल की एक रिपोर्ट में दावा किया गया कि इरान ने इसरेल के उत्तर या दक्षण में सीधे हमले का प्लैन तयार कर लिया मतलब एरान और इसरेल के बीच खुली जंग का काउंडाउन शुरू हो चुका है क्योंकि सीरिया में अपने दूतावास पर हमले के बाद से ही इरान बदले की आग में चल रहा है इरान लगातार ये धंकी दे रहा है कि दूतावास पर हमले का बदला वो लेकर रहेगा इरान के मीडिया के मताबिक उसकी सेना ने इसरेल से बदले के लिए कई विकल्प तयार कर लिए खबरों के मताबिक एरान अपने दूतावास पर हुए हमले का बदला लेने के लिए इसराइल के किसी दूतावास को निशाना बना सकता है या फिर उसकी सेना और खुफिया एजंसियों के ठिकानों पर बारूद बरसा सकता है और अगर उसने ऐसा किया तो इसराइल भी पलटवार करने में देर नहीं करेगा खबरों के मताबिक इरान की धंकियों को देखते हुए इसराइल की सेना पहले से ही जंग की तैयारी में जुट गई थी ब्लूमबग की रिपोर्ट के मताबिक एक एक अपरेल को सीरिया की राजधानी दमिश्च में अपने दूतावास पर हमले के तुरंट बाद ही आई आर जीसी एक्शन में आ गई थी क्योंकि ब्लूमबग की रिपोर्ट के मताबिक आयार जीसी के अफसरों ने दो अपरेल को ही इरान के सुप्रीम लीजर आयातुला अली खामनई से मुलाकात की थी और उस मुलाकात में आयार जीसी नोंने इसराइल पर हमले के पूरी प्लैनिंग समझाई थी पस्चिमेशा से लेकर यॉरप के कई देशों में अलर्ट घुशित कर दिया गया अमेरिका ने भी अपनी सेना को अलर्ट मोट पर रखा जहां एक छोटी सी चिंगारी पूरी दुनिया को तबहा कर सकती है इसी विज़े से फ्रांस अमेरिका जर्मनी और इंग्लेंड ने अलर्ट जारी कर दिया 24 से 48 घंटों में जंग शुरू होने के आशंका के बीच भारत सरकार के विदेश मंत्राले ने नागरिकों को इरान और इस्राइल ना जाने की सला दी इरान और इस्राइल गए हुए भारतिय नागरिकों को विदेश मंत्राले ने वहां मौझूद भारतिय दूतावास से संपर्क करने की भी सला दी जबकि फ्रांस ने अपने नागरिकों को इस्राइल, इरान और लेबनान से दूर रहने को कह दिया ब्रिटन ने अपने नागरिकों को तुरंत इस्राइल छोडने के निर्देश दे दिये बश्चिमेश्या में साओधिय अरब ने भी अलर्ट जारी कर दिया मतलब एक नई जंग की दस्तक से पहले दुनिया अलर्ट हो गई इस्राइल के मीडिया के मताबिक एरान के हमले की धंकियों के बीच प्रधान मंतरी बनिमिन नितनियाहू ने वहां के सेना प्रमुक से मुलाकात की और तैयारियों का जाइजा लिया खबरों के मताबिक नितनियाहू ने मुसाद के टॉप एजिन्ट को भी पूरी तरह सक्रिय कर दिया यानि इरान के हमले का जवाब देने के लिए इसरेल भी पुखता तैयारी में जुट गया इसरेल के मीडिया के मताबिक सीरिया में इरान के दूतावास पर हमले के बाद इसरेल ने अपने GPS नाविगेशन सिस्टम को भी बंद कर दिया था माना जा रहा है कि इरान की गाइड़न मिसालों के हमलों को रोकने के लिए इसरेल की फौज ने ये कदम उठाया ये खास तरह का धांचा होता है जो बंओ के हमले से सुरक्षा देता है इसरेल से इरान की दूरी करीब 2300 किलो मीटर है दोनों देशों के बीच इराक, सिर्या और जॉर्डन जैसे देश मौजूद है किसी जमाने में दोनों देशों के बीच गहरी दोस्ती थी लेकिन हालात बदले तो इरान और इसरेल एक दूसरे के कट्टर दुश्मन बन गए क्योंकि इरान ने हमेशा हमास और हिजबुला जैसे संगठनों का सहारा लेकर इसरेल को निशाना बनाया जबकि इसरेल ने सीधे तौर पर इरान के ठिकानों पर कई बार हमले किये लेकिन इस बार अगर इरान सीधे इसरेल को निशाना बनाता है तो ये जंग पूरे पष्चिमेशिया में फ्हल सकती है और इसके नतीजे बेहत खतरनाक हो सकते है और पूरा पश्चिमेशिया जंग की आग में जुला सकता है इसरेल और अमेरिका की तैयारियों और तेवरों के बीच इरान के सुप्रीम लीडर आयतल्ला अली खामनाई ने दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ एक जुट होने को कह दिया और गाजा में इसरेल के हमलों का जिकर करते हुए एक बार फिर दुनिया भर के मुस्लिम देशों से इसरेल के खिलाफ हुंकार भरने की अपील की आयताला अली खामनाई ने मिसलिम देशों को सुझाभ दिया कि इसरैल को अलक ठलक करने के लिए सभी देशों को उस से अपने सभी प्रकार के संबन्द तोड़ लेने चाहिए और इस बार तो मामला खुद उनके दूतावास पर हमले से जुड़ा है इस बीच कतर और कुएत ने अमेरिका को ये बता दिया कि वो इरान के खिलाव जंग के लिए अपने इलाके और ठिकानों का इस्तमाल नहीं करने देंगे इस कदम को भी मुस्लिम देशों की एक जुटता के तोर पर देखा जा रहा है क्योंकि अमेरिका इरान के साथ तनाव के इस माहौल में पूरी तरह खुल कर इसरेल के साथ खड़ा दिखाए दिया लडाकों ने इसरेल में घुसकर ऐसे हमले को अंजाम दिया था जिससे पूरी दुनिया दहल गई थी हमास के लडाकों ने सैक्ड़ों लोगों को गोली मार कर मौट के घाट उतार दिया था और करीब धाई सो लोगों को बंधग बनाकर अपने साथ घाजा ले गए थी इसरेल ने या रोप लगाया था कि हमास ने उसकी जमीन पर ये हमला इरान के इशारे पर ही किया था हालाकि इरान ने इससे पूरी तरह इंकार किया था लेकिन साथ अक्टूबर को इसरेल पर हमास के हमले के बाद इरान में जमकर जश्ण मनाए गया था और उसी जश्ण ने इसरेल के लोगों के कलेजे में आग लगा दी थी इरान पहले से ही इसरेल का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता रहा लेकिन हमास की जंग के बाद तो ये दुश्मनी अपने चरम पर पहुंच गए और हमास और इसरेल की जंग के छे महीने होने के बाद अब ऐसा लग रहा है कि इरान और इसरेल में भी जंग छिड नहीं वाली है इसी बीच अमेरिका के विदेश मंत्री आंजनी बलिंकिन ने साओधी अरब, चीन और तुर्की से इरान को हमला ना करने के लिए मनाने की अपील की इस बीच वायू सेना के एक रेस्क्यू ऑपरेशन की वज़े से सेना के एक जवान के कटे हुए हाथ को आसानी से जोड़ा जा सका बारतिय वायू सेना की मुस्तेदी की वज़े से सेना के एक जवान के हाथ की सरजरी समय रहते मुमकिन हो पाई दिल्ली में सेना के अस्पिताल में उस जवान के कटे हुए हाथ को समय रहते चोड़ दिया गया इसकी जानकारी वायू सेना ने खुद सोशल मीडिया के जरिये दी बताय गया कि लटाक के ले में हुए एक हादसे में उस जवान का हाथ कट गया था उसके बाद महस चार गंटे में उसे वायू सेना की मदद से दिल्ली पहुचा दिया गया प्रिधान मंतरी नरेंद्र मोदी ने जम्मू कश्मीर के उदंपुर में एक रैली के दौरान एलान किया कि जम्मू कश्मीर को जल्द राज्ज का दर्जा दिया जाएगा केंद्रिय मंतरी राजनाथ सिंग ने एमर्जनसी की एक घटना का जिकर कर कॉंग्रेस पर निशाना साधा उन्होंने आरोप लगाया कि उन्हें अपनी मां के अंतिम संसकार में शामिल होने के लिए परोल तक नहीं मिल सकी थी उतर लोगसबा चुनाव में मायवती के भतीजे आकाश आनंद बीएसपी का चेहरा बन गए उन्होंने पार्टी के प्रचार की कमान अपने हाथ में ले ली दुआधार रैलियां की आकाश आनंद बीएसपी के नैशनल कोडिनेटर है लेकिन उन्हें मायवती का उत्तरा दिकारी भी माना जाता है और इसलिए उन्होंने इन चुनावों में ताबर तोड रैलियां की आकाश आनंद की रैलियों में जुटे लोगों में उन्हें देखकर जोश भर गया उनों उनके समर्थन में नारे भी लगाए और आकाश शानद के भाशन के दोरान तालियां भी बजाएं माना जा रहा है कि BSP ने अपनी सियासी जमीन को पहले जैसा मजबूत करने के लिए आकाश शानद को मैदान में उता रहा है और इसलिए आकाश आनंद ने मतुरा की रैली में बाबरी मस्जिद का जिक्र छेड़ दिया और मुस्लिम मदद्दताओं को अपने फाले में लाने की कोशिश की उनकी सरकार ने राम मंदिर बनाया साथियो राम मंदिर कोई जस्टिफिकेशन नहीं है अपनी रैलियों में आकाश ने आकरामक तेवर दिखाते हुए सभी विरोधियों पर हमला किया समाजवादी पार्टी पर तो वो जम कर बरसे 2019 के लोगसबा चुनाव में समाजवादी पार्टी और बीएसपी का गडबंधन था लेकिन 2024 के चुनाव में दोनों पार्टीों के रास्ते अलग हो चुके क्योंकि अखिलेश यादव और कॉंग्रेस साथ चुनाव लड़ रहे हैं और अपनी रैलियों में समाजवादी पार्टी के खिलाफ मुर्चा खुल दिया आकाश आनंद यही नहीं रुके बल्कि उन्होंने ये भी संकेत दिया कि समाजवादी पार्टी और बीएसपी दोबारा साथ नहीं आएंगे वैसे आकाश आनंद ने अपनी रैलियों में बार बार मायवती का नाम लिया लेकिन उनके तेज दर्रार अंदाज ने ये संकेत दे दिये कि इस बार के चुनाव में वो ही बीएसपी का चेहरा है क्योंकि पिछले कुछ दिनों में आकाश आनंद ने तावर तोड रैलियां किया आकाश आनंद ने इस चुनाव में अपनी पहली रैली यूपी के बिजनौर में की थी बार फिर चंद शेकर आजाद पर हमला किया और उन्हें बहरूपिया बोल दिया आपके बीच में जो बहरूपिये हैं वो किस तरह आप लोगो पुद उम्गरा करने काम करते हैं इसे पहले नगीना की अपनी रैली में आकाश आनंद ने चंदरशेकर का काम करने का पूरा तरीका ही बता दिया था कि वो PSP के युवा समर्थकों को गलत रास्ते पर ले जा रहे हैं यानि आकाश आनंद पर दोहरी जिम्मेदारी आ गई पहला वो चुनाम में पार्टी का चेहरा बने और दूसरा उन्होंने BSP का विकल बनने की कोशिश में जुटे चंदरशेकर की सियासी चाल फेल करने की कोशिश की और BSP को पुराने तेवरों में लाने की कोशिश में जुट गए इससे पहले उन्होंने राहूल गांदी पर तंस कसा था और अब उनके इस बयान ने भी हिमाचल की राजनीति में संचनी मचा दी क्योंकि उनके निशाने पर था हिमाचल प्रदेश के कॉंग्रेस नेता विक्रमदित्य सिंग का परिवार कंगना रनौत ने आरोब लगाया कि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्य सिंग और उनके परिवार ने हमेशा हिमाचल प्रदेश को अपनी बपोती समझा आलंकि विक्रमदित्य सिंग ने भी इसका जवाब देने में देर नहीं की उन्होंने दावा किया कि कंगना रनौत ने नीजी हमले कर हिमाचल की राजनीति का माहौल बिगाडने की कोशिश की कंगना रनौत ने विक्रमदित सिंग के जरिए कांग्रेस की परिवार वादवाली छवी को निशाने पर लिया ऐसा इसलिए क्योंकि राज परिवार से आने वाले विक्रमदित्र सिंग, हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्य मंतरी वीर भद्र सिंग और प्रतिबा सिंग के बेटे हैं उनके पिता राजा वीर भद्र सिंग पांच बार हिमाचल प्रदेश के मुख्य मंतरी रहे और उनकी माँ प्रतिबा सिंग, हिमाचल कॉंग्रेस के अध्यक्ष और मंडी लोकसबा सीट से मौजूदा सांसद भी है और अटकले हैं कि उनके परिवार के दबदबे की वज़े से इस बार मंडी से कॉंग्रेस विक्रमधित्ति सिंग को मैदान में उतार सकती है उदर गैंक्सर मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने भी जेल में जहर दिये जाने की आशंका जाहर की गैंक्सर मुक्तार अंसारी के बेटे अबास अंसारी ने गाजिपुर की कोट से अपनी सुरक्षा की गोहर लगाई खबरे की कुछ दिनों पहले कोट में एक मामले की सुनवाई के दोरान उनके वकील की तरफ से कोट में अपील की गई त। इसकी जानकारी अब सामने आई। खबर है कि अब्बास अंसारी ने आरोब लगाया कि काजगन जेल में उनकी सुरक्षा पुक्ता नहीं है और उनके खाने में जहर भी मिलाये जा सकता है नैशनल कॉन्फरेंस के उपाध्यक्ष और जम्मु कश्मीर के पूर्व मुख्य मंतरी उमर अब्दुल्ला जम्मु कश्मीर की बारमुला लोगसभा सीट से चुनाव लड़ेंगे नैशनल कॉन्फरेंस के अध्यक्ष फारुक अब्दुल्ला ने ये एलान किया जम्मू कश्मीर की पांच लोगसभा सीटों पर कॉंग्रेस और नैशनल कॉंफरेंस मिलकर चुनाव लड़ रही है समाजवादी पार्टी ने उत्रप्रदेश की कौशामबी और कुशीनगर लोगसभा सीट के लिए अपने उम्मीदवारों की घोशना कर दी पार्टी ने सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर अपने दो उम्मीदवारों की लिस्ट शेयर की जिसके मताबिक कुशामबी से पुशबेंदर सरोज और कुशीनगर से अजयर प्रताफ सिंग और पिंटू सैंथवार को प्रत्याशी बनाए गया बिहार के सुपॉल में नौवी क्लास में बच्चों के दाखिले को लेकर लागू किये गए नए नियम के खिलाफ चात्रों ने सड़क जैम कर दिया नए नियम के मताबिक चात्रों को उन स्कूलों में दाखिला लेना जरूरी होगा जो स्कूल उनके पंचायत के तहट आएंगे लेकिन परिशानी यह है कि कई स्कूल कुछ गाओं से बेहत दूर है और शिक्षा विभाग के इसी नियम के खिलाफ नौमी क्लास में पढ़ने वाले बच्चों ने हाईवे जैम कर दिया वहां से जो वीडियो सामने आया उसमें कई बच्चे एक दूसरे का हाथ पकड़कर सड़क पर धरना देते दिखाए दिये गाड़ियों को रोकने के लिए हाईवे पर जाड़ियां और लकनियां रखी निजर आई बच्चों के इस विरोध प्रदर्शन की वज़े से वहां जैम जैसे हालात बन गए घटना की जानकारी मिलते ही वहां पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारी पहुंच गए उन्होंने बच्चों को समझाने की कोशिश की लेकिन धरने पर बैठे बच्चे सड़क से उठने के लिए तयार नहीं हुए बताया गया कि आठवी क्लास में पढ़ने वाले बच्चे जब पास के स्कूल में नौवी के दाखले के लिए पहुंचे थे तो उन्हें दूसरे स्कूल में जाने के लिए कहा गया जो वहां से कई किलोमीटर दूर है करीब एगंटे तक बच्चों का सड़क पर विरोध प्रदर्शन जारी रहा अलंकि बाद में पुलिस और शिक्षा विभाग के अधिकारियों ने बच्चों को पास के स्कूल में दाखला देने का भरोसा देकर प्रदर्शन खत्म करवा दिया इस बीच मौसम विभाग ने अगले तीन दिनों के लिए उत्तर भारत के राज्यों के लिए बारिश और बर्वबारी का अलर्ट जारी कर दिया दिल्ली और उसके आसपास के अलाकों में 13-15 अप्रेल के दौरान हल्की से भारी बारिश का नुमान जताए गया जबकि पहाडी राज्यों में बारिश के साथ बर्वबारी की भी चेतावनी जारी की गई मौसम विभाग के अलर्ट के मुताबिक दिल्ली अन्सियार समेथ 14 राज्यों में 13-15 अप्रेल के दौरान तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है इन में उत्तरप्रदेश, मद्ध्रदेश, राजिस्थान, पंजाब, चत्तीजगर, बिहार और जार्खन शामिल है इनके लावा तिलंगाना, केरल, करनाटक, आंध्रप्रदेश, उडिशा और तमिलनाड में भी बारिश की संभावना जताए गई मौसम विभाग ने मद्ध्रदेश के 36 जिलों के लिए आंधी और बारिश का रेड अलर्ट जारी किया जिफकि उत्तरप्रदेश के 13 और पिहार के 9 जिलों में तेज हमाओं के साथ बारिश का अनुमान जताए गया लेकिन मौसम विभाग के अलर्ट से पहाड़ी राज्यों की मुसीबत बढ़ गई क्योंकि अनुमान जताया गया कि 13 से 15 अपरेल के बीच जम्मु कश्मीर, लद्दाक और इमाचल प्रदेश में भारी बर्फबारी और बारिश हो सकती है दूसरी तरफ मौसम विभाग ने करनाटक और आंदर प्रदेश के तटिये इलाकों में हीट वेव की भेविश्वानी कर दी इन सब के बीच विधान मंत्री मोदी ने गर्मी के मौसम पर एक बैठक की इसमें उन्होंने सरकार की तरफ से उठाए गई तयारियों का जाएजा लिया और राज्यकी सरकारों के साथ मिलकर काम करने के निड़ेश दिये गैंग्स्टरों और आतंकियों के खिलाव चलाय जा रह LGBTQ awareness पिछले साल जुलाई में रमंदीब सिंग को बगोडा गोशित कर दिया था। भारत ने अफगानिस्तान की तालिबान सरकार के उस फैसले का स्वागत किया जिसमें वहां रहने वाले हिंदू और सिक्समुदाय के लोगों को उनकी जमीने वापस करने की बात कई गई गई थी। कुछ रोज पहले तालिबान ने ऐलान किया था कि वहां जल्द ही अल्ब संखिकों को उनकी जमीने लोटा दी जाएंगी। तालिबान के मताबिक इन जमीनों पर पहले की सरकार के कुछ नेताओं ने कबजा कर लिया था। चंडिगड के तीन आईएस अधिकारियों पर फ्रांस की राजधानी पैरिस में फिजूल खर्ची कर लाखों रुपए बरबात करने के आरोफ लगे। चंडिगड के डिरेक्टर जनरल अफ ऑडिट की रिपोर्ट में ये बात सामने आई। बताया गया कि ये तीनों आईएस अधिकारी 2015 में पैरिस की यात्रा पर गए थे और आरोफ लगे कि ये तीनों अधिकारी पैरिस के महंगे हुटलों में रुके और बिजनस क्लास में उन्हें यात्रा की इधर राहूल गांधी को निकम्मा कहने वाली केंद्रिय मंत्री स्मृती इरानी पर कॉंग्रेस राशन पानी लेकर चट पड़ी। इसके बाद यूपी कॉंग्रेस के अध्यक्ष अजेर राय ने स्मृती इरानी को जवाब देने में देर नहीं की। सुत्रों के मताबिक केरल की वाइनाट सीट पर वोटिंग के बाद कॉंग्रेस अमेठी से राहूल की दावेदारी का ऐलान कर सकती है। और अगर ऐसा हुआ तो एक बार फिर 2019 की तरह राहूल गांधी और स्मृती इरानी के बीच मुकाबला होगा। माना जा रहा है कि इसी वज़े से स्मृती इरानी लगातार राहूल गांधी पर हमलावर नजर आईं ताकि इसका फाइदा उन्हें अमेठी के लोगसवा चुनाव में हो सके। उधर मद्रदेश में कमलनाथ के खिले यानी चिंदवारा में वोटिंग से एक फथे पहले बीजेपी ने बड़ा खेल कर दिया। इस बार बीजेपी ने कमलनाथ के कुरीबी और चिंदवारा के किसानेता अमिज सकसेना को अपने पाले में कीच लिया। उनके अलावा मद्धिप्रदेश के दो विधायक भी कॉंग्रिस का साथ छोड़ कर बीजेपी में शामिल हो गए और अपने साथ कई कारेकरताओं को भी लेकर आए इसे कमलनाथ के लिए बड़ा जटका माना गया क्योंकि बीजेपी में आए अमिट सक्सेना का चिंदवाडा में अच्छा खासा दबदबा माना जाता है और उन्हें अपने खेमे में शामिल कर बीजेपी ने कमलनाथ को गेरने का एक और ताओं चल दिया इससे पहले चिंदवाडा में ही मद्धिप्रदेश के सीम मोहन यादव ने कमलनाथ पर सिर्फ अपने परिवार के लोगों को बढ़ावा देने का आरोब भी लगाया कमलनाथ के किले को ड़ाने के लिए बीजेपी ने पूरी ताका जोंक रखी है यहाँ तक कि मद्धिप्रदेश के मुख्यमंतरी मोहन यादव चुनाव से पहले चिंदवाडा के पांच दौरे कर चुके हैं ऐसा इसलिए क्योंकि 2019 के लोगसबा चुनाव में बीजेपी ने MP की 29 में 28 सीटों पर जीत हासिल की थी और चिंदवाडा की एकलोती सीट थी जो कॉंग्रेस के हिससे आई थी और तब कमलनाथ के बेठे नकुलनाथ ने ये सीट जीती थी जो इस बार भी चिंदवाडा से उम्मीदवार बनाए गए चिंदवाडा लोगसबा सीट पर 19 अपरेल को वोट डाले जाएंगी और इससे पहले बीजेपी ने मद्दपुदेश की इस 29 वी लोगसबा सीट को जीतने के लिए भी अपना पूरा जोर लगा दिया ताकि वो लोगसबा चुनाब में मद्दपुदेश में क्लीन स्वीप कर सके इस बीच खाने की डिलिवरी करने वाली कमणी स्वीगी के एक डिलिवरी बॉय के जूते चुराने का एक वीडियो बारल हो गया ये घटना दिल्ली के नजदीक हर्याना के गुरुग्राम में उस वक्त वी जब वो डिलिवरी बॉय खाने का एक और्डर पहुंचाने एक हाउसिंग सुसाइटी में गया और उसने उस फ्लैट के बाहर रखे जूते चुरा लिये लेकिन जूते चुराने की एक घटना वहां लगे सीसी टीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गए चुरी करने से पहले वो काफी देर तक वहां ध्यान से देखता रहा सबसे पहले तो वो अपने बाई तरफ के उस फ्लैट की डोर बेल बजाता दिखाई दिया इस भी जुसकी नजर दाई तरफ के एक दूसरे फ्लैट के बाहर रखे जूतों पर पड़ी और वो टक्टकी लगाए उन जूतों की तरफ देखता रहा इस दोरान वो सीडी की तरफ भी देखता दिखाई दिया तभी बाई तरफ वाले उस फ्लैट का दरवाजा खुला और एक महिला ने उसके हाथ से समान ले लिया लेकिन सामान देने के बाद भी वो डिलिवरी बॉय वहीं खड़ा रहा कुछ देर में उसने फिर जूतों की तरफ देखा इसके बाद उसने अपना मोबाईल फोन जेब में रखा और सिर पर बांधा गमच्छा उतार कर चेहरा पोंचने लगे जेहरा पोंचते हुए वो सीडी से नीचे जाता दिखाई दिया लेकिन चार से पांच कदम आगे बढ़ने के बाद वो रुका और इधर उधर देखते हुए फिर दबे पाउं उपर चड़ गया इसके बाद तो उसने अपना गमच्छा पहलाया और काले रंग वाले उन जूतों को उठा लिया और उन पर गमच्छा ढखते हुए वहां से निकल गया अला कि वीडियो सामने आने पर खाने की डिलिवरी करने वाली कंपनी स्विगी ने अपने इस डिलिवरी बॉय की हरकत पर अफसोस जताया उदर चीन ने अमेरिका की दो कंपनियों पर पाबंदी लगा कर उसे खुली चुनौती दे दी अमेरिका से थनाव के बीच चीन ने दो अमेरिकी कंपनियों पर प्रतिबंद लगाने का ऐलान कर दिया चीन ने डिफेंस से जुड़ी इन दोनों अमेरिकी कमपनियों पर ताइवान को हधियार बेचने में मदद करने का आरोप लगाया इसके साधी उसने अपने यहां मौजूद इन कमपनियों की संपत्तियों को फ्रीज भी कर दिया चीन लंबे वक्त से ताइवान को अपना हिस्सा बताता है खबरे के मालदीव में भारती परेटिकों की संख्या में भारी कमी आने के बाद वहां परेटन से जुड़ी एक बड़ी संस्था भारत के अलग-अलग शेहरों में परचार करेगी इसका मकसद मालदीव में परेटन को बढ़ावा देना होगा खबरे के इस संस्था ने मालदीव में मौझूद भारती उच्चा युक्ट से इस सिलसले में मुलाकात भी की खबरे की इलेक्ट्रिक कार बनाने वाली दुनिया की नमबर एक कमपनी टेसला के मालिक इलॉन मस्क की भारत यात्रा दो दिन की होगी इस दोरान वो भारत में अपनी फैक्ट्री लगाने के अलान के साथ कुछ और गोशनाएं भी कर सकते हैं और इसी दोरान भिलाई स्टील प्लांट के अंदर आग की भयंकर लप्टें उड़ती दिगी इस आग की वज़े से वहां अफरा तफरी मच गई क्योंकि प्लांट के एक हिस्से में भड़की आग बिजली की तेजी से दूसरे हिस्सों तक बढ़ती नज़र आई तस्वीरों में दिखा कि उस भीशन आग की उंची उंची लपतें प्लांट की छट के नज़्दीक तक पहुँच गई उन्हें देखकर ऐसा लगा जैसे वो पूरे प्लांट को जला कर राक कर देंगी आलंकि सूचना मिलने पर पहुँचे दमकल विभाग ने कड़ी मेहनत के बाद आग को बुझा दिया लेकिन बताया गया कि आग की वज़े से प्लांट को भारी नुकसान पहुचा आलंकि गनीमत यह रही कि इस हादसे में किसी के भी घायल होने की खबर नहीं आई लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि भिलाई स्टील प्लांट तीन दिनों में दूसरी बाराग की चपिट में आ गया यही वज़रे कि इस मामले में सक्ति से जांच कादेश दे दिये गए इस बीश लालू यादव की बेटी और बिहार की पाटली पुत्र लोग सबा सीट से आरजेडी उम्मीदवार मीसा भारती ने प्रधान मंत्री को जेल भेजने वाले बयान पर 24 गंटे के अंदर ही सफाई दे दी मीसा भारती के इस बायान पर बिहार के बीजेपी नेताओं से लेकर दिल्ली के बीजेपी नेताओं ने भी मुर्चा खोल दिया था लेकिन मीशा भारती ने तो प्रधान मंत्री को लेकर दिये गए उस बयान से ही किनारा कर लिया जिसे लेकर पिछले 24 गंटे से बिहार समेथ दिल्ली की सियासी गर्मी बढ़ गई थी मीसा भारती के मुताबिक उन्होंने कभी प्रधान मंत्री को जेल भीजने की बात कही नहीं मीसा भारती पाटली पुत्र से चुनावी अखाड़े में उतरी है इस दोरान वो लगातार चुनाव प्रचार में भी जुटी है और ऐसे ही एक कारिकरम के दोरान एक रोज पहले उन्होंने प्रधान मंत्री पर वो बयान दिया था अलाकि अब मीसा भारती के सुर बदले हुए दिखे भारतीय जवानों ने बेहद उचाई वाले मुश्किलों से भरे पहाड़ी इलाके में दुश्मन को ठिकाने लगाने की ताकत पर खी और इसमें मिसाइल के हमले में टैंकों और बक्तरबन गाड़ियों को तबाह करने का अब्ध्यास किया गया इस ड्रिल में भारतीय सेना के कई टुकनिया शामिल हुई तस्वीरों में दिखा कि एक गाड़ी पर मौझूद जवानों ने मिसाइल लॉंचर की मदद से टार्गेट पर निशाना साधा और पलक जपकते ही उस पर जोरदार हमला कर दिये इस ड्रिल को एक मिसाइल एक टैंक नाम दिया गया यानि ऐसी तयारे जिसमें दुश्मन के एक टैंक को एक ही वार में बरबाद कर दिया जाए इस सेन्य अभ्यास में एंटी टैंक गाइड़ेड मिसाइलों का इस्तमाल किया गया ये मिसालें तेज रफ्तार में दोड़ते टैंकों के भी परकचे उड़ाने में माहिर मानी जाती हैं इसलिए क्योंकि ये दागी जाने के बाद टागेट के जगा बदलने पर भी उसे ढूंड कर तभा कर देती हैं भारतिय सेना ने इनी खतरनाक मिसालों से दुश्मन पर कहर बरपाने की ताकत परकी ये ड्रिल सिक्किम में करीब 17,000 फीट के उचाई वाले पहाड़ी इलाके में की गई जानकारी के मताबिक सिक्किम की उत्तरी सीमा से लगने वाले तिबबत के इलाकों में चीन की सेना की कई टुक्णियां तैनात हैं ऐसा माना गया कि भारत की ये तैयारी जरूरत पढ़ने पर चीन से दो-दो हाथ करने में बेहत मददगार साबित होगी उदर जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में हत्यारों की बड़ी खेब बरामत कर आतंकी साधिश नाकाम कर दी गई जम्मू कश्मीर के कुपवाडा में बी-एस-फ के जवानों ने हत्यारों का जखीरा बरामत करने का दावा किया पताया गया कि जंगलों में चलाए गए सर्च आपरेशन के दौरान बारी मात्रा में हत्यार और गोला बारूद जब्त किया गया खबर है कि उनमें खतरनाक AK-47 राइफल भी शामिल है हिंद प्रशांद क्षेत्र में चीन के बढ़ते प्रभाव को कम करने के लिए अमेरिकी राष्टपती बाइडन ने जापान के प्रधान मंतरी और फिलिपीन्स के राष्टपती से मुलाकात की ये मुलाकात वाइट हाउस में हुई इस बैठक में फैसला लिया गया कि तीनों देश मिलकर इस इलाके में बढ़ते चीन के प्रभाव को कम करने के लिए पिट्रोलिंग बढ़ाएंगे इसरेल और इरान विवाद के बीच अमेरिकी सेना के एक बड़े अधिकारी ने इसरेली सेना प्रमुक से मुलाकात की एक रोज पहले ही अमेरिका ने आशंका जताई थी कि इसरेल पर इरान मिसाल से हमला कर सकता है अमेरिका ने दावा किया कि इसरेल के सेन्या और सरकारी ठिकानों पर इरान कभी भी मिसाल से हमला कर सकता है इधर राजिस्तान की राजधानी जैपूर में तीन बदमाशों से एक अकेली लड़की के भिड़ने का वीडियो देखकर लोग दंग रह गए बताया गया कि रोज की तरह वो लड़की सुबब पांच बजे अकेले ही टेल ने निकल गई थी लेकिन तभी उनमें एक बदमाश ने जवट्टा मार कर उस लड़की के गले से चेन तोड़ ली सुनसान सड़क पर तीन बदमाशों से घिरे होने के बावजूद उस लड़की ने हिम्मत दिखाई और अपनी चेन वापस लेने के लिए अकेले ही उनसे भिड़ गई वो उनका पीछा करते हुए उस मोटर साइकल के पास तक पहुन गई लेकिन तभी अपना बचाव करने के लिए उनमें एक बदमाश ने एक गुलेल निकाल ली जिससे डर कर वो उल्टे पैर वहां से भागती दिखाई दी और फिर उसे गुलेल मारने के बाद वो तीनों बदमाश वहां से फरार हो गए इसके बाद उस लड़की ने पुलिस थाने पहुँचकर उन तीनों के खलाब एपायार दर्च करवाई इस बीच पंजाब के बठिंडा में एक बुजर्ग से सरयाम हुई लूट पार्ट का डरा देने वाला एक वीडियो सामने आया वहां तीन बदमाशों ने उन बुजर्ग का काफी दूर तक पीछा किया और मौका मिलते ही चीना जप्टी चुरू कर दी और उन बुजर्ग को जमीन पर गिरा कर उनके पास मौजूद सारा कैश चीन लिया तस्वीरों में दिखा कि सड़क पर धीरे धीरे चल रहे हैं उन बुजर्ग को पीछे से आये बदमाशों ने घेर लिया एक बदमाश तो उनके बिल्कुल सामने आ गया और उसने उन बुजर्ग की शर्ट की ऊपर वाली जेब में हथ डाल दिया ऐसा होते ही उन्होंने खुद को बचाने की कोशिश की और जोड़ जोड़ से शोर मचाना शुरू कर दिया बुजर्ग के चिलाते ही डर के मारे पीली शर्ट वाला एक बदमाश आगे निकल गया लेकिन बाकी दोनों ने धक्का मुक्की करते हुए उन्हें सड़क पर गिरा दिया और वो तब तक नहीं भागे जब तक उन्होंने उनके पास मजूद सारे पैसे चीन नहीं लिए उस दावे को खारिश कर दिया जिसमें जलिंस्की की सेना ने रूसी वायू सेना को भारी नुकसान पहुचाने की बात कई थी उस अमेरिकी जेनरल के मुताबिक फिछले दो साल से जारी इस जंग में रूसी वायू सेना के सिर्फ दस पतिशत हिस्से को ही नुकसान पहुँचा। इतना ही नहीं उन्होंने दावा किया कि इस जंग में युक्रेन के कई शहर बरबाद हो गए। रूस के राज़्ट वदी पुतिन ने दावा किया कि उनकी सेना ने खास रणनीती के तहट युक्रेन की कई पावर ग्रिट को निशाना बनाया जिसकी वज़े से कीव समेथ युक्रेन के कई इलाके अंधेरे में डूप गए। भारतिय पहलवान वदित ने किर्गिस्तान में चल रही एशिन रिस्लिंग चैंपिंचिप में 57 किलो वर्ग में सिल्वर मेडल जीत लिया। लेकिन कुछ देर में उसके दो साथी भी वहां पहुंच गए और गहनों की दुकान में बैठे उस बदमाश ने अपने दोनों साथीों को आते देख अपनी पिस्टॉल निकाली इसके साथ उन दोनों बदमाशों ने भी पिस्टॉल निकाली और लहराते हुए नजर आए वहाँ एक साथ तीन पिस्टॉलें देखकर उस दुकान का एक कर्मचारी तो अंदर की तरफ भागता दिखाई दिया इस बीच उसका एक साथी दोड़कर वहां रखे काउंटर के दूसरी तरफ चला गया इसके बाद तो निली टीशेट वाले बदमाश ने अपना बैग काउंटर पर रखा और चुन चुन कर गहने बैग में डालता रहा और उसके दोनों साथी गहने लूटने में उसकी मदद करते दिखे पुलिस के मताबिक उन्होंने 51 लाक रुपे से जादा के गहने लूटे और वहां से परार हो गया इन लोगों की जानकारी देने पर पुलिस ने इनाम देने का अलान कर दिया उदर चीन से बढ़ते तराव के बीच जापान ने दूसरे विश्व युद्ध के बाद पहली बार समंदर में एरक्राफ्ट कैरियर उतार दिया इस जंगी जहाज से खतरनाक लड़ा को विमान उड़ान भर सकेंगे यानि युद्ध में चीन की सेना को कड़ी टकर देने के लिए जापान ने अपनी कमर कस लिए और चीन के घमन को तोड़ने के लिए लहरों के बीच अपना ताकतवर युद्ध पोत तैनात कर दिया ताकि बार बार जंग की धंकी देने वाले चीन को उसके ही जाल में फसाय जा सके बताया गया कि दूसरे विश्व युद्ध के बाद ये पहला ऐसा मौका है जब जापान ने समंदर में अपने एरक्राफ्ट कैरियर कागा को तार दिया मतलब कि जापान अब चीन की सेना को खुल कर जवाब देना चाहता है और इसलिए उसने समंदर में अपनी नीव मजबूत कर ली बताया गया कि एरक्राफ्ट कैरियर कागा को जापान के कुरे शहर में समंदर के बीच तैनात किया गया और जापान की नौसेना ने दुनिया के सामने इसकी जानकारी दे कर चीन को अपनी ताकत का संदेश दे दिया डापा किया गया कि समंदर में जापान के खतरनाक एरक्राफ्ट कैरियर से अमेरिका के लड़ाकु विमान F-35B का उलान भरना और लैंड करना आसान हो जाएगा इस एरक्राफ्ट कैरियर को अफग्रेड करने में जापान को दो साल का वक्त लगा ऐसे में ये माना जा रहा है कि जापान लंबे वक्त से अपने सबसे बड़े दुश्मन चीन को पठकनी देने की तैयारी में जुटा था इस भीज अमेरिका में एक महिला को 15 महीनों तक कीमो थरपी कराने के बाद पता चला कि उसे कैंसर ही नहीं है अमेरिका के टेकसस में एक महिला ने डॉक्टरों पर आरोफ लगाया कि उन्हें कैंसर होने की गलत जानकारी दी गए इतना ही नहीं आरोफ ये भी है कि डॉक्टरों ने उन्हें ये तक कह दिया था कि उनके पास जीने के लिए सिर्फ कुछी महीने बचे है इसके बाद उस महिला को डॉक्टरों ने 15 महीने तक कीमो थरेपी भी दी लेकिन बाद में एक जांच रिपोर्ट से उस महिला को पता चला कि उसे कभी कैंसर था ही नहीं चीन से सीमा विवाद सुलजाने पर प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के बयान के बाद चीन के विदेश मंतराले ने भी टिप्पनी की चीनी विदेश मंतराले की प्रवक्ता माउन यंग ने भी दोनों देशों के बीच संबंधों को मजबूत करने की बाद कही हाली में अमेरिकी मैगजीन न्यूज वीक को प्रिधान मंत्री ने एक इंटव्यू दिया था और उसमें चीन के साथ सीमा विवाद तुरंट सुलजाने की बात कही थी और तबी उस रेलवे फाटक पर लगा बैरियर लोगों के उपर गिर गया तस्वीरों में उस फाटक के दोनों तरफ से गाड़ियां गुजरती नजर आएं काफी देर तक उस फाटक के बंद रहने की वज़े से वहां लंबा जैम लग गया था इस दोरान सड़क के दूसरी तरफ से सामान ढोने वाली एक गाड़ी आती दिखाई थी जैसे ही वो गाड़ी उस फाटक पर लगे बैरियर के करीब पहुंची उसका पिछला इससा उससे टकरा गया टकर लगते ही वो बैरियर एक जटके में वहां मौझूद लोगों पर गिर पड़ा लेकिन वहां अफरा तफरी तब मच गई जब उस बैरियर के गिरने से एक मोटरसाइकल वाले के सिर पर चोट लगए वो बैरियर इतनी जोड़ से उसके सिर पर गिरा कि वो जमीन पर गिर पड़ा इसके बाद वहां मौझूद लोग दोड़ कर उसके पास आया और उसे उठाने की कोशिश करते दिखे जबकि कुछ लोग उस बैरियर को इस मोटरसाइकल के उपर से हटाते नज़र आए बता गया कि इस हादसे में उस मोटरसाइकल वाले के सिर पर गंभीर चोट आई उदर चीन के बेहत खरीब समंदर में एक बड़ी ड्रिल करके अमेरिका ने शी जिन पिंग की नींद उड़ा दी इसके अलावा वहाँ जापान और दक्षन कोरिया की घातक पन डुब्यों और जहाजों ने भी अपना जोर दिखाया और अमेरिका ने दावा किया कि सेन्या भ्यास का मकसद चीन को ये बताना था कि वो अमेरिका के किसी भी दोस्त को कमजोर समझने की गलती ना करे अमेरिका पहले भी कई बार इस अलावे में जापान दक्षन कोरिया और फिलिपीन के साथ सैन्या डुरिल कर चुका है ये समुद्री इलाका दक्षन चीन सागर कहलाता है जिस पर चीन अपना अधिकार होने का दावा करता है और वो यहां किसी और देश की नौसेना के जहाजों को गुसने तक नहीं देता अमेरिका ने दावा किया कि चीन के इसी घमंड को तोड़ने के लिए उसने दक्षन चीन सागर से लगने वाले बाकी देशों के साथ हाथ मिलाया ताकि समंदर में बढ़ती चीन की दादा गिरी पर लगाम लगाई जा सके इस बीच महंगाई के मोर्शे पर राहत की खबर सामने आई रिटेल महंगाई दर मार्च में घटकर 4.85 प्रतिशत पर आ गई जो पिछले 5 महीने का सबसे निचला स्तर है वित्तमंतराले की तरफ से जारी आंकडों के मताबिक खाने पीने की चीजों की कीमतों में गिरावट की वज़े से मार्च में रिटेल महंगाई दर घटी है फरवरी में ये दर 5.09 प्रतिशत पर थी सभी सेक्टरों में हुई बिक्वाली की वज़े से भारतिय शेयर बाजार में कमजोरी देखने को मिली इस दोरान बैंक, हेल्थ केर, FMCG, मीडिया, रियल्टी और ओलन गैस सेक्टर के शेयरों में सबसे ज़्यादा गिरावट रही जिससे बॉम्बे स्टॉक एक्षेंज का सेंसिक्स 793 अंकों की गिरावट के साथ 74,244 फर बंद हुआ, तो निफ्टी 234 संग गिरकर 22,519 के सतर पर आ गया उदर अमेरिका के फिलिडेलफिया में एक रोज पहले ईद के जेश्टन के दौरान दो गुटों में हुई गोली बारी की खबर से संसनी फैल गई, वहां कुछी मिंटों में चली 30 गोलियों की तरतराहट से भगदर्मन बगई, पुलिस के मताबिक इस घटना में तीन सुनते ही वहां भगदर मच गई, लोग अपना सामान छोड़कर अपनी जान बचाने के लिए वहां से भाग निकले, पुलिस के मताबिक इद का जेश्टन मनाने के लिए एक अठा हुए लोगों के बीच अचानक गोली बारी शुरू हो गई, और वहां दो गुटों के बी इस उस इलाके के लोगों से पूश्टाच करती नजर आई, इस बीच केरल में एरनक रूम जिले के गाउं में हाथी के एक बच्चे का रेस्क्यू करने के लिए वहां धारा 144 लगानी पड़ गई, बताय गया कि जंगली हाथियों के जुन से भटक कर हाथी का वो बच्चा आबादी वाले इलाके के नजदीक पानी से भरे गड़े में गिर गया, लेकिन उसे बचाने में वन विभाग के भी पसी ने चूट गए, तस्वीरों में दिखा कि हाथी का वो बच्चा पानी से भरे तरीब 15 फीट गहरे गड़े में फस गया, इस दोरान सून की मदद से उपर निकलने के लिए दम लगाया, लेकिन गड़े की गहराई ज्यादा होने की वज़े से उसकी कोशिश नाकाम रही, उसने कई बार कोशिश की लेकिन जब उस कोशिश का कोई फायदा नहीं हुआ, तो हाथी का वो बच्चा ठक हार कर गड़े में ही बैट गया, हाथी के वन विभाक की टीम ने सबसे पहले उस गड़े का पानी कम किया, इसके बाद हाथी के उस बच्चे को ट्रैंकुलाइजर की मदद से बेहोश कर दिया गया, लेकिन बाहर निकलने के बाद जंगली हाथी का वो बच्चा किसी को नुकसान ना पहुचा है, इसके लिए उस इल उस दुकानदार को उसकी दवा लोटा दी, और बस इसी बात पर वो बुरी तरह भढ़क गया और उस डॉक्टर पर हमला कर दिया, इससे पहले उस डॉक्टर और उस मेडिकल स्टोर मालिक के बीच बहस होती नजर आये, उस वक्त वहाँ कई लोग भी खड़े दिखाई दि ये देखकर वहाँ खड़े लोग बीच बचाव करने आया और उन दोनों को अलग किया, लेकिन इसके बाद भी काफी देर तक उन दोनों के बीच जबानी जग जारी रही, आरोप है के मेडिकल स्टोर के उस मालिक ने एक मरीज को गलत दवा दी थी, और जब उस मरीज ने उस डॉक्टर से इसकी शिकायत की, तो उसने वो दवा लोटा दी, बस इसी बात पर वो घुस्से में आ गया और उसने उस डॉक्टर के साथ मारपीट शुरू कर दी, उदर दक्षन कोरिया के दूसरे जासूसी सैटलाइट लांच करते ही किम जॉंग उन ने जंग की हुंक अब जंग के मैदान में खुल कर खेलना चाहता है। किम जॉंग उन ने अपने संबोधन में खुल कर बयान दिया कि उत्तर कोरिया के आसपास हालात ठीक नहीं हैं और सेना को युद्ध के लिए पहले से ज्यादा तयार होकर रहना होगा। ऐसे में ये माना जा रहा है कि वो किसी भी वक्त दक्षन कोरिया और उसके दोस्तों के खिलाफ जंग चेड़ सकते हैं। इदर राजिस्तान के चुरू में उस वक्त दफरा दफरी मच गई जब वहां बदमाशों के गिरोह ने एक आदमी पर हमला कर दिया।